नमस्कार, मा अच्योत की मिरेको स्वागत्छ, मन्जु विमलीको उपन्यास अत्रिप्तिको बाचन लेर आईपुकेको छुँ, हमिले अत्रिप्ति उपन्यास को बाचन सुनाओ छुँ, अत्रिप्ति उपन्यास दुएजार अठतर साल भधाव मा प्रकासित वायको उपन्यास हो, यसलाई पईरवी बुक हाउस ले बजार माले आयको छुँ, यो उपन्यास की लेखक मन्जु विमली, ते रथुम वहाकु मा जन्मनु वायको हो, वाले नेपाली मा स्नातकोत्तर ग अत्रिप्ति उपन्यास प्रकासित वायको छुँ, यो उपन्यास की पईलु श्रिंखला अब बाचन गर्चु मन्जु विमलीक उपन्यास अत्रिप्ति, इंधिरा पड़ाई मा देरे तेस्त वही न, तरतेती कमजोर पनी थी न, त्यो बर्च पनी बिद्यालायमा बिद्यार्थीको चाप खुग बड़ेको थियो, उसका कक्छयामा पनी धेरी नया अनुहार हरु थप्ये का थिये, बाईरबाटा आयका नया अनुहार हरु डराय डराय जस्ता देखिन थिये, जहां पनी स्थानिया और को फूर्ति उने आफनो गर मा कुकुर पनी बाग होंचा बने जस्ते, त्या आपनी स्थानियाले बाईरा का बिद्यार्थी अरुलाय हेप न खोश्ते, उसला पनी आफो इस्थानिया उन पायकोमा गर्ब लाग थियो, तर खेल कुद, साइत्तिक कारिक्रम, हाजेरी जबाफ आधीमा स्था आयकोमा जस स्थानियाला आच्चो आच्चो पारण फारन thाली थालि छाकेका थिए, स्वार अरुली, स्वार अरुले स्वार्ले पनी बाईर बाट आयकोमा बिशेस सम्रक्षन दिन खोशाकोँ देखियों, कईले कैं, कग्चिया मेपनी बाईराका बिद्यार्थिला कुष्चीर पढ़न थाल थी, तर कही चिन में गर का काम अरू लश्कर लागेरा आये पचे फेरी स्कूल मा उठेको जोस चापपे उन्थियो। कक्ष्यामा आफिलाई अरू बंदा विश्ये सुमु मनत देखाऊने सदें कोछिस कर थी। नेपाली विश्ये का सिक्षकले छंदका कविताला लए हालेरा पढ़न सिकाय जसतो। और विश्ये पढ़दा पनी सब्दका अगीको अक्षेर-अक्षेर मिलाएर आफने सजिलो का लागी सुत्र बनाई लए हालेरा गोकने बानी गरेगी थी। पुक्क परेका गोरा, डल्ला, सुहाउंदिला गाला, कोस्चिकेर लगायका गाजलो आखा आफेला मन पर थी। आफनो रूप्र संदर्य संग आफें मक्क पर थी। अईनामा आफना आखा माचा आकार का देखता। बित्र बित्र आफनो रूप्ले आफें रमायकी जस्ति उन थी। उसलाई आफना दात को बनी खूब कमंड थी। बद्री सर ले उसको दात को अनार का दाना जस्ते मिलेकार सफाचन बनी। कक्छे आफना प्रसम सगरे देखी। अजज़े तिनलाग विशेस त्यान दिन थाले की थी। बद्री सर का बाव दात बनावनी काम गर थी। आमा का दात फुकालना उनका गर्मा जादा बित्ता क खोपा मा जतन चात राखे का नक्कली दात पनी देखी की थी। कसे ले दात, कसे ले आखा को प्रसम सगरे को सुन्दा पित्र भित्र गमक कफुल थी। अनार दाना मोती का लहर खोले रहासन। नबुजे पनी सुने को गित आफ़े दोर्याउं दे हिर्थी मन मनाई। अग गर्दा उनेरु पनी उन जीक उन चान थे। कक्चया मा पहिलो, दोस्रो, तेस्रो, चौँतो समा मा पनी उपर दी न थी। पड़ाय की कमजोरी का कारण पचिललो पंक्ती मा बसन न पायको र अगिललो बेंच मा बसने अरले आफ़ेला हेपे जस्तो लागे पसी। अफना गाउं का अलाई दक्को लगाउन पनी छिमे की गाउं बाट आयका साथी अरु संगत बड़ाउं थाले की थी। खोला नाला तरदाई करीब डिल्ड गंटा को बाटो हात्मा किताब चापे राऊं थे उनेरु। यांग सिला, सुम्नीमा, पासां, सोमा, सुकमाया अरु सार मिलन्चार मेनाती थी। बाईर का संग संगत बड़ दे गए पसी उसका गाउं का पुराना साथी रुबिस्तार आई उबाटा टाडी न थाले। अलिक हक्की सभाब बैकेले पनी अरु उस संग तकाउन खोचते। आफो जत्ती सर अरु न खोजे पनी एक किसिम को सीमा बा मिलन्चो बंदा कस्तो पिसा फ्यार ने ओबने रजिस्कन थियो। इन दिराले यो कुरा निक्के दिन समस्वाय की थी। तर एकदम असय वाय पची एक दिन मनिटर को लौर खोचे र उससेला बजाई दी। यो मुद्धा अफिस समपगे पची उसले पनी फटा-फट रभ अगलो, गोरो, तर हेरदै छुट्चो जस्तो अनुहार परेको केटो। बीचाई बीच होंदै अन्तिम बेंच मा गर वस्यो। एक पल्टा सबहिले पची फर्के रहे। उसले पनी योटा हातले औरको हातको पाकुराला बहर दिन दै दायने हातको अतकेला मास जूंडो कुनेपनी नया बिदार थी, पहलो दिन तेसरी प्रस्तोत भायको उसला था थे नौ। उक्ष्यामा पस्ता शुक्रसर स्वास्ते पढ़ाई रहे का थे। प्रजनन प्रणाली बारे पढ़ाई भाहे रहांता केटी अरु गोस्य मुन्ट लार लजाई रहे का थे। केट आर आज देखी ये से कक्षा का नया बिद्ध्यार थी, ती मेरुका साथी सब्भाईली नया साथीला स्वागत करा, पर अर्र सब्भाईले ताली बजाई तर कीनो हो इंदीराला ताली बजाउना मन लागे न। सब्भाईले बजाई पसी उसले पनी बिस्तारे पैट-पैट मा आएको थियो, त्यो दिन घर जांदा बाटो बरी पनी उसले के भायो कि तेस्चे उसंग रिचूठे जस्तो बाई रायो, कहले न देखेको मांचे संग, आज देखेको पईलु दिन न कि न तेस्टो बाईको होला उसले, अचम्म पनी लागी रायो थियो, राती पड़ी र वाईके लिपनी अबत्य सलाई, उसले ये न न तेर न योकी बने डर बसे सवला, कोक्षा मां केटियर को संख्या केटा आरू के बराबरी जस्तो थियो, पात जना केटियरू अगाडी को बेंच मा बची सके पसी, दोस्तो बेंच मा ललिता, करूना, बिनितार राधा बसते अगाडी का तीनोटा बेंच मा केटियरू बसी सके पसी, अनि केटा अरू लोहर ये बसते जान्ते, शुरू मत जो जहां बसे हो, तेने उसको सद्धाई को ठाउं थियो, मोनिटर को अईसियत ले इंदेरा जाँ पनी बसना सकती, तर प्राय तोस्तो बेंच में बसती, अधिकार को प्रयोग गरी आल थी, इंदेरा को पढ़ने तरीका फरक थियो, उसको मेनातर रिजल्ट न मिले को देखेर सबई चक्क पर थे, शुरू मा किरण लाका सेले पनी मन पर आयगन, किरण को अन्भार हर दै रिशाल हुजस्तो देखिन थियो, आखा पनी ठूल आर गहीरा वायकाली, कुरूब जस्तो पनी लागतियो, उधो एरने नियुले सेता आखा पल्टायर उबो एरे जें गरतियो, उधो अरुजस्तो लजालूर एकांत प्रिये थिया न, हेर्दा हेर्दे के दिन में उसकोल भरी को परिचित्र चंचले केटो बई सके को थियो, फियो, अरुजस्वादा हेर्ला गहिं तयुकाने, कुरूभ जालो डूकाला मत बई सके दोकांत वायकालो जालूरू उसका अरु जालोige सेता आखांतीकाल उत juara प्रिये अर्जाल के में वहलता अश्तो अरुजस्तो लगता थियो, खिरो दया व हिंत जालोицके न, हेर्दा उसको कुरा सुने रहे इंदीरा मन मने आश दी मुक्य मुक्य तीन विस्षे ने गार वे पची अरुचे की पड़काउं दोला विस्तारी थाउं देगायो उता पड़ाईमा अबबल पोराईच अब उसका कुरा पनी साथे रूप मान न थालेका थिये कक्चामा इंदीरा को बंदा उसको कुरा चलन थालेको थियो कुसो कुसो केके मिला रह वला एक दिलू इंदीरा को बेंच पचाडी को बेंच मा आरे बसियो तो बिरभादूर को ठाउं थियो बिरभादूर लाए हाफने सीट मा न देखी पचाडी बसे को देखता आच्चरी मान्दे भनी, यहां बट किन तेता सरेको, अगाड यार बसा, विर्भादो ले बन्यो, वान नया साथी, अगाड बसने मान गरनु भर, मैले नाई भनने सकी ना, ठीके चा, मुई याई बसा, जदें बसते गरेको ठाउ छोडी, तेस तिन दे कि उते ही बसन थाले, अगलो मान खां, प्रशंशा गर देई, उसले इंदिराका आखामा तीखो पाराले हर दे बन्यो, तपा से उत्तारी कां कई शिक्नोगो, तर इंदिराले कुने बावधी ना, अरकर देन इंदिराले बनी, तपाय आंफे कीने नोड़ गरनूँ ना, उसले फिस्चा आसर बनी, तपाय बाइर को खानी कुरा खान न थी, उपनी केने के बोके राउं थी, रिता प्राय बनने गर थी, मत पूरित की चोरियों। बाइर कोसेले छोय को केई खायर गर पोगिया मने, बाबा कामेर चुम्पी, देवता चड़ी आलचन। इंदिराला बने, तेस्ता कुर्या को तेती वास्ता लाग देना थी, बाउनने वैपनी उसका आमा बाबु तेती कोटर थी न, उसका गर मा राई, लिम्बु, मगर, गुरुंग, सब्वे घर भित्रे बसेर खानी बिवने गर थी, अन्यका ठुल्ठुला दोकरा बोकेर गर सबगा जन जाती, वहले के खेलना जाता, साथी का आमा हरूले, आफ़ले खाय रहे को खाजा उसका आमा का फेर मा पने आली दिन थी, एक दिन, एक कटावर मासो दिन देई, छेमे की बाउजेले सो दिन, खांचियो ठुलो खासी को मासो, उसले बिस्तारे टाव को जुक आलेर चपाओं देगर फ़र्की राय कि थी, दिदी आगर मा टुपलक का देखा परी, उसले उत्चाईत उदे लाडिये को स्वर्मा बनी, ए, थुलो खासी को मासो आरे, पल्ला गला बाउजेले देखो, दिदी रेस्चो न अजर लगाई, अनी मासो खोसे र ताला बारी क पाटामा पुग ने गरी हो त्यादी देचा पारी, तला त्यो मासो खाना मेर कसले बनी, छुलुक का मुत ने गरी, तिन चार चोटी बास का शिर्कनाले बजाई पीणोलाब, उपीणोला समार थो चुक बस तय उठतै भाग दे गरी, मासो का सठकीना सिर्काना खाना परी बंडेकुरा उसले उत्तिखर बुझन सकीना पची फेर एक दिन जामा का फेरमा माचु आली दिन उनाई बाउचुले इन दिरा डर आई मत लान्ना यो माचु देदेली माल छिन अत्ति बनी कस्तु शोल काई बाउजुले बनी तेसे ब यहीं बसर खाई सकर जानू नित आको कसले धेक्षर डल्ली गाई को यो मुई चैने खाव गणा उच रथापाउच्छ भेरी माच जपनी निदार गाट पार दै सोची यो डल्ली गाई को मुई वनेक की यो उनेर्को डल्ली गाई तो दुद दिदे इन ठाकेको सा अरको आश्चर तपियाको तियो उसको ल अलमा पनी खाची ठूलो शानी, सब बोले तेहीता खान्थानों दसाइमा, तिम्रोर आमर खासी फरक्षा, आमर ता ब्वाइं ब्वाइं गरनी अनी चुईचुई गरनी खासी पूँऊता, आमी बाखरा का छराता का खान्चुंग्रा आंध्रानी बरी देले, सुर्ती खाडेर मज जाले हांसे हुँ, तेही बरा तिम्रो दिदीले फेकी देऊनी, किन बोकेर गावता, आसीर आयो, तेहां देखी, जाहां सुके वस, भाइसीर सुंगुर कुमासु देखने बित्ते के इंदीराला दिदीले सुमले आयको याद आई रान थे, कुखरा कुमासु देरे पची दिदीके अनुमा तिलेर मात्र उसले खाय की थी, अईले पनी उसको मनमा प्रस्ना आय रान छा, किन वलाय सरी जाच छुट्या येको, तिलेर राहमी बंदा बिशेस के वायरा, करमा सुंगुर कुखरा पालने वायरा की, जान रक्सी खाने वाने राकी, अनि फ देके मा मनप्रसाद देखता पनी का आलो, ख्याओ टेश, प्राय एक दू जोर सोट्र सुर्यालमा मात्र देखिन च बर्स भरी, तर सबय का नजर मा उँ माथियलो जातको पूर्यत को छोर आरे, देरे तो तललो जातका बन्येकार उसकोल पढ़ने आउँ देनन, आफनो काम गरना आउनी, गोठाला, खेताला सबई उन्ये और ने उन्ते, तिने अरे छोय को आकल जुकल न खाय बेवार पनी कोशरी चलते होला, तेस्सेले उला, उसको आम बाब ओर उर ले पनी तिने अरे छोय को ओभाना कुडा खाय उन्चा वने का थिये, उन्येर को मा कईले काई काम सगाउन वा पर्म जान्दा फुको खाजार चिया समखाने चलन छा बन्ते। कस्ये कसले मात्र आपने गरबाट काजा बोगिर लए जान्ते। कत्ति साथी एर लाई इंदीरा लाई कमण्डी पनी बन्ते। उसको कॉम बոलने बानीले कर्दा पणि उसका साथी देरे उना न सके कावला ति देरे मन परे पणि उसके न छोटी ने साथी चे रीता ने थी उनेरू कक्छा कोठा बितरे बित्रे बशे र कहले पड़ थे कहले शिनैबू न इका काम गर थे अलक का बड़ेको के पुराना भाई पने सफा लोगा लगायको देब्रे तिर स्यूंदो काडेर दाइने तिर लपक क मिलायर कपाल फरकायको जुंगा का रेखे छिप्पी देगर जुंगाने बनेर बरीन लागेको माथी लोट चुरा नलगायका दारीले सुहांदीलो देखिने आकर्सक किरण और परगरी नहदा खेपई पीछे इंदी राका आखा उससे माथी बाराम भार ठोकी न पुगी रान्थे उपनी नजानी देव पाराले काता काता छेली एको जस्तों देई इंदी रालाइने हेरी रान्थेओ नोटसार ने बहाना मा उसको छेव परेर पनी सायत तेसला पूगेको थिया न वला जो कुरालाई रिताले पनी बिचार गरी शाके किराई छे एक दिन उसले बानी यहर न त्यो मोरो किरणे सुषुल खुट्टे चद्धें दोईलोमा चेप मा छेली एरा आमिलाए यहरी रान्थे मला त्या कस्तों अफ्रेर लाग्से तेसले रिया रेगो उसले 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 पो एरी रादुराई छे किये यहर नू परेक वलानी और कालाई कोईली न देखे जस्तों गरी लुकी लुकी उसको त्यो बानी मन न परेपनी फ्याट्ट क्याई बनी आलने आंट बने गरी दा चोची आफले न यहरे बाई गणी जोंदि न देखे इंदीराफ को कीरन को त्यो लुकी लुकी ईरने को उसले थापाई त्यो न देखे उ बीतरपनी कस्तो कस्तों न थाले करफर्केदा बाटो में रिताले बनेका कोरा सम्झना आये रना थाले मन बीतरपनी केहली चीमोटे जस्तो लाग थे जब उसका आखाले पने दिन देने किरण लाई, नजानी दो पाराले खोजन थाले, चाथ चैने रेताले बने के जस्तो, तो कते न कते उसले देखने गरे अलमली जस्तो गरी रहे को उन्तो रहे छा, जालबाटा एरदा बाईर उसमा आखा पने ठाउँ परे रहे कांतमा बसी योटा कापी मा आखा डूलाएको बाहनामा, किरण पईला वन्ता रमाहिलो पने हुदाई चादी थियो, अतिरिक तक्रियाकल आपको कक्छा मा कईले गायर, कईले कभीता पडे र, कईले चुटकी रा बने र, सभेला मनोरंजन दिन थियो, नाचनार बाजा आरू बजाउन बेला बाबु दा जोरू समाचार सुनी रायका उन्ते, जति-जति किरण ला चियो गर न थाली, उति-उति उति किरण को आखा संगा ठोकी न थाली, जति पल्टा आखा जुत्तियो, ते तेने पल्टा वित्रकते चीशो उन्तियो, पहला पहला सहजे बात करीने मान्चे, अपा बुलने पो दख पला न थाली, बिंदे नहीं आखा जुद्न बानी होदे ही जाना थाली, तेसला न देखता चटपठी जस्तो रागना थाली, कुक्च्यामा बस्चेरा नूट करी रांदा पनी मोन्रा आखा बने, डोका तिरने होना थाली, पहले काई किरण डोका ब अपा बाट आफुला हेरी रायको कुरा गर्दा पनी उसले खासे वास्ता गरेको थिया, और उसले डर लाग थियो, आफना आखा तेसरी किरण संग जुदी रायको कुरा इंदीरा ले थापावली बनेर, उन्देरू कक्चे कोठामा बसी रायका बिला, कोईले किरण हतार चिर्थियोर केई खोजी जस्तो गरी रिता संगा आखा जुदाउं थियो, छड़के आखाले इंदीरा किरण लायर थि, तर उवास्ते नगरे जस्तो गरी फुद्त बाइर निसकन थियो, दिन्देने उसले किरण न देखेको कक्चे आवा खेल मैदान सुन्ने जस्तो कक्चे चली रहे का बेला, जबसमा आपनो पचाडी कीरण चा बने लागतियो, वो बीत्रे किसिम को अनौट उर्जा पला राऊं थियो, नीलो सट लगायको पातलो अनुवार उसको मनमा लाहाचा आप चाही बसी रहां थियो, कक्चे आमा बसे को बेला, पचाडी फरकेर क किरण संगा आखा जुदी कायमा, उसला आपना गाला ता अता बाय जस्तो लागतियो, एक दिन रिताले गंबीर हुँदे बानी, एर न, तियो मुरो किरण जत्ती बला पनी मला मात्र एरी रहां च, छोमा गर बोलना कच्छु पार पर दांच, बोल्दे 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 कि जंग संगे बीद्यार्थिला समह मा बाण ने चलान थियो, एसले बीद्यार्थियर को छेमतारा बुद्धि विकास मा मदरत करने शिक्छकर बिश्वास थियो बार्शी कोच्छप्र अन्ने अतिरिक्त क्रियाकलापका लागी बिद्यार्थि लाई छेमता का आधार मा चनोट गरी बिभिन्न कारिक्रम मा अनिवारी सहभागी गरावन सदन अरुमा बाणी इन थियो सबय सदन मा संतुली सभागी था होस पने सिक्षपर लागी पने विद्यार्थि अरु चित्त बोजाऊंदे गते शाना देखी ठूला कक्छाका सबय विद्यार्थि अरुलाई समानुपातिक डंगले सबय सदन मा बिभाजन गरीं थियो विद्यार्थी अरुचेएं आफना मिलने साथी संग योटे सदन मा परना चान्थे सदन बिभाजन हो दा आफना किरन के सदन मा परियोस पन्य लागे को थियो इनदी राला बित्र बित्रे हैं तर रिता पो परी कीरन को सदन मा तेस्ट रिता संग आरिष चस्त पलार आये उसलाई, अज़े सदन को क्याप्टेन मा पनी कीरण ने चानियो, पहला नमीटो लागे पनी, पची कीन अओ, उसलाई त्यो सदन मा न परे के राम्र लागे उ, इंधिर आखो सामाने गयान राम्र थियो, तेस्ट रिये उसलाई ज उसलाई आश्खेल करना छोड़े जस्तू देखीन थालियो, उसलाई क्याई समस्या परे कर चाकी बनी लागेर एक दिन कसो कसो एकांत पारे कर चोदी, इरण ले खासे क्या होई ना मने रटारियो, तेस्ट न परेंदा मात्र पनी उसले ठूलो युद्ध जिते जस्त एक दिन किरण ले बाने हो, तो रिताक अनुवार तो माला कस्तो गोडागो जस्ते लाग साओ, उनात तिमरी देरे मिलने साथ ये वला है, चाची नढाडी का न बने, शुरू देखीने देश्तो लागते हो, ते बार करी गरी आखा पुगी आलचन, खिसी को मुस्कान आली, सोची, उसले पो बने कोता, मलायता वई नानी, आनी सोधी, मिरो अनुवार चाहीं कोशको जस्तो सानी, तपाइं ते बिश्चो सुन्दारी नी, तेसे मा लुकी लुकी एर्चू, लाजले पानी पानी बायू, मनमा अचम्मा को अपत्त्यारीलो कावकोती लागयो, क नोट सार्नो, नवजी को कुरायकर का संग सिकनो कुने अपराद होई न, तेती गर्यके बर्मा हल्ला गर्नो को अर्थपनी के थियो रा, जब उसले पनी किरन को गणित को खाता बाट अंकर अक्षेर अरु सार्न धाल थी, लागतियो, उत्या बाट किरन को मन मा, मन का सब्दपनी कुराबाय का थिरन, किरन को बानी नहीं, एक्दम अनाउठो लागतियो इन दिरालाई, पौर पौरे बाटे हरी रहने, और आखाले मात्र भाव्यक्त गरी रहने, तेसले अपने मुखबाटा उपचारी ग्रुप में एक सब्दपनी फाल्टो भी सेमा कुरा ग सब्दपनी बाटो थिया नहीं, तर गुमावरो बाटो को बर को चारी हो दै, मस्यामबारी को छोओ को ठूलो डूंगा मा वसेर खुब पढ़नते जे रहने देखिन थियो, छुट्टी को गंटी बजे को यही छिन में बाटो छेकना आयको जो स्टो उतियां पुई सके कु सब्सकर को पचारी हो थि, मौका परखेर बसी रहे को किरण ले मेरो पचारी को भागमात्र देखी रहे चावला बनने सोची रहन थि, पची फरकेर अहर नहीं इच्छा वायर पनी नहेर न बाद दे थियो, वास्ते नगरे जाए पर समा फटा फटें थिर रोकले छेरी ने बिलामा, सदें जो सोते असला तेहाँ देखन थाले पचे इंदिरा के दीदी वने साथ यरुशंग जर्केदे बन थि, यो अगिने क्वती चिटा आरे या थरक मार्श, कियसे इसको कामिया, लाज पचे को मोरो, इरन बाटो डुके को, यत्र यत्रो छैने तेसला जवानी अनि अरु केटेरो आसते, इंदिरा को मन चसक्का गर्तियो, उसला प्वाक का बन्ना मन लागतियो, बाटा को डुंगा मा को को बस चन्नी, केटी ने डुके का उलाता, फर उनेर को कुरा को वास्ता नगरे जें, पची-पची लुरु-लुरु इंडी रां थि, ब्याने स्क आसते होले देखे बने, जिस्ख्या उचन मने लागदा लागदे पनी, अगी कती बेला ताओ को गुमी सके कहों ते उसको, बाटा मा, कार मा, ते थेके पनी बिना प्रसंगा उसके दिदी किरण को कुरा ने काले रा केके बनी राय के उन थे, उसला चाहिए किरण को क्या तरह दिदी चाहिं खेती ने पाया जस्तो गरी रहां थीए, एक दिन उसले अले जरके जस्तो गरी रहा बनी, कदी तिसकाही मात्रा कुरा गरी रहा नू परेक वोला, जैस्यों के गरुश नी, आमेला क्या मतलब, दिदी ले थापी, ओ मला सब थाचा, के कुरा आओ बननी, द थाचा बनी किता, त्यों कीरणे तियां बाटो डुगेर कीन बश्चा बनने सब बयला थाचा, ता अलिक वोश कराई इंदीरे, कल चिहुडी, दाजुले थापाये बने तेरा कौरं गर्णलान अनी, चाकलिस, एक बटा उसका हात-खोटा फतक के गले जस्ता वाय, जो पनी लग-लग काम है जस्तो वाय, और एक के छेन मा बित्र काहां काम आटा फेरी बल बारियर आजें वाय, उसले दिरे तिरा फर्कर निके रिषाय को शर्मा बानी, मैं लिक्य गरी को शुरा उसकरनू, इंदीरा को निके ठोलो शर्मा निसके को तो आबाजले, करुणा पनी एक दाजला बनी दिवला आनी, तो रुड़ाले एक छिन नवली इंदीरा को नवार में एरी रही, और बिस्तारे बनी, मसंग के जर्कें चेस, जान, तेरे प्यारी चाथी रिते संग गर जर्की, उसेले ता सबेला बने के आरे नी, दिदिक को कुड़ाले उजन चक का परी, आ आटी वरकी न प्रिचार गरनो परिकोला नी, अटी वरकीन प्रिचार गरनो परिकोला नी, बाचन अठारों प्रिच्ट मलायर रोके कोछु, योवपन्यास दुएजार अठतर साल भधाव पंद्र गते पहलो पटक प्रकास सिद्वायको थियो, योवपन्यास को हमिले अठारों प्रिच्ट सम्म बाचन गरे पछी, अब अगाडी को आमस आज अंक दुई मां प्रस ये मलायर अठारों अठे आज़ाव पंद्र भधाव प्रिच्ट ममा प्रिच्ट सम्म बाचन प्रिच्ट अधारों प्रिच्ट सम्म बाचन गरे पारे प्लें। पहिला जोसतो उँ बाटो डोक्न पनी छोड़ियो अचानक किरणमा देख्षेको परिबर तनले उसला नमीटो उना थालेको थियो तर त्यो नमीटो उन्नुको कुने एक कारंडर अर्था वने उस संगा थिये ना एक दिन उसले किरणले आफनो दाजो संग पनी एकांतमा कुरा गरी राएको देख्षी तो देखेका दिन उएक दमने तर्शे की थी दि दिले पहला किरण्टर उसका बारेमा गरेको संगा को कुरा जट्टर सम्जना आयो उना तो आफ ले तेस्तकुने गलती गरेको छाई न तो इपनी मन बित्र उप्रती बायको आफनो भावना संगा आफनी डर पलार आयो एक दिन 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 सो कक्से कोठा बाट बायरे निसकंदे गर्दा मनो उसले विस्तारे कानमा साउती गरेर कोयो तिमी संकाई गोपे सल्ला गर्नुछा बारे किरण संगा बेटनुआई अफ संगा पला तेती नबोलने मोनोस कुत्यो कुराले उज़न आकास बाटे खसे जस्ती बाई उसले वस नाईमा बेड़ दीना बनेर बन्नाई नव्याई उहेडी सके कुतियो ये त्रो दिन लुकाए रा छोपिरे राखे को मन को कुरा छता चुल्ला हुने वो बन्ने डरले लग लग भायर काम्यो मन नो बेड़ दा फ्येरी कोईली इस्तो माउका नाउने उकी बनेर पनी मन कमजोर भायो दाजोले चाल नपाए पनी दीदेले उसका हरेक कदी बेदी हेरी रायके हुन्चे बन्ने मा विश्वास थियो जेस्वी के उस पेरदी ना बन्ने निर्डे गरेर मनोज ला खोजन धाली मनोज ग्राउंड को पल लोकु नामा केटा आरूसंगा बात मारी रायको देख्यो जेता होला बन्दै दरो मन बोकेला उतियते ही लागी आफ़ दिर आई रायके इन दिराला देखेर मनोज परे बाटा उतिरा आयो उसले मनोज लाई छो मा आउनी बित्तिके कुने भूमी के नमादी कन फटा फट बनी एर मनोज मला बरे कर जाना डीलो हुन्छ साथियोरले पनी छोडशन मा किरनला बेड़ दीना मनोज ले बनियो तिस्तो डराउनो पर देना देरे बेरको कुरो पनी वहीना उसले सरासर बनी रायो तिम्र दाई पनी आमरी नियता आओ वाले ने बने रायो आमी सब्बै संग कुरा गर देछों मनोज को कुरा उसले अज्ज बुजीना दाजु क्ये को नियता कुरा जन अना उठो लायो कुरु की हो पहला अपहना अनी मात्र बेटशो मनोज ले मसीन आवाज मा बने आमी सब्बै छों यो एकदमने गोप्टे कुराव पसेले कसेला बनना मिल दाई न तेही बर तिमेले जिये स्वोधने वाब बुजने ओ किरन संगे बुजनो तेही बर दाईरे पनी तेही बर आफे न बनी आमीला बनन लगायो मनोज को कुराव उसले फेरी पनी राम्राजी बुजना ताई पनी दाईले नाई बेटन लगायको कुराव बने की रहे छता को तोहल र अन्योल मा परी रही अन्तीम गंटी ओफ थियो सबई बाईर निसके करजाने अरू बाटा लागे करोना हरू आफना कक्छा में थिये किरण संग कुडागर ने युमाव का सहजे मीले को पनी थियो किरण ले उसको हाथ को इसारा गरदे स्कूल को पचाडी तीर बोलायो उँ डराओ दे पची लागी कैई साथ ये रूपर बाटे हरी रही रायका थिये एकांता जस्तोमा पोगे पसे निरदेगरिको किरण उविदे पची फर्कियो किरण लाई तेती नजीकेर एकांतामा पायराव निके दाखाय की पनी थि अतार-अतार सोधी कीन बोलायको कुरा कियो किरण कैई आसी जस्तोमाव कीन डराँन बायको मसंग डर लाग साओ, मत्यस तो डर लाग दो देखिन छुरा इंदेराले ओईना मन्दे टाव करलाओ दे बोली करजाना अतार हुन्छ साथी अरले छोडशन क्ये कुराओ छीट बन्नो किरंडे बन्यो कुराओ अधे गोप्पेश तेसेले याँली रायको सब्येला बन्नो पनी हुन्दे न यो काम मा आमि मात्र ही छहे नौ तपाईको दाई पनी होन्छ वा अले नए आमिला लगायको दाईलीने तपाईले पनी बन्नो बने को नौ आले नी बोलायको मयले या उसला जण-जण रहस्ये जस्तो लाग दाई आपने दाईले आफ़े नवने की न अरुला भन्न लागायको होला। किरण ले भन्न थाले हो। हैरनस, आमी बिद्धार्थी को काम पड़ने मात्र होई न। आमीलाई करपारी बार देखी देशको पनी जिम्मे बारी छो। पहला शेक्ष्याको बिकास भायको थिया न। आमीलाई बाबुलेसर ने जिवन बिताये तर आमीले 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 वविश्यका बारे माँ सोचनू परशा। किरण का कुराउ केई पनी बुझी राएकी थिया न। जिये बन्नु हो चीटो चीटो बन्नुस चस्तो लागी राएको थियो। उसले बनिये। यस्ता कुरा मा उती बुझ देना। दाजुर्संग पनी शोदमला। तपहेको कुराजें क्यो चीटो बन्नुस। किरण अलिक दकाय जस्तो हो दे बोलियो। हमें बिद्यार्थी अकित को निम्ती खोलियो के वड़ा संस्ता का सदस्य। त्यस्म तपहेपनी सदस्य बन्नुस बन्नुस बन्नी हम्रो अन्रोदो। दाहिले इन दिराला पनी चमीतीम राखनू बन्नु बन्नुवायको चा। वो एक्चिन बोली ना। अलमल्ला परी। उसला महुन देखरा किरणले बन्यों। तपहेले के गरनू परदेना। पांच रुपया के वड़ा रस्चीत काटे पुक्षा। सदस्य बैसके पसी सब्बे कुरा बिस्तारे थायाओंदे जानेशा। अमी देरी साथ यरू सदसे बैसके कास हूं। अमी सब्बे बैको ठामा तपहेला के गार वान्छा। उसले बानी। कुरा नब जीमा यू रस्चीत अले काट दीना। पहला दाजु संग सोचु। देदी संग पनी सल्ला अगर्चु। अनि उँ फटाफट इड़ी कि रहने हेरेको हेरेके बाया। अलिक पार अपुगेरा इंदीराले एक पल्टा फार्केरा पुलुक के अरी। बाटामा दीदीली सोदी। क्ये वान्चत तो ल्यांग्टो। किन लोग्यो तेसले तानला इस्कुल पचाड़ी। तालामाले अस्ती देखी बाने कोई ने तो उसंग देरे गोल्मील नागर बनेरा। दीदीली बित्थामा करायको उसला मन परेना। उसले अपन जर्केंदे बानी। मला क्ये वान्चसता। जायना दाजुला गरशोता। उनाईले अरेता खई कुन सौंकी संस्ताको टिकट कटाऊनु वानेगो। उसको कुरा सुनेर दीदी एक्षिन चुप लागी। एक्षिन पच्छी अलेक नरम बार बोली। आनि काटिस्ता। आ, कुरी नहीं बुजी काट सुनी। आनि बाटा भारी उनेरका कुरा कुनाई बायाना। इंदी राला बने दीदी संग त्यस्ते रिशूट न थालेको थियो। उकीना उसका हरेक कुरा में चासु राक्षे। उसले नाई किने नराम्र करना लागी की छवर। गहर पुगदा पनी दाजु पुगएका थे ना। पहला ता उसले दाजु संग सोधने बिचार करेके थिये। पची फ़री, खई, क्ये मन लागे राऊ सोधी ना। डराई। बने, उने ले बनला नत्र क्ये खाचो बने लागे। चोचे कि थी, तीदीले पनी ता बनली। तर उसले पनी फेरी तो कुरे निकाली न। तेस बारेमा फेरी देरे दिन समकस्यली कुरा गरे न। मनमा चासो बने भाहिर आयो। तर शोधने आठ गरी न। बेत्र मनमा बेला बेला लाग थे। सदस्य बाय, तेसे को नियुमा पनी किरण संग बेटी रहना सजिलो हुन्तियो की। गर्मा दायला बेटन खेटारो आयरन थाले। माती कोठामा बस्चे रख्ये कुराहो बिस्तारू संग बोले को सुनिन थियो। बेला बेला खाजा पानी लियर गय का बेला। उन्हे और का तीखार त्रसीत आखा मात्र देखिन थियो। आ बाद सुनि देना थियो। किरण पनी आमन थालेक। किरण आउदावाने उसले कस्टो कस्टो असजीलो लागतियो। उपनी दायको कठामे गंटाहो बस थियो। उसका ठूला आखाले इंदी राको सीर पुच्छर नी आल थियो, राती पिरी होंदे तरकी रांथी एक दिन फेरी कीरण को मौका पारेर बन्यो, अब बता प्राये तेरे साथी अले सोधेश्य ताली सके तपारे नली दिनाले कक्षा का अरुकेटे रूपीन लीना मानी रायका छायना केई फरक पर देना यो लियेर, तपारे ला गरबाट पनी केई डारों देना अस्ति पेन दायरे सोधे हो न थियो, त्यो टिकट काटे रा कोसे ला देखाऊनू पर देना अफेशंग लुकारे राखनेओ, अफेशंग राखना मन लाग देना मने मही राखे देऊँला, बरू पैसा पनी मही तिरऊँला, खाली उंच बनेर सोई मात्र गरी देपुक्षा की स्वाई पनी मही गरी देऊँला, किरण ले हासता ही सोधे, टिकट को बारे मा क्या न सुने के उसले सोधी, यो क्य को टिकट होता, खई दायपनी क्या बननों, क्या उन्चे असको सादस्चे लिये पची कीरण ले बन्यों, फिरनोस, आम्रो देशमादी काम सा मानी सरू गरीब सन, कैई मुठी वर दनी मानी सरू ले लाखों गरी वरू माथी सोशन गरी रहागा सन, आमीले सोशन का बिरोध मा जनचे तना फिजाओन उपर सन, इसता काम हमी बिद्धार थिले ने गरना सक्षों, आम्रो पुरा आम्रो अमा बाबा अरले पनी पत्थ आउशन, कीरण ले बन्यों, कीरण बने कामा उसले जहन भुजी न, उसले पढ़ने कितापमा पनी तेस्ता कुरा कतई थियानन, ती कुरा सुन्दा उसला बित्र डर्ज अस्तो पलार आयो अपनो दाजोपनी ते स्तोकुराम लागे को सुन्दार छक्क परी कता कता कमिनिस्ट का बारेमा कुरा गरेको सुन्थी कर्मा कास्तावरा पानी पंदेरो गर्दा आफले सुने का गित गाउन दाएशता गित कॉम्निस्ट का पो उन्त बन्ने के सुने की थी उसले बनी वसम केई मावनी सदसे पदसे उन्ना दाईदी दीरू बाय के रायेशन माला यस्तो कराम रूची चाये न, तब है अरू गर्नोस इंदिराको कुरा सुने रा किरन निल्ला पर्यों इंदिराले ते सरी सीरे जवाफ देली वन्ने सायद सोचे को थिया नावला उसले मनोज अरले महा इंदिराला सर्जी लए टिकर को टाउंचू बने को राये चा शात्यर को अगाड़ी अब को सरी मुखते खाउनु जस्तो बाया उसलाई किरन ले इंदिराला समझाओ दे गर्दा आई प्रोगे को मनोज ले जरकी दाई इंदिली बने क्ये भाव खोजी गिनी सब्बई मौरे गठामा ती मिला मात्र बासन मन्चा बने रपोत्ता इड़ियो छक्क परी फेरी दुईजाना मात्र बाये किरन ले इंदिराला बुजने सकेको थिया ना उसलागा आकर्ची छे जस्तो पनी लाग थियो कुनी बेला तेसले आफिला कुनी वास्ते गर दीना जस्तो पनी लाग थियो पटक पटक आपनो मन को कुरा बनना खोजे र अपनी बनना सकेको थिया ना एई टिकट काटने नियुपारीर केई बननी बिचार गड़ेगो थियो, त्योपनी सफलों न सके नुपनी पर जादे गरिके इंदिराला बोलायो किरणली, इंदिरा हिंडदा हिंडदे उब्भी, छोमा पुगेर बोल्यो, टिकट काटे पनी न काटे पनी मतपायको साथी न किरण प्राय दुई जूर लुगामा मात्र देखिन थियो, कहली नीलो सट र कालो पेंट, कहली स्यतो सट र खईरो पेंट, उसका खोटामा जुद्ता प्राय देखिया, कुरकजाला फन को मारने फित्ता भायको रबर को सैंडल होंतियो सदे, केटियर ले उसला उड़ाउन तर प्राय सद ही, यह उटे ही सोट मा देखिन दा लाग थियो, क्ये उससंग अरू लुगाई छाने नोला, और फिरी आफें चित्त भुजाउं थि, केटा मान्चे का लुगाने कती होंचन र, ते ही पैंट, सोट अनी दोरा सुराल र गंजी, साना संजेल त आमीले बनी ज कोल्टे होंथी, फेरी रिता थपती, खोई, आमी संग तो बोल दाएने कईले, यह उसको बंदाई गर्दा, रिता को अनुहार जर्के को जस्तु देखिन थियो, करूना थपती, मला यह तो त्यो बोले को पटक्के मन पर देना, डेंडे स्वीरे, यह ताला पनी, आमरा दा को कान को छोम, मुखले आरे निक्काई भाबो को दाई बानी, अब तिमेरु संग पनी छोटने दिना आये, करूना रे इंधिरा का आखा मिस्चिये, प्रस्वन चिन्न बोकेर, करूना निक्काई बेर मौन बाई, इंधिराले बिर कोटी खमचाओ दें सोधी, किन छोटीने करूना रे इंधिरा पनी एकाई कमबीर भाए, मानों उएले ने उनेरले छोटेर जान देछे, अरुकुरा स्वदने आट दोबैला आये न करूना चुपचाब बसी, इंधिरा ने थी खुल्ला किताब, अलिक उत्चाहित उदे बनी, कार आएछत तेरो ब्यावलाको गार, चिकाम गर्चन आरे दलिता लाजली सेरो निवराओं दे बोली, मास्टर सर्याओ, तेरो साडे, सरकारी स्कुल्मा दलिता अनुवहरलाई निके बेर्षमा अतकेला वित्र बंद करेर कोप्ड परी राई, इंधिराले कीरण्ट र त्यो मास्टर लाए मनको तराजु मालेर तौली एक्छेन, काहा को त्यो चुक्चुकी कीरण, काहा को सरकारी मास्टर, दलिताको बागमा ठुलै माचो परेक देखेर आरेस पल आयो चिन इन्दी रावित्र दलिता को बीहे को कुरा फैली दे थियो कोई बनते और सद्धे दानी चारे कर्म क्याम गार्णी नोकर चाकर छन्डे नंदा आमा जुपनी चाय नंडे गोबर ग्यास बाट चुलो मा बाद पकाऊंचन्डे करता जन लेप नही पक केर आमरो ठाव पाऊंचन्डा आमा बाबु लोबियाल चन्नी चोरी दिना लाए बिभाको दिन मन्दा के अप्तास समय इस्कूल आई रहे कि ललीता ला जिसकाई रहे सब आईले कच्चे कशलेत वो जाने जिल्लाला लक्षेत करेरा गित समय बनाई ललीता लाटी पूरे अरुले एकोर जिसकाई पनी कुने उत्तर दिन ना थी फूल को बासना जाई गाउने मगमगाई को थियो ललीता को बीहे को चर्चाले फागुनको 25 कते स्कुल बाट करना गई सिधे बिये गरतीर जरे इंदीरार करूना पनी अरु केटा केटी अरुको लस्कर संगई पाईलाई पिछे कुट-कुटी जस्तपनी वही राये थियो सांस पर्न लागे को थियो उने रुपुगदा आगन मा जग्गी सिंगार येको थियो मांचे को कुणुलो बेवली का दाजो शेक्युआमी बेटिये देखने बित्ते के सोदे कीन डीलो नी आगन का मांचे तिरे एक नजर गुमार केट येरू बेवली बसे का कोठा तिरे गाये खुट्टो राखने ठाउं थिया न ललिताली इसारा गरी ये तै बसाउना आओ वस्तो डिला गरे नौमती बाजा को आबाज संग संगे जन्ती आई पुगे ललिताला तेत्ते के छाडेरे इंदीरा हुल संगे बेरीदे बाइर निसकी उसलाई ललिताको ब्यावलो ये निठूलो उत्षोकता थियो सबेले जन्तीलाई ताकी ताकी आणे अक्छे ताले चाती बित्र ओत्तियेको ब्यावलाको चाती देखी उबो कैई पनी देखना पाई न उसले बर्योटा गूरो हिस्ची परेको जन्ती संगप आखा जुदे मनमा अरकाई तरंगा बोकेर बित्र पसी देखी इसता ब्यावलो ललिता ले सोदी केको देखनोनी छाथा बित्र लोके पसी इंदीराले असंतोस पोली अब बरे जग्येमा देखी आली नचनी ललिता लाजले मुस्कूराई बरू उता गूरे जन्ती को अनुहारले बनी इंदीराको आखामा जिलिक का जिलिक का बत्ती बाल दे थियो स्वेमबर को बेलामा बेलोको सिर्देखी तीर समय एरी इंदीराले निक्केट हाट्येको अग्लो कद गलामा ठूलो सिक्री बायरी देखीन थियो कालो चस्मा टाका को टोपी ओठे चोपने बाक्ला जूंगा गोक्रे गोक्रे नाक दुबेहात अगाडी पटिल्यार मसक का बाधेर उब्येको भलाद मी देखीने किरण फेरी टुपलुक का आयालियो उसको मन को आखारवा जजलकोला आखामा बोकेर वरपर द्रिस्टी गुमाउदा गुमाउदा गुमाउदाई अलिक पर आगन को गारोमा बसेर साथ चे किरण तो उसेलेन पो नियाली राइको रहेचा उलाजले राती बाई आज पनी उसले नीले तर नया सर्ट लगाएको थियो जरी जोट्ट गहनाले सज्जे के ललीता को अउलामा औरको अउठी थप्पियो नहेरू बंदा पनी आखा गर तेही ठोकीन थियो सुरा बर्से कलकलाउदो उमेर के ललीता पहले पनी रामरी थि अब तो जन स्रिंगारले सजी सजाओ दा धपक का बली जग्यमा एउटा कहले नोचीने को मांचे ललीता को आडमा बसे को थियो उसको छोब मा ललीता माटा को सान हो मट्यांगरू देखे की थी मन के आँखा वरी गुमी रहने किरण कोती बेला कोता लागे उसले थाई पाई न उसका आँखारे खोजी गरी रहे तर देखिये न किरण अलब बाईपची को बांकी रात सुनचान एक यूग जस्तो लागी रहे उसलाई तर अपनी बिभा का हरेक बीदी मा किरण आफ़ स्वेम ले भागली रहे को कलपनागरी रहे ब्यान उ टुपलुक कते ही देखियो रात बरी मुर्जाय को उसको मन ब्यान को गाम जाई जलमल बार उजा लियो हरदा हरदई आफनो साथी अरका की बाई की थी उसको नाम थर गोत्र समय परिवर्तन बैश सके को थियो अनि एक मंत्र हरूर दान का लावा संगई उसको कीरिया पनी सरी सके को थियो आमा रोई रहे की थीन साइध उनी आफनो अतीद्धे की बर्तमान सम्मा का बन्न न सकीने नारी सका सरू सम्झा तई चोरी को बविश्य संग पिरोली राय की थे नकी बेवली अनमाउने बेला बाय काहम को उजालो संगई दई ख्वायर साइध करे बाजा काजा कन की दे अगी लागे यो बेला को पंचे बाजा को दोनपनी कति री दे विदारक तेसे तेसे रों रों लागने गरगाउलेर साथी संग्डेली नरमाईलो गरी आशु जारे लाग थे यो तो घरबाट उसको सरीर सदा को लागी निस्केको दली ताले बिस्तारे पाइला अगी बढ़ाई तर तो यात्रा तो दिनको लागी मात्र थे न बरु जीबन भरी का लागी उसले अब और कई यात्रा को थालानी गरी राएकी थे अब उसले थाकनों ने थे न नसकने उनु थे न यात्रा ताय बैसके को थियो जीबन भर को बिदाय का गर हुँ हाथ हल्लाउँ देई भरी खुट्टा गिसार दे लागे उकालो इंदिरा आरू पनी बाटा भरी उनेरू केई बोले नन मानों उनेरू लास्ट चलार फरके का मलामी हुन राद भरी को अनिदो शरीर आँखा बोकेर गर नजीक पोगेपची इंदिराले पुलुक का पची फरकेर यहरदा किरन पनी संग्संगे आयरे को देखी गर सम्माई पच्छायर आयको जेखने बित्ते केई उसको शरीर शितांग बायो उस संग्संगे करुणाले पनी देखीर करके आखाले इंदिराले हरदे बेंगे गरी आली लौ अब पच्छायर गर सम्माई आउन थाले चे तेरो बाजे अब देखेने बोती मेरको नाटक मज जाले अईले चाहिए किरण संग असाद्धी रिसुठेर आयो उसलाई उठींगा उब्बी करुणा पची न फरकी सराशर इणी राई चाव माई पच्छायर को किरणले जर्की देशो दी किन या आकोनी तेती लामा बाट चाव राद बरी को अनी दो ब्याने फेरी रूंधा रूंधा टाव को चड़के को अला गर समा पुरय दियो मने राको उसको कुरा मनमा मीटो लागी पनी जर्की दे बानी ओहो हमरा पुचर लागे राउनी अनी पुरय आउना आकोरे सद्धे आमिला पुर्यानो को आउँ सर राती भाय को भाय पनी एवटा कुरा दिवस्टो आमिला आफनो गर आउनो कोईली देखी साथी चाहिएको सर बीत्था मा फेरी आउनी परे पनी गरे समझे किना आउनो परे जिसके ने खोजे जस्तोंवार बनाऊ देए उसले बोलिय तपाइको गर्मेरो पनी तवनी मगय आवब और थपक का फरकी पनी आलियो उसले तपाइको गर्मेरो पनी तवनी बन्दा जनक का उठे को रिष्टुरंते मत्थर बायो आगन मा पुगदा डरले हो कि लाजले हाथकोडा फतक का भाय का थिये अजई आमाले तेल थपनु ती नानी लाए जुलुक कर देखाय जस्तो लागया थियो बसता पनी नवजीपव गए सन कस्ता नी ती मेरू पनी कर्मा आको पाउनो ला वास्ते न गर्नी पूर्याउन बलाय कि थी पठाय ओली नी तेव बिना आशको पाइले चल दे न मसला आलनु नी अबा आमा पनी कर के गर्च वाई अलेक बचेर काम गरा आपनो निर्दोस पन चंगा खुब रुणमान लागयो इन दी रालाय रिशुटेर आयो किरन संगा उकीन नचाइदो गरी पच्छाओंते सदें गालपारी रांचमालाय अब अमा यसको संगते गर्दीना बोली बेटेर साफ पानी द खाजा कहांदे गर कि करुणाला चो मा गरा जरकेंदे स्धिय अन दी राले तलाचे कोसे व्ला देखताई कीन रिशुटे न परेको नि तेसको त्यसले तेरो कि बिगारी देको चाँ घरुना पनी उसते जरकेंदे बोली मला सबवे था चा तौं पनी कौम कीजए नस तेसल उसला कीरन को निकट पुगदाई गय चेह लागना थालेया। बेला बेला उएकांत पारे र कीरन ला बेटना पनी थाली। तर बेट मा पनी क्येक्के नग पड़नता जसतो पड़ाय के कुराय गर थिये। क्येके बन्चो बनेरे बेड़ थी बरतेत्ती के फर्कीन थी। उसला कायले काई कीरन संग पनी रिचूटे राउं थियो। केटो मांचे बार पनी क्ये बनना न सक्के कवला। पेरी चोस्ती। तर उसले मां संग बननो चेह के चार। उड़का थुनेरे कोठा बित्र तनाब्र छर्पटीमा मन मने बरबराय राई राई आखा राता अंजेल रोई चाओ। तेसका बाजेला केई बनने नाउने। उए यहनुने आमा तेसको गती। करूना फटपताउदे बान्चा तेर पसी। आज़के चाओने पाज़के से अद्वे लागा पाजह राताऊदे onma मने बनताऊदे शुर। साथी अरले पनी स्वंकागर न थाली सके, क्येकिये बनेर जिसकाई रांशन, एक दिन नेके सहास बटुले रूसेले बानी, किरनले अनुठो अनुठो अनुआर बना रहास न खोजियो, एक चिन पसी बोलियो, ओ, मला अपनी साथी अरले जिसकाई राक्या सन, उसले फेरी र अनी किन तेसरी अरनुत, रह आनुठो भाले, किरनले खुले जसते बार बोल्यों, अनुठो न तिमी पनी ते जत्ती बेला पनी एरीने राय के होंचें उन्हिंचें उन्हिं, इन दिराकान वहर लाजले रात वयो, अनी दुबए जना आसे, खाल-खालमा कुल्दई जाा द किरंडे फेरी पनी उसते गंपीर पाराले बन्यों, मैंडे पनी पाउने पर्षा बने को छोता, मन परानों तो पाइन छानी, अन्य फेरी दोवेजन आसे, त्यो दिन को बेटर गौफले, उन्हें अरु बित्र का सबबाई संकोचरला उखेलेर लग्यों, खोलने नसके का मन क खुरे आरु पनी खोल दाई गाये, उन्हें अरु एकरका मा डराओं दे पनी प्रसन न थिये, एकरका का नोट आरु साटा साट को क्रम जहन बढ़ दाई जाना धाले, ती नोट कापी बित्र किरंडे खाली का आगस का टुकरा, मैयूर का प्वांक, गुलाब को पात, एकर कोटेशन पनी लेखी न धाले को थियो, किरंडे लेखी का हर एक बाक के उसले दोहराई ती हराई पढ़ना मन लागतियो, तर तीनला लुकार राखना गार होनाले, पढ़ना साथ च्याती दिने गर्थी, उसले चे कईली पनी उत्तर पढ़ाई जाती लेखना मन लागे पन पनी डर लेने जित्तियो, लेखी सकर अपनी कती पल्टा उसले किरंड संग अभिश्वास गर्दे च्याती कि थी, बित्र कता यवटा डर सदी चल मलाई रान्तियो, र प्रस्णा कर्तियो, सब बलाई द्यखाई दियो बने, क्ये ता मान चे को क्ये बार, पहलेले के उसले मले किना उसंग अशरी संबन्ध बढ़ाय कि उली, किरंण को नाम के उसको चाया पनी देखना मान दी न दीदी, फेरी बनी मनले सोत थियो, आखा खोले पनी, बंद गरे पनी, वो आफे ही संग चा, क्ये गर्दा पनी किने जादे जादे न, प्राई नीलो सोट र कालो पें कलपना गर्थी, आफेले मीठो खांदा पनी उसको समझाना आई रहन थियो, उसको गर्म हरेक आई तो बार पाकने खीर ले किरंण ला समझाई रहन थियो, उसले एक दिन आफेले सबे बंदा मीठो लागने परिकार खीर हो बने को थियो, कोई दे काई, दाजुला बेटने नियो पारेरा गर्मा आउदा, आमाले राम्राई सत्कार बेभार गरेकुमा उफोरूंगा पर्थी, एक दिन आमाले मोई पारेका बेला बनें, कोईले के लगी देव नती ना निला पनी, देरामा दोई मोई खाना पाइन देना मन्ते, यहां तेत्ते के अमिलीलीर जान्छ आमा कत्ती कुराले इंदीरा लग्के खोचा सकानो आखो बायो, मोई बोक न अब उसले दीदी का आखा छली राखनो न परने बायो, अनि उसले किरण को डेरा सम्मने दाई, क्यो, मोई तरकारी पुराई देना थाली, देदी उच्छंग चर के दे बन्थी, आमाले आमाले इंदीरा आखामा नीलो, सट्र, कालो, पेंट मसज्य को योटा चेत्र बने रोबिनाउ थियो वो सोस्ती, उसले किरण लाए मन पर आएको, कि उसले लगाउने नीलो, सट्र, कालो, पेंट लाए दाजुरा किरण को गईरो दोस्ती देखती हूँ, वो देरो ये कांतमा विस्तारी, देरे बिरसमा कुडा गरी राएका देखिन थे पेला-बेला किरण उसले चीने को बंदा तेरेने रहस्य माई लागतियो, तेसो तो उसको दाजु पनी उसले तेस्ते लागतियो वो तेस पेला जना चम्बित हूँ थी, जब इसकोल में छोडे राएको किरण लाए, वो गरमा पुगता दाजु संग गफपरी राएको देखती हूँ, तेस्तो बेलामा किरण लाए खासे वास्ता नगरे जैं, हतार अतार खाजा खायर, दोको नामलो बोकी कांस काटन बा बात को धालो बारी उन्यरको देवरे पट्टी फ्यातत भीशाँ देई, नजानी दो पाराले एर्थी, उपनी कोल्टे पाराले उस्चे ले राएकों थी, अनि मनमने हासते ही सोचती, यो संग बिजगर न पायता, कासपानी को दोक नहोनी राएचा पन देई, सोचे वला म कुने दिन बेलुका आयो बने, उप्राय दाजु संगे सुथ थियो, अनि बिहान खाना खारे संगे स्कूल जान थियो, खाना खाने बेलामा इंदीरा के आमाले, बात को थालो औरी परी बिविन्न परिकारले बर्येका बटुका को गेरा देखता, दाई उसलाई, जिसकाउ थियो, तो पहले जुएला जास्तो बटुका को गेरोपो लगाई जिनु बहता आमाले, बांचामा एक्षिन हासो उन थियो, उलाजले टाउको नियो राऊं थियो, बेटमा किरण इंदीरा को काम को तारीफ गरते आधर सा चाटन थाल थियो, ते सरीने काम गरनु पर्ष आपनो मात्र होई न, अरुगोबनी मदद गरनु पर्ष पची हामिले बन्यको बेवस्ता आए, पची जन सब्बे बराबर होंचन, तनिगरीब बन्याने कोई होंदे न, किरण का कुरा प्रायो बुझदी ना थी, तनिगरीब सब्बराबर इको सरी होलान, उसको दिमाग पटक के टिप दैना थिव, टीन का छाना उनि मानचे का गर पनी, आम्रो जस्ते खरको छानो गवापको उन्चाता आम्रा काका आरको दानफलने देरे खेत का खला जात्तेने आम्रों पनी उन्छाता आम्रा बाको मैलो कमिजपनी पर और टाहरी खेत का सुवेधार बाको आगर मा टलकाने कमेरो जस्ते श्यतों उन्छा रा एक दिन जिसकाउंदे बानियो काम तो दर गरिंद राया चाता शासुख खुशी पारिने राया चा किरनले जिसकाई को चे मन पारे न बिहेगरेर गईपची छोरीले चे सद दें कास तावरा पानी पंदेरो जुटु चुलोने मात्र गरनो परनी तिनका आम्रा बाबुर आफनो लोगने संग लाड़ियेर संग संग इन्नू बच्चा पाउनू लोगने को दबाब मा बसना कीना मन लागेको आफने प्रस्ण गरेर आफने जसकी उसले अलिक नापिये जस्तो गरेर उत्तर दी वोता अमर माता सब बेथो गरनो परछ न गरी खाना फुग देना बेटा मान चेका हाथ पनी कत्ती नरम उसले ती हाथ मान परेका थिये किरनको तो जे पनी कत्ती राम्र जस्तबनी लागेको थियो देश्वेला मन्जु बिमली तीरथुम वाकुमा जन्मन वायको हो वाको यो त्यसरो पुस्तक हो रो पन्यासका रुपमा पहलो पुस्तक हो वाको पहलो पुस्तक कविता संग्रह दुईतो पांसु, दोसरो पुस्तक सस्मरन खीर रो तेसरो पुस्तक अत्रिप्ती उपन्यास हो रुगा खोकीका कारण आवाज केई फरक भायको नाली नियमित तुर्वल ताले यसलाई बुजेर सुनी दिनुन मुनेचा बनले विश्वास लिएको छु मन्जुबी मली को पन्यास अत्रिप्ती को तेसरो सिंखला बाचन अब सुनों प्रिष्टा कुनांतीस पाटा असोच को बैडा, दस कक्छा को अन्तिम दिन, सबबै कम्भीर देखिन थे लामो समय संगई बिताय का साथी अरु सद्धाय का लागी टाड़ी दे थे सबबै का आखा रसीला बई सक्टिका थे स्कुल को मैदान चुपचाप निदाय जस्तो लागी रहे उने अरलाई सदैं ठुल्ठोलो सोर मा गाली गरने सर अरुपने आज महुन थे गुर्योर ले गलामा मालार निधार मा अभीर लगाय दिदे वने बोर को एसल्ची को परेडाम हतेंते संतोस चनक थियो हामे आसा गर्शों यो पल्ट त्यो पल्ट वन्दा पनी राम्रो गरने शो ये करकाला बिधाई करने करम्मा किरन ले पनी इंदीरा को निधार रा गाला वहरी अभीर लगाय दियो उसको मन खुशीर संकोष दुबई मा छता चुलला बायो कता कता त्यो अभीर को हाथ हिऊंदो तिरे पुग्णो नी जस्तो पनी लागयो उसलाई फेरी ततकालाई सोची छे की भगोला यू मन पनी उसले पनी एक हटकेलो अभीर किरन को अनुहार भारी दल दी अभीर दल दाई करदा मन मने बनी लूता दर पनी लागयो उसलाई योने अंतिमी सपरशपो हुनियो की रुणची आशो भय पनी हलका खूले राशी एस भल्टाऊ जी आपान पसी एक और कोशीता हाथ मिलाऊ दे ती तर बितर भाय केटा आरू येट येरू बने एक केटाऊ गाटो परेर आशो जार दे थिये, कोई जिसकाओ दे पनी थिये बिछोड़ी दे गरेको जोड़ी अरू लाई बिध्यार्थी जिवन को त्यो पईलो बिधाई, तर कसे ले तस्बीर किसना क्यामेरा तेर सायना मन के क्यामरा ले खीचेर मन मैं सजाई रहे तस्बीर अरू उन्जे अरू कोई पने अतार्य का थिया नन आजस समाई सब्बै को मन मा ठापप उब्ये को थियो काहम डाडातीर उरालो लागे पची चुपचाप बिधा हो दी थिये गंबीर मुद्रा मा हाथ मात्र मिलाऊ दे रहा मनाई मनले बिचोड का तस्पिर खीचताई खीचताई यह जोडियरू बने अजजे पनी पार ग्राउन को किनार्तीर उबीर आएका देखिन थि एक दिन इंदिराला मन मा तेस्चे आट पलार आयो उस रासर किरण को होस्टेल को कोठा मा पुगी वो खाट मा पल्टी रहे को थियो एक चोटी इंदिराला अफन दैलो मा देखता जासंग तर्शियो इंदिराला पनी उसको अगाडी पुगे पसीपो अप्ठ्यारू लागे रहा आयो कुने योजेना बिना आय की उ? किये बन्नु न? किये बन्नु जस्तो बायरा हतार हतार बोली यरनु न? मले असती 20 गणी तको पूरी नूट सारने पाय की थिये न? अब तपाई संग जाजागी बेटों दे न? क्ये गरनू? जन ठोलो तयारी गरनू चा? किरन ले एक छिन उसको अन्वार महरी रायो वस्टेल मा अरूप बिद्यार थे अरूपनी थिये यो बेलापो इन दिराला अज्जे असहाच चस्त लागयो तय पनी अब उ आयने सके की थी? मुडामा बसी एक किन्समा दुबई महुन बाये अनी किरन बोल्यो उन्चा मेरो कॉपी लानू? सारीर चिट्टे लिया दियनू? मला पनी चाहिन चा? देरे कुरा गरना सके नन? बसे कठामबट जुरू को उठी? किरन ले केई न बोले को देखेरा उसलाई आफिसांग री उसले भनेो, मा विश्यक कुने टूंगो छाई न? कही बर्षा संगई बितायों? तिमीले यो परदेश मा मेरो असल साथी बर देरे सहब गरेों? तिमी बाट माया पनी पायें? मा तिमरो गोंडला कईली बिर्शन सकती न? रमेस ताई जस्तो अभी भाबा क्या साथ ही पाय आमरो गाउमा स्कूल ने न बार यहां पड़ना आये कोई न? मैले इस स्कूल मा संगठन गरनू थियो रमेस दाईरा मरित्यो काम पूरा गरे का सो यो गाउमा अब रम्रो संगठन बाये कोछा मन परे अजे पनी तिमीले काम गरे उन्छा तर अमा कार्चाह गर दी न? किरन मा आरे उसले मन पराये कि केटी साथी रूदे थी कि रंडे विस्तारे बन्यो ते सोई न? मेरा धेरे साथी अरले पनी योकुरा था चा तर अरूले जस्तो पड़कें दो पाराले मा अगी न आये कोई आज पनी मा धेरे अन्योल मा छू अब साथ चेने हमरो बविस्यक्य हो बरंगवर आयो ते त्रा साथी अरले जिस्काउँ दा जे पाय दे बन्दा पनी उसले सोहर वसी देदी संग उसके कारणले कत्ती पल्ट बनावन पनी भयो आमाले देपनी देदी को गाली खादे उसले गोरस तरकार तरकारी ओसारी रही आका पुस्ते बनी ती कुने कुरा मला थाच है न अब आज बननु परचा तिमी मला माया गर्शों की गरदेनों एक चिन कोरियर उसले बालियों बहले ने तिमीला माया को प्रस्ताप गरेगों त्यो कुरे मा कसरी बिर्शे न सक्षु तर आज ही हमी कुने निर्डे मा पुगी आलना सक्ते नो आज हमीले हमरो ब फुद्त निस करेंडी इन दीरा आगर मा पुगी सक्के कि थी किरंडले खाता समझायो उसले पची फरकर मुशुक का आसते बनी बोली ना उचु गहर पुगदा तेरा आंद्रे जुड़ियेका साथी सें कती सन्नी आमा पहलो पल्टा आज जरके कि थीनु उसले बुजी आ अमिला ता सार्नु पर्दाने कसे को नोट छोड़्स उसले पनी उसले गरी चवापती गोईता बनी शला नियामा की प्यारी होना बाय न बाय का कुरा था पेरा सान्त बाय न आज देखी मन इंधिरा को त्य आकरामा को उत्तरले करोना एक्षिन्ट आलला परी विस्तारे उ बांचा को काम करना थाले की थी खाजा खायर निस्के न लागे की इंधिरा देदी को छोओमा गर सामाने पाराले सद्धाई जे बोली और रिशे आलनो पर चाता देदीले उसको कुरे नसुने जस्तो एक और फरशिका मुटा क्यलाई रही उसकी सबेंदा मिलने साथी तेने रिशाय पनी उस्चेला माय गर थी उच्छोमा गईर एक छिन उब्वी और नियूरियर योटा मुंटा भाज दे बोली तमसंग साथ्चे रिशाय क्यो करूने आजा देदी बोली न नराम्टा लागे इन दिराले उगोप्टो परे रा सोक्षों गर दे रुन धाली करून डाले नियूरियर उसको अन्वारे अरी बईनी साथ्चेने रोय राय की थी बिस्तारे छोमा गईरा हातले बईनी को टावक थुम्थमावते बोली अनि तोले जै क्यो बोला रुन धाले किनी फेरी किरनले क्यों बने क्यों लाजर ढग दोबाई मिश्चे को मनले गमल तो लेले जै गरी पनि जै बने पनि मैंने क्यों गयले क सहले बने किछू जै बने पनि तोले बने बन्छो नै अनि आज चेशा गयानी मला क्यो चेख दूखे है अंगालों में दुबै रोई राये, देरे बियर, कौशी बाटा आमाले देखी छन, कराये न, अजे के बोई न अर लाये, काम गरना चड़े रा, रामरे अंगाला में पो गाटो परे का संत, कोईले नहुर कीने बाये न रुपनी, जो संगा हो दै, दुबैले आमाले अरे रह आभियर में पठाऊं थियो, ते सहीले सब्बै बिद्यार थे एक पट फेरी बिद्यालाई फरके का थिये, परसला कुन बिद्यालाई पायक पर्षा सोद्धाई खटाऊन थाले को थियो, इन देरार करुणाले आफेले सामा अक्छिर चिन्ने को बिद्यालाई रोजे, कीर अब उसलाई दिदिको जबाफ दीर अनु जस्तो लागन छोडे को थियो, उसलाई केई थाना बायका कुरामा पनी आरोप आई रान्तियो, जे बने पनी पत्याउने बायपता, मायार रिस्दुबै मिश्चिय को अनु आर बायर उसको आखामा आई रान्तियो किरन, जाली गर नद पनी शकती नथी, टाडी नपनी शकती नथी, उसले अस्ति बभीस्ची अनिश्चित चावने को करा समझादा, एक और मायागर दाई मन मा दुखाई मागन मा कुने अर्थ चाईन बने थाहाउंदाउदे पनी, उख किरन लादे पची लाटिय असति बहिरान , पोलrud फिम्रों माइन से ञुके हैं सत्याव cocaine , पेड़ी कुछ प्रे элем जूली उप सनगे हैं। मैं जός को सब्सक्राहिक कईुत्तु केर भाटाए, व्मुत्तु के किउने हिए कई। करवाट धायर परिक्ष्या दिनू संभव थिये न, केंद्र के नजीक मा डेरा खोजनू परे को तियो सब बैले, देदी बनीले केंद्र बंदा आधा गंटा टाडा, आफं तकुमा बसनी बेबस्ता मिलाए, परिक्ष्या केंद्र एरन जाधा किरन संग बेट वायको थियो, तो मातलो गरा पनी दोई ता केटे आरू बस्य कराशन, बजार मा जाज दिने दान्चन आरे, यो सुनेर इंदी राको मनमा चीसो पसे और विस्तारे ताथीं देगायो, परिक्ष्या बंदा, दोई दिन अगी करूना फिर इरिसाओ दे कोठामा पसी, एक औरो गणगण तो मुर्दो तो तो मातलो गर्मा पो डिराली नाई पोगे शे, तेसले चाए अंत कोई डिरा बेटिन नाशा, दिदी को कुराले इंदेलाला एक मन खोसी लागयो, पर आरको मन रिस्पनी उठियो, खोसी को कारण थियो, किरोंड बास्तामा आपु संगा प्रेयम कर्दो र और कोई किन यती टाड़ा आयका संग, सबई माती बजार में अटाऊंदा त्योचे किन आठेन, उसले पनी उस्षेकरी उत्तर दी, और क्ये गर्नो तो अब उस संगा किन आई सतावने बाजन जानू, उसको आफना खोसी यो, उसको सोतन तर दाओ, आमी संगा के लेन देन, आमीला के को टाओ को दोखाई, अस दिक केंद्र मा उसले आमी बस ले ठाओं सुओ देको थियो, बहले आमी तो ठाड़ा गाउमा बस्षो मानी देको थियो, यहाँ पो अन्मर्ये चासा तित, देदी करी सज्जे मारेको थियो, उस गनगना होदी थी, जान्चे स्वलानी आ अब हीत गर्दीना बनने था थियो, बोली पल्टा बिहाने कि रण उनेरु बस्षेको कार मा आयो, करूना अल मल्ला परी, उपो सहजे आयरा परेक्षा का बारे मारा अब कम्बाइनी स्टड़ी गरनू पर सा बनना थालियो, करूना क्याई बोली न, नवंदै अब उनेरू समेक्त रुपमा पढ़ना लागे। दिन्देने करूना पनी फरसायले पाराले बोलना थाली। लाग थियो। उसले पुराना कुरारू सब्भी बीर्शी साकी। किरण लेक्या बुझ्यो कुनी और को दिन्देक्या आउना छोड़ियो। उसले आफें संग रिशूट न थाली। आखेर देदीले सब्भी कुरा बुझे के थी। अब देदी संग लुक ने कुरायता के थिया। किनो मले तेसलाई नाउनु वन्न परेकोला। फेरी सोची। उगाड़ी वायको बिलाता जहन। फिट्टिक के दिमाग मा केहिता बसते न। अनि फेरी मन आत्तियो। अनि उर नाउदा पनी मन टूंगुमा छाई ना नि फेरी। परिक्षा बन्द अगिलो दिन वो आफ में किलन बसते को गरमा गई। किलन जोड जोड ले बोले रा पड़ी रायको बाईरे बाटा सुनी। अफंता के गरमाई पनी पेत्र पसन मन लागे न। बाईरे बाटा फर्की। कोठामा आउदा देदी फेरी बम भार बसे कि थी। देदी ले बेंगे आनी आली। उसको दर्शन न गरी करें ताला खाके पजदे ना निया। तेरो बगबान होनी हूँ। पुजा गर्न ता जाना ही पर्य। पहिलो पल्टा उसलाई हाफ फोले गल्दी गरे कनु बफ़ आश्चरी होंदे सोधी नामाले। की वंचे यो। पड़े की थी यते इने अरूले पनी पास भाय नंता। दाजुले बने। पास भाय ने दिमागले पड़ेर लेकने अरू। दाजुको बेंग्यात्मक बाकेले च्वास्चा छोयो कते। दिदी बनी रात्ता निलावाए कोसे मुंटो लगारे बुईतीरा टोलाई राये। बात को थाल पनी आफाई गुमे जासतो लागे। इन्दी राले डराई डराई सोधी। कोदी जना पास भाय चान्नी। पात जना मुख आँ भाय रायो इन्दी राको। ताहिले तर्चाउने मात्रे असो बने को पनी उन काम गर्दा गर्दे मकै का गोगा संग है। मन का थुप्रे कुरा अरुपनी भासते डोकामा हल्दे गरे दुबाई दे। परसिपल्ट मकै को भारी स्युक्कु आमको अप्ट्यार डोको उचाल दे पसाड़ी फरकांदा नीलो सट्रगा को किरन ठेंग अगाडी उभ्यकु नो सुच्चे को मैंचे अगाडी दे ताउ जसंग वाई। अम्माई कस्तो डराके नीलोव यो खाओ। वाइट रैबिट चकलेट को सान पोको दिना खजे। खान ना कीनले आकोने। करूना पनी टुपलु काई पुगी। किरनला देखेर उसको मुख्चु कोप्टाय जस इन दिराले सानो सोर्म सोदी। आजाचे कीना आकोनी। कैई जर्की दे बानी। फियल वाईको खबर सुनाओ न। किरनले दुख्ख मिश्रित बाब मा बने। पाच जना मत्र पास वाई चाओ। कोसे रियस्तो वाई। छनक परिराचु मता। अब को को पास वाई चनता। उत्चुपता पोकी। सीता, पारबती, गोबिन्द, रामनात्र, मौमात्र। आफु बन्दा जानने और गुल्टे को सुने पचे आफना असफलता सामाने लागे उसलाई। दाईले बनेया जसते इस सब्बई न पड़े के हुनता। पाच जना पास अरु सब्बे सब्बई को एक विश्य मात्र लागे उबन्द, गड़ी तमा कमपाट पाये शन्ती मिले जसते। किरन आज ठूलो आधी हुरी भायर उसको च्छेओ उधै बगी रायको थियो। एस बकत उसका बिगत का मायालू सब्द पनी कुनेस सहारा बनन सके नन। इन्दीरा ड्रोको सब्द पनी किरन ले बनियो, मत बिदा मागन मात्रे पर खेर बस्चेओ। इन्दीरा का आखा सजल देखिए। बादाबने दमी बाभुग बनियो। एस सगी कईली छुना आट नगरी को किरन को आतली। इन्दीरा को दाईने हाथ मसक्क को सेर समाती। आखामा आखा किरण को थर थर आउं तो बोली फुट्यों अब मोगोई आई एरे की हेरेवाई कि इंदी राको शरीर कते पूरे बिराउन लागे को सेवायों उसले पौर पुगुंजे लहरी राई तर किरण एक पल्टपन नफर्की गई रहायों किरण संगा को बेट खाट पात ले दे गा सुरू शुरू गई रहेको यात्रामा एका एक अबरोत आयो पासवाय का साथी का अनुभार मात्र आखा गाड़ी नास्त थे एक मन ले बन थे आप मात्र होई न तेत्रा बिद्ध्यार्थी फेल बायका सन मन मा कुरा खेलन थाले अब बियाको कुरा आउंच केकी होंच केक मन भरी एस पची को भवी सिक्की होला बनले जता तते बाट प्रस्ने परस्न आई रहेका थिये मौका परिक्षा का लागी पड़न जुटे एक पल्ट सब्बई उने इस चेक्षाक ले बड़ो मेहनत का साथ कोचिंग पड़ावन थाले देदी बनी पनी खिस्रेक का परेर क कोचिंग दानो थाले एस पाली को पड़ाई मा उसलाई जागर थिये न कि त्याकताई कीरण थिये न कि अबल उसको जलको मात्रा आई रहान थियो साचो मन ले मागे चिताय को जेपनी पुक्षा बनने विश्वास थियो पाथी बरा माताद माथी उईले देखी सबई को त सेले दोबै दीदी बनीले पास भाईपची दर्चन गरना आउने बनी संगे भाहकल कारेका थिये इन दिराचाई मनमने किरण संगे एक पल्ट मात्रा वैपनी बेटोस मनेरा माता संग अनुरोद कारेकी थियो समय जत्ती बिते पनी जिबन का बाटा जत्ती परिबरतन सेले दोबै दोबद का मेंने बनी संगे दोबै करैरा जत्ती बनी किरणा व्यारक 맡 न. मनला आफें सम्झाओं थी, परिभार को जिम्मेबार बेखती, पनेको बेला हिन्दा पाउं देना वला, तर उसले मन बरीत सम्झे के होला नि, पाथिवरा को बाकल छादे थियो, पास बैपची माता को दर्चन करना आउने, गाउबाटा ठुले येवटा टोली तेता जाने तेही हुल्मा मिश्ची ने बाए इंदीरार करूना पनी, चबैली आफन बाकलानुचार बाकरा का पाठा, कोखरा का भाले, परिभाका बच्चा, खाजा सामाल, ओड़ने उच्छाउने, पकाउने पस्केने सब्वे कुरा को भारी आरेर बाटो लागे, साक्छात देवी पाठी बारा माताले रुचायको चा बने पाठा आरु खुरु खुरु इन्चन, नरुचायको बाए बाटाईमा बिरायमी बारा मर्चन, कसे का पाठा तो डोरायको डोरी ने फुसकायर ठाउं को ठाउं अलाप उन्चन मने बनाई पनी थियो, तेसेरे पाठा को डोरी ना आमा कुरावनी रा मोहा मोली रा ठीक पारी दिया कि थिन। आमा कुरावनी रा मोहा मोली रा ठीक पारी दिया कि थिन। मा आगे को चीजा अबस्चे पाइन छा अनि माता को प्रशार्द ग्रहण करे अनिस्ट बाट बचीन च वन्ने विश्वास थियो सबई को। आफुलाई अफ्टेरो लागे को कुरा चड़ाए बने त्यो आफें सजीलो होंदे जान्च बने पनी विश्वास थियो। इन दिराले हरेक चेंड कीरण मात्र आई रहने उसको मन पनी चड़ाई चाड़ाई बेटोस वनेरा। पुजा सकेर चाड़े लागे ओरालो समाय में बास बसने ठाव मा पुगने अतार थियो। साजमा बास बसना फेदी मा पुगे। हांदी कुरा खायर गले को सरीरले परल्याक पुर्लूप पारे ब्यान चाड उठेर हिन्ने तरकर मा लागे। दिन्चार गंटा को यात्रा पसी। थकाई मारना सब्वे जनाले आफ ना पुगा भी साउन लागे। उसले पनी गलेर फतक का बायको का दलूका पारी। जिवला सजीलो पारी बसेर उर पर आखा गुमाओ दे करदा अचम्मा संग इंदिराक आखा टोलायका टोलाये वाये। उने रुबंदा अलिक पर चौर मा थ्याच्च बसेर उटा चीर परिचित मांचे खुट्टा पसारी रायको थियो। याई इसरी बेटियला बंडे कल्पने नगरेको मानचे। उसका आगाडी ब्यखावर थियो। सायद तेसले उसला देखेको थिया नवला राफने दोन मा थियो। मनली नमाने पनी परिश्टिति तरे चुटायको उई माया को चीनो। जसला पाये संचार जिते को माँसो सुने। उई आसा को केंद्रा। सब्बेथोक अरायपनी मनमा सदें संप्रस्चक को आवास देलाओने उई चानू। बिरहर बिरक्तिको गीत्पनी प्यारो लगाई दिने उई मानचे। अफना सफलता नहीं, उसको संतुष्टी समझने हाउसलार प्रिणाना को स्रोत। नीलो सट लाउने जती सबई मानचेमा सिंगुलाई उब्बिने उई प्रतिमूर्थी। अफना इचाया जस्तो संग संग यात्रामा छा बंडे आवास दिलाउने उई मानचे। अरेक एक आंतमा एक तमास्त्री नियाली रायको चजस्तो लागी राने मानचे। अरुस संग बिये गर्यों बने जग्ये में आई अरेरा लांचो बनदाई अफने शक्ति साली समझने रावण। तर उसको बने सद्धाई को राम। अरुके क्ये हो क्ये। अरेक दिन दिपिक का दिपिक का बलना आयालने माया रा समझना का ती तरंगा अरू। अनि वू तेही थियो जसको कोठामा पुगदा प्रेमील जिबन को निलिड़े दिना न सकी। अफने प्रेमी काला गह बारी आशुबकार रित्त आत्फरकाई अधर्चा प्रेमी को डोंगरी राने। मन को मुर्ती रा आँखा को जोती। तेही छूटे को मडी देख्ये को थियो त्यार। निक कई बेर्चमा आँखाला विश्वास कराऊना सोजी। इस तो ठाव में एकले कोसरे होना सक्सा हूँ। उसको बनी भाकल थियो की। उत्यात सबुई मां स्यांडल लगायका गोडा पसारे रा। साना साना डूंगा हात मां ख्यालाऊं देख्यों। पहले को जस्तो। साइधु अईले पनी नदेख्या जेए अभिनाय पो गर देए थियो की। आपने ला विश्वास दिलाऊना आखा कस्षेर बंद गरी। फेरी तन काउं देख्यों ली। क्यों यो ब्रह्म मात्र थियो ता। साथियरों इंडे तर खरम लागे। उचे बिस्तारे उसका छेव मा पोगी। उसले बिस्तारे टाव को गुमायर अनौट आशोट मा सजाओं देए। उन्हें पुराना नजर फ्याक्यों। उसले लगाय को सट को रंग मात्र फेरियेको थियो। जिन्दगी को रंग फेरियेको जस्त थिय। इसरी अचानाक बेटियेको किरण न बोले पचे उसलाबनी बोलने आठे आये। अज छोव माई गई। नियाले रेरिये। बर को फेदमा उब्भीर उसले गरेको काम को निरिक्षन गरी राने। मकई को बारी संगे आथ्समाय को किरण बायक उओ आरको थिये न। पिठियों मा जोलाबोकेर बोहिमा बसी सानो सानो डूंगा आउलाले पार पार फ्याकते देखे पनी देखे आजें करदे लुकी-लुकी उसला एरी रायको बेटियेको किरण लाई। देखे राब क्ये गरनू क्ये गरनू भाई। आखा मुखन चायर बिस्तारे बोले। ओ उसका अनुहार बाटा आफना आखा आटाई। अनुट निस्पटता र सन्नाटा ले लखे टे उसलाई। पूरा नकुरा एक्के चोटी आरीले पानी कोप्टिया जें कोप्टिये स्मृतिमा शरीर चिस्चिये जें बायो ठूलो सास्फेर दे बनी। अमई यू मान्चे त तर उसले देखेर बोलू जस्तो पनी गरीन। निधार खुम चायर चिम्रा आखा पारे नियाली रायकी थी। विस्तारे नसुने ने गरी और इस्वीरेत बंदै आस्चरे प्रणे प्रकट गरे जस्तो लागयो। अरू उन्हेरला वास्ताना गरी खुरू-खुरू इन्न आफ तो गाउली गरीब किसान को चरो पास करे रापनी कॉलेज बढ़ना सक्किया न। लामो सोर ताने रा बोल्यो। लांगरे केटा केटे को सिंगान पुष्ण वलांचुं गोला तीर एक चिन रोक्यार फेरी बोल्यो। अनि फेरी तराय तीरे जारियो। सब्धोक बिरकते थियो आवाज मार। उसले सोचे को गाउमा पनी पुराय नाच्छा मदेश चरी साकेचा केक्की परिबर्तन बही सकेचा यो छोटो समय में। उसका परिबार को दुर्याबस्ता मस्तिस कमा कुमियो। उने दिन उसले आफने समझी सकी की थियो उने औरलाई। आज पची बयको यो बेट इन दिराला लंबियोस चस्तो लागी रायको थियो। उकिरण को आखा मा आखा जुदार हेरी रहना चान्ती। तर उसले बहीं बाटा आखा उठायल। उससे गरी अउलाले ससाना डूंगा अरुटी पेर विस्तारे फ्याकी मात्र रायो। छसकाले ब अर्खर गर्देई इन दिराको बाटु तिर देखाऊ देवानियो। जानुस मड़ाप सब बयली चाड़ेर गई सके। खालानी चित्वाले मत जान्नानी पुर्याउना पईले जस्तो। निन्यवरा आखाले हर्देई इन दिराले अंतेम बाग के बोली। शाच्छे आमरो अब क्या नाता शाहिनाता। थियो नाए कियारा। वहले बहनी गायानी तराहि सर्यो। छीटो सबारियोस उद्धा चुटी सके। जिता जलायारा फरकेका मलामी जै मलीन अनुहार लियरा अफना बाटो लागी इन दिरा। उसले के गर्दा पनी बुजना सकी ना किना गर्यको मानिसको तो वेभार उसका लागी अनाप्यक्षित थियो। उपन्यास मन्जुबी मलीको उपन्यास अत्रिप्तिको चौत उस्रिंखला चालीश हो प्रिष्ट बाट अब बाचन गर्चिय। जस्ते सल्बलाई रहयो। मन्मने सोची यो मलाई पाती बारा माताले दियेको ब्रहम मात्रपो हो की। खुछी जस्तो पनी दुखा जस्तो पनी कस्तो कस्तो। नरचेको नाटको अविने गरी रहे चुकी जहीं बही रहयो। सरर्रचीसा पसिना आये सारा सरीरमा लेक लाएको जस्ते बहयो। नेक्के परसमा उनिरु देख्ये नन। फरकेर एहरना मन लागयो। किरण गाउंको बरको फेद मा उब्ब्य जस्ते अईले पनी उब्ब्य रहे को थियो। जोलाका खकन मा हात अड़े आयर। उसको मन ले बनी रहे। उसको कठोर ता छणी को। आमरों माय आते ती कम जोर छाई। उसले अईले गरे का ती ब्यभार सब्बै गुर की उन। उसका मन मा म सदहीं छू। मा उसे को हो अनी उ मेरो। तरह जारे पछी माय आपने उत्ते जारे। यो बाग केले बने सारे कोची उसलाई। फरकेर एहरना मन लागयो। किरन गाउं को बरको फेद मा उब्ब्ब्या जासता है अले अपने उब्ब्ब्या उसलाहरी रायको थियो। नेके पर फोगी संके का हुद्धामा फोगीर मिश्ची। देरे बेर कुरा गय उता कू होती। पुरुले सोधी आले। त्यों मान्चेता तमायरु संग एससी देखो वेनर रबिन ले थपयो। वो ता हामी संगे पड़ेको साथियो। देदेले सजीलो बनाई दी। अगी जनक करीछु ठेकी दी। अधिली गवम्मय अंगालो आलनो जस्ती लागी। कत्रो भूल भाये चा मुआ बाटा। यस्तो बिशालो काणाले फुल समझी मुटू में सजायर। एतिका देन कसरी डाखना सक्येछु। कस्तो पहाड जस्तो अटल विश्च्वास करेचु। नियों को थो प्रोलाई। उसको मौन ता वित्र एती निठूरता पनी वला बनेर कसरी शोचनूता कि पाती बरा माताजेका मंदिर मा पाठो बली दिन दा रगत जूके जस्तो श्वाट्ट हमरो प्रेम को सागर शोके के होता। उप मलीन्र निरास अनुहार लगायरा चुच्चो काट्येको बुच्चे चरोजे आफनो गुण फर्की दे थी। अब अता कि माग बाठ पखालना सके की थी नौ। सोची दिधी को देरे बोलने बानी चाहि नौ। मन परेको कुराला प्रसमसा गरने पनी उचंग कुने सब्दे चाहि नौ। अईली बनी उसले किरन प्रती देखायको बित्रेसना ठीके हो की क्यो। जस्तो मह शुस्पायो। उसले कि उसले अनुमान करे जसती दस पास करने बित्तिके बिहा को लागी कुरापनी आउना थाले। पास नहुदार हुदा मगनी पनी बेगला बेकले इस्तर का आउदार आएचन मनने पनी थावायो। यवटा लगनमा बिये गर्दी आलनू पर चाहि नियरको। बाबु बंद बाबु र लमा को अमाले पनी छुनेन। नौदस पर्शमा बिहे गर्नी जमाना का बाबु का अनुमान मा छोडियरको बिहा गर्नी उम्मेर कर की शाकिको थीयो। बाईर देरा हमारा करता पडावनी पनी खुराता जन बाबु के सुन ना सकते। आमाको डीपी ले गाउंके क्यांपस पढ़ने भय पढ़ू नता बन्ने सम्मका स्वामति मा पूगे का थे बाबू। तरपनी बंदे थिये किने पूगनु पर्णू परे क्यांपस ने स्यांपस। त्य त्रो बाटो धायर क्वसले दरालो बसनी नेरको। आमाले बाले सम्झाएन। आखिर गर्चाडेर डिराने बसनू परे पसी दाजु संगा काटपाणू मा पठाई दिये बाई गोनी। संगाई बसन। अलिकती खर्चत बढ़ने ओ। नया ठहमा पुगे पसी नया कुरा सिक्षन। पसी आफ़ी पनी क्या काम गरे राफन जियो पाललान। गाउंको क्यांपस पड़े पसी रात बी रात यकले इन्नू परने उन्छा। कोई संगे हिल्यों बोले बने गाउनीले गिद गाउन थाली आलचन। यही गाउंबाट ते गाउंमा क्ये पठाउन। सर्म गवर पढ़न लेखना सकता पसी उते बिये गाने राम रामान्ची बेटीना पनी सक्षन। यहता बसे यहता रातो दिन दावरा गास पानी पंदेरो डिकी जातो मेला पात्म मेले जस्ते दलीनू परशाच्च देन। यह नया की सिक्षन। मेरो जत्ती को तो इनले जानी सक्यानी। यह पाली आमारे आफनो अडान छाडी दान। बाबुले आफनो डिपी छोडी दान। यह बनाउने बयाब छोरी ला बिद्वान। पठाना पठा काँ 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 पठाउं छेस। लाइदीन चन ना काँ गू औनी देखचेस। दि सेरे सोसमा पनी फरक आयको अला। बाबु सदाई उइले आफनो बयला को कुरासंगा उइलेला दान्स न खोच थे। बास्तामा उनला आईरायको नया परिवत्तन को बारेमा उती था थियान। बाबुको देरे समय गोट में बीत्तियो। देरे बाकरा बसतु पालनु। ज खसी पाठा ब्यशनु। अन्न देरे फला उनुने सब वेंदा ठूलो काम हो बनने उनको सिद्धान्त थियो। छोरी पड़ाउने कुरामा पहली देखिने जोईपोई को कुरा मिलेको थे न। अब करे छोड़ेर सार में पढ़न पढ़ाउने कुरामा तो जनके गरी मिलतो होता। तर छोरी अरला गरको कामा आफे खप्टियर भायपनी कॉलेज पड़ाउने मन थियो आमालाई। साने में कर खानू पर्यो। आपनो पालामा पाठ साला भायपनी पढ़न जाना पाईएको थे न। पानी, गास, दावरा, बेला पाच जाना अरूले बनेका गीत, पड़ाई बनेको ते योला बने पची सम्मय उनला लागी रायको थियो। एक चुटी चुनेपची पूगी आले। आमा ती गीत अरू कंठस्त सुनाव थिन काम करता। जब चोरा-चोरी रिच्कुल जाना थाले, रक्किताबरो पडना थाले, आनि उन्डी बिस्तारी पनी खुब बाभुक बाए, उन्हेरो अब हामी साच्चे के गर परिबार गाउं साथी संग छाड़े र टाड़े जादे शाउंता, पंडे कुराले नरामर गरी पिरो लिये। ठुला-ठुला जोला बो की बायामा को आसिस्था पेर निसकेदा सबे जना गर बाईर पड़ाके नी दिये दाजूले, कलेज को लागे ठाउठाउमा निवेदा नाली दिये, आफन रूची अनुसार अलग-अलग कलेज मा बर्ना गरी दिये, इन दिरा केटीले मात्र पढ़ना पाउने पदमकन्य कलेज को मानवी की संकाय मा पुगने परी, सारी लगायर, सहर क बीच मा रहेको त्यो कलेज समापनी एकले कसरी पुगमला बने डर पस्षे को थियो बित्रमान मा, और कपनी थियो, देशको राजदानी को कलेज मा पढ़ना पाउँ दाको, कलेज को आफने प्रकार को पोसाग थियो, पहिलो पल्टा आफना सरीर मा चूरो पेटी कोर को न समापनी करिलू को सारी लगायर, पहिलो पल्टा आँग मा आले की, होसरी लगाउने, बाटो खोजदा खोजदे समाई बित्तियो, देदीले उठेर दस्तोक गरी सकता पनी उचेहीं साडी के मुझा खोजी रायकी उन्थी, पोसाक न लगाये, गेट बाटे चीर न पायने, जसी तसई बठार बुटूर पारेर लागायो, ठुखुट्टा सारने न बिलने, बेरीर लड़ी लाकी बने त्रास जती बलापनी उन्थियो, राजदानी को मुटुमा रहेको त्यो कन्या कामपसमा, गाउबाट एती टाडा आर सजीले पढ़न पाईये लावने रोसली कल पनापनी गरी की थिये न, न पड़े की वैपनी, आमा को सोच र सहर को संभावना बुजे का दाजु को सायोगले, आजा उने लियो संचार देखना पाईया थिये, हैती सोची सकता मन बाभुक र गर्भी लो एकके चोटी बहर आयो, कलेज मा बिस्तारी परीचे बढ़ दे गयो, बेबिन्न खाले साथे और बेड़ देजाना थाली, उसलाई देरी दिन सम्मने, सोहर को तो ये थारता सुईकार गर्ना गारू लागी रायको थियो, आमा बाको समझाना, गाउं को सान्त बाता बरंटा साथी संगी को माया, मन को कुने कुना मा अत्यनत सुरक्षित ब परोषाक लगायका केटी अरूला जिसकाउने रा पच्छाउने अरूको बाक्ले हुल, कॉलेज बाईरा अन्नेत्रपने उद्धुर आयचा, तेसे बैर केटी अरू हुल बादेर हीरदा रायचा, अनि उपनी बिस्तारी तेस्ता हुलोर मा मिशी न थाली, हुल बादेर हीर पनी जिसकाउने रा पच्छाउने अरूको कमी तो थिये न, साने चादा, दिदी अरूका ओट गुलाबी तो था रात रंगले हलका रंगायको देखता, तो कसरी बाईको बाईको बनने मनमने सोस्ती, उमेर अनुसार बरीदे गयेको जबानीको आब सेकताले उला, लाज प पनी बेटेका रात रंगर उट मा दलना थाली, आमाले अपनो सियूदर निधार मा लगायर अईनामा छोड़ियेको सिंदर चोरा उनाली टिपेर हतार हतार आपनो उट मा दली आल थी, रात तो मिठाई खादा पनी तेसको रंग जिबरोले ओडती रसार थी, तर करूनाले बने कईले पनी ओट मा केई लगायको देखी ना, अईले उराजदानी आई पूगे की थी, चत्र अठार बर्षक ओमेर, उस्ट शरीर, चंचल मन, जय तात तो आश्चरी मात्र देख्थियो आखाले, के-के मागीर अज उस्तो गर्थियो मनले, मागने बेला पनी तो बयको केई कुड़ा, कलेज मा साथियो ले कती रामरा ओट बना रायको देख्ती, तर त्यो कशेरी त्यस्तो उन्चा बनी कशेला सोद न सके की थी ना, एक दिन उसले दीधिला सोदी, दीधिली जर के दे बनी, की गर्ना चाहियो नी तलाई चाहिए, थाचे न मलाई, जय आन्रो जोडिये जस्ता दिधि बनी वैपनी, सोभाव आकास पाताल फरक थियो, दाजुलाई स्वागाउशन, करबाट बाइर निसकन देनु पर स, अरु ज्यान का कुरा सिक्षन, आमाली बासंग जिरह गरे का कुरा, इंदी राका कानमा कुझी रहान थियो, रमेश को दि आनिले खायर पढ़न पुगे पनी, सहर मा कसरी संगर्श गरनु परचा बनी, बाइने अरले आत्मनीर बर उनना सिक्नु परचा बन्दै, थोरे थोरे रकम को उनेरको नाम मा बाइन खाता खली दिये, गाम बाट ले आयका उनेरको पेवा पैसा खर्चा उनना बाट जोगा आतो, अपनो नाम मा बैं खाता देखता चक्क परिगी थी इंधिरा, त्यो खाता खली दिनु मात्र पनी उसको नाम को संपती जोडी दिये को जस्तो लागयो, यो दिन उसले दाजुला पहलो पल्ट मने बाट दन्यबाद दिये की थी, करूना दिउसो कलेज जान थी, एक्ट्यकुरा दिदिले दाजुला सुनाई चवला, एक दिन दाजुले इंधिरालाई दिउसो निकाई ठाओ गुमाए, उसका लागी सब्बई नया थियो, जे देख्यो तेई आच्चरी लाग थियो, अनुमान डोका, शिडिया खाना, कृच्णा मंदीर कता-कता, पेपनी खुशी थी, हाज उसले दिदिले बंदा पहले काट्पाणों गुम्न पायकी थी, पहले कईले न खायका खाने कुणा पनी खायकी थी, तेसको एक अप्ता पसी, दाइले कता-कता गुमाओ दे एक ठाओमा पुराय, डियरा बाटा हिन्नी बेलामा बने का थिये, त तर दाजुला आफन त्यो कठिनाई सुनावने आट गरी न, निक्के बेरको पट्यार लाग तो गामर, ट्राफिक लाची चोले रा दाइले उसला योटा, पुस्तक पसल मा पुराये, पसल मा चस्मा लगाय की, यहोटी मोटी मैला कुर्ची मा डशा मस्च बसे की थीन, पस हातले इसारा गर्दे बीत्र बोलाई, तो यह बसनेर हाऊ थीन, मानची एरुका आवाज जावत बाकले थीयो, दाइले तेस मैला संग सामाने परिचे गराये, तेसले खासे महत्तो न दिये पनी निके बेर अनुहारतीर एकोर हेरी रह जोस्तु चे लागयो, साइद दाइल बेर पचे तिनले बानें, बिस्तारे सबे जानेंच, काम सजीलो पनी छाये न, गारो पनी छाये न, गर्ण थाले पके बुझी दे गायेंच, पइला काम गर्नी यह उटा केटो थीयो, उग गाउं जाने बायेछ, मए उख समालना गारो बायकोले शाथी खोजे किवो बने पुस्तक विक्री बिवरंड को इसाब राखने रजिस्टर निकालेर अगाड़ी राखी दियन। रजिस्टर संगई इजोक विक्री का बिल अरुदियर तेनला पोस्टिंग गरना मानें। इन देरा नीली काली वाई काम को सामान्य अनुवापनी न वाई के उसले कसरी पोस्टिंग गरनू। उसका लागितियो पईलो दिन को काम नाई महाभारत उने वाई। वो अलमले की देखेर वला रहाकले निकालेरा चहरेका पुस्तकरू मिलाउने काम दियन। जो काम मा उसले मन मा केई खोसी लागियो। अगी रिशुठे की ती मैला अब मन परे जस्ती बाई। पुस्तकरू ता लगाई सके पच्छी कुछोली भुई बढ़ार न लगाई। को सिंगर उठाउन लगाई। उन्डे अरायका कामारू लुरु लुरु गरी रहादा पनी मन डोक्टत बाई। अनुहार ता तेर रगते चुईयेला जस्तो लागयो। तावको दुख न थाले। ती मैला बाईंकर डर लागतो बसतो भायर आपनो अगाडी उब्येकी जस्ती बाई। बेला बेला उनका आखा संगा आखा जुदे। तर केई बेर पनी टिक न सके। उसको काम लाग खासे मन पराय जस्तो गरी नन तीनले। दिक का लाग दो अनुहार पारेर बनी। काम गरना आऊँछ ता। खोई। अभी स्वासिलो र काम एको स्वर मा इंदिराले बनी र एक कुनाम उब्भी राई। उन्हेरले किये सोचे। कि ब्यात मारे कुनी। हमी अईले जानचाऊनी तो बोली बेटाऊनला बन दाई दाईरे उसलाग पची लगायर बायर निसके। बाटा भरी रमेसले त्यां गरनुपने काम का बारेमा जानकारीर तरीका बताऊंदेले आये। साउनीले बनेको जस्तो फटाफट गरन जानेको मा अले कदी जरके जस्तो पनी गरे। बोली पल्टा कॉलेज बाटा आय सकता लोग खाना खार तयार बायाल। दाईले आपनो कपडामा इस्तिरी लगाऊंदे बाने। पडाईको तनावरे दिक्क पारिये की। खक्षेमा बसने शीट समा न पाई दोईटा पिरेड उबियरे लेक्चर सुने की। फेरी बसमा मांचे को बीडले चेपी दे बर्खरा आय पुगे के इंदी राको टाउको दोखना सुरूर भई नहीं सक्या थियो। दाईको कुराले चसंगा हुदाई फेरी सोची फेरी कुन अध्याही शुरूनी वो। दर्राउ हुदाई सोधी का जाने। इजो कठाउमा रमेशको उत्तर थियो। खाना को बोक बन्दा पनी इजो कद्रिशिया सरलक्या आयो आखामा। समझानी बित्ते के जेव शिरिंग बायतर जानना बना सकी नौ। उसको अनुहार हरती दाजुले बने। तला एक काम बनना साथ ट्राव को दुख्यो। कैई इन बोली हतार अतार खायर तयार भाई। जेमा पनी तुरून्त प्रतिक्रिया जनाय आल थे दाई। अलिक शक्रिया भरा आफमा सिर्जन शिल छेमाता देखाये छिटो शरीतो संग गरेते रामबय उन्यों। शिकीन थियो। बैला बैला बोलती रमेश। बाटा भरी दोरो बात भायना पनी। ये जोको बाटो लागे कि अरके उसले ठम्याउनों नपाउंदे पसल मा पुगी सके का थिये। कुर्ची मा डसमस्स बचे कि सावनीला जिम्मा लागायर मा बहरे आउँछू कि आफिया आउना सक्चेस बंदा इबाटो लागे। इन दीरा चक्क परी। उनी का गए कि न गए कईले फरकंचन अंडियोलमा परी। बहिसाफगर ये किताब अरु मिलार लाखा और ये बीलर को इसाफगर ये खाता मा सार। शावनी ले काम अरौन थाली। इस सब्बाई आफएने देखेर गरने काम होन। इन दीरा भुही बढ़ार न थाली। सवजीलो तेई थियो। मानचे एवर आर तमाहतम किताब चान्दै एता उती छरी दीन लागे। चिंचिन में सावनी ये सो गरा, ते सो गरा, यो भायना, उ भायना मने रा खोचे थापना लागी। घरी-घरी तनके का अनुहार ले मुन्टो दायां बायां अलाउँदे उस्ता एरी रा न थाली। जती सावनी ये येरियो, ते ती उसका सरेर भरी माको रोकोदे जस्तो शक्षकाय का अनुभाब गरी। पसल बित्रक्केताब मिलाउदे गर्दा, बाटो पार योटा मानचे पसल को पेटियेमा उब्यार देबरे आतले समावना ठिका पूगने चीज कान मा टासेर अगी देखी बोले को बोले थियो। आत पनी अल्लाई रायको थियो, वो छक्षका परी रायकी थियो देखे रा, ती मानचे कीना एकले बोले को अला, यहर दात सद्धे ने देखी नचा, अच्चम मा लागे पनी सावनी ला स्वोधने आट गरी न, टोलार यहरी राना पनी मिले न, ताई पनी सावनी का आखा चल दाई उसले तेसला देरे पल्टा यहरी, तियो मानिस कोले जोड़ जोड़ले मुंटो अल्लाउंचा, कोले हुडुको रो गुंदै हास्चा पनी, निक्के बेरपची तियो मानचे ते आबाटे हिड़ियो, फेरी औरको तें आर तेसे गरी हात रमुक अल्लाउं न थाल जिलास को बाहर बीट मा सानु दागमे उटा कागस को टुकर जुन्डे को थियो, जिकेरा फालली वा कौप नई फिर्था गरली बने को तेसला वास्ते नगरी शुरुप शुरुप पारना थाली, देखी ना की की हो बने र, तियो देखाई दीना आटे की थी, तर उसले द देखाऊना अगीना हेरदा हेरदे, तेसलाई हात का बुडीर चोरुप लाले बिस्तारे पंचाओ दे शुरुप न थाली, तेई बनने परेना, मुखको गुल्गी कुटुक का निलेर बनी, तिमी गर जाओ, एक कासी सावनी बोली, तियो सुन्दा खुशीत बाई, तर जानता डियर आपो गिन्चा बनी, बाटो को भ्योव न पायके इंदिरा निरुत्तर बाई, एकचिन पची बनी, मा दाजुला पर्खिन्चो, सावनी बनी, जट्टे बनी, मा तो गर गई सकनो बो, आउनू न तिमी जाओ, आकास खसेर छोपे जस्तो बो, उसलाई, लाह, अब घर कसरी जानू, थररर खुट्टा कामे जस्तो लागयो, एकचिन पची सावनी इले फेरी बोली, जाओ जाओ, बोली देखिना आउ, उसको पचिल्लो कुराले मन हलुःका जस्तो बो, कम से कम बोली देखिना आउनू तो न परने बो, तर अब जाने कसरी, छोज तै ब तै पनी मीशा लागे जस्तो बार, अलमली एकचिन, एकचिन क्यामपस को गेटा गाडी उब्यर, पित्रबाट निसकांते गर्तरफ जानते गरे कानुमान गरी, अने सरासर लागी बाटो, कोठामा संगे बसने आरको दाहिले सो दे, कांची जागिर खायरा आई, कोस्तो शत जागिर, इन दिराले सानो शोर्मा बानी, पुटुक को ओने गरी खायरा आए, बोल देखी खानो न परने गरी, खाना खायरा एका बेला, उसले अचम्म मान दे अभिनाय का साथ बानी, दिवसा बाटो पारी मान चेरो आफनो हाथ कान छो लागेर, बिस्सर एकले बोल यरदा तो सद्धे जास्ते देखीं थे, योटा पची और को आउंती ते इसे गर्द थे, मच्ची मच्ची मुख बनाई बनाई, हाथ हल्लाई हल्लाई, हुरुख का भरा आस्ते पने, मले तिया बढ़ार देए, यरदा पसल बाड़ा देखे की, चबे जाना गलल ला आसे, असाई कांचीले, कामगर्न गयके चार्तिर एरर बस्ती रहे छे, औने कामाटर आख्चे ता सावनीले, की देखी ता कांचीले, टेलीफन भू देखे की क्या हो, फेरी आँछे, इन्दिराले जेबन मा पईलो पल्टा फोन बन्ने चिन्दै नचिनी देखी छे आज, उईल करुनाले बन्दा पहला आफुले देखे कामा पनी, मन गम्म फूले रायो, इन्दिरा संग कोलेज को पहलो दिन बेट भाय की साथी, शुरू देखेने उन्दिरा फलाम र चुम्मक जै टास्चे का थिये, इन्दिरा उसला जिस काम थी, जावन दा कीनर लियो, तर सासी ले इस्चे को यो पईशा खर्चे गरना मन लाग देना, बन्दे आस्ती, अनि बखान गरती आमा को, बाइरा को खाना ना खाना बने से आचा ममीले, बाबा ममी अनि दीदेले मेरो खुब क्यार गरी सींच, बेरो लागी वनेरो बुजा, दाल, सबजी, चटनी, सबबाई राय चरी चकी तुम देई, हिर्दा हिर्देई टक का अडियर उसको अन्वार में हेर देई सोधी, अन उठो बाब मा, अनि हाथ हल्लाय अल्लाय बलना था दिये, काश्मणमा तो बिजुली बाट बुजा पाक्छा क्या, दुईटा भाणा होंच तेसमा, चामल दोयरा वित्रको चामल बाणा में राखे दियो अनि बिजुली जुडी दियो, आदा गंडा पनी लाग देना बुजा पाक्ना, बुजा पाक्या पाक्या बचिवनी पची समा आफी ता तो बाई रांच, तर बिजुली को तार चे जिखना हो देना, चासी ले राइस्कूकर को बयान गरी र आदा गर जात्र बस, टेलीफोन बने चीजको पनी जर जलको आई रायो, शसी उमेर में आफू बन्धा कान ची, वोची र सिकुटे कात की थी, कत्ती कुरा जाने कीनी जिरे खुर्चाने ले, इस तो लागी रायो इन दिरालाई, उसलिए आफनो पैसा को लोगवारे को दे अनि मनमनें आसते ही सोचते ही इन दिरा, यो भुईगेडी लाग की बन्नू रखोई, चदे ही इसते गलफत्ती गर्दै करती र लाग थे, कोईले काई क्या खाना केंटीन ती र पसता उट टेबल को अरको पट्टी बसे रलू, आखा जुदा होई कसले जित्तो रही चा ब कुचैं, खाईसकने बित्ते के जोलाबाट लिपिस्टिक जिगर उटमा कस्ती र, सान अयनामा आपना अनुवार एर दै, थोरे केसनी कालेरा आखा आगाडी जुन्ड्याओं थी, अनि तल्लो उटले आवा फ्याकेर उड़ाओं थी, उसको नक्कल देखेरा इंदिराला ब खत्ती हो कत्ती लागतियो, राखी देखो खाना लिए उड नगा होनी बुजे पसी दीदीले आफकार उसलर बेगले पकार राखी देखेरा इंदिरालिते शरी पकार चुट्टि राखी देखो खाना सबैज खाई सक्चे ना वनेर, उसको पेट को परिख चेलीं तो अचार काटमाणों को रायो को सागमू छेर दुई थाल डम फ्याउंदा पेट बरें थियो, मन बरें थियो, उसका कुरा सुने रा सबाई गलल ला आस्ति, पहलु दिन कलेज को गेट बाट चेर्दा होहला, गाई-गाई रा गोईगो शुने रा, अलमल्य की थि, शोर को बाट आयका बिद्ध्यार्तिय रुपनी थिया वलान, तर पहलु दिन कलेज बाट फरकांदा बाटो मा बेटले की थि, शसी, उसेले बोलाएगी थि पहला, तिम्रो नाम कियो, काँ बस्चेओ, आपु बंदा सानी केजी ले तीमी वने रा संबोधन गरेको को कस्त पहलो पल्ट परिचे मात्रा उदाईच, कसरी लानू आपनो डेरा, कलेज पशेको पहलो दिन नहीं, साथी लेरा डेरा कसरी चिरनू, अरुले क्ये बन्नान, इंदेरा चुप लागे को देखरा सोधी आली, किने चुप लागे की, कि आमी संग कलेज जानी साथी बनना सकते अरुम कतानी, मानो उत्याद चापा मार ना आई कियो, बांचा कोठा में अटायको थिए दिवयनिक अराम दाई खाट, बक्ती नबाली काने केई पनी देखरा न सकी ने अंदे आरो थिए कोठा, सब तिरेरी शके रषा सची ठिंग अउपी, उसले सजलो गर्डी बसनी ठा बोलना थाली आली, आमी साथी साथी, आमरो बेट आजाई वायको, इंदेरा केई बोली ना कि ना कि उस्सेल अपनी देशका बारे में केई था थे ना, मदु दाई मुशुक कांस ते निस्ट करेंडे, तो मुश्कानले बरे कती उडाउनी हो बने रे इंदेरा फुस्री वाय चिया बनाऊचु एक्षिन पखाई, इंदेरा मट्ट देल कोई स्टोप मा दम दिना थाली, शासी चक्का पर दे बोली, आम पता ग्यांच कोई स्टोप पछाता, अन्य हतार अतार मुण्ट अलनाऊँ दे बोली, है नहीं ना मचिया खानना, बरु मा बोली बियाना, क्वा इसको ड्रेस मीलाउथा मिलाउथा धिक्क्या लाक्तियो आचल न मिलने, कहले मुजा न मिलने, कहले के न मिलने, ग्राम्र मिलारो न लगाये हिन्नाई गारो उटै, कती पल्ट खोट्टामें बेरीयर, लड़े लड़े जसतो पनी उन्तियो, उसले लराइं लोरुन गरेको देखर सची आफे मिलाई दीना थाल थी करिलू को गेरू सारी छीटो छरीटो सरक्के न मिली अतार उता खुम्चे को देखता आफना सारी देखाऊ देखाऊ देबन्ती इस तोलेक रामरो सिल्की दोधी पो किन्नु पर चता अनि पो माद लाउधा, आईरन लाउधा पनी बसर लाउनी बेलामा सरक्क मिल चा टाइडी नी देखिन चा इस तो सस्तो न सस्तो करिलू कपडा को किन्या चा अनि का बाट मिल चा ता नमीठु लागते शाची को इस तो कुरा गाउंबाट कती दुखा गरेर यांसमा आई पुगियेकोछ, पैसा को कती दुखा उन्च एसला के था, उनपनी उसको सानो छरीतो और चिटिक परेको जियुमा, तो सारी सरलक कम बीलेको चिल्लो र शुआउधीलो देखिन थियो, इंदिरला दोती बनने सब्दसंग को टाइडी देखिने कुराता जन पहिलो पल्ट सुने की थी, सारी लगाई सके पची मेक अप मनी गर दिना खोज दे बन्थी, खोईती मर लिपिस्टिक, फाउंडेशन, आईलाइनार केई चाई न, इंदिरा को तेस्तो केई पनी थिया न, न देखिये पची आफने जलाबा पी श्याउ जस्ता देखिन थी, माथियलो चैएं छोटो-छोटोर मुनी कोली कती सानोर मोटो, तेसमा गुलावी रंगले पोते को चिल्ला ओट वित्र चमकिला दात्तिलिक का टल्किन थी, इंदिराला तेसको ओटको आकार खुमले की राजस्ते लाग थियो, अगाडी अधो नदियकोमा बनी मनमा कता कता लाज तोग जस्ता पनी लाग थियो, अफनोक अर परिबार आफन तका कुरा गरेर न थाकने, ससी उसला बोलना पालो न दिन न थी, एसे पनी तेती न बोलने इंदिरा, बाटोमा हिर्दा पनी उसला इंदिरा का आच्चा मात न पर्थि जसको बारे मा पनी उसलाई कोसरी था उन्चन तेस्ता कुरारू अचंबित उन्ति इंदिरा, इंदिरा ससीला नियाले रहल थि, केई न मिले पनी तेही न मिले के कुराजे मिली राखे को जस्तु देख्ती, कलेज बरना भाय पाची बेटे की कारफानों के केटीले के सारो में कोरियर माया गरी के ओली जस्तो लागी रान्तियों, तेसको त्यो बीदी माया दिक्क पनी लाखती कई ले काई, तई पनी यो परदेश मा उसको योटा मिलने साथ ही पाय की थी, उसको चंचले रा बोले रे न थाकने बानी देखे रा कोठा मा कई ले काई ता बान्तिय यो कि तिला गर्भीत्र आई रने न अपार आई, बरुत्ता ने छिच्चिर तयार बायर बायरे निसके आलने गर। प्रकासिद भयको पुस्तको, यो बंदा अगी वाको दुयोटा पुस्तकरू, कविता संग्रहर संस्मरन क्रमस, दुय थोपा आशूर खीर प्रकासिद शन्, अत्रिप्ति उपन्यासको आज पाचों सुरिंखला बाचन सुनाउचू प्रिस्ट एकाउन्न बाटा। प्रकासिद भाटों में हेड़दा हेड़दाई उबेर मिलदो कसेले देखी बने, जस्चकीरण को याद आओ थियो। पचिल्लो पल्टा को बेटमा उसले बने का रुखा वचन को पनी याद ताज आओ थियो। मनमा नमीटो गरी बियो कोची सु सिर्टोले पनी आँ थियो। बिस्तारी सहर बानी परदे जाना थाले। अतीतले मन्दा पनी बर्तमान ने बड़ी पिरोलना थाले। तई पनी बिगतले सरक्के पंचाओन गारो मानी रहेको थियो उसको मन। बेला बेला फेरी अतीतने उर्जा बने रब बर्तमान माती उभीना आओ थियो। कोलेज पनी उसले बिचित्रे लाग थियो। एका ब्यान इस सलह जस्ते सहियों को संख्यामा बिद्रिन थे। केटी मात्र पढ़न पाउने त्यों कलेज मा थरी थरीका अनुहार दिन देने देख्ती। 4000 केटी मात्र पढ़चन अरे। का अटाउचन वला। वो अचंबीत हुन थी। सरकारी कलेज। राजनीती को अखड़ाई थियो। केटी एरुपनी तेसरी राजनीती मा लागे को देखेर चक्का पर थी। पहाड को इस स्कुल मा किरणले संगठन को टिकट कटाउन खोजदा पटक कई नमाने की उसलाई। अईले कथा कथा पस्चाता आप जस्तोल आगे राऊं थियो। तेती बेला अलेक सक्रिया वायकी वाय। अईले याँ आफुपनी तो केई गरदी हुनी। उसलाई पेत्र पेत्र दाजु रमेश संगपनी रेचूड थियो। उनले आफे नव बनेर केने खेताला लगाऊनों खोजे का उलान। उनले बनेको भाय के उसले टिकट काटने थिये ना उलात। कलेज मा कईली उसको, कईली कसको कारिक्रम, मीटिंग संभेलन नव भायको दिने ना उनले। चोबियू, अखेल, नवी संग बने पने उसले तेहीं पुगीपची मात्रे सुनी। किरणले टिकट काटूँ बनेर जोड गरको संगपन अखेल रहेचा बने, बुझन Turns निक्त्ते दिन लागयो। टिकटे काटों मनेर किरण ले संकेत करीको संगठन का कोई आयका भाय, वो अज्जे पनी काड़ दियो, तर त्याता पट्टिका कोस्चले पनी उसले अन्रूद करे दन, उसले खोजी-खोजी कुने संगठन को सदस्य उनू पनी थिया न, एक पल्टा सब बंदा ठूलो बंदा पनी उसले मन परढ़ दे न, उसले बुझ्य की थी न, इसले वेलाहमा वने उसले असले सासी देखी दिक्का लाग थियो, तर चरकीत आ बंदी, तिमिला मन पर्देन मन एकले जाओ, मत बस चुु। सासी कुम्ची को प्रिकुटी बोकेर उसंगा डेस्ची रबसी रांथी। कवरे काई तर लागती हो। यसला आपम मा छोड़ी दिन्चुर नया साथी बनाऊँछु। तर फेरी मन मा उसको पनी माया लागन थाले कनुभाब गर थी। और मन बुजाओं थी। अनि सोच थी। पर उसेले मेरो साथ चाड़ दिया पनी तर उन्तियों। तर उकी न छोड़ थी। बिस्तारी सोसी उसला आफनों नीजी जीवन्ट शोतंत्र ताको बाधक जस्तो लागन थाली। जर को लागती उसलाई। जती बेलापनी बिरालाले चावर चेपे रहड़ी आजस्तो। उसको हाथ समाते रहड़ी रहादा। छोड़ेर जावस एकले बनेर चत्ती आलटाल गरे पनी उप परखेरे बसी रहां थी। एक दिन सदेंको समयमा ब्याहाने डोकाग ढक्टा क्याओना आई पुगी। इन दिराले डोकाग खोली। तर उआज आज कोलेज को ड्रेस मा थी एग। उसले हतारी दे चरको शोर्मा बनी। लूती मी छिट्टो तयार हो। मती मिलाई साडी लगाई देर गई आलचु। आज मा कलेज जाना पाउने बाय। डाडी मामी संग मामा घर जाना परने बाय। बेरो नोट छुटने बाय। तयो बंदानी तिमरो हाथ पो छुटने बाता। मन्द मुसकान बर्दाई प्यावलो पारी अन्वार। लाग थेओ उसले गर फरकेर जाने मन छैना। इंदीरा तयार बायर बायरे ननिसकुन जल परकी रही। उसले पर अपुगेर फरके रहे अरदा पनी ससी तियां उबी रहे हेरी रहे की थी। आज कोईयों दिन पची इंदीरा बायरे मुक्तिको मौसुस बायरे को थी। आज उएकले जादे थी कलेच। उसका हाथ सोतंत्र थी। सागुरो गल्ली मा अफ्ट्यारो बहरी तानी नुन परदा फुरंग बायको थी। जिव। चुट्टी बायरे दसने तियार को। यो चुट्टी मा राजदानी बायरे का प्राय सबय आफनो गाउजान थे। इन दीरारूपनी गाउजानी तयारी मौलागी। सागुरो बिदाको कारणले चुट्टी नुन परदा निके बाभुक बायकी थी। आत्समातेर रोणले जस्तो गरी। इनने अगिलु दिन बाभुक बार बनी। तिमीला रोक नता सकती न। तर तिमी अब यहां हुदी नव बनने कुडाले मेरो मन सारे उदास भायकोचा। प्लीज न जाओ नला। बरू तिमी आमरे घरमा बसा। शसी को चेपारे कुडा सुनेर, मन मने उसला हास पनी उठियो। त्यत्तो दसनी तिहार जस्तो चाडमा पनी कोई तेत्तिके राजधानी बसलात। कस्तो सामानी गयान पनी न बाकी गेटी होली। उसला लागी रायो। गाउमा आमा बाले कईरी आवलान चराचरी बनेर बाटो तिर आखा उच्छार बसे को महिना वही सक्यो। कसरी न जानू। उसले आफनो कुडा राखी। अन्तेमा तेस्ते भाबु कन्वार लाई गोडमेल गर दे बानी। आज मेरो गर जाऊना ला। इंदीराको शुतने खाटमा पल्टेर उसको दोतिको टूप खेलाऊंदे निक्के बेर समझ जिद्दी गरी राई। गर आये पसी लुगा जोला फ्यात तफ्याके राखी राखी। खाना खाने। लुगा दुने। शर्शफाई गरने आधी सोची रह कि इंदीराको समय तेत्ते के बिताई जिद्दे थी उसले। उसले। पटक के जाने बन थिया न। तर तेसले डीपी छोड़ दे छोड़ इंदीराले मन मने सोची कले चोटी बही तोगो ओमर गरनुपनी छाईना आजा जाऊ नाता। अनी बनी लला जानाचे जानचो तर छेटे फरके आलचोने। मुचु कहांसते शाशी बोली। ती मिला कोसले राख्षानी। आमां बाबा संग चिनाऊना मत्रे खोजिये क्यो इंदीराले पनी उसते हांसते बोली। बार आख्षेश के था। मेरो दारा जाईनाता उही नाई। अनी दुबै आशे। अपनो डेरा मन्दा पांस्यात मिरेट मात्र पोर राये चो उसको गर। यो बन्दा पहले कोईले गर जाऊ न बने की। कर न गरे की उसले। आज ज आज चीए खाजा बनाई दीन छू। अमा पांचातीर लागिन तर बिचे मा ससी बोली। उल्ले कोईले पनी चीए पियो देने के मम्मी। आमा बोलीन के तो खाउ चाती लाई। कस तो। मम्मी को कुरा मान्दे इंदीराले आफनो बैठक के ट्यकाय के थी शो भाब। ससी उसको हाथ समादे बाली। याँ की ना नी। उतापोता। उपईलो पल्टा अफनी प्यारी साथिला गर्मल्याउन पायकाले उला। एक्दमने उत्तावली देखिन्ती। हतार नर्वस चास्ती पनी। बोल्दा कामे जस्तो शुनेंती उसको सोर। मम्मी। आम्मी। आमे के ना खाने आई बन्दाई सानु चिटिक का परेको कोठा तीरा हात मा दोर्याउन दे बोली। इह यहो मेरो कोठा आउन बीत्र। इन दीरा बीत्र पसी। रा खाट श्याओको कुर्ची मा बसना खोजी। कोठा देखते उसले अस्चाहस लागयो। उसले आफनो कोठा डोका ठेले रा चुकुल लगाई। इसले कीनी चुकुल लगाई की वली। शोचते ही बीत्ता मा टांसी का फिल्मी नाइकारू का तस्पीर नियाल दी थी। एककासी ससी ले अंगालो मारे रा गाला मा ओट मा चुम्मन गरदी खाट मा पल्टा इन दीरा लाई। आई लव अलमलला बारे हरी राई। शसी ले इन दीरा को नारी को रगता आफनो सानो साइली अमलाले टी पेर शियूदो मा लगाई दी। फेरी अंगालो मा कसते अब देखी तीमे मेरी। दुबे आतले गाला समातेर मुआई खाई। इन दीरा जन चक्का बरी। उसको दिमाग ले क शीमान आगे इन दीरा को उसले की रणला समझी। उसको एकांत कोठामा पनी पुगी की थी। तो लोगने मान चे वर अपनी उसले चुना समाय आठ करे न। जुन उस्वेम अपेक्ष्यागर थी। प्रेम को समरपन भाब बोके रा उसको कोठामा पुगे रा पनी तिर्ख चस्ती भई उसले आफ मेलेची मोटी। छोचते थी। इसले बोली मेर मुख कसरी अरली। एर दाहर देते होता सरीर मा थी कोडा चड़ी। रदूइटा हाथ में आफनो हाथ का पंजा मिलाय रा पसिना आउन जेल मची रधाके रा उरली। अनि पल्टी एक चिन मुख लु बने सोची राई। नेके बेर्चा में आफतीर नाफर के पसी ये बावलाय। मत गोई आई। मला ताहिने क्ये गरी स्तलाने थावला। मत तेरु ममीला सब बंदीन चु बुजिस। तहले क्ये खोजी कि मले थापाये। तेसले हतार हतार उठेर हाथ जोड़ दे बानी प्ल ये के चिन बसान में खाजा बनाव देचु शसी की मम्मीले बानीन। है ना अंटी अतार है। म पसी फेरी आउँछु के ती बेले खावला निम। आमाले शसीले बाईर बोलाय। आप फेली रायकी साथेले बिदा गरनू पर देन। क्वता रायकी। शसी बीजे कु मूसो जहें संका गरने प्रशास्त ठाऊ राखेर बाईर निसकी। क्ये बाय असलाई मम्मीले सो दिन। क्ये उन्होनी मम्मी पनी आशेर टार ना खजी ससीले। मुन्ट अल्नाव दे आखाले इसारा गरी। ना बनाई। उससे इले अत्याचार गरी। उससे को पीर परेको थिव इन्दीर आले। लम गए अंटी। ससी तिरे हरदे नहरी उसरा सरेंडी। फिर आवाई इन्दीरा। ट्रकासमा पची-पची आरकेई नवेगो जस्तेगरी बोली ससी। लाज घिन। डर अनेक कुराली थिची। बाटा भरी। तेस तो कुरा कसेला बननो पनी कसरी। फिर पनी केने हुने उन्दीरा। अन्नोटो तनाब बरिए गएो तिसको ठामा कुने पुरुस्तने वायको भाय आज उसको क्या हालतों तो। मैलाले मैलाला पनी असो गर्लान बनने ता उसले सप्ना मा पनी सोचे की थिन। अब उसले बाटों में हिंने मैला अरु देखे पनी आपने कोठा संग पनी लाज रडर लागे जसतो बायो अपनो उच्यान एरी दीदी बैनी संग इसुच थे तो तो कईले केई बायो थावाय ना एक आएक उस्तमा पहला कईले ना वेक जसतो परिबर्तन महसुसुन थालियो उसला अपनो शरीर आफने कठीन जसतो लागे राय अपनो शरीर माती चडन लगाय रा खेले की थी उसका पुष्ट शाथी को कालो मुंटो शासे थुनी ने गरी मुखम कोची दिये को इन दिराको हात्र शरीर भरी उसको मुखडू लाय की थी नीला डाम पनी थिये पोची सम्मा उसले मितिनी को कुरा बननों उन्दे न बने काली कसे ला बने की थी न तो देखेर आमाले लोव एसला दे बोक्सी लेप चुशी जेगे की क्यो बने र तेल ततार मालिस करी दिय अजा उसले बुजी आफनों मेर जत्ती वैपनी बारम बार लुटी दी आय कि रही चुवू आफना ही सोजो पन ले दुई-दुई पटा के सेरी केटी यहरू के यों त्रिस्वना को सिकार वाये मो यो शोहर मा बोली पुरुस अरुका गिद्दी नजर बाटापनी कसरी ब कई बायो उसले आफनों मुहार पूरे फेरिये को जस्तो लागयो गंबीर पो देखियें की और उले संका गरने उनकी दौर पनी मन भारी बायो तर योकुरा कोसला था चार सासी बायक फेरी तिस तो के नहीं पो बयाले को रहा मन बुजाई तई पनी गटना बीर्शन योग कोठा में जानु पर थियो और काको कोठा को टीवी मा हिंदी कारेकर मरू आई रायका उन थे ते बायर उप्राय कोठा में बसेर पड़ी रान थि और उबेला नहेरे पनी प्रत्यक बीवार राती नौ बजे आउनी महावार तेर्नवाने उट्टीवी कोठा में पुग थिय त्रम्म बरियका हों थि खोटा राखने ठाउओ देन थि बायर कोरिडोर जुत्ता चपल्य परियकों थि बत्ती को मधूर उजालो मा कसेका अनुहार पनी चुटी देन थि शागूरो कोठा मा खचाखच बसेका मांचे का अनुहार कसले पु नियाली रान थियो राण थियो कईयों हपता पची एक बेलुका उचाई रूप रंग सबै थोक किरण संग मिलने तन्यरी संग इंधिरा का आखा जुदे। मदूर उज्यालोमा काटी कुटी किरण ने देखी उसले, जत्ती एर्यो उत्ती किरण ने देखी न धाल थियो। अरू तो अरू, उसरे लगायको सट पनी निलाई थियो, पाइंट पनी उसते कालो, इराई पनी उसते छड़के गहीरो। एक आयक, चसंग बायके इंधिराला कुतो हलता को जालोले बेर्यो। पचाडी फर्केरे हरदे इंगडेको त्यो छायालाई, नजानी दो पाराले उसका आखाले एक सिन पच्छाये। वो बित्र सुशक्त बायको माया फेरी जुरुक का बले। वो जेल परेको त्यो नीलो सड, कीरंड वायरे वो बित्र फेरी जुरुक का उबियो। मनमा सुल्चुले पशे जसतवायो, जे वो जुरुम जुरुम करयो, आज फेरी यो नकली किरंडे थाकना लागे को गाउ बल जाये दियो। चस्छ। वसल बाटा, तरकारी लियर फर्केंजे गर्दा त्यसले, रमेसलाई मामा मंदे गरे को सुनी। अनि मनमने मुश्कुर आई, उस बाए आफो ता सानी मा पो बाईयो। अरको एक दिन बिहाने कोलेज जाना निस्कादा, टीबी कोठा मा सदें देखिने केटो, चिटिक का परेको आकासी रंको नीलो सोट्र कालो पाइंट मा सजिर। युटा हाते जोला जोंड्या हो दे उबस ने करको गेट बाटे पो बाईयरीयो। इन्देरा फेरी जले आस्सवाई। ड़र लाज जस्तो केके लागेर आयो। ना देखे जहें गरेरे हिन्न थाली। उपनी संग संगे पहला मिलाई रायको थियो। युँ अगाडी गई दिया पनी तो उने नी। बाटो लागेर छाडी दी उसले। कोलेज इन्दु बागो बोली को पहलो अकाउंट खुलियो। उँ दबेको स्वर्र मन्द मुस्कान मा होको उत्तर दिदै बिततीर साइड लागी। इन्नोस नुष्ण देब्रे आतले इस सारा गर्यो। संगे इन्दे आग्रह थियो। इन्दे राका खुट्टा लरबरीया लाण जाई बाये। बाये बरको खुण सोहरी र अनुवार मा आई फूटी र जरला जाई बायो। आएका ओरी परी तारा जिलका जलिक गर्ये लाग्यो। पाइलाई न्वसार लाँ जाई बायो। राती पिरी बायो, एककासी मुटू कामेरा उफृआ जस्तो कस्तो बहो। चास ठोल ठोलवायो, मा बाग भालु जस्तु देखिन चुरा, बोलने डराऊनु बता, इन देराला जहना अप्ठेरो लागयो, कईले न बोलेको मानची संग के बोलनु, के इन बैजसरी बानी, कु डरायर, अस्ती देखी बोलना मन लागयेको बल्ल माउगा मिलियो, असीलो म मुद्रामा उबोलियो, की नर, के काम थियो की? प्रस्न सामानी वाय, पनी केटाको मन साय बुझना उसला गारो थिया न, उसला खासे मौत्तो न देजें करदे, क्लास सुरू नेबलावायो, मत हिंडे आई बंदे, चिटचिटचिटचिट आगी बढ़ियो, उपनी संग सं की दे, मौ पनी देटे बाट जानेता हो बंदे, समान तर इन्न लागयो, यसो सोची, मलाचे की बागावलानी बित्थामा, बोल देजानता के ने होने वर, फिर यसले, नर, आम्र के बानेको पनीता साय न, इर दाहिन दे बोलियो, बोलिते बीवार, महा बारत आउं सानी, प्रफुल्ल मुद्रामा देखिन थियो, खोई आउंचा वला, तेती महतो न देजाई गरी, एक चिन पजी फेर आफ मेले सोधी, आउन उन्छा, दाहिने आतले कपाल मिलाउंदाई, आशी जस्तोगरर बन्यो, यहरम की होन्छा, ओ ट्टमक का बादेर मुन्टो अल्लायो, कोलेश को गेटबाट चीरन लागता बोलियो, मेरो नाम निसान, उसलाई आफनो नाम बनीरान मन लागेना, तर उसले बन्यो, तो एक नाम मला थाचा, लवता है इंदी राजी, अब छुटाउं, लाजीम पाट पूगनूशा, कड़ी हरते चीटो चीटो लमक्यो, फरकेर बाई को हाथ पने अल्ले आउनो बहाई आलेओ, सोची दाजुलाई मामा मनेले मलाई, इंदी राजीब बन्चा मोरोता, इंदी राचा परी, हेरी राई, उत्तरमा कुने प्रतिक्रिया जनाई दा, क्रक्चे कोठा बिद्यार थीले, बरी शके कोले बसने ठाउं थियान, उ इलो आउने को सदने एसरी ने उबिने पालो परचा, आज फेरी बिद्धामा तिमाग भरी निशान भरीये को थियो, और उटो तनाव महसुस करी राई कि थी, पहले कीरण बोलना आउंद अपने तेस्ते तेस्ते बाये को थियो, तो किसोर काल थियो, स्कूल थियो, आफनो तो काउस्वाय लाग्ष, केश मेर आखामा, किने पचे-पचे लागी आलचन मानी शरू, अरू तो अरू केटी लिने पनी देखशन मामा, समझी, गाउमा यवटा नाथा पने दाईल एक दिन अनौट अनुहार बनार बहने को थियो, तेर आखा सारे लोब लागदा सन, त सुरक्षा को डोर ले खेदे को थियो, अनि बर्खराय को ससी को नाटक समझी, क्येको मोहनी चाओ अला तो मेरा आखामा, फेरी समझी, अस ती सिम्मदर्वार को गेट देखी कुपंडोल समा पच्छे आयो अटाले, डोर ले लल्याक लोलुखवाय की थि, केले ठेल चाओ, ये लोगनिमान चेवला केटी तीर, देरे प्रस्ण अरले जालो बोने दिमाग मा, कोठा फरकेदा पनी बाटामा पची पची इंडी राय जासते लागी रहे निसान, तेस्चाही लाजरी बर्यो को मन बोकेर डेरा बुगी, आज कांची आया की चैनन की क्या हो, पल्ला अरको जालबाटा तो उसको बातरूम को जालमाती को खुला बेंटीलेसन पनी पो जेखिन दू रहे जालो बातरूम को जालमाती को खुला बेंटीलेसन पनी पो जेखिन देखिनी, दिन भर चटपटी बही रहे उसका आखा बारम बार निसान को कोठा को दोईलो में गर ठो इन देरा वित्र पनी और कोयोटा महाभारात चलना थाली चक्यको थियो। उसले आप वित्र निसानला बस्न मिल्ने आसन बनावनावना थाले की थि। अब आप बियान कलेज जाने बाटो को साती उना थाले को थियो। उए आफनो मर्यादा जोग आए रही इंदीरा वित्र पस्ने अभ्यास करी रहेको थियो। इंदीराली पनी ततकाललाई मन को मजेरी समा गुंद्री वच्छाई दियर जाचन खोजी रहेकी थियो। बिस्तारी उन्हेर आफसमा खुली रहेकरका का गर परिबार का कुरारू साथ न धालेका थियो। परदेश को दुखर अभावको अनुपापनी पोकिन दे थियो। पढ़ाई का कुराता सद्धे का बोलनी बहाना ने थियो। देहरे बीबार आयर महाभारत पायर गये। उप बीबार बियाने देखी बेलुका को त्यारी में लागती। त्यो दिन उसको फुर्ती बेगलाई हुन्तियो। उप बेलाई मा टीबी कोठामा गर मानी सरला बसना का लागी चकटी और बिच्छाउन लागती। आपनो लागी सद्धे को कुनो सुरक्षित रागती। टीबी को मधूर उज्यालमा उन्हेर को आखाय करकाको अनुहार लाई पर्दा बनाऊना ब्यस्ता हुन्ति। बोली पल्ट अगिलो बेलुकाको महाभारत को बारेमा अरुले कुडा गर्दा इंदीरा बने सद्धे अलमल्ला पर्थिर बनती। मा इंदीरामर बुझ दीना। उसले बुझने बासा तो निसान को अनुहार मा थियो। जोन बासा उसले कुणे समय कीरण बाट शिके की थी। एक दिन बिहाना कले जादे करता निसान ले मुखे फोरेन बान्यो। मा माभारत अर्नमतर का आउँछुर। अनी कीन आउँछुर। त्या तीमी पनी उन्चाओ नित। उसले पहलो पल्ट तीमी बनेको थियो। पहला तो उसला त्यो सुन्द असजी लो लागयो। तो बिस्तारई ये पन थाले जसतो लागयो। तो मर्य अधाक शिमा नाग्न लागे जैन लागयो। पित्रबाट रिश उम्रीदे आये जये पनी भाय। फेरी एक्के चिन में कता कता रमाईलो जस्तपनी लाग्यों किरण लेपनी पहला एक पल्ट यस्ते अच्छम में लागने गरी तीमी मनर तर्स आयको थियो निसान बंदे थियो, मत तीमी ला मात्र एरीर है कोंचु उ क्या ही बोली ना, बोलने कुरे बेटी ना मन बितर उसका कारण ले तरंग उत्पन वाय पनी यसरी खूले हरा उने आवला बननी सोच्चे की थी ना फेरी तिसत कोने बाकलो सपना पनी थियो ना उसमा थी किरण कु बियोग को घाउ रमररी खाटो बसन बायेको थियो निसान उसको मन मा जोलकी बसता पनी तो किरण नई वायर मात्रे आया चेन लाग थियो किरण के रूप मा उसले निसान ना देखी रहेको अनुभुति गर थी उसको सोर मा भाभुकता मिस्ये को बुझ दे थी उपहला पहला को बंदा अलेक बिंदाई पाराले बोल दे थियो जता ताताई ती मिला ने देखी रहेको उन्चुआ चेल नवंदाई उच जालमा आथिको वेंटिलेसन बाटा आफनो कोठा तीर चिया रहे हरी रहेको देखीन थियो कईलेके जुक्यरा इंदिराका आखा तो जालमा परिया आले उसले तुरूंते टाव काटाउने कर थियो और वेला पेटों दा एके चिनमा देरे कुड़ा बनना भ्यायाल थियो तर आजको असतो कुड़ा पहला कईले गरेको थिया ना एक मनत लागे बनी दियो कियो गार्नू तमाइले मले तो तेस्तो क्ये हूं देना तेव तिम्रो समस्या आओ तर बनना सकी ना उसको कुड़ालाई खासे मतो न दिजाई गरे रा उसराशर एडी राई संग्संगाई पच्याउं दे बोली रायो निसान संग बोलने उसंग सब्दा थिया ना रिस, डर, खुशी के हो किये छुट्याउं नी सकी ना कलेशको गेट सम्मा संगय वैपनी बाकी समय दो बैई मौन थिये उसले निसान ला एक पल्ट पनी नयरी कलेशको गेट बाटा बीत्र शिरी तना आप बाईरायको थियो यो नीलो सोटनाय चे कीना लाऊँ छे इसले कीरण बंदा जन राम्रो कीना देखें चायो हर एक बीबार को मावारत मा इंधिरा वित्र बने सदने कीरंडर निसान अर जुन्डर करण बाईरायका थिये शुरू भाईको यो मानसिक दोंदाले उसको पड़ायमा फेरी द्यान जाना छोड़ेको थियो तो लायरे बसी रान थि बेला बेला दिदीली बेंगा आन दे बन थियो फेरी गाउं को भूतले गरी गरी उसलाय आफे संग री सुठे राऊं थियो उत्तिकैमा दिदीलाय कसे को केई मतलब छाई ना मलाय बने यो क्ये वायका वला जहाँ पोगे पने जहाँ पने मेरे पचीचे कीना लागे का वला निमोरा आरू पने और उ केठी ने न बेटे जस्तो अनि आफे ही मन मने बन्ती उसलाई कसे ली प्रस्तावना गरदेना वला नित नतर केत्यों पने केठी होई ने र तेसलाचे केठा मन परदेना वला र तर फेरी कुनेला कीना छेव पर नहीं दिनना कुरा बुईमा कसने दिनना यहवटान यहवटा खोट लगाई दियाल छी कता कता बैटा मन में यहवटार को गरवजस्तो लागे राऊं थियो जेवेपनी मले कसे न कसेली मनत पराऊं सा माया गर्चुत बन्चा आफी मुश्कुरावदे ही सोच थी कसेली मती मिला माया गर्चु बन्णो के नरामरोर प्रस्न उठी रां थियो मनमा कस तो अला यो प्रेम मनने चीज पनी पाऊनू पनी दुख गुमाऊनू पनी दुख पायर पनी न पायनी न पाय पनी मौसुस पायर आने अकी तला इसमरण गरते ही सोच थी निशान उसको बर्तमानों न सक्षा सक्ता ही ना तर मन को एक कुनामा खुशी को खास कारण चे बनन थाले को थियो उसले मन खोलेर कुने संकेत गरी सकी कि थी ना उसमे उटा सत्तर कताले बिशेस तबाब दी रहे को थियो बन मा बेटों बेटों लागी आले पनी आफनो पायला उत्तिर बड़ाय हालने आठ कर दी रहा थि निसान आप बीवार महाभार तेरन मात्र होई न अरुबेल अपनी केके नियो बनारा कोठा माम थाले को थियो खाजा चिया बनावाई केटियो बांजा आकाशन रमेस अराउं थे करुना अगीने पंची आल थी इन दी रहला बने खाजा बनावने हुआ न बनावने दोधार उन्थिवर प्राय चिया में टारने गर थी एक दिन उसला रेश्टोरामा जाने आग्रह गरे निसान ले इन दी रहा चक्क परी कियो बन्नू बन्नू बाई कुने उत्तर दीन दिख कमान्दे बोलेो तीमी तक क्या यी वंदी नव यार क्या यी नव अबनी पने उँ भीत्र को हुलमान निसान लागिता तई हुलमाल भीत्रई किरन को डुमील चेरामा उप्रस्ट देखे न थाली सके कुतियो नजानी दो करे उसले निस्तान बिस्तारे बानी पर न थाले को थिए। तय पनी उर नबोले र जित्ती। उसको मन मन निसान अचे पनी संका को गिरामे थियो। यो उमेर को प्रेम बविशे समरोह लारा। अब उद संकागर्न सकने भैसा की की थी, उमेर संगसंगे आउनी परीपकोता, उविद्रपन बिकसित हो देगा रहेको थियो कीरण संग को बिछोड को पिडाले देरे पाठ से की सके को उसको मन, निसान माती संकालो उनू सभावी की थियो तेसेले निसान ले राखेको यकान तका प्रस्ता बरला उसले न बोलेरे टारी रहेके थी उन्ना तो हेर्दा गोरो छाला, मसीनो आवाज, नीला आखा वायको उ, कीरण बंदा बिसेस आकरशन को केंद्र बंदे थियो एक दिन सब्जी पसल्मा, सब्जी तो यो यो पर आमरों उन्छता, स्वास्ते का लागी बंदे छानी दिन धाल्यो मूला को टाव कामराय को कली लो साग देखाऊं दै, ओहो यो तो जन एती सुस्त बर्दक उन्छा की कूरे न गरो मांचेले साग जत्ती निमोटेर फ्याक्शन, और मूला मात्र लेकरिक कली एर जान्छन बंदे देरे बोलने बाहना बनायो पसले का अनभारती रहरते मन मने सोची, नाटक पनी कौत्ती हो येसको कईले तीमी बंचा कईले तपाई अनि कान मा खुच्चुक का भरेदी उसका खाजा खाना जाऊ है आफनो मन को कुरा राखना पनी ब्याई आले उसले बहानी, मा कोठा में बनाया आल्चुनी बाईर खानू उन्ना क्या? पईसा आनी स्वास्ते को नास कर्मे खानू परच मुलाको साख इंदीर आले आशते बनी तीमी तो बोल्दे बोल्दीनो बोली आले थुचुक का भशने गरी आन्चेओ क्या भशन पनी आशते थापयो मैले कोजी जसते मान्चे श्वास्ते को ख्याल राखने मान्चे गालामा मुझा परने गरी आशियो इंदीर आलमल्ला परीर मुस्कुर आई बात पाकेर खायर पनी इन्ने वेला बैशेक्यो काँ पगी श्तरकारी लिना करुणा जरकेंदे पसल में आई पगी अब मार्चे बंदे इंदीर आइडी तर पुगुणजल समा निसान हेरी राएको थियो करुणा बंदे थी तो इन्ने कईले अपनी चेती नसाई लाजड ओर गीन बन्ने केई नवय पसी मान्चे ला केई लागदो राएनाच इंदीरा को हमसले ठाउँ छोड़ियो डिरा सर्ने कुरा पल्लो कोठा का मान्चे बाट थाप आईचे निसान ले कस तो सडेंत्र ताउ इस तो कुराबन मेले अरू बाट शुनन परने मामाती तिम रोजे विश्वास रहनाच निरुत तर थी इन्दीरा अब बने साच्चे ने उसले निसान को माया लागए राएव यहोटा अरको घोर बियोगुन लागे को जुस्तवायो डे राश्र न लागे को थाप आईपची तिसले खुरंदार गरना थालियो पहला बंदा ज़न खुलना थालियो सब बे दख फ्यांकिया जश्तो गरी रहा कोठामा ज़न बाखली न थालियो काटपणों कत्रो नहीं छार कईले बेटना उने ओर बागेर कती टाणा ने जावली रा अब यहाँ बाट गईपची जन मला बेटना दिन देने आउनो परला मला पनी चन दाई दाई जाना पो मजा आउने बता चिया खाजा पनी खाना पाईनी अनी एसो गफ़काफ पनी उने मन मने दिक्क लाग दे बनी आय आय जनी हंतकाली मोरा मले तो यहनी मला कोई गई पनी न छाडने बाईच मुखले चाई देरे नकल न पाराई मत दाजोला पो बन दीन चु उसले मली न चुर मा मनी ओहो जन मजा मली बनने परे न आनी ती मिले ने बनने ता चन डुक का बनी जेठान चापलाई औनी फिर यह अली कंबीर जस्त अनुहार लगा र बोले टाडा उदाची गारो क्या दिना उद्यकने पाए देन तर गाडा उँचा नि माया न विर्षाई उसले जट्टकिरनला समझी टाडा को माया गाडा बाभुक बई उसको बाभुक ताला निसान ले जन बाभुक बार बुजियो दुबई आफने कारणले बाभुक बने बाता बन हरदा हरदे कुस्तो कुस्तो वायो मानचे को मन रा अमिवा उस्ते उस्ते वन चिंचिन मा रूप फेरी राने उसले आफलाई सम्मेवेद बनाई डेरासरी ने कुराले मन मा किसिम को खुशी पलार आयो बस्तमा उसले निसान युटा दिगदार लाग दो पात्रा उदेग आयो पुरानो ठाउचाडनो पर्दा को नमज्जा संगई निसान बाटा मुक्ता उन पायने कुराले ठीके बने लागी राएको थियो ठूलो परिवार बाटा छुट्टियर दोई बहिने लालियर कोटा सोर्थीर डेरासरने बाय रामिश जामान रूट्राक्टर मा आलना सग आयो निसान बाटा मिलावनो पर्षा की जाना सोधीर आयको थियो प्रमिशले इंदिरा तिरा कड के नजर लगावते अस्वर केतिको संकेत दिये इंदिरा को मन मा चीशो पस्यो कहीं इसके पेले कोटा सरन लागे काता वही न फेरी लगाते महन मा पीर परेर आयो उसले तेत्रु देरे प्रेम प्रस्ताप करदा पनी आफेले वास्ता नगरेकमा आफें संग रिस्मनी उटे उसलाई कीरण मा बंदा के कमी चरह समा कैले नगरेको तुलना आपो आउना थाले महन मा अत्रिप्ति मन्जुबी मलीको पहिलो उपन्यासो देजार अठतर सालमा प्रकासीतियो पुसताको मन्जुबी मलीको उपन्यास अत्रिप्तिको छैटों स्रिंखला अवसुनाऊचु 62 प्रिस्टाबाटा कोठा सरे पची इन्दी राले ससीलाई कहीं र कैले पनी बेटीना सोची तेसलात्यों घटनापची देरी गलानी भायोला र कलेजने परिवर्तंग लरी ओला आईयेको पैलो बर्स शक्किर दोस्रो बर्स शुरुवायको थियो तर दोस्रो बर्स भारी पनी उुकताई देखी ना इन्दी राको मन ले बनी उसला खोजी ने रायो कताई पर एक चकेंद्र अरुमा बेटी राकी बननी आसा लागी रायो तर तो कता ही देखिए न, उसको गर्षम मा खोजने जाने पिन उसले कईले आट करी न दोस्तरो बर्चा को दसई पने आयो आमा बाबोलाई नवेटे के बर्चा दिन भाईश सके को थियो टिकट को बेबस्ता को जिम्बा दाई को थियो तर कोठामा कोईले कैं साथियरो आयका बेला आस्ते ही ठट्टियोलो पारामा बन्ते है खोई टिकर काटना सकेला जस्तो शैना बिल्डू उस्ते ही, महंगो उस्ते ही, बाड़ा बड़ेर आकास चुनो लाग्या चा मता इने उरले सपनामा गरपोगया बने उताई बियुँजाईपा बन देचु अनी हास्ते सब्बे जाना कललला उन्दे उरुपनी अरुको सार मिलाउदे आस्ते, तर मनमा कथा गता डर लाग्तियो दाईले साचे बने काउन बने ता बयामाला एस बाले बेटन न पाई लाग्या की होता दाजु सदहीं गंबीर देखीने मानची तेसेरी आसेरे बोलेको देखता बने ठटाने गरे काउलान मनेरा मन चान्त पनी उन्थियो चद्दें कोडा जस्ता लागने रमेसलाई ठटा गरना पनी आउनी राये चा जस्तो लाग्तियो इन्दी रालाई उन्देरू साचे ने न्यास्री सके का थिये गर समझेर बेला बेला आखा बरी आशु पार्थी करूना इन्दी रात अलेक अरुचंग गुल मिलपनी गरनी आउनाले उत्ती निस्ता आई की थि ना तेसले करूना बन्थी जस्ते बिड़वाडवाई पनी जायेंचा गर काटमण आउन पाउंदा बन्दा बड़ी हर्चल आगे को थियो गर फर्किदा आखा भरी गाउं घर्बा आमार आफंता का तस्विर रुणाची रहे का थियो मन तेस्चे फूर्गे को थियो गाउं समझीदा आखामा उईद्रिस्चे नाची रहे बिगतम ज्ये करीन थियो नवमीको दिन हर एक बर्से स्कूल मा होने पूर्वा बिद्ध्यार्थियर को भेटकार कारेक्रम रब बार को आगामा आलेको पिएंग मा जोलना रोमांचीत भई रहे मल गाउं फर्किन पाई पसी बाटा भरी करूना पनी निक्के रमाय की थि मौनमा काटफानों बाट पोड़ेर गर्फर की रहेको एक प्रकार को गमंडपनी उपियेको थियो गाउं को कॉलेज मा पड़ने बिद्यार्थि बंदा आफू फरक भायको स्वचाई पनी हुरकियेको थियो शरीर ले जत्ती हतार करेपनी बाटो आफें छोटी ने कुरा थिया गाड़ी छोड़ेर हिन्नों परने लंपट बाटो दिखदार लादो थियो उई पूल तरनो थियो उई बगर को गुमती उई साल घारी को उकाली सबब़े उईत थियो जसलाई उराली पारेर उनेरू दुई बर्शा अगी हिंडे का थिये तमांगाउं को ग्यामरा उखु जहम्य का केरा का गारी रिजाल बाज्ये को बहिसी गोट सबब़े जियों का तियों थिये गईरी घरे सुनवार को आगन को डील मा बनायेको फलनेचामा बसी एक भोडी खाजा पाने खाये पची करिम करिम होदै उकालो लाग्टे बाटो खेत बारी सुनेई सुनका गहना लगायर पहलो पच्छेवरी ओडेर बटो आको स्वागात्मा उपिये जस्ता देखिन थे बाटा का डील मा आठ, फडीर, अइसेलूर, मल्ली डोगा का हागा हरू लत्री राएका देखिये पनी गरपुग ने अतार मते तिके छोड़ीन थे गाउँपुगी पची को तो रात उन्योर लाई आफने गरपनी अनौटो लागे को थियो कोठामा अफने सामान रा अफने ओच्यान पनी पईले कोठामा थिया नौटो तल्लो पट्टी लाची गांसे रा निकाल जीको कोठाले अनौटो देखिये को थियो आमा को तो खुशी को सीमा थिया नौटो देशको राजधानी बाट कॉलेज पड़े रा दुई बर्स पची दोस्रो पल्ट छोरी अरू गहरा आयका थिया गाउनले कागी पने उनले आफलाई बेगले मौसुस करी राएके थिया नौटो बंदा इस पाली बाबु पने निकके निस्ताय कराईशन छोरी अरू संगा उन्डरू गारपगदा बाबु एत्ते खुशी अलान मंदा सोचे के थिया नौली पल्ट बियाना उन्हेर के बारे मां केके केके शोधी राए उन्हेर ले देखे एस पाली बाबु पальली बंदा निके खोसके का थे उनको बोली मां पहले जस्तोरूक पंड जरको पनी थिया एस पाली उन्डे छोरी अरुली हुरिक्शे कार देरे बुजने समझसन क्यारे अले खुले राबनने मां ब देरे बुझ्जा की रही छे। उसले डीपी गरे राती मेरले पढ़न पठाई। आम्हाको गुण कईले न भूल नहीं ते मरले। बाबु मा आयको यो परिबर्तन देखेर उन्हेर। यक्के चोटी खुशी पनी र भाभु पनी भाया है। देरे बेर अताउता का कुरा गरे पर निश्के पच्छी। आचा उन्हेरले पनी बाबु कबार ये में के कुड़ा गरे। बाबु ले उन्हेरले कोईले गाली गरे नन, कूटे नन, तरपनी उन्हेरले उनका आगी परनाई न परे उन्तियों जस्तो लाग्ते। आमा संगा उनले गरने गरेको जरको फरको उन्हेर बाबु बिरोदी हुना फुक्छ दो कारण मुपाने वी, चय को स्वना हसा हुआ। सिर उठेको थियो आपस मा बोलता सदें बाजे को दिस दोस्तों सुनीनी वित्रनाई लुके कौंधोर रायश सई उन्हेरो को माया पहला पहला उन्हेरो अफ्णा ऊरी परी आमाला मात्र धेखते शद्धैं बाभु बाखे आ फ्लाइस जोगाया को झान थे तर आजा उन्हेरला लागयो, बाबुता उन्हेरको सीर माथी बर को रुख जाई चाहरी रायशन। गर्पोग एको टिंडीन बच्छी, आमाले करुणरा को हात मैं उटा मईलो पुरानो खाम दिदे बनन। यो पोहर तिमेरू फर्की सके पसी आको थियो, बैले जतन ले राकी दियेगी। येरदा हाते जस्तो, तर टिकट प्रायक भयकोले हुलाग बाटे आयको थियो, कौतुहल संगे उसले बिस्तारे खाम को एक कुनाला जतन ले चाहती, बीत्र किरिंग मिरिंग अक छेर्मा इंदिराला संबोधन गरीएको थियो, देकने बित्ते के उसले कुरू बुजी आली एक पल्ट तर पड़े न पड़े च्याती दियों जस्तो लागयो, तर फेरी मन बित्र कदे माट पड़ू पड़ू बाएर आयो, और विस्तारे पड़ना थाली, जती पड़े उती रिशूर्ट थे गायो उसले, तेसले नवनी के वे सब्वे कुरा कसरी था पाउंथियो, तो ल्यांग ठाले, एक मनत रमेशलाने लगर बुजाई दियों जेपन लागयो, तर उसले तेसो गरी न, कोठामा तलकेर केता पड़ी रायकी इंदिराको छाती माँ खाम फ्यात तफाली देर, और उना चटारींदे बाएर निस्की, चलेयां सतर्शे जस्ते बार उजुर करी शुठियो, उस वेलाजें तेस्तो नापिये को जवाफ दिने, और फिरी चीठी चाहिकीने लेखनू परिकोला मोरालाई, थरारर काम देगरे का हातले, एक पटे ज्यात्तिये को खाम को कुनबाट, कागज को पट्ट्याई को पाना निकाली, छोचो माँ अलेली दोब् फुल फुलिस्केप को साधा कागज मा प्रस्ट रूप मा लेक्षिका थी अक्षे ररू, चेठी को पुछार मा लेखा को नाम छितीज थियो, उसली चीनी आली, त्यो किरन नेयो, कि नकी संगठन को टीकट काड़दा, उसको नाम छितीज देखी कि थी इंदीरा ले, खाम बहिनी तिमी ने देखे के ओ, आमा को डिपी सारे बड़े कोली, मिली तिमरा बारे में सब्बे बने र केई दिन थानको लगाए, आमा बहन्नु उन्थियो, आमरी बुआरी ले दोस पास बई रन्नु पर देन, बीहे मात्र गड़े र गर्मा छाड़ दे, औन इतन जत्ता पनी उन्छा, मो पनी तिमी जस्ते ही, आमा को कुरा काटन न सकने बान्चियो, आमा को नजीक ओंदा बारम बार जबाब दीर अनु परने बाये कोली, तिमी दोस पास करे र पाथी बरा ज्यादा सम्योग ले हम्रों पेट वायो, महर सले पुलकीत बार बोलना सकी राएको मेरो ठटा गरने बाने तिमीला थाई धियो, तिमीला पहला पनी अग्नी परिक्षा गरी गरी कती सताउं थी, मला अज्ये थाच, मली तिरती बेला बाने को, तराय जारे पासी माया पनी जारे तर मन न तराय जारे कोछ, न तिमी प्रतिको माया ने जारे कोछ, तिमी तिमी तेसको कुरास सुनी ना रर्जैसम्भ पनी मानेको चाय ना अब तमीले आई ये पनी साखना लागेव। मेरु योग्यता लाती मेरी जीती सके की चाओ। तर मेरु मायालाई आफनी योग्यता संगा कैले पनी तौलीने शायनो बनी विश्वास लियेकोछु। आफनी त बिद्ध्यार्थी जीबन तेती में टूंगियो। अईली मो अरुलाईने बिद्ध्यार्थी बनायर इंडियाको एर्चुर रमायको अविनाय गर्चु। अने कहों व्यबस्ता वेत्र डूबदा डूबदै आई राने तिम्रों समझनाले हिर्दा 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 को बाटो टूंगिये जस्तो लाग्तियो। तिम्रों सम्झेव की सम्झे नव। मैली बनी नसम्झेको कुने दीन नई शाय। गुति बेला तिम्रों नोट कपी का बिश्म चेपेर पठाय का माया का चिनो अरू अजजई समालेरे राखेको छु। इननले बनियो तिम्रों बिर्शन न दियेको। मा संगमात्र संगय उभ्यर तसपिर खिशन कईलाई मानी नौ। सामविक तसपिर रू समेटीर राकेको छु। तिम्रों तिम्रों बाया करू सबबाई फिक्का लाक्षन। तिम्रों करना एक पल्टाओनी विचार करदा गर दै। तिमेरु सोहर पासे को खाबर सुने, कुने दिनता घरा आवुली नहीं बनी समझेरे यो चित्थी लेखने आठ करेको छुँँ, मा तिमरो मन को अधालत को अंतिम फैसला को परखाई माँचु, तिम्रो जवाफ नौ आये सम्मा म जिबन भरी बायपनी पर्खी रहने छुँ उई तिम्रो छितीच आंग जिरेंगा वो इन्जी राको ओ माई गाड एक छिनमा जटारी दे पसी करूना काँ छारे तत अले त्यो ल्यांग ठो की बोलाउने होता ओ भने बन मा दाजुला बने देंचु ए दोसे में काम सकनु किन कारफणो जाने दुखा गरी रहनु कारफणो मा पनी गनायर बजी सकनु शाये कुसेले नायको बैस क कई आमिलात कसेले न स्वद्धापनी बहाये कहे छा न चाहिए दो वाई यात फद पताओ दे भांचातिर लागी यंदिरा निसब्द बहाई की राचयो गनावनु वने कुछाये नीलो सट्र कालो पाइंट लगायेको निसान कीरण जस्तो लागेको मात्र हो कीरण कनु पस गरबकसा चुरी पड़ाउन काटफानो पठानो वाईको कुरा उसको मनमा जल जली आमन धाले। वो आपने वित्र नराम्र संह जस्की अब को संह सल्ला आ गरनू दिदीत आगी नहीं जसले अंगार खांचा उसेले कालो अक्षा बनताई बावलायर बायर निसकी शकी की थी वो एकले वाई छाती मायोटा ठूलो डूंगो लड़दाई लड़दाई आयर अडिय जस्तो वो उविस्तारे बांचामा गई करूरा आमाको चोवमा उब्यर गुनगुन केके बनी रायकी थी उपनी चोवमा गर मायलाग दिवार उब्बी जे जे परला परला बने आठ प आम नगर बने को माने पो जा करूरे तो पनी आराम गर बोले देखी तो गर्दी ना बन्दापनी पाउने होई नाउ उना पनी काण्या लागे राज जे चट-चट करना मीले को थिया ना आमाले तातो पानी मा नून आले रुमाले शेकना लगाउनु बो अलेक बिस्चेक उसले मौका पाये जे करूना को हाथ समातर तांदे कोठा तीर राये कोठा को डुका मजजाले लगाये पसी दीदी को चव मा बस्चेर माया लाग तो अनुवार ले सान आभाज मा सोदी आमाल अपनी सुना इसके क्यो और अगिके जस्तोरी साह के तर अलेक मशीन आभाज मा अँ मत अजस्ते पूल वी चुनी तो अपो सान आभाज मा बेटने बित्ते के साखे लेऊना कुद्धेर सुनामन गई आल चेस्ता उसले दीदी को अनुवार देवी को जस्तो लागयो आजा उसले चाचे ने दीदी को देरी माया लागर आयो उसले चैप पदी देल आंगा आथमा गव्ट परेर सुक शगाई राएकी थी देरी बेर पची उसले टाउ को उठार दीदी लाये री उपने आखा बाट तप तप आशुखसा ली राएकी थी उसले जुरुक को उठेर सिरानी मुनी राखे को चिठी नेकाल रादी दीदी को आथमा राखे दिदे बनी म अच्छी बर्चिया मदुकर बाले कसेला दुख न दी सजीले बैकुंठको बाटो समाते। टिका सक्चे के बोली पल्टा बाटो लागने सल्ला गरी रायका उनेरू दुई मैना गाउं में अड़किये। जुन हरका बोकेर गाउं पोगे का थिये। त्यों बंदा गोरों सोक बोकेर सहर फरकिये। बाबुको महत्तो चोरा-चोरिला उनको अनुपस्तिति महात्र थावनी राये छा। अन्तिम पल्टा बाबुले गरेको ब्यभार्र कुरा समझदै दिधी बनी देरी दिन्चमा पिल्पिलाय राये। अनि सहर पची बीची बिस्तारी शोक बाट बाट बायरे निश्कन थाले। उस्वत आमाको जत्ति गईरु माया बाबुको फेरी पनी राये नाचो उने अरलाई। अब बाबु चहिनन मनने सम्झदा पेत्र मनमा पीरु लागे पनी। तेसलाई आमाको अन्वारले सित तल पारे जस्तो लाग थे। बुहित तल आमा बसने उने अरले। यगार बजे बंदा आगी कईले गाम द्याकते नाथे। अपनो कोठा को जयालमा। काम लागे पनी ओसीलो थियो कोठा। सदाइको लेक को जस्तो ओस। चीशोले उट हरिया पारिरस्य हुशियो गरदाई कलेज भुगयो। चदें कक्चा कोठा फेरी ने उनाले। अपनो कोठा खोजना योब अवन रत्यो ववन दावडी रहनु परने। उल्लेचे पेर साडी पनी तानीने। साडी पिनले अगीने ब्लावची आत्येको पनी धाना उनी। दावडी दे गर बेंच मा बसन पायोगनी ठूले युद्ध जीतेको माशो सुन्तियो। कक्चा कोठार बसने शीट को लागी जुद्धाई इंदीराले बी ए प्रथम बर्षको जांस दी। उसले जाज दिन वागीने बावर मौलको एक होजियारी कमपनी मा काम पनी थाले की थी। काटफाणों और वित्तिक है युटा पुस्तक पसर मा दुई दिन काम गरी पछी। त्यां इको काम उत्ती कारू लागे न। अब तो उसले काटफाणों संगर निके ने परिचित उन्दे गई रहे की थी। गेता दी दिलेने उसलाई तेस काम मा लगाए की थी। करवेटी बायकिले पनी युग काम दिलाउना उनलाई सजीलो बाय होला। पईलु दिन तो उसलाई निके अफ्ठ्यारू लागे को थी। देरे माने सोरलाई यके ठामा एसरी काम गरे को रहे तिने अरले चीटो-चीटो हाथ चलाएको द्यखता आफो एसरी काम गरना सकुन लागे ता तक लागे को थी। यस्ते तो उनी काम बने को बिस्तारे सिखें दे जान्छा। एस कमपनी को माली कले ता सब्बे काम आफें गर्चा। यहां काम गरने रुकोई ठूलो सानो शाय जान। बाइर निकले पसी गिता दिदेले पहलु दिन उसला अर्थ आय की थीन। काम बने को सानो बाटे शुरू करनू पर्चा। विस्तारे तो आफें उर्कें दे जान्छा। कोटे शुर बाटा बबर माल कती नहीं सहरा। गाड़ी न पार हिंडे रपनी पूगिन्छा। कश्चेर निकले पंदर बीस मिलिट को बाटो ताओ। उनले कुरा गर्दा गर्दे बाटो कटा आय की थीन। हाटमा पल्टी रहके इंदिरागा आखामा अफनो नया काम रो नया परिवेशना आसना थाले। गेता दिदिले जत्ती समझाये पनी उसको दख पने जिऊंदे थीयो। गार्मेंट का बारे बिविन्ना खाले कुरा रुपत्र पचिकामा पड़े कीर सुन्ये की थी। मन मत याको बाता बरंटर काम को प्रकृति माथी जती जिग्यां सा उठे पनी बड़ी सोत्खोज करदा पाईजी को काम खुशके आलने ओकी बनी डर पनी थीयो। गेता दिदिले औरको कोठाको द्रिश्चे पनी देखाया की थीन। जहां मैला दिदिवायने रु भुईमा लस्क और बशिरत तयार वायका पाटे धरके शट अरुको दागो कार दे थीये। और की साथी पनी लियाई दिये कुछु आई। उसलाई सब्बाईली एक्के चोटी क्वार क्वारती एरे। बाईर निसके पची बनीन। तीनरलाई सवता पचे जस्ते लागे वला सब पे एर्दे थीये कुरियरा। हासिन और फेरी बनीन। की बता। करे बशिरानु मन्दाता दिन काटनी मिलो पनी होनी। पकेट खर्चा पनी होनी है नता। पहिलो दिन त परिचे र ठाउं एरने काम मात्र भायको थियो। दोस्रो दिन चाई कर्मचारी कुरूपमा बिक्रम ट्यांपो चले र पोगी कि थी। सरासर बित्र पस्न खोजदा पालेले रोकेरा सोत्पुच गरी। युटे रजिस्टर मा सोई गर्नो लगारे मात्र छोड़े। त्यां नाम लेखरा सोई गर्नो लाई उसलाई अपनो बास्तविक नाम बन्न मन लागे न। के लेखाउं के लेखाउं उदाउंदै अचानक आपनो नाम जुराई इसा। इतर आजिर खातामा पनी इसा नाम चड़ाऊंदै पूरा नाम इसा सर्मा लेखरा सोई गरी। नाम तपरिवत्तन गरी। तर मुण मा डर लागी रायो। के अफ्टेर मोपो परने हो की। अनि सोची गिता दिदिले स्वोधिन वनी मेर खास नाम यही हो बनावला। जेवस इसा वार कमपनी वित्र चेरी। गिता दिदिले हात्मा समात्यर डोहर आउंदै हल वित्र लियार गएन। कामगरी रायका मोईला हरुको छवमा लगर उन्डरे सुन्य गरी बनें। इदि दिवाईने अरु संगे बसेरा काम गरनू। इनले शिकाई दिन्छम। एक दिदिनमा आफुपने अरुले शिकाऊने वयाली इन्छ। अज़े नभुजे यू सुरेस बाहला सोदनू। नेपाली राम्रादी बुच्छर बोल चैसले। याँ नजान्ने कुरा तेस्तो क्याई छायां। तही लुगा को सियोनीमा छुटेका अलजेका लाम लाम दागो न तानीकान कुटकुटकुट कईचेली काटनू तो अनि लुगा न काटी। इंदी राला लागयो। अब यहां हिंदी पनी बोलनू पर लाजात्य। अनि असती निशान संग बसेर महाभारत एरदा इंदी नवभुजेकर उसले गिजाय को यादा आयो। दिद्दीले एक सिंच सिकायरे गयन। उपनी पहिमा बसेर अरुज असती शोट को दागो काटना थाली। चुरु सुरु मात कोईची समावन अली अफ्टहर लागी रायो। विस्तारे जान दाई गयी। जत्ते पीस तयार गरना सक्यो। तिसके आधार मा पईशा दीनी र पैसा को लोबले अफु कामतीर तानी दे गरेको लागन थाले उसलाई। ते दिन पची देखी इसा का पीस गरना सहाड़ी। तेत्ते के गुटमुट्यार लें थियो। अरुका मात्र गरने र कपीमा संख्या लेगती। उसले नगने को पहला दिन इसाला डॉर लागयो। ला मयले रामरा काम गरने सके ना के क्या हो। सब पइको गन्छा मेरो गन्दै नाता। चुरेसला शोदी मेरो चेक कीना नगने को नी। चुरेसले तीलो डिलो गरी उसले बुज्णय करी नेपाली में बनना खोजियो। तापहेको पीस न गनने बाईसाब बने सन। छक्य परी किना होलाता मला काम मान राखने हो कि क्या होता मोराले के दिन पची इस साला अरको डिपार्ट मा सारी दियो पहले को बंदा ठूलो कोठा थियो पंदर भीष्चना जती हिंदी बासी जुंगा मुठ्टे पूरुशर का बीच मा मोनीका नाम गरी की यह उटाई मात्र मोयल थाँ ना यहाते चेकिंग मात्रा होन्छ एक चिन पची मोनीकाले बानी अल्टर बाय बने निकाल दिन छा किये निकाल दिन चा बने को उसले बुझी न एत्तिकाई मा शुरे शायरो मुन्ट अल नाहो दे बने इस साले अपसे यहीं पाम गर छा पीसको धागा चड़के सब के टेविल टेविल मा मिला के राक्षा मोनिका ले फेरी चो दी अब देख यती काम गरने हो ठोई तेसे बन्दाइचा तो युमान छे विस्तारे बनी इस साले ए सुपरबाईजर ले बनी पची होला तानी मोनिका ले बेंगे वरिये को अनुहर बनाव दे बनी एक चिन पची फेरी बनी तिमरो नाम ते इसा की किये पो बनते बिर्चियें यहाँ ता पांच बजे समा बसनू पर चानी उता जस्तो जती बेला मन लागी ते ति बेला जाना पाइए दे न पाणे को ला नी सुपर भाइचर ले मोनिका को प्रस्तो ती उसले मन परे न उसले पनी आफुले दो हरो बनार बनी मला था चा फेरी सो धी अन्ने तिमरो अस्तिको अप्ता को पहिश्या दियो की छाई न छाई न इसाले बनी ए, ते सुबे तिमिला पनी मैना बारी में राखे जाहा मिला जासते ही, कती दिन चारी, मला केई थाचे न, तिमिला युव काम मा कसली ले आयको नी, गिता दिदिली ले आयको, कती दिन काटे को दागो, दुई अपता, इस साले बानी, मोनिका ले न विचाय के न अरुपनी निके लामो अंतरबार्ता लिए उसंगा, दिन भरी उबिर, लुगा टक्टक दा टक्टक आऊं, दे खुट्टा लल्याक लोलो कुन थे, तियो बंदा तो बॉसेर दागो काटने सजिलो थियो, फेरी उते जान पायानी उन थियो, पनी रय महनले, तियकु बाटा दाउनी म मोनिका संगभिस्तारी मित्रताउं दे जान दे थियो, कथी पड़े को छा, सोधी एक दिन, बी ए पड़ दे छु, आम्मा मा हो मनिका चक्के परेकी थियो, तित्र पड़े की मान्चे, कि एस्टो कमपनी मा क्याम गरना आए गीता, आफ़ तो नबुजरे एस्टो मा फची मोनिका को कुड़ाले, एक पल्ट मनमा नराम्रो लागयो, साथ से फस्यके होता, जस्तो डौर पनी लागयर आयो, मैना मरी पचे अकाउंटेंट ले साइन करायो, और तीन ओटा नोट हात्मा राखे दियो, पहला तो अलमल्ल परी, तीन ओटा चन कर्थिका हुन कर्थिका, चायां परेको थियो, गलाईचा वच्छा आएको, सुक्सकाउंदो, सीशा का टेवल रा स्टिल का दराचे दराजले परियेको, फक्रियेको फूल को गमला राखेको त्यो कोठा मा इसाले पईलो पटक टेके कि थी, उसले बन्यों, बारस आये तिम्रो श्यालरी, मन डख बारस आये पईसा मेरा हात्मा एक के चोटी, जिबन को पईलो कमाई, उसले बाआ आमाले समझी, बुबाको कंतूर आमाको थाइली समझी, उन्दर का लागी आमाले दियेको योगदानले समझी, दाजुले काटफानों ले आये पड़ायेको, काटफानों टेके के दिनमा, मैंक मा खाता खली दियेको समझी, आफुला यां समले आये दिने गिता दिदिला समझी, तलब थापेको पईलो रकम लगेरा रमेश का हात्मा राखी दिये, उसलाइ एरे र करूना टोलाई रही, एक सब्द पनी बोली न, रमेश ले बाने, बोली दुबाय का खातामा बरा पराबरी चेकी न, पार दिनो परेशानी, करू मुखले केई पैनी बानी न, अंतीम पिरियेड छाडेरा दवडी दे आयरा बाद को गांस्टी पेर हिडी आल थी, इसा बनेरा काम मा, अतार वाये तेई बाद बट्टामा खात खुद पारेरा बोकेरा इल थी, बोकले कोक्य खाजाखानी चोट्टी परखेरा काम गरी रहां थी, काम चाडना पनी बारा सायको लोब को बिरुया रोपिय को थियो मनमा, ब्याना पांच बजे चाड़े को अच्छान चीत, राती दस्यागारा बजी मात्र बेट उन थियो, एक चिन पड़नो पनी पर्यो, काम मा, सरको एक दिन बानी, अब यो फ्याक्टरी पनी सर दाई चारे, काता सर चा, फेरी काम को टेंचिन ओनी बो, इन दिरला बाने, तो सरे पनी खासे फरक न परनी जस्तो लागयो, सोची जागर ले पड़ाई मा असर गरी रहा गो थियो, आई ये मा जस्तो सजीलो पनी थिया न उत्तिकाई मा दिदिको न कलेच्छन न काम है, दिन बारी कोठे मा सुतर बिच्छ, उसको तैं ते सरीनी दिन बिटेके शन, मले मात्र यो केको कुदी कुदाई, वसला पो पालनू छर, सोरे बनी उन्तियो, ते नियो पारेरा काम तो शोड़िन दियो, नवन दै, और को मैन कमपणी पाटन तेर सर्यो, अब बोली देखिया ताउनू, वनेरा देउसे सब्वे कर्मचारी लाई, कमपणी को नया ठेगाना मा पूर्यार देखाए, ते ती टाड़ा गर काम गरनी मन न भाई पनी, ये रिचाई देउन अता बने रवपणी गई की थी, तर ते आँ काम को लागी कले छोड़ने कुरा थिया न, वो काम मा जाना छोड़ी, काम छोड़ना पायको मा मन खोसी पनी थियो, एक देन रत्न पार्क मा ते ओ कमपणी को माली कले देखेरो शोड़ियो, ते में किन पाम न आ आपकोनी, ताड़ा बो आउना जाना गार भायो, के पड़े बीना काम ज़ाडना मिलचाता बारत्य मुलको गोंगोरो छाला निलो शोट लगायको अगाडी को कपाल राकास्तिर फरकाउने गरेको चौडा निदार असीलो अनुहार पायको पहले तेसरी कईले बोले को थे ना उचायने मंदा बढ़ता बोल देखी ना वनने सुने की थी उसको अगाडी उबेर उसले तेसो बनी रहादा निसान लेना बेस बदले राय जोस्तो लागी रायो पहला कईयों पटक प्रेम को प्रस्ताप गरदा पनी मतलब नगरी के उसले की न हो अचेल पहले पिछे निसान को याद आई रहांचे उसको याद आई रहांचे कत्ती उस्ते चीजारू देखी रहांचे जताता तै तर उचाय पटक के देखी देखी दैना तो मालीक ले बोले काकुरा कुसेले पनी काटना सकते न वन थे उसले पनी क्येए बन्नू न क्ये बन्नू भायो ये कप्ता बन्दा बड़िवाई्षस सके कुति यो काम मह नगाई की श्वात्त निकाली दिन चावला बने को तो उल्टाई बरू यात्यात कोपनी पो बयस्ता मिलाय दिन चोवान चाव उआल मल्ला परी पहला कोईले पनी दोरो बचन चमा नवले कुमान चेशी तो साथ लागर कोसरी आउने जाने गरनू खुबई बय, 2-4 दिन लगी पनी देला, सदें तो कसरी लगी देला या चदें कसरी समबा बोला उसलाई ताहले काम गरनाई पर्चा वनेर दाजु दिदियो बने कापनी थिया न तेस तेनु कर्मा सल्लागर चु बने रों उमकी, उसलाई उस बाट उमकीनो मात्र थियो, तेती ताड़ा दार काम गर्नु थियो एक मनली दीदिर दाजु संग सल्लागरों की बनने पनी लागयो, तर फेरी की न हो, केह कुरा नेकाली न केही दिन पची सांज को बेला देरा नजीके को पसल मा सब्जी किन्दाई गर्दा, पचाडी बटा कसली बोली, फरकेर एरी, युटा गाडी को अगाडी को सिट में बसे को तेही कमपणी को माली को उसलाग बोलाओ दे थियो, एन देरा नजीके गई, तेसले यहां को पची उसले बनियो, तीमें अजे काम मा कीन ना आया की, रामर काम आया को छा, पहला वन्दा रामर पईशा दिन छू, मेरो गर पनी यही नजीके हो, ज्यादा जस्चरी गई पनी बियोलका आउंदा, म मेरो गाडी में लिया दियो ला, अईली आमीला मान्चे को देरे राये, रमेशले करूना को कुराला वास्ता ना गरी बारे, आपनो बलाई सोचनू, क्ये गर्दा रामर उन्चा सोचनू, रामर इचे ठीके चा बनी जानू, काम संगा नड़ राउनू, पड़ाई पनी छा बनी न बिर्शनू, जागिर सजीलो कही पनी उदाई ना, बोली जाने, खार-खार गाड़ी को सेशा जारे रा सोधियो, काम मही जाना लागे की, असर जिलो मान्दे उसले बानी, तेसर बाई बशाता, गाड़ी को ड्रका आफ्माई पशी सर्यो, उचक्का परी, मग-मगी बास्ना आई रेको त्यो गाड़ी वित्र, एक चिंत रमायले ल इत्तिका दिन क्ये गारे रा बशेयो गारमा, उसले सोधियो, सानो स्वर्मा बानी, कलेज गाए, तिमी कलेज पनी पो पड़ चावाई साची, कती मा काँ, बैसलोस्ट लेवल, पदमकन्या कलेज, लामो लेकर ताने रा बोले उ, ते बार पो कमपनी मा क्याम गारना मन अलका मुस्कूर आयो, गिता दी दिले सोधि रान वायको थियो, पुलुक का पचाडी फरके रहेर दे सोधियो, मा ले ना बने को बयाऊ थियो ता, एक चिन अलमाला परी, क्या बननी, अनि बहनी, तो माली ना मने को बयाऊ आऊने थियो, माया मारी चागे की थियो, इजो गड़ी बाट ओर लिएर केई नवानी सरासर आफनो अफिस तिर लागियो। पाले ले खुशी हों देश्वागत कर्यो। तबहले लेता काम छोड़नों बो बनती है सब जाना। ठेक्री करनुब पायको काम कीना छोड़नों। टाडा उने भयकाले ब्याइदेना अलस्तो लागेको थियो। फेरी सोचें के दिन गरेरे एरों नसके छोड़ना बनेरा आयकी। सके चमा न छोड़नों यो काम। पहिसाबनी बडावनी कुर्याओं दैचा। खाटमणों में काम न गरीकोसेली ठीक न सकेंच। अने साभीत्री खवाईता तराई बाटा आयकी थरुनी केटी संगा पाले स्याम केशीको साथ बर्ष पहले प्रेमबी बहापाय कोरे। उसले बबर मौलमा हुदे वाने को थियो। बित्र है छानी। उई सर्शाफाई में ता होनी। यो चकलाड छोराला दीनु वने दा हात मा राकी दीर, गेट को रजिस्टर मा सई गरे र बित्र पसी। धेरे दिन पसी काममा अचानक देखा पर्दा सबै छक्क परी रायका थिये। मनी काले पनी काम छड़ी की रही नाचे बाटाई मा बेट्टी। टेको बाटा विक्रम टेम्पो चड़े राउधी रही छे, तो छेकी छही न उला बनने मन को खुल्दे लिपनी मेटियो। तेसले पहली नहीं तेत्रो पड़े की मान्चे किना यहां काम गरना आयकी बनने की समझी, बिर्श्य की थी ना इन्दीर आले। चुप लागे न शकने तेसले फेरी कहीत बनली बनने, सोच ता सोच दे बनी आली। मला एता तिमेरे काम चड़े वला लागेको थियो। मले तिमी जेती पड़ेको बहेता मरे पनी गरने थियो ने अस्तो ठामा काम। इन्दीरा कम बोलने रा बड़ी सुन्ने में पर्थी। उसला दिक्का लागे तेसला बेटे पची। चाड़ेके थियो ना आयके वैपी निहुने थियो। एक पल्टा आफैस अंग मनमने रीश्पने उठियो। फेरी सोची। कती न उसके कम बनी यत्तिके गरचे। मान चेले चूरे रा ढाटे रापो नखानूता। काम गरना पनी योठाऊ त्योठाऊ मने रावन्चा। जे बेटने ते गरने थ होने। यही पाउना तो कस्तो गारा थियो? अन्त पनी खोजे गेते वनी, खोई तो पाको. शुरू मा उसले पनी काम पाउना सजीलो काँ भायको थियो रहा? असती उसेले तो बने क्यो? गिता दी दिला नवेटी के बैए, मैं याँ पनी कसरी आई पुग दियो रहा? त्यो कुरा इ असले मेरो नाम इसा वही न बनी थापाई बनी क्ये सोच दियो? कईले पनी बसको प्रयाग न गरी के इंदिरालाई टाटना बन्दा साचो बोलनाई सजीरू लागयो. बोली पल्टाई मालिको गाड़ी बाड़ उत्रिदे गरदा मोनिकाली देखी र ओटले प्राओ दे ब मगाई देन देना केचा खाने कुरा जबाप में इंदिरा क्याई बोल देना थी कैले स्वत्ती तिम्रद आफंत वय गरवेटी देना इंदिरालाई मोनिका को अनावस्यक चासव पठक के मन परदेना थियो तेसले उस संग देरे बोली रहनू वा मन का कुरा गरणू ठीक च वो अरुले सोचे जस्ती कुने खास स्वर्च वाली त थी ना तैपने उन्हेरले जे देखी रहे थी त्यो असत्ते पनी थिया ना चायद मालेक लेपने उसला गीता दीदी के आफंत वने रहे त्यो शुबिदा दी रहेको पन ये वला की उसलाई तेस्तो लाग थियो मालेक गाड़ी को मलमल कुछन लाई काख मा राखी मगमगाउंद बासनादार हावा संगई रहर और लेड डौर ले थी जर आरामधाई यात्रागरी रहे कियो कलपना गर थी यो गाड़ी निसान ले आफं चला आएको छा रो उसको छोमी बसेर जीवन को यात्रागरी रहे इसले मला सदन यो शुविदा के गितादिधे के कारणले मात्रा दिये को लाग शंका पनी लाख थी हूँ ए इसले फुविदा दिये को लार मन जसंगा भराई हूँ और शोची दुनिया यातायात का सार्वदनिक साधन चोड़े रहे काम चला रहे काशन गाड़ी शदने क गंगा आरे नाम पनी, स्वबाब पनी सालीन गंगा को पानी जसते निर्मल, मालिक ले देरे जासु बेला आफो अफिस पोगे पची पत्नी लाली ना गाडी कर पठाऊं थियो, और बच्चा लाए स्कुल पठाई पची उपनी प्राय जासु अफिस आऊं थि, अफिस में हो उसले पनी मालिकी स्वास्नी ला चीने कीरे देखे की, एक दिन मालिक ले नाई, इंदी राको उसकी स्वास्नी संगा परिचे गराऊं दी बने को थियो, इनी इसा गिता दीदी की बईनी, ताई पनी उसको मन सुरक्षित पत्ये ना, लोगनी मान चेको जात, मन मा कुने कुने बेला क्या बनी आले हो बने गाड़ी को चावी उसके आत्मा छा च्वाट्ट मन मा आयो पोखरा मा बयको बलतकार को गटना जस्मा नमी तर शुनिता नाम का दोई केटी को हत्या बायको थियो मैं लेता जानी जानी आफ में जान दराप मा आले कीछु फेरी सोच दी मैंना वोशारी साग्यो एक दिन तेस्त कुने संका लागदो क्या ही कुरा बने को चाई ना आजा समय एक दिन पनी नराम्रो नाजार ले रेज असतो लागदै ना एक दिन उसले बने ओ अब चित्टे बाराथान बुटायक के चोटी बन्छा बेबीन रंग रंग का कॉलर्फुल दागा आरू फिट करीं छा तिमी आता आउना परदे ना उता ही ना थाउमा काम गरने तेरी सोधियो तिम्रो दिदिले चाई काम गर दे ना रे उसले अपनी लेर आउना की क्ये गरी राको चा उसले सहजे उत्तर दिये चहीन उसको पड़ाई बाकी नेचा के पड़ चा आई यालको जाज बाकी चा अनने तिमी चाहिए बी ये पड़ी राको बन्याई ना दीजले जीते चहुत उसले कमपिटर आउन उसले कुछा काम गड़ अरे केट खर्चत बनाउत तेस्य बस र क खाली दिमाग सहितान का गर। मा बंचो आये तो माने बनी लियाओ। किनो नल लियाओ। जरूर लियाओ। बोली दुबे जाना रेडी वाई राकनो। गाडी बटा उत्रदे गर्दा मालीकले बन्यो। बाटो मा सोचते गई। यो मानचे बास्तमे असलो। बिदेश बटा को सदासे ताले गर्दा मलाई मात्र राम्र लागे कोना सक्ष। यो कम्पणी बित्रेपनी कती दुस्टमन का आरू होलान। तेसे मानचे अरले आपनो छोरी अरले तेस्तो फैक्टर में काम गर्णे नरपा ठाय कावईने नोलान। ये गरनो बाद्यता चा अन्ता कई काम पाऊना सक्थे ना अनि परदा चन बिद्यस का माके चंगुल मार सामाजिक अपेले नाको शिकार होन्चन। मा आफने पनिता आज सम्म कसेला यो कम्पणी मा काम गर्चु बने रापने की छाईन। मलाईता काम कुने पनी सानु उन्छ जस्तो लाग देन। काम को प्रकृत प्रकृत बने तरा काम को विवरान सुनिये पाची उँ मरे गाये पनी जान। बरू मलाई सम्मेत काम मान जानी बनाउन सक्थे उँ खाली योगर्न होन्चा रा योगर्न होन्ण मने रशिकाउन खोच्छे। दुखा बने को सबयली बोगे पो सुखा बनी बार्णा मा काम गरेता होने हो। रोकेको थियें। त्यां सम्मपुगदा इन्दीराले टाडा सरे पने आफ नो काम मा जाना छोड़े की थि न। रा आफ नो कमाई निरंतर गरी रायकी थि शीप पनी थियो तर उसके दीदीले बने काम गरे की थि न। त्यो काम मा दीदीला पने लिएरर आउनु मने र माल थाके रख हराई पुगे कि उसले अप्ठ्यारों मांदई माली को कुरा सुनाई दे दिलाई उसले सोचे को बंदा उल्टो पार्ने गरी करून डाले रूची देखाई पड़धा पड़धा दिमाग में केई नगोसी रएको बेला शायत पड़ाई बट भागने यह उसले राम रो माउकाव आए छा उसले फुरुक का भार बानी जाचाउन अजे पांच मैना बाकी छा पड़ियला निया उतेती बेला सम्मत काम गरे कैई सिकेने पणी पईसा पणी उने चायत उसले महिने पिच्ची इंदिराको मोटिवारी देखेने पईसा जल जली समझी उली उसको उत्षुकता रोक गिये ना अईली फूरकी ना पची काम देखे पची तेरो फूरती कसारी जर्दो रही छा इंदीरा मनमने शोचे राँसी रह की थी सजीलो पाराले वानी के चाहिना काम ता तही कपडा मटांसे को दागो काटने रा सरसफाय गरने ता वानी अफुले दिन बारी उब्यरे यो टेवल र उटेवल लख तरान करने गरे को कुरा बने उसले वानी दा बोली बल्ट दोबै तयार भार गाड़ी को प्रतिक्ष्यामा थिये सद्धही को चमय में गाड़ी आयर रोकियो दोबै चड़े इन्दीराले मेरो दिदी बने चिनाई मालीकलाई करूनाले नमस्ते ने गरी उसले नमस्ते फरकायर पहले देके एरी रायको कुने पत्रिका पढ़न ब्यसत अभायो मालीकलाई हल्ला वल्ला वनेर दोबै दिदी बनी चुपचाप बसी राये काम मा पुगे पालेला उसले इसा की दिदी को भी सायन करवा के काम में लगादो वनेर सरासर आपन अफिस कोठा तिर लागयो चायद करुणाले कसला इसा वनेको वने बुजी ना ताई पनी तेसको कुने प्रतिक्रिया गरी ना रजिस्टर मा सय गरेर दुबै बित्र पसे इंदी राले दीदले सुपर बाईजर चंग बेटाई दी उसलाई त्यकुरा पहले थावा इसा किलो थियो वला कैई नसोदी नया कहेंची आत्मा थमाई दियार कामगर्ने तरिका शिकाई दियो एक्छिन अरुले जस्ते कामगर्ने बन्दै सम्हको बीच मलगर मिशाई दियो करुणा पनी सानु चकटी जस्त प्लास्टिक को बुईमा पीद मात्र अटने कार्पेट उच्छार बसी रारुको शीको गर्ना थाली आज पनी केरी करुणा ला देखेर सौता आई जस्ते मान रहरी रायका थिये पल्लो कोठा बाट थप कामली ना जानी नियोपार देई इंधिरा दिदिक्या गर देचे ना चुष्च चुष्च पुग थी और कि पनी पड़े की घेच लियर आयको मा चित्त बुजाई ना मोनिका आले सोधी तिम्रो देदिरे हो इंधिराले हो माटाव को अलाई मोनिका को टेप खुली साके को थियो तुष्च बंद हुना तयार थिया ना बोलना थाली साके की थी उसके तो जन्तीमी मंदा बड़ीने पड़े को अलाई मला अचम्म लाख्ष तेत्रो पड़ेलेख्या मानची आरुकी ने इस्तो कामाल जिन्छन नोला मोनिका को कुरामा अईले पनी सवमत्ती ना इन्दीरा तर उसले उससंग बहस करना चाहिए ना साज सबे निश्के हुरुरु छिचिमी राजस्ताई मालिक पने आई पुल्यो दुबेजेना बसे गाड़ीमा यात्रा शुरुवायो केरी तिम्रो नाम करुणा पट्टी फर्केरा सोदे उसले करुणा मुशुक का आशी करुणा कोस्तो लागता काम ठीक है चाहिछ अफ्ठैर मान दे बाने कही नपत्याय जस्ते गर दे बाने एक दिन गरेरा भागने तो वह न वला नी बोली किया गर ने नी करुणा ले कुदी सोजीलो यो नाम फेरन पनी जो बायता नाम फेरी दो डाने को लिए उसले बायता नाम फेरे दो अपती उसले ति बाइनी शंग जात्ती जगड़ा करे पनी कुणे पनी गोप्य कुरार म सुनायर कईली आप्ठैर पारे कि थी न तो राथी पनी दे दिला अंगालो अधा बर्स बितन लागेको थियो काम थालेको पनी। पुड़ानु डेरा सबय जनला अपाइक भाय भनेर नयाको खोजी मा थे रमेस। अचानक डेरा सर्ने कुरा आयो फेरी। सनिबार को सदुपयोग गर्दे कोठा सर्न बेस्तावाय सबै। अगिले दिन आयरा हलका सफागर येको कोठामा नभै नहुने जती सामान कचा कोचक पोको पारे रा। योटा गित्टी बोक ने ट्याक्टर मा आली आपुपनी तेसे मा थी उब्भीर हल्ली दे हल्ली दे सब्सक्राइने बनी धेरे सामान उत्ते छोड़े पनी पहला बंदा निक्के ने जोडिये को राएचा। भैक्ने नमीलने सामान लाई मिलारे राक्ने गार होने जस्तो सागुरो कोठा थियो। पुरानो डेरा के छेओमा आईपुपके काथिये फेरी पनी। मुल्वाटो सब्सक्राइने बिर्शी सके को मान्चे। तेट हमा आई सके फची फेरी उसे गरी मौन मा उदावन थाले। समयरे स्तान को परिबर्दन चांगाई बिगतरु पनी आई जाई गरी रहन्चन की कियो। वो आफें संग सोथ थी। उना तो निसान चंगा उसको कुने नीलो शर्ट लगाएरा अगाड़ी को सिटमा बस्यको बेला मालीक लेपनी उसको कसो कसो निसान नहीं देखतीर जासंगा उन्थी। कमपणी मा काम गरने आउटा मैनेजर थी। पेम। तेसले पनी निसान के जस्तरी आपनो ड्रेस अप करने गरती। उसके जस्तो जोला प पोठासारी बची बेढ़ाएको ठीयाना उसंगा शम्जयना पतली देगाईको थी। तरो यांसर नी वित्ठीके फेरिकीने एति बिधी बाकला Lynd शमझयना आया को हुला। वो आफे चक्का पर थी। निसान को पास्तिती शंगे बिलाओं देगाईको किरण को सम्झयना ला पहली दुचार दिन पनी उनको खावर ожидानी थियो तार यो उनको पुरानाई बेस्थतता वाईकाले खासे खोजी पनी उन्दे ना थियो उनी कहा जानते किये गर थे कसे ला बंदे न थे उनी बंदे न न मैनने था वाई चके ससी सोधिरणा यह कुरापनी थियो एता सहरी पची सबई तिर जाना सजीलो बायो, देरा बाट निशकना साथ बस टेम्प सजीले पाये ने, लोकेशन परिबर्तन बाये कोले, अब मालिक को गाड़े में लेफ्ट पाउने कुरे थिया न, बेरुजगार का लागी काम सानो कुर वए न, उन्ने अरलाई बानी पर अब मन पनी पर न थाली चाके को थियो, यस बाट होना थाले को कमाईले आपना कईयों आवसेक्तारों आपने पूरा आगर्ना पाये राये का थिये, आत्मा निर्बरों पाउनों जस्तो ठूलो कुरा, जीबन मा केपनी होयने रह सबने इंदी राले बूजी राये की थि, पुरानो बस बार्क बाटा सोत्खोज करदे पहिलो दिन उन्यरू काम मा निसके, बस बाटा ओरले रहिन लागदा मोनिकार प्रेम बेटिये बाटाई मा, सजीलो बाईगो, दस-पंदर मिनिट निडे पची आयाले कमपनी, चदी मालिक को कार मा आउने केटिये रू पईद चाड़े आमरो अरको कार खाना डिली बजार मा पनी खुल दाईचा, ति मेरले तेहीं काम गरनू, उसला आजा फेरी मालिक मन पर्यो, यो मानची आमरो कत्ती ख्याल राखचा, आफने दाईले जासतो, इसलिए आमरो बारेमा सोची राधो राएचा, काम ले पुराना चाड़े तयार भार कोलेज गयो, तेसपची अतार अतार खाना खार काम मा जाने तयारी, बाटो मा मानचे को बीड भार मा कूम ठकते, बस मा उसते ठेल मा ठेल कोचे रो बिनू परने, बीड को उपयो गर्दे नजी किनी लंपट पूरु सरका अस्लिल ता संगा गिन लाग केटी साथी थिया ना, मोनिक आले मालिक को कार्मान आई बस मा आउना थाले को बुझी पसी फेरी बेंगे आनी आली, माले ता लाग दे थियो, यो नमचे ने पिंको सवय जड़का आओ बने, आखेर छोड़ी दियो ना ता, मैरे तेस तो कत्ती देखे के चुकत्ती, मैरे मैं सोची, इन अरले जिस्ट होची पनी मैरे केई गलती गरे की छाया, मा आपने इन अजर बाट नगीरे सम्मा, और उले मले जे बने पनी क्यों नुशार, अपनो काम सके पची करूना इंदिराला पर्खी रान थी, अब संगे बस सम्मा जाने मा मोनिका पनी थप्ये की थी उट डोका बाट निश्के पसी फटाफट हेडियालना ता अहतार करदा थी, सांचा को ब्याला सबेला गरपुगना के अतार, सिट पाउन अपनी ते तिके मुश्के, कोईले काईता खुटा राकने समा ठाओ बेटी जेना थी, खलासी यवटे बाग के बाराम बार बनी रह बोस मां केटी मांचे ले आपनो जिव का अंगारु सकुषल गरपुर्यान सदे युद्ध लाटनु पर्थियो, जस्ता सुके बलादमी लागने लोगने मांचे रुपनी भूको बाग जस्तो आखाली हेरी रान्ते, मौका खोजी-खोजी जसरी हुँच छेव-चेव आरा टासे न खोजी आल थे, बोसले अल्लाहे को बाहना मां पचाडी बाट ठेली रायका हुँच थे, आपनो अंगले बेटे सम्मा, काटमाणोंको सार्वजनिक सबारी का साधन मैलार को लागी प्रत्यक दिन का युद्ध मैदान थिये, जहां बाट अरेक दिन गायल बारक अर पचाडी बाट पेचा को पीना बनायर एक दुस्ट अरकाठामा बरू निसान ने वाई दिये तो एती तनाव नहों दो हो जस्तो पनी लाग थे, उनिरला आब बस को ठेल मठेल पनी बानी बाई शके को थे, शुरु शुरु मात करूना ले तो यात्रा को खोबे आलो चना बस मा आउन थाले को एक साथा भायको थे उला, एक साज कोठामा आउनी बित्ते का अतार अतार लुगा खोले रा गन गनाओ दे बात्रूम पचे की थे, एक के बेर पची चीसोले काम दे बाईरे निसकर बधपताओ दे थे, चीतो आले गिसार न शके को मोरो, इंदराले ब परशी रायके उन्ती प्रायस अदे जसो, बरी सक्के उँ इंदरा अरले न देखे जस्तो गरना खोश्ती, जुगा मुठे, अरी मठ्ये को कालो अनुहार को बारतीय मूल को तियो मान चे के कुम्मा, उसको चाती रगडी रायस्तो देखें थे, पहलु दिन ता अचम है ला काम को टेबल में रहादा पनी इंदी रायका आखा न जानी तो पाराले उने र कोई हात रहान वार मा पुगी आल थे, वो देखती, तेनोर काम गरी रहादा पनी प्रेम गरी रहाएका उन्ती, आनि उसले पनी समझना आई रहन थे, कईली निसान को र कईली दुमील उन्द प्लास्टिका सैंडल लगायका इंदी राका खुट्टा गलेरा फोटलान जासते हुन्थे, बत बती पोल थे कुरकुच्छा, आगो को ज्वालान नी निश्केला जाये हुन्थे, अजई मैनावारी बयको बेला को पिडाता जहना साय्या हुन्थे, काम को बेस्तता ताली बने को बेला ट्वाइलेट पनी जाना न पाएने, कोसला बनने, क्ये बनने, पनेरा पनी क्ये उन्थे वरा, प्रकृतिले पनी मैलाला कती कुरा आको बारी बकाई देर दनी बनाएको, आफेले पनी समालनो नसकने गरी आफने शरीर बरी, जर जुट्टा सदी लुकार आएको केने हुन्चर, कीता बास को रुख जस्तो सुलुत्त परेको जिव, यात फर्शी जस्तो भ्यात प्पूले को मूडी, कीता शरीरे बरी गेनलागदा रौं, तरकीन राम्रा लागे काता फेरी, आनि अलमल्ला पर्थी, उस सम्झन थी, उसले बेटे का बेला बर्खर जुंगा का रेखी बसे का किरंडर निशान अर लाई, आनि फेरी हास्ती मन मने, इस तकुरा सोची रहे को बेला बने, उसको गोडा को पिडा अराई सपेको न्तियो, शरीर मा एक प्रकार को फुर्ती आई रहांतियो, नजानी दो माया को तरंग जानतियो, फैलियर, बज् खापनो, इपिंडुला तीगरा पट्टा फुट्लाइन जासते होंचन, दिन बरी उब्यरे पीच्छ, यत्रो दुखा गरदा पनी जीव बने गरदाईन, चन मोटा को च, मोटा को च, जीव को भार पनी थामना मुश्किल परच, इखुट्टा आलाई, प्रेम को पोस जीव मोटाउन धाले को थियो, पेट पनी बड़े को थियो, बेला बेला आफनो, सॉलने पेट तनक का बाती स्लीम पार न, न चाहें दो डोर लागतियो, परे बाट बाट बाएपनी धेरे समझी रहादा, उसको माया कुछी नो, सुटु का आर पोसेर बड़े को पोगी, बड़े को बड़े बोवने किये गारने, कोसले लिंचानी असको जीमबा, पेट मा निसान के कालपनेक बच्चो हुर्की रहाई उस्तो लागतियो इन दिरालाए, मोनीका एकोरो बोली रहांचे, साज मा छामचाम चुम्चुम गर्दे दियरा पोयो, फेरी ब्यान टुपल लाम लेगरो तांदे बनचे, मले तिमेर जाती पोड़े को बयता, मरे पने आवनी थी नेस्तो ठाव मा इन दिरालाचेल, उसका कुराले चोना छोडे को थियो, उसद्द येवटे कुरा बनी रहांथी, तो तिती गमहंटी पनी थी न, सोजी थी बरू, बास्तामत्य असले लाम लेगरो तानेरा फेरी थापी, ये ये सांच परियोकी कोठा बेतर छिरी शक्न होदे न, मासुर रक्सी को बातेर, क्याम बाट थाकेर गयो, फेरी बांचामा उविनु परस, मला तो पटके जागरे चल देन, मत ताई बोसेर काम गरे के पिक्षरी दिनमारी ये तारा उताक दगुरदा दगुरदा अत्तु भायकी उन्चे, तौई पटनी बान्सामा न अपसे उदेल, तेनेर का जुठा गंदे गिलास्र चिपला बाणा माजने पर स, औनी खानूनिता आफूले पनी, आशोगरी लावरे का कुरागरी पशी आट्टा सम्झेजें गरेरा फेरी सोधी, तीनरली बीए गरेका चानकी चाहिनानी सोधनुनी, कीनानी करुणाली सोधी, सुनिताली कानमा खुशुक्का बानी, मत त्यस्ते मांचे खोजी रहा किछु, दोबै आशे, केटिलाने हुदोराईचे उत्पात चाहि, करुणाली मन सोधेर आउन है, बेलुका, खाना खांधे गर्दा लावरेको बीए को कुरा चल्यो, रक्सीर मासुले मस्तवायको लावरेले कुरा फुसकाईता आल्यो, तीन मेरका कोई साथी चाहिना, सुनिताको नामर उसको आग्रह, फ्याट्टा आयो करुणा को दिमाग मा, करुणा आलिक बोलन थाले की चे पईले बन्दा, लो, कस्तो संजो, उसले पनी ठटाके पारामा बनी, योटी साथी ता छ, केट पाय बीए गर्चो बन्चे, कस्ती सत, यरूम नत, उता साथ चे उत्चाहिद भई गयो, बोली पल्ट, काम मा पुगना साथी पईलो बेटमे सुनिता में डिनले काले स्वधी आली, मेरा कुरा स्वधी होता उसले पनी घजो बायको कराबनी दी, केटिला बेटेर कुरागरन पाय उन्ते हो बन्दा थिये, क्यले बेटनुता, कुरा स्वणने बित्य कई उली रप्फुगाउं की जैंगरी सुनिताली, की माज बेलुकाने थी म जान्चु बन देछे, के टायार नू परियोरे, साचे बने क्यों कि कियो, इन देराले केई उत्तर दीना, बरु मन मने बोली, यो आमी संग जान्चु बने रांते गई बने, आमीला पो अप्ठ हरोमा पारने उनकी, यही गर्दा तर काउना सके ना, उप पच्छी लागे की लागे भाई, डेरा पोगे, लावरे बांचामा कुखरा को मासु पकाई रायको थियो, सुनी ताले आफने भासामा संबोधन गरी, प्रतिक छामा रहे जें, लावरे ले पने उसके भासामा नेके उत्साय तुन दे संबाद करियो, और ले तिनर का संबाद नभुजे पनी पईलो बेट में दुबे मस्कें दे कुरा गड़े रहे को देखे रहा, आपसमा हिरा हैर गरते आँसे, साना काट की चिटिक परिकी सुनी तालाई, उसले देखने बित्यके मन पर आय जस्तो गर्यो, फूरति संगा प्लेटारू तयार गरे रहा, मुस्कुराओं दे बोल्य लो खाजा तयार चा, खाऊँ पो, बहनी न सकते ही, बसे के ठामाली आरे पालाई-पालो सबे का अगी प्लेटारू राखते बोल्यो, क्या हम ले थाके राय की सुल्टी नी पईला लीनू, इस्टो दुई आतले डोगे जस्तो पनी गर्यो, आनी पालाई-पालो दुबे द गले रायका ता उने रूपनी थिये, तर आज साथी पनी पाउनाली रायकाली गले को देखाऊनू पनी ता थिया ना, रमेश के सोचे रहो, मैं एक चिन मा आउचू बन दे बाहरे निस्के, अनी यसरी फुत्ता फुत्ता निस्के बनी सबेला थावाय के उनाली कसेली के सो पाउन दे गर रायता, हम एके चिन मा आया आलचू, दुबै निस्के बाहरा, साथी चैन बोलियो, यो मुरोला की अतार बाकावला केटी ले आउना, कोस्तो सकी अचे बिचार गरनो परछा, पईदाख पनी यस्ते अतार मा मिलामा एक राध दान नाचे के बर माले आयो, द सजे आई पोगे का थे ना, सुनिता पहला बंदालीक लाजालू जस्तू देखे की थी, लाउरे ले हात में उटा गरों जोला बोगे को थे, बांचामा बिचामा बिचाओ दे बोलियो, खानू ता च्वांचे को मासू खाने मन्तियों, तरके गरनो बाहुन को संगत्छा, अनि हासे हो एकले, जोला बटन निकाले कोखरा को मासू, कोखर बीयर का बोतल, इंदीराली दाल भात साग पकाई सके कि थी, लाउरे का सामानला हेर दे बारी, मले ता पकाई सके है अब, यो मासू खाने भाया आफे पकाऊनू, गलेर बुत्तुक का बाया कि सुमत शकती न सुनिता अगी सर्दे बोली, मा पकाई आल चुनी, लाउ, आज मेरो शीप चाखा, सुनिता संगे लाउरे पनी बांचे लागयो, दुबए जाना मस्कें दे बांचामा रमानो थाले, इंदीराला बनी डर थियो, रमेश लेक्के बन्ने उन, आफनो कोखामा यो अनेक खाले चारती कला देखता, तर उनी आउनो अगी नहीं, उने लेक खाना खाई सके, कोठा भरी बायर, टीवी एर्दा, रमेश बित्र पसे, उनी तनाहाब मा जस्तु देख्ये का थि, इंदीराला मनमा ज्ये संगा थियो, तही उना लागय कन्नमान करी, तर उन्डे तिस्तो नराम चास्ची मोटी, तर्शे जस्तो गरे देख्ये, रमेश बित्र कुराला अरको तेरा मोड़ दे बोले, राती तीरा अब बाईर निस्कन नाउनी वाय चाई साथियो, सरकार ले दमन जन्जन कठोर बनाउंदे लागे चा, आज फिर दोलकामा मावबादीर सेना को दोरो जड देरे अतात बाईको काबर चा, तर्शे बित्र कुरालो काई रहे को जस्तो चा, रमेश बित्र कुठामा कोईली यस्तो राजनितिको कुरा गरे कुने राथा थिया ना, आज उनको त्यो कुरा सुने रा इंधिरा को मनमा चीशो पाशियो, उसले गाउंको इसकुरमा कीरन जल्यास समझी, तिम्र दाजुबुन यही संगटन मा मनमा उन्छा, उसले दीधिको अन्वार मैरी, त्याहा कुने प्रकार का प्रतिक्रिया आरू थिया न, मनमा जनक रिचाय जस्ते वाई, यसको मन्चै कुस्तो समाउन सके कोला, केई कुरा को मतलवे चाई न, कुस्ती य उसले एक और रमेश को अन्वार मैरी, उसले त्यासरी दाजुला नारेको देरे वायको रहे चा, आज उनले निके गंबीर चिन्तीत देखी, अनि सम्झदे गई, कोठामा नया नया साथेरो आई रहां थे, विस्तारो कुडा गरी रहे का उन्थे, त्याली कभिता पड़ी पत्रिका को लागी बंदे लेख लेखी रहे को देख थे, तर रमेश करी पत्रिका कोठामा ले आयको था थिया ना, थाके को शरीर ले आराम खजन था लेको थियो, उसले पलंग बाटा लुगा जिकर बांचा को बहिमा उच्छाई, ती नोई टीले आज तेहीं गुटु म अगे चिने को मानचे, पक्के खराब साइना वला, रूप रंगा तकी एरी रन उपर शर लोगने मानचे को, मनाई तो मन-मनाई सोची, कोथी चीटो थेशको मन बुजी आसले, जीबन भर संगय बसता तो बुजी देन, यो अमिवाज असतो मन, इन दिराले बानी, आमी चि धोरी सकेर बत्ती नी बाहरा शुतन लगदा बायर बाट रमेसले बोलाये सुती सक्या उ तर्खरों धयछा, करुण आले बाने, रमेसले फेरी बाने सुनिता तीमी एक्षिनिता आउता, दाजुले उसले युसले बोलाये माणं उ बषौं पले देखिकी कि परिचीतो चुनि आपने जीवन को नायक को होलाता मने और सोची रहा दा उसको परेले बित्र किसम का नीलो शोट अरो आउंदा ही हराउंदा ही तो मन मा बिचार गरी है किरन लाई किन हो पहला को जस्तो उरुपका उने गरी माया लागे न तो पने उसला समझीता बित्र मन मा खुशी चें पलायर आयो तो मन मा एक चिन पसी फेरी निसान आयो किरन बंदा निसान पुआ आप बित्र टम मा बरिये को अनवाब गरी है तो पेरी जल्यास समझना आयो असती बरी जिव बरी केके सग्बगाय जस्तो लागे को अला आफिस अलाहस लागे रायो एसो दिलिती रफर्क है रहे हुँ गईरु निद्रामा गुरी राय की थी तो देरी बिर पच्छी सुनिता बिष्थारी चाल मारे कोठामा पसी राउने ले थान पाहुं जस्तो गरे रा खुत्रुक का इंदीरा को छोमा सुती, केई सोधन मन होंदा आउधे पनी, रात निके बिती सके कर देदी बिहुझेली बने लागेर, केई चाल न पाहे जें बार, सुती रही उपनी इंदीरा उठेर तयार हो दा सम्म, सुनितार करोणा उठे का थे ना, उसले अतार अतार चियार बिस्कोट खाई रा कलेज दिर लागी, चात बजे तिर दोबई उठे, पाले पालो बातरुम को अपयो गरी छके पचे चिया बनावन थाली करोणा, चिया बनावते करदा सुनि विस्तारेई लजाके अनुहार में बोली, मला है तो मन परेकोछ, अब उन्डे किये बन्चन। किये कुर्या बोत ब्यलका, रमेश दायले स्वोधनुबो, मले तो हुन्च बने कीछु। करुणा ले चिया तयार करी, चिया आफ है पूर्याउनी वाई सुनीता, करुणा हतार अतर खाना को तयारी मलागी। बेलुका के मास उब्रेकोणाले तरकारी बनननों न परनेवो, उसले दाल्र बात बसाई। बात उमली सकता पने चिया पूर्याउना के सुनीता फार्के के थेला, करुणाला अचम्मा लागी रहे कती हो, यो क्वस्ति केटी होली, किये चाड़ो विश्वास करना सके के होली, लोगनी मान्चे को कुने वार हुंदे न मन्चन, यसला कीना आतार लागे कोला, बीए ग क्या न बली सुनीता बाणा साफागर लागी, बिस्तारे बोली, आज मतिमे अरु संग काम मा जान नाई, अचम्मा मान्ते करुणाले तिसक मुख मा एक्छी नेरी रहे, कीना निका जाने, आज लावरे संग गुम्छो, उसका सब्बै गुरारु बोच्छो, अनि कोहर्मा कशला सोधे को छानी, फेरी काम मा पनी खोजी अला क्ये बनने, तिमी इजो हमीचे ता आयको था चा कत्ती लाइता, करुना अरु क्या बोली न, उसको सबाबानु सार गंबीर बाईर आई, बिहाने बाईर निसके का रमेश आई पोगे को उनने ले थाप आये, खाना तयार पोगेर बांचामा पसी, पुलुक का एरेर रमेश ले आसते बाने, बिहाना यसतो अनुवार चा, बेलुका समा कोशतो होने उता हवा, एक चिन पसी फेरी बाने, काम गारो च, दपेडी बोवने छोड़ी दे पनी उन्छ, और कामला बंदा पड़ायला बड़ी समय दिनु परने बेलाओ, तर दुखाले पाके को मांचे नई काम लागने उन्छ, इन्दीरा के नबली अतार अतार खाना पसगेर, उब्बी उब्बी खान थाली, तेसे गरी सुनितार करूना ले पनी खाई सके का थी, सुनिता न जाने बाई पर चुनिरू तयार बर निश्कन लाग आतार आतार शुनिताली चिया बना रखाई, उन्दीराली बेंग्यात्मक आहस कुरां सक्यों केरी, तियुग्या र Bent इसलिए आफने बारेमा बने। माला तर्टी ठीके लागे को छा, उसलिए पनी मन परेको छा बन्चा तर्टीटा मान चे हो मन पराउने छाड़ ना के बेर। उसको मन अजे बुधन मागीछा। सुनिताले के लजाओं दे बाने, अब तो जन अस्तिकी सुनिता चांदे थिये ना, उता तित्तिके लल्याक लोलुक पड़े की जस्ति भाय की थिये रमेश, एक दू दिन हराओं दे आओं दे गरी राने, उनी कुने कुरालापनी ते गंबीर रूपम नलीने उनाले, उनी यो कुरालापनी मतलब नगरी का उला जस्तो लागी राय को थिये इन दिराले सुने ताला एकले पारेरा सम्झाई, चिन्नु जाननु केई छाई ना, देखनी बित्ते के बिये गर्न तयार बयालनु होन छाता, तिमरे बारेमा पनी आमिला केई थाचे ना, यो लावरेता जन कुओ को, आमिले सामानी रूपमा चिन्येको बयापनी अईले आमिला था, तिमिले थाचे यो मान्चे को, के इस्तितिको च, पहले कहले देखे को तिमिले, बिये गरेर स्वास्नी बनायको बाहनामा कते लगरे बेची दियो बने, लोगनी मान्चे देखते हैं मैं बैसको परखेटा लगार उड़ी आलनु पर श, एक चिन गोरियर बोली इसा, मैले खोजे को मान्चे एसते हो, मैरो आँखा खुली सके कोछ, कुने बेला अपरी पको थियांशु, आफेंले दुखा नेम्तिया आयको दुरगाट नामा परे, अब मैरो सुरक्षा यह मान्चे द्वरा उंचा बने देखे सके, सुनिता को कुरामा के रस्ची लुक अरु तिरपनी केटी राखे को उनसक्षा, गाउंगर को कुरा, साने में बिए गर्देगा पनी उनसक्षा, कुस्तो केई पनी नस्चे चे के ओली जिन्दकी एक्षिन को लागी मात्रा उर, बर्सों प्रेम गरे बिए गरनी को तो कस्तो होंच, यो एक दिन को बुजाईले दोका पाउली साई, सुतनो अगी छालफाल भायो, उन्द अरु बिहे गानी टोंगों मा पुगी साके को निरड़ाय सुनाये, कईली न दखेको अपरिचित मांचे संग की कारण एती सारो हुरुक कभाई सुनी ता, सारे रास्चे माय लागविन दिराले, त्यस्तो कड़ा आसो बाब को रोमेशले, कोती सजीले यो कुणाल लियेका थिये, उन्द दूइटी जबावन हो देगाय का बहीने लुपनी थिये, सुनी ता, को तो वे भाहरले बहीने ले अशर परन सक्सा भने पठके महतों दीराय थिये, उसले आफने बारे मा पनी सोची, उसले ति अजे समय विश्वास करना सके कि छाई नुझे अरले बहने को यह कांता मा समय उजाना सके कि छाई नुझे अर दैराईमा पनी टिलिक का टल करे चमकीलो अनुवार भायको नीलो शॉट लगायको लावरे पसाडी बाटे अर्धा काटी कुटी निसान देखिन थियो बेला बे अत्रिप्ती मैं लेक सातों स्रिंखला बाचन गरेको थी अठासी प्रिस्ट मले आरा रोकेको थी मन्जुबी मलीको यो उपन्यास दोयेजार अठास्तर सालमा प्रकासित उपन्यास हो नेपाली मा सनातकोत्तर मन्जुबी मलीको यो पहलू उपन्यास अत्रिप्ती को आठों स्रिंखला अब बाचन सुनाउं उनानभी प्रिस्ट वाटर सनीबार को बिहान उज्या लियो सबई उठे चिया नास्ता गरे आज पनी सुनी ताले आफने हाते नास्ता बनाई पित्रियाई के नया बुहरी जे लुरु लुरु काम गरी रही लजाउदे लजाउदे चिया खाजा खायो उसले हाई शके पचुनियरु तिने जाना कुम्न जाने बनेर कोठा बाटने शके दिवसो तिन बजी तिरा फोन आयो लावरेको साथी अंते दिरा लागे छत लावरेर सुनी ताले होटेल मा बसने निरडाय गरे चन बढ़े नावने बनेर जानकारी दिदाई लावरेले फोन मा बने ताले पने यते खाना खाना बोलाय के चन सुनूले यो सुनीर करूना पनी चक्क परी उसले इंदीरा संग बनी यो मुरीले अबगाल पारने बाई बित्थामा बनी चतिसलाई कुरा सुनना साथ बुलुक का बारेहडी आली आदी आये जाई सुनीता तीन दीन देखी गरन रगए पसी आमाले चिमे के अरुला बनी शन अनि कम्पनी मा फोन गरी खोज तलाशी गरदा गाडले इंदीरा अरुसंग बस चड़ेको जेखेको कुरा बनी दिये श कम्पनी बाट इंदीराखो संपरका नंबर लिए रगए रह छेवके पसलमा देउस सुनीता को गरभटा फोन आयेको थियो पोन में उसकी आमाले बने की थीन, कर्मा उसकी बच्ची पनी रही छा, बच्ची ले आमा खोजे की खोजे छारे, आमा आफे पनी रोई रही रही की थीन, और मेरी छोरी कर्मा आये ना बने, तिमें जिमिवार उन्चाव सम्म बनी शान, तिनी आफे शंग गन गनाय जी बनी बाबु बिना को तेसको संतानला माया ले छोपे रपाले कि छुँ आमा बायरा पनी किने यस्तरी बोह किर नडिये की वली। बाबु बिना को नानी पनी छव वने को सुने रूज़न चीश्चिये कि थी। शुनिता का नया नया रहस्यारू एक एक गर्दे खुलते ही जादे थी। उसलाइ अब तियो संग पटक के संगत करना मन थी। तर उसलाइ उसको गर्मन पुर्यायसमा आफु संगा को गेरामा परी रहने संभावना थी। चिन्दाई नचिन्यकी वयपनी छोडी के साथी हो वने लागे रहला। अफनों मन को भारी एक चोटी बिशावना खोजी रायकी थी। एरदा एरदे तिसको भडी पुटुक का बार जामामा न अटावने उन थाले को थी। शुरू-शुरू मा था बल्ली वयकी वकी बन्ने लाग थी। तर त्यू मोटायको बंदा बेगले खालका उन्दाई गए पसे एक दिन फकायरा सोधी। पहला था तिसले केई बन्ना मानी था। जब मा देरी रिशाएं रून थालें, देरे खेरे रा सोधी पसी रून थालें। कमपनी मा कामगर्दा करते लोड सेडिंग बायो। बात्रूम अधेर हो थी। पीसाब थामना न सके रा बात्रूम गए। अगलो डोका को चुकल सम्मा हाथ पूग न सके न, आपत परी सके को थियो। अधेर हमा कुआ आउलारा बन्डे, सोचताई तेत्ते के टुक्रुक का बसें, पिसाब निक्रिया के थियो। एक्के चिनमा कोई पशियो। अंधकार मा अनुवार ना देखे पनी, कोई केटी ने वकी बन्य अनुमान लगाए। तरत्यो न बोली मतिर आयो, औनी मला चैपपई समातेर डोका माटनस आयो। उसको मुखले बेरू मुख्ट आल दियो। शाच फिर नहीं गारो भो, बोलनु तो जन किये सकनू। मेरो सरीर संग मनोवमानी गरना थालियो। मैले आफुला उबाट जोगाउन सकीना, चंड़े मार्यो। काम सके पची हल्ला गरी स्वनेसे गरी मारी दिन्चु बनेर, मी साश्चीने गरी काटी थिच्यो। डरले ल ये जोग पारेर तुकता इंडे कियो। तैसला फकार पठाय जिनू नानी, कान थापेर सुनी रा इंदिरा। यो सबई सुनी सकता इंदिरा का आखा बाट अगी कती बिला देखी गलाको बाट ओंदे बग न थाली सके छा पानी। परसल की साउनीले क्ये वायो बनेर, देर का मांदे गई पसल तिरा। लावरी के फोन राये चा। एक पल्टत तेती बेलाई तेसलाई सब्वे कुरा सनाई दियू जस्तो लायो। तर सोची ये श्तो कुराक फोन भाटा बंदा सामुन्यमे बसेर बन्नू राम्रो। उसले फोन मा सुनी ताकी आमाले बनेका सब्वे तेसले आफ्रत्यो पापलो काउन पूर राये चा। बीए गर्न योहातार करेको ता। चाणी फर्कीने गरी उज्याले महुने अरु चुन्धारा पुगे। जहां लावरी रा सुनीता उनरलाने पर्की राये का थे। शुनीता देरेने खुशी थी। लावरी अपनी अरुगे बसना लागेगा। तेसको कुरा सुने रा एक पट उसला जनक करे शुटे राये तर तुरूनताई सोची यो बेरी कुन है होरा। काम को सेलचिलामा बेट्ये की साथी। बोली पनी यो बेटीने हो हाईना मला क्या मतलब। ताई पनी उसके हामाले क्या बेरागे गहने का कुरा उसको कान मा गुंजी रहे के थियो। उसले सुनिताला तानेर अज्जे कुना तिर लागी। यस पाली करूना पनी संगय आई। उसले जिसकाय को पारामा हस्चीलोर रहसे माय अनुवार बनार बानी। मुरी ताता कस्ती कप्णी रहे शीशनी। तेर तो बी दुखा पाई रहे के रहे शेश। तेर तुरू दोगापाची पनी तेरो आका खुलेको शेय। यो मानचे कु हो, का बहस्चा, क्ये गर्शा, आमीला पनी राम्र थाचाय। गाउंको मानचे हो, पुरानो दाईको साथी। अईलेको उसको बारेमा आमी कस्चेला केई पनी तेस दिन, अब ति में खुरुका गर जाओ, बिये गर्ने भायपनी गर्बाटे गर्नो, आमा को सल्लाली नो, नानी को बारेमा पनी प्रस्टा कुरा गर्नो, तेसले भुहितीर हर्दाई वक्कानिय को जस्टा आवाजमा बनी, पेरो जिन्दगी को त्यो कालो दिन, मा समझ तो गटनाली मेरो जिबन लाए नहीं, एक प्रकारली जलायरा खणानी बनाए दियेको छा, तेस गटनाला समझीदा, मा सब्बाई लोगनी मांचे उसले राख्चे सुन मनने लाग्तियो, तर लावरे संग बेट बाए पेची मेरो मन परिवर्तन बायको छा, मैले जिये उसले की थिए, यदि मेले कसी चंग बेहने गरनो परनी बायमा मेरा सब्बाया खुल्ला बनने छु, तसले मेरा बिगत का सब्बाया शुर्ण तयार हुणच, और नाने ला पनी जिम्माली जा उसले कुरा कुरा सुने रा तो बे जा नहीं आचिन अलम अल्ला बाये, करुन प्राम गर्दा छोरी को कुरा कईले गरी न असतीले कपटी रही छियोता दुबेका मनमा एवटे जिग्या सपपई दावायो निरुत्तर हेरी रही राये लाज अले उसको अनुहार रातो भायको थियो करोनाले छक्का परदे बनी लाज पचे की मोरी तेसले गंबीर अनुहार बनार बनी तेने अरले चानादा आमीलाई जहाँ पनी अबर पार दावनी उजसते लोगने मांचे का का कारणले मौ एस्ती भायको कुरा तेसले पत्या हुदे नमने प्रमाहर दीना मला क्ये गार होता मा बच्छा को मावला केको लाज नी देखाई दिये उसले मसंगे बिये नगरे नगरोस बनी लागेव महले ता बनी पनी दिये इन दिराले हंसीलो अनुहार बनार बनी दूद मातरे देखाईसके अरु थक पनी देखाईसनी मोरी तिने जाना डल्लो परने गरी आसे पर बा आनिके वली तो सब्बे कुरा सुनी ताले, प्रमाड पनी देखाई सकी छेता है ना? करून डाले आफुला थाम न सकी ना? लजालू देख्खियो द्यों, करून डाले फेरी थापी यू इस सब्बे कुरा थापाई सकी पची पची पनी तपाई यो बिये गर्न तयार होता? छोरी मांचे को सरीर संग खेली मात्रे कुरा उदे ना? उसले मसके दे थापयो, वो ता देखाई दी आली नी सब्बाई, आहाँ सियो, आवाजे निकाले रा, मसके रा काम चल्दे ना भावे, कुरा ता गंबीर चानी, करूना ने बोली राए कि थी, उसले अले गंबीर उ एस तो सोचने लोगनी मांचे पनी उदार आये चान, एस पल्टा इंदी रा बंदा करूना ने बोली राए कि थी, उसले भनी, अले देरे भावक बार कुरा नगर आई, पची दो का दिना चे पाय देना नी, उसले पहली ने देरे रामरो बोगी शाके कि छा, लव, सुनी दाला तर लोई जावला, तर नानी चे के गर चाओनी, के बनचाओ गरमा, कसको नानी बनचाओ, उसले रोयरे सब्बएकुरा बनी, पची माला साथ चे ने उसको माय लागेर आयो, आसुने ठुलो अत्यारो मन पगाल मे, मस ये नामाई चादा मेर स्रिमत्य को निदन बायो आमापनी बितनुव, फेरी बिये गरे, तर कीन हो उसले छोडे रेड़ी, त्यों कोई नवायको रित्तो गरमामा, फारकेर जाना सकीने रे यते टोहली देचु, सुनी ताला पनी, कस्येको साथ को खाँचो छा, अब मैली निर्णाय गरेको छु, यो इमान्दार केटीला स पहाडी गाउमा घरवायको सोजो मांची, कार्फमाणो की केटी बेट्यो, सानो घरर अलिकती बारी चा वन्थी, लोब्योकी क्या हो मोरो, करूनाली बैनी संग कानमा खासकुस करी, त्यहां फिल्मी जीबन चुरुवायको देखी रायकी थी एंदीरा, दुवेक अनुहार अपार विश्वास्त्र बरोसा थियो, प्रेमोन कत्ति पनी समय नो लागनी रायच, यही गंटावाद दीन मात्र यकांतमा बिताउनी हो बनी, सायद युग-युग को माया एक चटी उरली राउंदो, उस्त्रापनी लावरी अचम्मी मन परे रायो, आखामा नीलो चस्मा छाते च्याओ जस्तो गोलाकार, जप्प परी जुरुप का उठे का कालो का पाल, गोरो छाला, गोरो अनुहार मा नेप्रि नाक, चमकीलो नीले शट बैसा को खुला आकास चस्तो, आत्तिका जस्ता साना चिमसे आखा, किराती लबजमा बृत भासी नरम आबाज को लावरे मेरो निशान कहिली आवलाता, उभीत्र मीचो भावत अरंग उड़ियर आई रायो देरही बेर्शमा, इन दिरालाई ये कोर्ये को देखरा सुनी ताले बनी, इसा चिन्ता नली, आजे मा आमाले फोन गरेर सब्बई बन्चु, रामी बोली कर जान्चु, मला अपनी नानी क पार्ने आरे, करूनाले बनी, आमाला हट्याटा गवलानी फेरी, सबे गललला आशे, अब मले त्यो गरला पनी आपनी ठान्नु पर्छ, पहला तमा आमा संग माफी माक्षू, आमी किरा तरु तिमेरु ज़त संकुचीत हों देना, आमी चेली को ठूलो इज्जत कर्छू, बिये मा पनी, छोरी को निड़ाय महत्यो पना उन्छ, करूनाले थापी, बिये गर्डेको बोली पल्टाई, बिये दरता गरनु पर्छानी, नानीको जन्म दरता पनी तुरून ते उन्नु पर्छा, सुनी ताली टावको अल्लाई, लोग खाना खाउं लग खाउं लावरे मीटिंग मा थिया दे। बेलुका कोठामा हाय पची रमेस्र ले सोदे। लावरेले घर्जम गर्ने ने भाय चाता। आस्ते थिये रमेस्र लावरेको साथी। खई त्यस्ते शा। दिवस्वको सब्भाई कुर्या पालो पालो गरे रा सुना आए दिदी बए निले। रमेस्र लावरेको साथी हासी रहे मन्द मन्द। दुबैको कल्यांडबो रमेस्र ले बाने। बोलिपल्टा काम मा पोगे इंदी रारू। सुनिता पनी आई सके कि रही छा। कैई नभाय जस्तो गरी आफनो काम मा लागे सब्भाई। इजो हराई बनेर कमपणी भरी हो अलावाय कि सुनिता ला त्याही देखता। पनी कस्यले कुनाई चासो गरे नान। प्रेमर मोनिका को बस यात्रा सुमधूर पाराले चली रहे को थियो। उनेरो बस बेत्र संगही होने। तर बस बाट उत्रिये पछे हतार अतर चुट्टियर अरके बाटर आउने गरे को देखता। इन दिराला अचम मा लाग थियो। एक दिन करोनाले मन थामना सकीना चार सोधी आली। अगिने यो प्रेम उतापनी काम गर्चा की क्या हो। बस मा तिमेरले संगही देख्षू। बस बाट उत्रिये पछे हराउँचा अनि परखरे बेटे जस्ते गरे अरू का सामा आमरा खबर अरू छोधर ठीक का पार्चा इसको नाट की हो। गर्चा वलानी उतापनी काम लजाउदो हासी मोनुटा। अज प्रस्टे बाया उनेरू। अरूले खासकोस करी नादापनी उति वास्ता गरे का थे नन। बस मा खाद्धियर चेप्पीर सदे आयको देखता पनी तेसला यात्रा को बादे थाके रूप सुपर्भाईजर ले प्रेम संगे हिंदी मा केई बनी रहे को थियो। इंदीराले अंतीम बाके मात्र सुनी। प्रेमले सुपर्भाईजर ले जवाफ लगाउँ दे थियो। तुम्हा अपना किचली अच्छा शी प्लकाओ दुसरे का नाई समझे। एक दिन चुनिताले इंदीरार करुणाले सनिबार पारे राफ्नो गारमा बोलाई। लोगा फाटा करको सर्षफाईचे कईले गरनोनी। आमी आउदे नौ। करुणाले सिधे अस्विकार गरी। तर सुनीताले पटक के छोडी नौ। बियानाई खाना खाने गरी आउनी तर देरे बेर नबसन सर्थमा उन्डेर पुगे का थिये। सुनीताले बड़ो शीप लगार बिविन्न परिकार बनाई की थी। जो काम मा लावरे कवनी पूर्ती फार्ती देखीन थियो। खासमा इंदीराले सुनीता की आमारा छोरी यहर न मन थियो। उन्दे अरले अनुमान गरे बंदा देर बुझने मानचे पाउनोस। तौल्पनागरी निसान संग को आफन जोडीको। रंगरंका टाइशुट र नीलो सट मा सजीयर कालो चस्मा र हेलमेट विदर सुन्दार आखा। र अनुहार लोकाओ दे मोटरसाइकल मा उन्दे को कत्ती मन पर सा उसलाई। वो भन्तियो। म उत्यत्तिके भावक उन्थी। ठानाखारे हिन्ने बेलामा लावरेले बन्यो। तिमर संग छोट्टे केई कोड़ा गरनुछ। कोने बेला सुनिताले पनी बन्ली। उसको अनुहार केई गम्भीर थियो। दुबै दीदिबैनी को मनमा यहुटा चस्को पश्यो। कत्तै य उसलाई केई उत्तर ना फरकाई फरके। बाटा भारी उन्हे अरलाई लावरे को कुरामा केई रहसे जस्तो लागी रायो। एक दिन अचानक मालिक ले बन्यो। इसार मोनिका माती आओ। केई डराउंदे मुकामो करते शिंडी चड़े दुबै जाना। तलब दिने वेला मोनिका हेरे को हेरे बाई। माती पुग्ना साथ मालिक ले बन्यो। दुबै जाने रेडी बाई आला। अफना सामान अरुबोका अब बुली देखियात आउनू परदे नू इन्दीरा हरसर मोनिका अलुमल्ला को मन स्थितीमा ताला गरली। उसले दिदीला काम गर्दे ग को मन नमज्या लागी राएको थियो। यो अरकोठ हमा सर्ने बारे मा मालिक ले पहले ने बन्येको वैपनी उसले तेती मत तुद्धिये की थिये नर दिदीला पनी बन्येकी थिये न। इन्दीराला अफनो डेरा के छेव छावतीर सरुरा वायकोले खुची लागे पनी द तेती मनेर मालिक आफनो काम तीर लाग्यो। उताको जस्तो पेत्र छेरी सकता फिनेल को गंद, मेशिन को हाला, धुला को मुष्लो, मान्चे को वैरूत्यस्तो के इतिया न। संचार ने अरको जस्तो लाग्यो। इसा लंच गरी सक्यो यता आओ। मालिको चरको आबाज कान मन अलूंग भायो, बरे दिदी एकले बस मा कसेर आउनियो, तेसको टिनताले उसला गयारेो। नौया कारखाना को टारो मा छिर्ना लाग्दा पर, कैई टाडा, नीलो शट्ला गायक वडा मान्चे, हाथ मा ब्रिफ केस चुन्दायर, जाध ही गरेको देखी। अकस मात नावी देखे सुरियरा आयो, ताव कामा कसे ले सीशा फुटाले को आफुले तेने टोकरा माथी टेके को जसतो बायो, ते आन जाती सब भाय, तेही मान्चे ले खीचेर लगे जसतो बायो, नेक के ठम्याउना कजी, प्रस्टाउना सकी न, तर मन ले भनी रायको थियो, त के देखियो, साथी ते हेरे के रे भायता, मोनिका गलला आशी, जस्यांग भाय, पित्रपसे, जापानी जसता देखिने दुए केटी अरु संग बेट भायो, भारतिय मुल्का जसता के जबान अरु पनी थियो, आफनो नाम मन्दे हाथ मिलाए, मोनिका ले पनी लजाउना पड़ाई, उन्डेरु अंगरे जी भासा मा बोली रहेगा थे, इन्दीराली पनी मुश्कराउं दे हाथ मिलाई, तर उन्डेर को नाम सुन्दाई बिर्शी सके कि थी, उन्डेरले कामगर्णी मेशिन सबबे देखाऊं देखाऊं देगाए, मालिक पनी संग संगी थियो, एक चरण सबबे देखाई सके पसे अलिक कडार आदे सात्मक सुर मा बोलियो, इसा मोनिका काम छेटो शिकरे रामरो संग गरने, अदर्वाइज बापस जाना पड़ेगा समझे, अनी अरुतिरा फर्केरा बोलियो, टीच देम वेल, आतले मेशिन तेर एशारा गरते फत्व पठी राखेगा, रमीता लागदो देखिने, गुमी गुमी हेरे मेशिनला दुबाईले, डोन्ट ओरी, यूइल नो, स्लोली स्लोली, आय विल टीच यू, यूइल सी इट, हाउ इट वोक्स, उसले आफना नाम फेरी दोर आर मुक्चुच्च पार दे बानी, आयाम फूई अरकीको नाम निफोन राये छा, अरू केटा आरको नाम मने केटी को जास्ते स्वन्नी, हण्नी अनी असीम रे, केटी अरू साना काटका होचा मंगुली न अनुभार का थिये, केटा आरू बने ठीक भी परित, अगला रा सोर पनी दोत्रे दोत्रे, तिने अरू मद्दे अस केई सोधनु परे उसेला सोधी है ये टेरू मिलन चार रहाए चान जती पलड़ा सोधे पनी पठक के दिखकन न मानने विस्तार एक काम सेख देगाए पहला सोचे जस्तो गाहरो काम वही नर रहाए चा वानने लागदे जाना धाले हो मन को डर दिन देने उत्रिदे गयो बरु काम सेख न पायको मा आफी माती गवर बलागी राएक थियो दुबई लाए एक पटक कमपीटर मा गरेको डिजाइन सिड़ी मा लियाई मेसिन को डिजाइन ट्यापको सिस्टम मा सिटिंग गरी दागो मिलार चलाए दिये पसी तो डिजाइन न सिद्धिय सम मेसिन आफे चली रादू राएचा आफनो काम चाहिए दागो चूटेको बाद चूडियेको चकी हेरी रहनु पड़ने दागो चूडियेमा रातो बत्ती प्लिक प्लिक बोल थियो मेशिन आफैरो किन थियो सारे ध्यानपुरबग दागो गुशारगर चलाए दिनू पर थियो नत्र बुट्टो बिग्री आल थियो कातिर खूडे उन्हें अरलाई यो काम रमिता जस्तो लागी रायको थियो चूडियेको दागो गाठो पारी जोडेर फेरी मेशिन चलाए दियांदा हेरी रहनु जस्तो फूल को बुट्टो बन थियो प्रते केड मा बुट्टा तमा आधम बन थियो उपियरे काम उन्थियो बसने अफसर थिया न तियो बनी रहको बुट्टो एरी रहन दाउस्तो लाग थियो यो जिन्दगी मा सियो मा पनी गरी गरी चुडी रहने मन रुपी दागो गासे र यो जिन्दगी काम बिशेश मन पर्ण को कारण चेहिं अंग्रेजी बासा थियो यह समय अंग्रेजी बासा शिक्न उसले पईशा तिरेरे कख चालियेगी पनी थि काम र कोलेश को कारण ले करदा ते तेके चुटे को थियो अंग्रेजी बासा उन्देर को पनी उत्ती राम्रो थिया न उन्देर बेला बारतिया केट आरको सोयग लिए न खोशते यहां ब्याकरण यह सुद्ध ताको खासे परवा थिया न मुख्य मुख्य सब्द जती जान्दती तेती मातरी बोलती मोनी काला बने भासा को समस्य थियो उडरू काम को बिवरन बताऊं थी तर अठ्याम में बुझ दी न थी अन्य उसलाई बुझाओन इंदीरालाने दो भासे को रूपमा प्रयो कर थी पची उसले बुझी पासा के सजीलो को लागी मालिक ले उसला त्यां लिया आय कर आए चारक अक्षेमा पुगी पची मात्र एबी शिडी का रूपमा बांगटिंगा अंग्रेज अक्षेर देखे की इन्दीराली तिने अक्षेर जाने राज पहलो पल्ट बिदीश योर संग काम चलाओ बोलना सकने बायकी मा आफेला कत्तियो कत्ति खुशी लाग्यो फेर एक पल्ट कृतक्य बाया आमा संग दिन्दी नै आफुमा बायको अंग्रेजी बासा घ्यानले गमक फूले जस्ती बायकी थी उता मोनिका बने दिन्दीने दुखी देखिन थी करूनाले एकले कमपनी दायको निक्के बैस्यके को थियो दिदी मुडी चा मै एकले जान्ना बने चिंड़ उठाई मुण्ट अल्लाउंदे बने अरू अरू अरूलाई अल्ला नगार्नो नी फेरी अल्ली अरू मानची राखना सोचे को सायना सजीले उसले मानेको मा खोशियोंदे थ्यांकियो बने र फुत्ते बायरी आफु गरपक दापनी करूना आइपुगे की थिये तयसितो थामा लगर चाड़े रीडिषायना मलाई कुस्तो अपापसन यहूठे काम दोराई तेरह लगाँंचन नःकाम दिदाहिदे नन अरूले कत्ती पीस गषी सक्ता पनी मला कत्ती पनी दिदाहिदे न तियो फ्यांक्रेले कत्ती हो कत्ती गाली कर्च बंच तिमरो काम पाइसापले इंदीरा संगे उता लगी आल थे होनी, पड़ेको मान्छे बन्छा, इस्तो कमपनी में क्याम गरने को आउँचा, अरुले पनी कुस्तो चील्य चल्लाला हेरे जस्तो कर्चा, सवचाला जाने बेलामा पनी सुनिता को कुरा समझाना आउँचा, देन भारी पीश आखाली आटेको थियो, त्ये दिन देखे उसला त्यों सुपर्वाइजर मन परेको थे न, तरके इस समय पछिने जबवू मालिक को गाड़ी मा काम मा जाना थाली, अनि तेसको ब्यभार फेरी एको थियो, एक दिन उसले बाटो मा मालिक ला छाके को कुरावानी, तर मालिक एक इस कुरा प्रती उती गंबीर देखे न, तेती अचम्बीत पनी बाये न, कम्पणी को छाडा पनलाई, सुईकारे जस्तो गरी, एस तो तो उनसक्स इसा, एती देरे मानचे को जमात्मा को कस्तो चानवार एर रर चाल पाये दे न, गर परिबार स्वासनी छरा-छरी छो इन दिरालाई, आफनो बिगतले सदें तर्शाही रांते हो, तर योक कुरा उसले करूनाला कईले पनी बने कि थे न, उजसंग बाई, कथे करूनाले पनी तेस्ते कुने गटनांते ब्यहर न परे न, करूना आफनो कुरा बनी रह किने थे, कसला क्ये बननूर, जलादारी को बने ठाउनी नहोनी बन्दाई अरुकेटे रुपनी दिक्का भयकाशन। आशोको बाध पोटियो उसको, सुनी मात्र राई इंदी राले। बास्यको आभाज मा बोली राई के थी करूना, अस्तो ठामा भसियाशन। यस्तो मा कामगर्ने को के इज्जत्पनी उदेन मांचन। येती टाडा बाटा दायर गवकोच, दुखा मात्र, खर्चको नास, भाडा समपनी आउदेन। खुजरा खुजरी चांचुनी मिलारा एक मुटी पईशा आदभरी देखेर किया हुन्चर। दिन दिन है आफनो कती सिद्धीन चा इशा आवए उन्न। तो इन्दे देखी मले तियाँ खाजा समपनी खाको चाहने बुझेश। बाटा बरी बनी कसेले पच्छाई राखेको जस्त लाख्ष। बोस मा तेस्ते बीड। केटी मांची देखी भची च्यो च्यो पचाडी बैटा आयरा अचेटेको गचेटेको अर्स्तन बज्जी आरू ठूलो पीडावकली करू नाले। इन्दी राफने कमपनीमा काम दिये जे गरी बनी। अब बली देखी जानू पर देना तियां। बली मालिकला बनी चाकेको छू। बली देखी एते लिया अनू बाने को छू। उचको मुहारमा खुसलीको बिजुली चमक्यो। अगीने बन्नुनी तेस बज्ज्याको नांतली नू परने थियान। अर्को देन देखी दिवयनी फेरी संगय जाना धाले। छमयना पूरावाई सकेको थियो। थाई केटियरको जाने दिन आये छू। आफनो घर फरकन पाउधा उत्चाहित देखी पनी जाने बेला आउना लागे पछी नियास्रेको अनुहारमा पनी देखीना धाले का थियो। फुईर निफोनले क्रमस्राफन काम इंदिरा, मुनिका, करुणा, मनकुमार आदीमा हस्तान तरन गर्दी जाने अगिलो दिन नाई। उनियोरले माया को चिनो शाठा शाठ करे। अंगालोमा बादिये। आखा वरी आसु भरे। इंदिराले पहला कईली नलगायको राम्रो कपाल चेपने चीम्टी पाई। तानमा भुने का ढाकारु दी इंदिराले उनियोरले। करुणाले चाहिं अंग्रेजीमा हट डग लेखेको यवटा एक बित्ता अगलो टीन को बट्टा पाई। नवलो लागयो। हट डग लेखेको चक्की हो क्यो। डग बनेको कुकुर्र, हट बनेको तात वण्यमात्र बुजेका सान उनियार ले। छक्क्का परे। कोरीन अर्ले कुकुर खांचन मने स्टुन्यका उनेर लाई त्यो बट्टा लिनुकी नलुनी जस्तो बहिरा उने के बेर माया ले दियको चीज नले जाओ मने उनी उने अपमानित महसुस करलान वनने दर जिबन मा पहिलो पल्ट कुन है बिदेशिका आधबाट यस्ता उपहार थापेर उने अरु फुरुक कवाए मोनिकार अरु साथी और लाई रम्रा रंगीन प्लास्टिक ले मुरे का मीठा मीठा चकलड अरु बाडे एकके छिनमा जिबरुमा बिलाउने चकलड बंदा तो कपाल चे आपनी चिम्टी कता कता ठूलो कुरा पायकमा खोशी भाइन दी रा उसलिए तियो चिम्टी भाकास को पीदमा कपड़ामा बेरे रारु कपड़ाले थी चेर राखी करूनाले पनी डराय जराय तियो बट्टा पांचा को उटा कुना मा चिराई दी बोली पटो उने रू काम मा पुगदा गेटे देखिकार खाना सुन्चान लागयो पाले रे बने हासते दोईटे आत फईलाउं तै जिसकाउने बाब मा बने गय ती मेरका साथी रू पनी अ पाल को खाना ना खाने रे उते आफने देश बाट लिये रा आको थियो कत्ती खाना तो अस ते तिमला पनी दिया थे वनी यवटा बट्टा तिया बितर तो सोचेज बने लाम लाम मा चुक लिन्ड जासतों उन्दोर आईच तियो तो गाई कुखरा सुंगुर बंगुर ज नियुक बिये गरनी मन्च हहू मला है तो अफली नजाने को कुट तो अूठील घुठिऑ अलमाल आउम थियो भांच concert पाह्या ना अरके प्रिकार ले खुशी थियो, बांचामा बीदेसी ले खुशी पारो नसकेको पीर रमाउदई पोखते पनी थियो, उसका बीदेसी साथे और गयको मा रमाई रहेको त्यो आज़ा, आज़ा पनी उसले मन परे ना, बहर खराया आईपूर के कार आएछन, सन्नी रहनी उन अरुका अनुवार उदास्र निरास देखिन थे, काट बाटा फर्के कम्म लामी जए, दिन भरी कामगरी रहा पनी तिन और आपसमा खुले का थे ना, तिन चार दिन चमा बट्टा बारे कसे ले कुरा ने काले न, एक दिन रमेशने देखे चन, कसे लिया को यो, इस तो चा अनुवार आवे ता बंदाई, थूतेर लागे, अनि खुर्पा कट्टू पाले ठोण न थाले, बंदे थिये, इसको बिरको खोलने अर के उन्च, फन फनी गुमने, साचो उन्च, क्या, साचो फलामको, इन दिरार करूना, मुखा मुख गर्दे तेस बटा बित्रको चीज जेरना आतूर थिये, एक छेव खोली ने बित्ते के, सिन को गुशारे रेती लामो लिन्डूल के सर्प जस्तो, अगाय को खरी जुको जस्तो, खै क्ये क्ये जस्तो, लामो चीज तनन न ताने रे निकाले बाई र, गुख को लामो लिन्ड जस्तो देखर के तेरु छक्क प आस्चरी र गिन्चंगाई लजाउंदे एरी राये, रमेसले मासुको लेड वनेको याद आयो, रमेसले कोराईमा थोरे तेल आले र फुराये, जन पो ठुल ठुला देखिये, डुस डुस पड की न थाले, पट-पटी फुटे र दर्चा दर्चा बाय डणेलना, मर मसला म मिलाये, मीठो मानी मानी खाये उनले, चाखता रमेसले मानी, ये तेले पनी गार मांदे मुखमा आले र एक चिन्देखिस्वाद मानी मानी चपाऊना थाले हैं अत्रिप्तिको बाचन मंईले युद पुस्तको एक से प्रिश्ठ सम्मन बाचन गरेको थे, और आठों स्रिंखला हमीले त्या मता रोके का थे मअन्जू भी मली को पन्यास अत्रिप्तिको एक से एक प्रिश्ट बाट नों स्रिंखला अब बाचन शुरूने चा इंडिरा को बी ए प्रथम बर्षको रूटिन निस्की सके को थियो उँ अपरान तीन बजे देखी को काम मा मात्र जाना धाली काम गर्न जादा खुंची राने मन कले जादा हलक का तनकेर ब्योलून जस्तों छा बाटो भरी नीलो सट खोजी रान थियो उसका खा कलेज को गेट ओरी परी पनी उनाई आई पुकतियो इस्मृति मा अर एक दुख सुक्का औरुमा आई रहने चित्र बाई सके को थियो नीलो सट लामो समय पसी पचाडी बट देखे को उसको आधा सरीर ले इंदी राको पूरी सरीर थिल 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 आय को थियो बे बिनन रंगी बिरंगी तरंग मा तरंगी तुँदाई कहर कलेज करी रहनति उसको बाये कि रंड लेता उसको अंतिम नरड़ाय सुनाए के थियो बेटीने आशा पनी थिया ना र बेटनो को कुने उद्धिस से बनी तर निसान ने तो बिर्शन पने कारण कही थिया न। फेरी आफमेला समझाऊं थी। उसले बिर्शन सकी रहा दातायले कीने समझी रहा न। यो तेरो एकोहरो पागल पनो। केंटीन जांचे, औरी परी हेर चे कताय सासी पो छाकी। एक कप चियारा आलुचाप मा परिक्रमा गरी रांचे सासी उसको समझानामा। मन अमिलियर आउन्छा। अनुहारले हतके लाले मुसार दाई ओ माई गाड यो अतितको पर्खाल कसरी नागेला गाडी बड़ोंम। द अनुहार एक दिन उसलियर बाता भरी आँखा वच्छाई रही। तर हेलमेट ली छोप्येको निशान कईले पनी जोलकिये न। बाता भरी परेक्छा का प्रस्णा ले बंदा पनी जिवन का प्रस्णा अर ले घच्का चाहे रहांते तानी रहांते चितोरी रहांते। संच शेले एक्षिन उसलाई लाटो जस्तो बनायो तर करूना संगे भाय कि लिए उसले आफु वित्रको त्यो अधिरताला बाईर निस्कन दीए ना तो निसान ने ओकी ओएना ठम्याउन फेरी रैंबलारी नियाली रहरी कि थीकरी हाथखोड़ा बित्र भित्र थरर कामे जस्ता भाये छाथी रख काफु लियों टाओको जिरींगा भायो किये गराउं गराउं भायों करूना बाईले पने देखियो ला तर सोध्मु पनी कसरी सोधे पनी क्या वाने रा सोधमू अफिले बोटा आलनू थिया ना बसी राने उस्तो काम पनी थिया ना निसानलाई बेट्नमान होदा होदे पनी दिधिका पची लागन बाद दे थियू फरकी फरकी हेरदाई हिंदाई थि ती दिले कुई नोले ठेल दाई बादी कि एरीर नू परेकुन तनलाजे तो ल्यांग ठुती रा वो जासंगर चीसी वाई उसले गरेक अनुमान ठीके रायचा दिधिले पनी तेसला देखे की रायचे साहे तेई बाद यो छिट्टे कोठा जाना हतार गरेकी थी कहां एगड़ देचु पनी थाना बाई जस्तो बाई उसलाई बीड छले रा अले कथी बाईरी अपचेक फट फेरी पचाडी फरकेर एरेद्दू बाईले अनुमाने नगरेको जस्तो बाईरा निशा नगाडे आई पुगे को थियो प्रमान चीत वाईयो उँ भन्दै थियो अईने कथी चाड़ पाईला सारे कोऊ बेटनेपों सारो बोता करुणा आले अले कठाड़ पाराले सोधी किनर बोड़ दिये वही ना करुणा इन्देरा दुबली एकक चोटी आफना बोड़ी आमले देखाई दिये तिनमा मसी लागे को थिये ना अनि अबकता इंडेकाता लामो लेगरे सास्ताने उसले किना नी फेरी पनी प्रस्ण दोराई करुणा आले किना बनी ओई ना मुणट अल्लाउदेई पचिलागना चाडए ना जयादा जयादाई अले कथी सागुर बाट आयो सुनचान पनी कामले बनायको मदूर उसको चायाले इन्देरा को चायाले बयलाए वयला चूदेई अगी अगी बड़देई कायो इंदी राला फेरी तो पुरानो याद आयो पहले कलेज जान्दा बाटोमा दोईटेको छाया संगय मिश्चेको अलिक अगी पुगी को निशानले एककासी उभ्यार सोदियो कोठाचे का चानी देदी संगय हुदा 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 है इंदी राला बोलना मन लागे दा करुणा आको जरकीनेर संकालु बानीले उसले सतर कगडाई रहां थियो करुणा आले उसते ठाड़ा पाराले बनी यो बाटो न चोड़ी कन गवाय बनी फुगी इन चा ये बन्दय उपची पची आई रहायो कोठा सम्मने पच्छा आई रहायो बहले पाकेर गिलित्त वायके इंदी रा बोली हरायके लाटी जस्ती वायके उसले फेरी सोदियो बोटालना पाय कसला दीना मन चा येरन पुगा कोता बोट दीना उर मन बोले इंदी राको आपनो अधिकार को कुरा जो सुगाला दियो नी इसला केको खसकस करूनाले मसीन आबाज मा इंदी राको कान मा फस होसाई उसले फेरी थपयो रमेश चीरमा येवटे पाटी मा काम गर्षो मला लाक्सा ती मेरले पनी बोट आलना पाऊने बाए दुरुपाय गर्दयना वाला इड़ा जाओ बोट दीना दुजेना मैला मद्धा ताको नाम चमासंग ती मान चे याँ चैनान ती नाम मा ती मेरले बोट दीनू परछ पईले स्कूल मा कीरन ले टिकट काटन अन्रोध गर्दया को जसते पाराले कुरा गर्यू निसान लेपनी उसले पनी तेस पहला रमेश के नाम लेगुतियो तर दाजोले कईले आपने मुखले उनुरसंग तेस्ता राजनी तेका कुरा गरेकुतियान के समय को मौनता पसी बाबयला जसरी पनी जिताउनु पर चेस्पाली असीलो अनुहर पारेर निसान लेबाने। बोड़ दीने बंदयमा अरकाको नामबाट पनी दिन चसता जर्चिको आवाजमा करूनाले चबाफती। तीमी नगाय पनी इंदेरा जानचेन की, खई, इनको दो बोली सुनन पनी पोईशाती नुपर जस्तो शक्ये बायो। उसको मन बित्र आदी थियो, प्रकटमा बिस्तारे बोली, बोलनु पनी कुराकिया ने चर्ण। उसले फेरी दोर आयो, छीटो गराऊना उता मला पर्खी रयका चन, खाजा पनी खाया को चाया को चाया। बोक लागयो। इंदेरा को मायालू प्रस्न थियो। उजालोमा पलाउनी चाया जस्ताई अलक्क माया पलार आयो। तर उसले निसान को अनुवार मा एक चिन पनी आखाटी काऊना सकी ना। और को कोठा मा पसेर परलक्क वो च्यान मा पल्टी करूना। इंदेराले उसले बोली रक्कीन अलमलाय रायकी चावने रायकी थी। उसले कोठा देखाऊनु परिकमा जना आफिस अंग रीचूटी रायको थी। इंदेरा बने खाजा बनावने न बनावने दो धार्मा परी। कर्मा आयको पाउना। जो अभेवनी तेसले बोके पठाऊनु उन्ना बने आमा को बाक्के समझी रायी। दिदीको चालचोल न देखे पसी खाजा बनावने उठी। चावचावक पोका निकाले को देखे पसी निसान ले बोबो दुख न गरों बने। तर इंदेरा चुप लागेर लुरु लुरु काम गरन धाली। दिदीको बिवारले उसला नराम्र लागी रायको थियो। बरे तेसले केई बनी चे बने। आजा चाहिमा बाजनु परेपनी बाच्चु बन देखे थियो। निसान पने अब मोहन बायको थियो। अगी बाठो मा आउधाको जस्तो जिस्केनी मनस्तितीमा देखिया न। और उना को रुको बेवारले पने नमीटो लागे कोना सक्सा। इंदेरा को मन मने बाभुकता को एकलो इमाल आरोनगरी रायको थियो। पहला निसान ले उसले शरी प्रेम प्रस्ताब न राखे को भाय। आजा समपनी उया शरी एकले छटपटाई रहने थियो। इस वेला उसले निसान को प्रस्ताबला शिरही स्वीकार न गरेकी भाय पनी मौन सम्मती देखी थियो। तरतके असकुराला उसले किना नभुजेक वास शताएको उसले अजजाई चाल पाउन सकी किछाई। आज चाहिए पेत्र मन मने उसले भनेकोट हमा बोटा आलेर सहयो गणा मन लागी रायको थियो। तर उसंग करुणाला तयार करना सकने आड़ थिया। खाजा तयार भयो। करुणा पनी उठेर आई। कम संबाद बड़ी माउन ताकाई बीचमा खाजा खाई शके। आटे गरेर भय पनी केही पल्ट इंदिराली निसान चंगा आखा जोडी। उसका नीला आखा आपना आवन्दा पनी राम्रा लागे। उसले दिदी तिरायरी। दिदी निसान आएकोमा एकदम बेखुसी थी। इंदिराला बने बोटालना जाने ने उरी एकचिन स्वंग है ते उनना पाइन थियो बने लोबलागी रायको थियो। तर फेरी औरको डर हाती जत्रे बर छाती मा उप्रिदे परी थियो। बेटी उन्चानी चुना आपको बेड़ बाड मा इंदी राले संका बेख्त गरी। और उना तेरे नवोली खाचा खारे फेरी कोठा तीरे पसी। निके बेर एकरका का आखा जुदी राये मौन तामाई। आब आजमा मन्दा पने आखामा उमली रायको त्यो प्रेमील मन्र त्यो अर दयकान ताउनिर को लागी न प्रेम बेक्त गरने माध्याम बने न शरीर इस पर्श करने अफसर। निके बेर समा तेत्ते के बसीर आये। निके पची निसान ने जुरू के उठते भोले। लौ मत हिंडे। ती मेरे ले मेरे कुरा माने न अबक्ये बन्न। उठे तिरे रेर लुरु लुरु बाइर निस्की, एक दमने नजीक होंदे हिडी रायका थिये दुबे, इस तो लाग थियो, इंदी रे निसान ले फेरे को सास पनी शुनी रायकी थि, शड़कमन निस्काने सुन्चान, छोटो गल्ली में एकायक निसान ले इंदीरा को हाथ समातियो, बिजुली को करेंट लागे जस्तो भायो उसलाई, ततकालाई अकल पनी या अनन्द पनी लागियो, जो फेर एक पल्ट पानी पानी भायो, पहला चीशोर चिट्टे ताहतो भ अनन्द भायो को थियो, कसे लिए देखे को सकी, तुरूंत दुबई लेकर कला चूटि आयो, केई नो बोली मिसान चराशरी चड़कमा पुगियो, इंदीरा का गोड़ा ठाउं कठाउं कीलो जहीं गाडी राए, सपना हो या बिपना, आखामा तारा तिर मिर आयो, उसको चीशो बैसके को तातो पन सरीर भारी दौड़ी रायो, गहर का पॉल अरू, गोबर माटोली लीपे रा टाली जसते, मन का पॉल पनी टालने कोशिस करी, आफना ही रहर को गोबर माटोली, तर पोत्य को लिए उन पाप्रा पाप्रा बारो की रायो को थियो चिन्ची नही, डाकोने चोड़ी अला जें काटी मा अफ्ठेरोगो, ओ टम्म कसे रा बादी रा समाली, हाँचे एक चोड़ी तेस्तो की वायो मलाई, बहले आफला की न समाल न सकी ना, समझी, एक दिन घर पोत्ते बीत्ता मा परेका दुला टाल देही गरता आई पोगे को किरण ले, भाबो कुंदे बाने को थियो, यो घर का प्वाल जसते मन का प्वाल पनी टालना पाये कस तो अन थे होलाई, इने शसान प्वाल और मा पसे रा मूसा आरू राजाई करशन, उसले पहले तो बूजे की थिये न, पचिपो मन का प्वाल मा पीडा चारे रा रजाई करन थाले पचि बूजी, तो दिन किरण ले किये बाने को राये शा, निसान ले फरके रहे रहे न, बागे को पानी वायो, सिलाम का पाद जाई, भीजे का आखाले, उसका पैला गनी सरीर का आखाले न, पच्छे आये पनी, मन का आखाले देखी राये पहरी सम्म, उसका माया का नौरम नंगले नमीठो करी चे मोटे रगयो, फेर यक बल्टा, आसु वित्रे दवाउन खोजी, आखा तानी तानी, बर बर आये मनमा न, बल्ला बल्ला बुलने कोशिस करे रह, खाटो बसाओ दे थे, फेरी सुर्य को तापले योँजाई पगाले, मौका छोपे रायो, डामे रागयो, करूना ले देखे की बंडी डर, जस्सा पोश्यो मनमा, सोची, फेरी आफने बिरुद्ध मेरा कोथी नाटक देखनू पर चैसले, मा चुगट खाई रहने मिरिगि आधा रात्मा थुप्रई मांचे रूली राउं थे, रसूते काउने रले उठेर बातपकार खाउनों पर थे, खायरा थी हिड़ी आलते पने, चालमारे रा बांचा को काम गरना थाली, आज उसले त्यो आफने कोठापने अरकाई संचार जस्तो वायको थियो, जिवको ता को आको रुक्सें दरो बार उब्योठिंगा, वो उर्ता खाना तयार पार्चु गनेर बसने उपायने काली, फर्ची को लहरो जस्ते लत्रे को शरीर कतिकरा उठावडी बनेर प्रतिक्छा गरी राई, उसको उठने चाल न दखे पचे उसले अल्लाउधी बियोजार बानी क्या बहातालाई, उठेर बात खार शोत, कती बजो हरता, कलू डाली रोपाउलाई जस्ता तीका आखा तेर चाई इन्दी रातिरा, तो नीला आखे ल्यांग्टो कती खर गया, यहरता आखाचे मिलेर सब बेचाल मारी रागिराइची, के यसले गल्ली कुकुरापनी देख जीते जीत चाहरे आरच, तेरला के को टाव को दुखाई, को तेन उल्ली ने देश पनावनु परनी जासतो, उसले दिनो नी पचाश वड़ा जाती बोट मिलार, रंग मेटी मेटी, आमीला पो शेकाउं दोर अचा जानने बागो, एक चिन पसी फेरी गंगनाई, हैना थेन पो योस्ती समद, कामाट अन्मरेश आज फेरी, देदी को गंगन केई न बनी के न उसले सुनी राई, पीर ले थीचे को मन चंगा जे हलुको बो, तन्न अरु केई बनी दा, समय को निके लाम अंतरालमा पनी मन को परदा मा परेको निसान को छाया, पातल्य को थिया न, तो को कहती है, परनी बनी मन ऑऊंके बनी अंतराल्य को ठराल्य को ठीज, परेम गरे पहिं, उसके बनी अन्माए परदालैको लुख। उसको कोठामा जावरा उसले बने बने को सब्वे माने दियो। तर फेरी तेस पची उन्य परिणाम को डर को रुख अगाडी ठिंगाव बिन्थियो। अन्य आफ़े निर्डाये करती। बिये गरेर पूर्ण रुपमा उसकी भाई पची मात्र मत्योगार न सक्षू। पूर्ण बित्र गोऑ यावर तरह कारी तकशुर। तयी दोंदों को भेलले निशान बगार काँ हो पूरयेको थियो। यो एत्टी लाम समय पची भेटी से लेको। उसलिए कुने बेला दियेका सैंपल दवाई का बोतल अरले उसला जिसका ही रांथे टुलू टुलू हेरे रा करुणा बेला बेला बनी रांथी ये की ने राके किनी फ्याक देना खुब डाक्टर भाई टो बलच उब्रे का दवाई बाढ़े रा अब तेरा रोग सप्पे निकावने वाई खुब ठुलो सजावने कुरो सम्झेगी छेशे सलाई खुब लचार पाट लाउने बहावे सले करुणा का कुराले मन बित्र जमपल रा कौनली ठोके जस्ते लागते उसलाई सदे जई देरे ब्यानी रा साजरू आये गए अथित्मा रुमलियर मात्र जीबन को राथागी बढ़दे न थियो पुराना कुरालाई दर्बीलो तगारो लगाई पकेटा फिजायर खुल्ला आकासमा बिचरन गरदे रमाउने मन बायो जायज र ना जायज कुरालाई क्यलाई दिमागी नागलो मनी फनी चामले यात्रामा फटाफट इनने संकल पगरदे थियो मन काम जारी ने थियो उई काम उई बिलाहे को छाया देखेने ठाउमा जानू थियो उनी साथी संगी उई कमपनी परिक्षा पर प्रकासित वायो, कलेज को बित्तामा टास वायको तालेकामा उसको नाम थिया ना, निक के पल्ट माती देखी तला सम्माई, दोहरा रहे रहे पनी नाम न देखे पचिस्चे तांग वायो शरीर, जागिर पड़ाईलाई संसंग इडाउना सजीलो थिया न, उस कासरी शरीर भारी पोखी दो, तर अब यो केबल योटा कलपना थियो, लत्रिय को टाउको र थाके का गड़ा गिशार देऊ गेट बाटा बाईरे निसकी, यो मन को भारी को संग विशाउन वायो बनने सोचते ही गर्दा, उसको आखामा निसान को अनुवार आरे उबियो, हो, एस बेला यो दुख सुनना उँ, मोसंग वन पर थियो, मन भरी को पीर, मले उसको कूम मा टाउको राखेर विशाउन पाये काती हलूका उनी थियो, शायत, परिक्चा को रिजल्ट पाये को था पाये रही, निसान ते ते टोहल दे थियो अला, निरास पाये लागे सार हिली राए कि उसको पची-पची कोई नजी के बाये जस्तो लागे, पिलिक का फरके रही रही रहे को रहे के बाये, छिप-चिपे भीजे का परेली और कोती रहा फरकाई, उसले साचे ने एस बेला उई यहाँ होना शकला बनने कल्पने गरे की थियो, अठात मी शान लाई अपना छो में देखता तर्चे जें धररर कामी, जिव सरल्याक सुरलुक का बायो, मुख मा थोक सुक्यो, सहज है बुजियो, तर यो इस्तितिला उसले देरी बेर रहना दिया ना, विस्तारी सामान्य बनावना खोच दे बनेो, पर एक्ष्यामा पासा युँ इंचा बनने फेल मुदाई मा संचारे पनी सकी ने वही ना, फेरी और को पल्ट जांच देनो परच, और एक पल्ट तो को फेल उन्छर, उसको यत्ती बनाईले पनी इंदिराको सरीर मा टासिये को जुको जस्तो पीर फ्यात तक हस्यो, कामदाई गरे का हातले, हाच पहलो पल्ट निसान को रेश्टरामा पुरायो, टेबल का दोई तीर बसेर, आँखामा आखा जोती राये, आस्वेले भीजे का परिला वित्रबाट, इंदिराले एको हरो निसान लाई, हेरी रायी, केही खाना नमाने की उसलाई, निसान ले फकाउँ दे समझाँ दे खाने को राखवायो, बा अपने सहजे पचाडी बस चड़ी, निसान को मोटर साइकल को पच्छी बसने कईयों दिन देखी कोशको रहर आजा अनायास से पूरा वायको थियो, जब मोटर साइकल राजदानी को चवडा सड़क मा गुड न थाले, विस्तारी इंदिरा को मन हलूका उदे जाना थाले, पतली चड़क, प्रदर्चनी मार्ग, तरिपुरेशोर, टेको हुँदाई, लाहमो चक्कर मारे रत्यो फर्केर आई पच्छी काली कास्तान, उसले बनियो, तिमरो मन को पीर पखाल न गुमायको हुआई, अन्ने था न माना, इंदिरा कथा कथा पुग्यों क्या न पाई क अगी लागयो, अलो मल्ला परदे उसले पच्छाई, अध्यारो अध्यारो चीसो तर फराकेलो कोठामा पसे, एक पल्टा सरर र चारीतीर आखा गुमार एरी, कोठा सफार सजी सजाओ थियो, बित्ता भरी चिनेका न चिनेका अनेक मानिस का फोटा आरू थियो, पलंग मा बाकलो डसना माथी सुखीलो तन्ना थियो, यो टकुना मा टेबल र कुर्सी, टेबल माथी कितावर फाइल अरू मिलार राख्येका थियो, केटा को कोठा, ते थि सिनित तत देखेर, इंदिरा को मनमा जुलुक्त बत्ती बले जस्तो भायो, सोध्यो, कस्तो लागयो कोठा, तुम्ब्यकी अनुहार मनले बाणी, राम्र लागयो, उबिस्तारे छोमा अरकान नेर मुख लागयर बाणी, अनि मनी, केई बोली न, सालिक जस्तो एकेठाउं ठिंगा उबी राई, उबीत राजे पनी कुने प्रसन नता थियो, आज उसको मन को राजा संग, यो एकांत को अनुहार मनले उपस्तित उनपाउदा पनी कुने हर का थिया न, न, जी के उब्यको निसान ले उसको दाया कुम्मा अफन बाया हात राखियो, अनि बोही तीर जूखे को चिंडोला अरको हात ले बिस्तारे माथी तीर उठायो, इन दीराक आखा बाटा आशो को भेल बगी फेरी निसान ले उसको टावकला उठाया पईलो पल्ट देखे जाई, अनुहार मा एकोरो हेरी रायो, यो हेराई इन दीराला जन अडीलो लागयो, उसले निधार र कपाल मा आफना हाथ डूलार, फेरी बिस्तारे आफुती र ताने उर चाती मा दौरो गरी तांसियो, उस निसान को निकडताले हो की डौर ले हो, उसको सरीर मा तातो बढ़े रायो, थुक बाकलो भाय का अनुवाब करी, मुख वित्रे जिब्रो गुमाओदा पनी तो बीजना सके ना, अपरी चित कोठा वित्र को सुन्चान र एकांता उसलाई, निसासी न लागे का अनुवाब एक चिन पची उसका हतकेला अरू पनी निसान का डाड मा चलमलाऊ दे थी, उसले जस्ते निसान ले पनी अजिंगर को जस्तो ठूल सास भाली राय की थी, चीसो कोठा वित्र, अगे नाको राब जस्ते ताते को थियो दुबई को सरीर, सोची, हाजा कोई अंकमाल असती गल पुरारू खुकुल पारी, रवुबाट चुटी, उसमा आयको योगतीले निसान पनी अलमलियो, तई पनी पाकुराम समात्यर विस्तारे आफुतिर तान्न कोशिस कर दे थियो, उसले आफना हाथ भुतकाई रहतार आतार बाइर निस्की, निसान पची-पची बोलाओ दे बाइर आयो, किना, कोटा जाना लागे की, आउना बित्र, उसले बनी, नाई, मा बित्र आउँ दीन, मला पुराई देओ, उसको अनुहार डर लाजले, अधारो कालो र रून लागे जास तो आयको थियो, मिधार मा चीसा पसी ना थिये, बित्र लग-लग काम चुटी रायक निसान बित्र पसी ना रूकामा ताला लगायो रायरा, आयरा मोटरसाइकल स्टार्ट गर्यो, अलिए उसले निसान ला नचोई बसने कोशिस करी, मन बरी आतेसले छोड़े को थियो, सड़क मा निस्की सके पची मोटरसाइकल रोकन लगायरा, उत्रियरा उसले हेरता ही नह निसान बित्र पची समहरी रायो, उसको शरीर मन सबय माथे को जस्तो वायको थियो, एके चिन मा आपको कसरी तेस्तो अबस्तामा पची तयो पनी बुझ न सकी त, अजिंगर को मुख बाटो उमकेर आउन पायको खोशी जस्तो लागी रायको थियो, कहले नसोचे कर रहर न अंदकारी डाकी को थियो, उसको शोची रायकी थि, कहसरी उसले आफ हैंला तेस्तो विहोसी को डील समझा न दी, उसले पनी एककल गलत ब्यभार गरना लागे को वनी उसले लागे न, एक प्रकार को भावना आत्मक सहमा थिता आफने पनी थियो, उसले जवर जस्ती ने ग प्रकार को थियो, पहला एक चिन, निसान को विभार गलत लागे पनी, तेसमा आफने पनी सवाभागीता थियो वनी टुंगो मा पुगी, अनी मन को डर बिस्तारे हराओ दे गयो, तर फेरी अरको पीर था पियो, बेरो अकसमात को विभार ले कते उ निरास थावाय न, कते देरामा पुगदा समाव फेरी निरास थावाय शकी कि थी, जब उसले आफने मुख बाट आफने मुख बाट आफो फेल वाय को समाचा सुनावन थियो, बात्रूम मा गयर अईना हरी, आखामा आशुका लेगरा थिये, साबुन लगायर मुख तोई, आशुका लेगरात ग तर मन को कालो आरा अनुहार मा टांस सी कोचे को से करदा गाय ना, फेरी एक पल्ट कोठा मा सबय को अनुहार अंध्यारिय को थियो, तर आज पहिलो पल्ट, दाजोले उसले सांतो ना दिदे बाने, पर एक से आमा फेल उनकोने ठूलो कुराय न, फेरी पढ़ेरा पास करना सकेंच, एक पल्ट फेरी उन्दे मा निरास पहरा पढ़ने चाड़नों पो उन्दे न, दाजो को एत्ती बनाई ने उसको लागी पुरसकार थियो, उसले दिन भरी का तना अवरु बाट एक चोटी मुक्ति भाय को अनुबव करी, काम रभ पढ़ाय लिए उसले फेरी जत्तेने गाड़ा प्रेम बाय पनी, तेसलाई असलेल ताले अफमान गरनों देला, आपना सरीर को इजता आफाली राखन न सके और कसले राखी देला, आमी ये करकालाई अत्यन्त मन पराउने बाय पनी कसले नांगी नुदा, केटा अरला त्यो कुरो सजीरो पनी उला, त कुने गईरो खाडल बाट खस्नु बाट जोगाय के हूं, तो अच्छमक विश्वास करी आलनात को सरी सक्ष महिले पनी, केटा मान्चे को के बार, किरनले जसरी सहजे बूलियो, निसानले न भूलने आधार के संड, तर मलाई उमा थी विश्वास, तेरी तुरुनताई तो अनिल्डे तना वरुमा निक्टे महिना भीति, कसी संग साजागरन नसकनी मनस्तिति मा डाडी दे गई रहे कि थी, एक पल्ट मात्रे उसंग बेट भाय, तो दिन को बारे मा आफना कुरा बन्नी मन थी ओसलाई, का उलाता त्यो मान्चे, किन नकोजे का उलात मलाई, तो फारमेशी तेर जादे गरे को देखी निसानलाई, आत उचाले रोक न खोजाओन लाजें पने गरी, तर उकते नहरी सरासर बित्र पस्यो, यो द्रिस्य संग संग इए, सरीर मन मा एके चोट अनोट्टो तरंग फैलियो, तो लास्को थियो कि ड़र को उबुज न सकी दा, अब उसंग बेट उंचा रा कुराबनी उंचा बनने सोची सकता, एक फल्टा फेरी अस्ते को जस्ते सास बड़े को रा थुक भाकले का अनुबवगरी, उपारमेशी बाट न निस्किया सम्मा, यो टा गर को बित्ता मा छेली रा पर्की राई, उसले आफ लाई देख्यो क रावनाले, दो इता ओटला थीचे रेक्षे नेरी राई रा बन्यो, ओहो, तीमी कता बाटा, उसको प्रस्ण गर आई, रा अनुवार को हाव भावले लागते हो, बेरे बोलने मनस्तिती मा छाई न आउ, उसले गरे को त्यु बेवास्ता देखे रा, इन दिराला बाइक सा अधित उठार फ्याके दिऊंज असतो लागे, मनमा धेरी कुर आयरा ती रीस संग पानी मिश्चिया जसता थी, आफिला समीमित करते ही बिस्तारी बानी, मला पांच मिनिट को समय देव नाई, सोही हो, जोनी संगे बिताउनी बाचा गरनी मान्चे संग, आजा पांच मिनि चरी गये, बरलक्क, बरलक्क, माया को समर्पण मा, मनले आसकरी रायो, अंगालो आले रा छाती मा कसने उसका हात, ती आसो पुछी दिन आगी बढ़शन की बने रा, इंधिराले निसान बाय करू तिया कोई पनी देखी न, तिया निसानले सब बै देखी रायो थी नाटक अगर आई यो सड़को बीच मा, दुनिया लेर क्ये बन्चन, मा धूरो सवर्मा कडा बोल्यो, मैले सुरु गरी को बाटो औरयो, ती मेले ने खने रा सड़क बनाय कोई न, इंधिराले रुण्चे सवर्मा सोधी, सुरु पनी मैले गरी रा अंते पनी, उत्तर छीटो रा स यह पानी टाव का देखी गोपटाये को जसतो को, है मगवें, निसान ले बायकी स्टार्ट गरी रहुए कियो, उसला टेक्र को जमिन भास्या जें लागयो, आसा का पखेटा का प्वांक सब बुद्दया रो उखेली दिये को जेंबो, सोच थी, तिस तो अउधी प्रीमील मन पोता, उसरी बिर्चान शकला रहा, फरकेर आया आला जाए लागते हो, आउना ता आयो, बाडी बने रहा, और सब्बादी लागे सोहरे रहा, यक्के निमेश मा स्चुनानी ले चाई, गोर्म पाईला गिसार्दै, दुखतायी ठाकताय गरेको मूटुला छाती ले पिर जिकने सकते ना थी, यरी अतिताफें पल्टी रायको उँ आहरा बसे को कुर्सी मा, मन भारी बायपन यके सिमले फाकलो फुकलो बायको थी आबवू, परिबार बायको ने परी दी थिया ना उसको, बिलन को दिन कुर्दै, माटा का मट्यांगरा गन्नू थिया ना, ज अत्रिप्ती हामीले 111 प्रिष्ट सम्म, नों सिंखला बाचन सुन्यों, मन्जुबी मलीको पहिले उपन्यासो अत्रिप्ती, यो बंदा अगी वहांका दुयोटा पुस्तक, योटा कविता संग्रह, दुय थोपा आशु, रा औरको संस्मरण, खीर प्रकासित वही सकेको छ अत्रिप्ती, दुयजार अठप्तर सालम प्रकासित उपन्यासो हो, इसको दौसम स्रिंखला बाचन सुरू गर्शु, प्रिष्टा एकसे बारा बाटा कड़ी को सुई, उसे गरी चली रायो, गंटा, दिन, महिना, गर्दै वर्श, राम्राई व्यापार गरे को कमपनी ये कायक बंदव हयो, मलीन अनुहार लगायर, एक महिना को थर्प तलब दिलियेर, सब्वे कर्मचारी लाई बिदा गर्यो मालिकले, मेशिन हरू जस्ताको तस्ती पोको पारेर फिर्ता पठाऊना तयार गरे ज्यामी हरूले, देरे गाटा वायको कारण देखायो, मजदुरी गरी खानी मान चलाई, मालिक को ब्यापार मा गाटा नाफाको केने मतलब थियो र, काम छोटे को मा दुखा लागे पनी फुक्का मान पायको मा मन खोशी थियो, इन्दी राको जाएं, रुण्चे आशो मा देरे तस्पिर खीचे सब्बई कर्मचारी अरूले, इन्दी राले मालिक को आडाईमा उभियर देरे स्नाप्स ली, मलीन अनुहारले गरे गरे उसलाई नियाली रायको थियो, मालिक पनी, अपनो काम मा गयको हेरी रहन कसरी सकनो, काम ही बेगर और काको घर को भाडातीरर यो सहर मा कीनप बसनो फेरी, दिमाग मा गाडी रावस्य का पुरान चाया अरूपातले दे गाये, अक्छेर अरूसंगा खेलन थाली उ, नया अठोट का साथ, नया जिन्दगी सुरुआत कर आमा बेटियेर सपना में बिलाए, कत्ती रहर हरू, तिने अरू संगे जुन्दियेर मरे, जसरी उसका जीबन बाट मरे उन्हेरू, इस सब्वाई असंतुष्टी अरूको बीच बाटाई, नया असंतुष्टी को खोज करी, उन्हेर अरूले दियेका चूट पनी, उन्हेर अरू तिर मिलकाई दिने प्रयत्न गरी, अब जीबन मा नीला सोटर को कुनाई महत्तो छाईना सोच न थाली, लागदेए थियो, तिने अरूले आफुलाई चिनाहर गए, जसरी पनी पड़ाई पार लगाउनु थियो, जागिर को कारण ले छुट्ये का बिशेमा अब होने परिक्चा का लागी ट्यूशन न पड़ी उपाहे थियो, गत बर्स दीदेले पड़े के सिक्षक संग कुरा गरी, सब इसंगाय का बिद्यार्थिला पड़ाउन सकने बिशेस ताले बरिय का थियो नी, ट्यूशन को लागी सारे नाम कहल लिका, कॉलेज मा बंदा अब आटना थिये बिद्यार्थि, देड घंटा को त्यो पड़ाई, यके छिन मा शक्ची को जस्तो लाग थियो, आफको कक्चा बाट निसका दा निसका दा अरको समोय का बिद्यार्थियो ठेल मठेल करते पसन थाली आल थियो, कक्चा लिन थाले को के दिन पची हलक का अनु अगी नहीं, राता आखावायको, ब्यात्ता मोटायको, लामो कपाल पालेको, डुंग डुंग ती गनावने केसब छाओ मा बसी सकेको थियो उनाता 900 बने उन्तियो, तर बसनो अगी पहला बसी सकेका संग सामान्य अनुमती मागनू यवटा सिस्टता आउनू पर नेयो, केसब मात्यों देखीना उसले अगीलो बेंजमा बसेरा सुरेश, सुदीप, स्याम अरको तुलनामा यो केसब वाक्का लागदो थियो उसले केसब लाई वास्ते नगरी अगाडी बसे का संग मीठो मुस्काऊं देए, अनुमती मागने नीलो सर्ट मसाजिये को सुदी पलाई, पसाडी बाटे हरी रहे एक्षिन उसले लागचा अर एक पुराना कुराले नया बाटो छेक्तो राएचा, अनि आफिला दोरो पारदे सोद थी, अब मैले कहीं मोडी नहुदे न एक चिन नजीक माँना खोजने सब्बाई केटा आरू पानी संगे बर्शी ने बर्शेवला जास्ता मात रहे हुन तर आज फेर ही वो आफ़े भित्रकोत्यो गाहिते मानला विस्तारे बावरिदे गर्णे का नुबाब गर्न धाली बिती राय का दिन हरू संगे इंदी राय का लर्बराय का पाईलामा सुधिप आफने पाराले सकती प्रदान करन धाली सके को थियो उप फर्चयावी लो तर लजालू थियो पहलो संवेधन में उसले दीदी बने पाची भाई बनन करे लागे पनी मनी देखी चाएं भाई बनन मन लागे को थिया न दुई मैना में उनेरको मन चुम्भग जहें जोड़ियो संवेधन को दीदी भाईले कईली हो कईली बिदाली सके को थियो उसले न चाहदा पनी छोमा बसनाओने केसब असेस्ट ढंगले आफना खोटा सकतो फारे र उसका खोटा छोनों होस्तियो उसलाई देरे पटक सिधा बसना समझाई रहन थि सुधिप बने आफना कोटाले कताई चोय लाकी जस्तेगरी पोको परेर बसतियो इंदीरा वित्र मरुभुमी बैसके को मन फेरी बिस्तारे र सावन थाले उन्दे अरुमा दिन दिन येकर काको सायनो हराय को असल मित्रता हुरका दे थियो ट्यूसन को अबधी सक्यो सबई बिद्याति अरु फेरी बेट करने विश्वास का साथ सुटिये संपरका टूटियो अरु सबई जस्तेग इंदीरा र सुधिप पनी टाडिये चुटिनो अगी सुधिप ले आफनो घर को फोन नमर दियो तर इंदीराली उसला त्यस्तो केई पनी दियी न मन ले एक थोक पन थियो अनुबबली अर को थोक बिगत का तीता अनुबा वरले करदा उसला कचे संग समंध बड़ाउना मन लागे पनी निरडायमा पुगने आठ हराउदे गई रहे को थियो तै पनी सुधीप सपना मा बेटी न थाले को थियो उसको तै गाडा नीलो सट फेरी आखा उरी परी गुमी रान थियो निशान ले वतकायर गवय को मन मा उसले बाद बाद न थाली सके की थी जब उपड न थाल थि सब्दा का बीच-बीच मा खाली ठाओमा कते शुधीप का आखा कते उसको नाक को टुपो कते शुकीला दा तरू देखी न थाले वो वित्र सुधीप को छाया लामपुष्रे नाचे जै नाच न थाले बेला-बेला आफे संगरी शूड थियो कसे न कसे को नाम रा संबोधन बीना बासने नसक न जस्तो आफने कमजूरी देखेर उसला दिक्का लाग थियो उत्तिकाई मा दिदेला कैई मतलव ने चाय ना बच्चे देखी उसला चे की वायको देशतो आफे चक्का पर्ती सोच्छे मत जयलेबनी मनको फुलवारीको तगारोकी न खुलले चाड़चु रा आफे दुखा नेम देऊचु केटा मांचेको मनत दामलो चुडायको गुरु जस्तो बांचन बेटेको हतार हतार चर्चन रा फरकीन चन परिक्षा को दिन आयो उदेरको परिक्षा केंद्र फरक फरक रायकाले परिक्षा पनी बेगला बेगले दिन मा थियो ते स्रु दिन उपरिक्षा हलवाटा बाईर नेशकेंदा गेट में परखेर बसेको थियो सुदीप ओहो कसेरे थावायो मैं याँचो आनने मत खोजी गर्चो ने तपाई पो गर्नों नाता खुशीले मन पुरूंगा भाय कानवाब गरी ताई पनी कुर्काय जे बानी उस कत्तिनक खोजी आजसतो यत्रो दिन चाई कांग आये बनी ते उसन चकेपची गाउं जानू परियो अस्तिका दिन मात्र आयेको जान्सको मुखमा कीना जानू परियो निगाउं ते तिकाई और जेन परियो सोधी क्यमा आयेको आस्ते बन्यो इता क्या यगार नंबरी बाइक यसे मा जावलानी बिस्तारी ट्राफिक जाम पनी नलागनी तेल पनी खर्चाऊना होनी के मलाई कादमा बोकरे कुदाउनी होता इंदीरा मसक्क मस्की उसले पनी रात वानुहर बना रावने तेसे पनी गराउंला के बोरा एक चिन पची अले गंबीर बनेर सोधियो कोस्तो बत प्यपर मन मने उत्तर दी दे थी किता अपको अक्छेर अक्छेर मा तीमेने कुदी राइका थियो के होनुर राम्रो उसले माउन देखर सुधिप ले अजे कंभीर होते शोधियो के बायो ओ, किन माउन मस्वक बोके को मांचे ते निरास चैना तप एकीने निरास नी आफनो हैट खोले राहाथ खेलाओ दे थियो इन दीराले उसको तालू देखी कपाल खावरी को मुडू लू थियो चक्का परी, कोस्तो शोक, की बने देश्तो कुरा टार ना ख़ज दे बने, लगफ गर दे जाओ शुदीपको गाला, नाक र निधार को टुप पू राता राता देख़्िए ओटलाए कस्चे रह यतावता चलाई रायो आखा टिल पिल भाय, इन दीरा अलमल्ला परे र उसला हेरी रायी अलिकति परसमा पुगे पछी बाटो किनार को योटा बेंच मा बसना ख़ज दे बने, बसो याई असा जिलो मान दे बने, याका बाटामा बसना, धुलो ओडने ठाओ, इस्तो नाली गणाओने ठाओ मुख्छोपते इन दीरा फलाई चाको योटा छेहुमा बसी बेतरे बसना तो चिया खाजा पनी पाइने राचा, बेतर पसे सजीलो गरी बसनो नी, सुधीब ले बाने, सजीले चा इंदीराले बिस्तारे बने योटी बेला बने, चार आखा बेटवाय का थिये एर दा हेर दे बर्यका आखालीर, सुधीब इन दीराको जियो मा डेपियो इन दीरा असमान जस्चमा परी, डेपिराने की स्वारने डराई पनी, ला अबक्ये गरने हो यसले बिस्तारे उसले, इन दीराका हाथ दारो गरी समायो बाता बरन गंबीर वायो ते थे के डलकेर एक चिन पचे विस्तारे बोलियो इन ही हातले, मैले आफने आमाको मखमा दागबती देर आयको छु आमाको सरीर बाटनिस्के को दुहा को मुसलो बादल मा मिसार बादल जस्ते उडार आयको छु इजो सम्म मेरो चिन्तागरने आमा को अनुहर शरीर यक्के निमेशमा हेरदा हेरदै यहरना नसकी ने डर लागत वायो मैरी आमा मैले हेरने आखा और मेरो जीबन को शुरिय इस तरी अस्ताय की अब कोई लेबने उदाऊ देना उसले अगाडी वने ओ मलाई आमा नवयको गर मा एक छिन पनी बसन मन लागे ना आदा उमेर में आपने जीबन संगी गुमाहे का मेरा बाबा ले त्यो घर को सरी अरेर बसनो जन मेरा बाबा को त्यो फंगा उडे को 45 मात्र काटे को कस्ट कर जीबन अमाको लासला लादा बाटा मा छरने लाबा को रंग जस्ते श्यताम में देखे बाबा को रूप अनि हेर ना सकी न दस बर्चे भाई को भिलाप हेर ना सकी न दीदी को बिहे का लागे ठिक का पारिये का सरसामाना रूप बन थे चोरी को भागी आमा संगाई टांसीय को उन्छारे, तर अपनी दीदीले देरे दिन रोयरा बसना पाईदन, सरकारी स्कुल को जागिर, बीदा सक्ये पचे काम मा जाना थालेन बाहिला लियेरा, मा फेरी बाउरी है, मैं अफनों पड़ाई साथे परिबार को जिम्मा ये तीन प्राणी लाए गार मा चाले रा, मा कोसरी काटफाणा मा बसना, दुबिदा मा निक्के रात मडा रिये, मन मा तपाई को छाया आए पची बासने आसा पलाएको थियो, सोचें, काटफाणा हो जान्छु, सब बंदा पहला तपाईला बेटचु, मन का दुखा भी स आउचु, तेसेले मा फर्के राएको, वैले आमा कौन भार तपाई के आखा मा देखी राए, इन्दी राका आखा कट मरिये, आसु बगलान जस्ता, तर नबगी राएका, सुदीब का गाला बीजे का थि आसुले, बेंच मा बस्चेरा खाजा खाई राएकारू, उन्योरक पर संबाद रत्यों भाभू कबस्तालाई, टेड़ा आखाले हरी राएका थिये, इन्दी रा निशब्द थी, एक चिन पची उसलाई लाज लाज लागे रायो, जसंक भाई, पहलो पल्ट, कुने केटो मांची आफनो काद मा टाउको राखेर रोएको थियो, बाता बन सज जीलो पार्ना बानी, और परिक्षा दिया ना उता, वो विस्तारी समाली दे बोल्यो, एस पाली पनी छोटी मेरो परिक्षा, खाजा खाई सकता पनी आखा बीजे के थिये दुबई का, लजाओ है, तर छोटी न गारू लागी राएको थियो, विस्तारी दुबईरे बिद आवाज निशे सके चा, अब ही, सुधी पाई ना, सुधी पले पनी तर्शे जे उब्यारे हेरियो, एक्षी नलमल न परियो, पर खालवारी पारी उब्यारे कुडा गरे, यह विर पची अफ्टेरो मांदे बने, तपहें संग योट अनुरोद करना थियो, कस्तो निशानला उसले गरेको ब्यभार बाट इंदीरा दिक्कव आयकी थी, उसले तेत्तिके उभ्यारे वित्र पसेरा खाताले यारा हात मा राखी दी, एक पल्टा फरर पल्टा आयरा हेर दे उसले बीदालियोरा अलिकदी परपुग्ने बित्तिके छेलियो, करुणा सुती रा अमेशको टेबल मा तेत्तिके थनकी रायको चमकीला रात तारा वन्ने किता पड़ दे थी, कसेले ट्वका डक्टक आयो, विस्तारे उठेरा गर ड्वका खोली, ट्वकामा नीलो शर्ट लगायको, जुरुक का उठारा कोरेको बाकलो का पाल, गुरु अनुहार मा शेता दा टेलिक का टलकियेको, मुस्कान सहीत, हातमा खातालियर उभीर आयको थियो सुधिप, वो चक्का परी, दोई हप्तापनी नवाई, वो नोट फिर्दा गरना आयको थियो, किने हती चिटेर याई आलेको नी, अहली मला चाई आलेको पनी ता थिये न, महली शारी सके आले, अ आमो एस्पस्टी करण थियो, संग, दोका भाटाई टावको गुमार वित्रा यार्यो, करूनाले कुकुरले जहें टावको उठार हैरी रा फियरी आखाची मलेको बहाना गरी, देदीको त्यो बानिले गर्दा कर्मा आयका पुरुसलाई बसाउना मन अपनी डर लागी रह उसको सिस्ट अन्रोदले नाई बनना सकी ना, बित्र पसेर कपाल मा दोई पल्टा कांगियो लगा रा बार निसकी, क्ये बार हो आईले उसला दीदीको पनी खासे संकोष लागे ना, ना बोले रे उनिरु, एवटा कुई नोटो काटे रा मूल चड़क मा निकली सके का थि नजिक नजिक बार हिंडे मन हुदा हो दे पनी बाटोर को बेड़ भाडले अलजाई रान थियो, कती बजयो, नी इलो सटको बावला सुकी इलोई गडी मा आखा गप्ते आयो, ओहो, एक पो बजनो लागे चा, और बोक लागे चा, आउनो एई रेस्टराम मा पसेर क्ये ख वरे आई खायको मात्र याद थियो, आगन रेस्टरामात ठुला वड़ा मात्र जान्चन जस्तो लागते उसलाई, क्ये फरक परशर, सरासर सुधिवला पच्छाउँ दे बितर पसे, कुना पट्टिको द्विटा मात्र कुर्शी भायको टेबल मा गर बसे, वेटर अगाड पिज्जा पाया चा, इंदिराले कोईले पनी नो सुनेको नाम थियो त्यो, पिज्जा सब्दल समात्र बिविन्न आकार बनावना खोजो, इंदिराको मस्तिस कले, तर खास आकार बने, निर्माड करना सके न, क्ये होला बने, को तो अलतामे थनकियो, आफनो चिंडो विस् अलतार थियो, तो कुना को बसाई पनी संकोच लागी रायको थियो उसलाई, सुधी बने आज पहले को जस्तो बाहबुग देखिया न, फोर्ती थियो उसलाई, और पठाय पसी फेरी दोर आयो, पिज्जा खाना मन लागया थियो, तो पहला कुस्तो लाक्षनी पिज्जा, बर्करे नाम मात्र सुने के उसले, अनुमान को आधार मा सवमती को टाव को अल्लाउं दे बानी, ठीक है लाक्षन, खाउं लात्यो पनी संगय कुने दिन, सुधी पले फेरी बेटने प्रस्तापताई पीजा खाने को राबाटे करी सके को थियो, टेबल मा आई सके को गिला अनुटो हरसपलाई राएको थियो, उसके आमा को सोत मा आफनो कूम मा टाव को डायर रूंदा पनी, उसले सुधीप को आफे प्रतिको भावना उती स्पस्ट बैसके को लागे को थियो तर त्यो दिन्दे की वने कसे को प्रतिक्चा गरी राय जस्तो लागी रान थियो, मे की रंडर निसान दे बिना कारण ने अफले त्यागे पनी, तिने रूसको मन बटा निस्का न सके का थेरन, बेला बेला रिसुटे पनी के बार रहो, माया ने बड़ी लागी राय को अनुभावगर थी, सुधीप उसको सिंगार को तारिफ कर दे थियो, कस तो रामरी देख अने अफने कोठा माच चोराओं लो डुलाओं थे थापे फेरी, ओट पनी गुलाव को फोल जसते, पिंकी पिंकी, तब एक नाम तो पिंकी पोर आखी देनू पर ने, तारिफ करे रंडर थाकने कसम खाय को जसतो, बोले को बोले के थियो, दात पनी, पंचनी, अनार दाना मोधी का लहर, उसले गीत का दुवे हरफ सके, गाला पनी पुक्का पुक्का जोम्सम को स्याओ जसता, टुपप टुपा मा पिंक पिंक, इंधिरालाई उसको त्य प्रसम सा केमा थापनू, कहा थन क्याओनू जसते भाई रहे को थियो, जंडरी पंद्र मिनिट जती माई प अररर बाफले आफनो परिदी फैलायो, बेपरिदी साती रबसे का दुवे का आँखा प्राय जुदी रहे, इंधिरालाई असहस लागे ना पनी, शुदीप का अनुवर कान रात आबाय, दुईता हाथ का आउला को टाटनो बनायो रचूड़ अड़े आयो, नसाले बर्य प्रेम को टाटनो माती चिउड़ अड़ार उसका आखा मा आखा जुदाई दी, समय ठिंगा उबियो, लागतियो, तिया हाँ चार बंदारू आखाने थियारान, प्रेम को तरंगले छोईये पची, वी प्रक्रिया दोहरी दो रहे चा सायत, पात्र फरक परे पनी प्रक्रि आखा बाटा बरलक का आशुका डिक्टा खसाली शुदिपले, उसका गाला को बाटो गरी बगदाई करेको आशुको कूलू आफने हातले पूछी देव की जस्तो भायो इंदी रालाई, तर तेती चाड़ी मन सरे पनी उसका हात अगी सरे नान, शुदिपले टेबल माती त आफना हातले पकरेरा बिस्तारी छाथी मालागेरा नासियो इंदी रा किये गर्नू ना कौसो गर्नू भाय उसलिए त्यो हथ सम।का अभसनम क अभस्ता का लागी आफलत तयार गरी कि थी न उसका छाथी मालाई ठाशे का अफना jest तिसका के टासियो थिए र समजिय रै कि कि रंडर निसान का अनुरोद अरूपनी, उसलाय अच्छम मालागी रायको थियो आकिर सब्बे केटा आरू मार किना यस्तो आतार, युक्ये को आतार, कि यही होता प्रेम बेटी आलू, छोई आलू, चलाय आलू मातरे प्रेम होता वो अजय शोचते थी, केटी आरू केटा आरू जाती अधीर होंदे न, बर उन्योरू मना धीरे प्रेमी लोंचन केटा आरू आफने शरीर को अधीर मर आरा प्रेम करदे चन, केटी आरू प्रेम मा जिन्दकी खोचन, सरीर ता आफने आरे जोड़ी नेयो सामाजी कृप मा आमरा देरे कुरा मिल देनन, तर जसरी पिनी पार लगावनु पर सा, हमीले यो सम्मन्दा, सहास का साथ उसले बनेयो इन दिरा उसका कुराले चक्का परी, ओ माई गॉड, केटी बन चयो केटो उना ता किरणले पनी तेसे बन थे, तर आफ में बिला आरे कायो, पानी को फोको जाई निसानले ता जन्म जन्मान तर को कुरा गर थे, बीच बाटो में अपमान करे रे बिलाउं दे कायो, बाई को आबाद संगई के इस सब्बले उठाउने मात्रे खोजे का उन्त मेरो महन प्रेम को फाइदा कहले उसले प्रेम प्रस्ताव सम्मा नराखी कना आज कोसरी बन चके वत्रो कुरा के यो उसको मप्रतिको बिश्वास नहीं होता कि उ पहलो पल्ट प्रेम मा परि रहेको अनुवा भीन नवा प्रेमी मात्रे यो उसले सुदिप संग को यो बर्खर भिकास होंदे गरेको सम्मंदलाई येती परासमा पुग्णिगरी सोचे के थी इन दिरा धर्मसंकट मा परदई जादे थी आफुले देखने बित्ते के मन पर आयको ता हो तेसको संकेत तेसले पायको बैपनी इती चाड़े उकसर येत्रो निरड़ाई मा पोगी आले को अला बिये ने गर्ने वन्ने कुरायती सोजिलो कसरी होनो सक्स बिये गर्नो प्रेम गर्नो जोस्तो सवजिलो कुरापनी ता होई न मन परेके भायपनी फेरी अईलिने बिये गर्ने उत्पाते उमेर पन्ते बितिक आको छाई न मगाउबाट राजदानी पढ़ना पठाईये की आमा की प्यारी छोरी हो सहर्मा आमीलाई पढ़ना पठाणो लागदा आमाले बुबा संग कसरी जगडा गरेकी थिये बुबाले बने का थिये सहर्मा पुगे का केटिले उत्या का कैडा टीपरे एड़ चन मैले आमाका दात्मा डुगा लागना दीन होन्चा वला ता बियेने गरनु परे पनी आफु बंदा सब्वे कुराले सिनेर केटो पो उनु पर चता उम्पेर पड़ाई जात के नमेलने बेरोजगार संग बियेने तक सरी गरना देलान रहा बियेने गरनु पर सर बिये वने को जिन्दगी बिताउने कुरापनी तवनी यसे पनी वह आफु बंदा तीन बर्शा कांचो रहिछ उसको प्रेम अंदो बाय बंदा इमा मोले पनी आखा बंदा गरने रहा तावाई का थे उसको आखा अनुहार ना कान हुमाल्य जयर रगड दे आयर एथाइस्तान मा बसियो तो ब्ला समा मन् थख्अ को स्जिंग जुर पलाया हाइा allora अचन में चेवर चण भाबख उक पायओ फेरी पन देले इन्दगा है नरहातारड पसिताए उस डाम्हार का एन्दगैवल ने शोची रही। चती नजीके को समझे पनी, यो मन बित्र को कुराचे कसे लिए देखना न सकने भायरे येती सजीलो भायक होला तर अईले समक्के सुधिप, यही बसी रहद होला ता आफनो मान चेका आच्छोन पनी कती गारो आफनो बंदय में छोय आलनू चलाय आलनू पर चता यो थोकपा चे खानू पर दे न, शेलायर कस्तो बाईशागे वास्ताम में तियो देरिने शेलाय सके को थेओ इंदीराला ते खाएरा बसन बंदा पनी कती बया कोठा पोगन जस्तो बाईशागे को थेओ वताई खानु परने बंदाई एक त्यांद्रो मुखमा आले र एक्छेन जेबरोले खेलार निलियो इन दिराको खाने मन मरी शकेको थियो चीसु बई सक्यो मता खानना उसले टारी ते तेकेमा उठे रहे हिन्ना पनी गारो बसीरान पनी असजीरो बैरे को थियो उसले पर पर बसे का मानी चले पनी आफी ते रहे हिर्य जे लागना ठाली सक्यो थियो तो पनी खायर जानू मचाई गए दीदिले खोजना थाली सक्यो ला बसे को ठावबाट जुरुक का उठी अलमलना परेक्षिन टोलायर उपनी उठताई बोल्यो वस्मपणी खानना युची सुतुक्पा पीजा खानना पाईये न फेरी कुने दिन खाननु परशाई ते उपनी खाउनला एक दिन तेसको मन राखना भायपनी बनी दी उसले काउंटर मा पईशा तिरेर निसके दुबै बाईर शड़क मा गाड़ी, मोटरसाइकल, मानिस बाईर को संचारे बेगले थियो बर्कर को उनेर को एकान तमा भावग पायको मनेक के चिन मा सहर माय बाई शके को थियो अपचारीक मुस्कान चाड़ दै इंदी राले बीदा मागी बाटा बन फेरी मोन भायो सुधिपले किये बनना खजी को थियो बननाई साके न बाटो चोटीने गल्ली समस्वा संगय आउदा पनी उकुने नकुने तरिकाले इंदी राको शरीर को कुने भाग मा अपना कुमले छोना खजी रायको बाहन पार थियो दोई-दोई कुरियत को दोरी मेट न खजते हो इंदी रा दोरी बढ़ा न खजते ही बाटो को किनार में पोगी साके गयों थियो उसको एक चिन अगी दोर वायको मान फेरी लूलो वाय साके को थियो चोशन थाली सके कि थी बास्ता में कसले उसलायती देरे माया गरी रायको थियो कियमा कमी थियो रोओ रूपमा उमेरमा भाभुगतामा एक पल्ट पुलुक का फर्केर उसको अनुहार हैरी कती निर्दोस थियो थियो हलक का बार हलाले को साक जाई माया उरकेर आयोएक के छिल्मा निकरतामे प्रगाडता सुशप्तिमे बिशालता मौनतामे संबाद उमुकले बोलदे न थियो अंतर मनले ने बोलदा थियो एरनु परदे न थियो चर्मचक्चुले अंतर रिदेली हरी रान थियो आतले चुनो परदे न थियो, पबन 100 ले स्पर्शा ग़राय दिन थियो, नहर एपनी दर्शी राने, न बोल एपनी कुडा बही राने, नह शोै पनी समाई राने, न दी एपनी पई रहे जस्तो, आखाचिमली एपनी देखी राने, कस्तो कस्तो भाबक ता प्रभाहीत पही अर्दे चेतनाली पनी कामगरी रायको इस्तिती प्रेम को चर्मोत कर्श भनेके यहीत वला चरीर मा रगत बगे जाई प्रस्न अरू निरंतर आई राये किरंडर निशान संग अहिली रादा पनी इस्ते इस्ते भावरा तरंग मा तरंगीत भाई रांथियो मन अजपनी उस्ते पायो अद्रिस्से रुपमा शोची आखिर माया को मुलफोटनी मुहानत योटे राये चा सबाई का लागी अब कोईले बेटने ता लिडदा हिडदा उबियर बोलेको तियो सुधिप उसका आखामा चंचलता थियो बने इंदिराका आखामा सितलता निरुत्तर थियो खोई? चोट उत्तर में रोकी शुधिप आफें बोलियो चुट्टियर अरको बेटको कल्पना गर्णपनी कत्ती गारो ओठ वजायो पंकेटा फिजार खुल्ला आकास मा उड़न मन्छव टोलेको गागरी बाट पोख्यको पानी शरी आशुमा टेकते ही इंडेको परिबार को जीबनला सहरा दिनुछ आमाको निदन पची अस्तप्यस्त परिबार ला उकेरा लाऊनुछ इस सब्बे कुरा तपाइके आखामा देखी रहे चुछ उसलाई मैदालको काड़ा गारी मा नांगा खोटाली टेके जस्तपारी रायको थे शुदीबले मैले तो आपना कुरा स्वनाई सके आशामा सहय आत्राको तपाइबटा कुने प्रतिक्रिया भाद छे न आयले मा जाऊं इंदेरा गरजाना अतारी हुन्छ चुटीने मन नहोदा नहोदे पनी उहुन्छा बना बाद देपायो इंदेरा को दिमाग मा यागुता का फूल जाई शुदीब का कुरे आरुचल बलाय रायका थे उसले कल्पने नगरे को कुरा गर्यो हाथ चाप पसमाते रा मन बंदा कोमल रा नरम महसुस करी उसका हाथ नचुटुन जाई लागी रायका तीया आतलाय चीनोले का आठे को फलाम को रड जाई चट्ट दोई टोकरा पार दियो संकुसले वोके न खोजे का सकस्पुन आखाली यार गई को गई वायू यार नही नसकी फरके रा मुटी खोले रा बतासलाय मुक्ती दिये जाए आठे को तेही उब्या की इंदी रा काहा खाले पच्छाई राये मा को बाहार रोके राया निजी विद्यालाय मा सिक्षिका करूप मा काम गरना थाली इंदी राय दिदीले बने अंग्रे जी श्कुल मा पढ़ावने आठे गरी नाओ गेटे देखे अंग्रे जी बोलनु इसले पनि बीदेशी केटी अरशंगा कैई चमए काम नागरी के बहे शाहस करने पर धी की थी ना ळे बयाला वेला सशी को कुराय आधाउं थियो उप पढ़ाय को कुराय आउने वित्तिके सद योटे कुरा दोराय रान थी जात्ती पढ़े पनि आमीले गरने मने को तेही मेरे दीदेले पनी तेही गर्षी, ठुला ओफिस को जागीर खानाता, आमरे ड्याडी जस्त ठुला नहीं पर उनु पर्षादा, फई, मेरे ममी लेता पड़ेर पनी क्या काम गरी छिन्ना, उसको समझेना बाक लिन थियो, सची अली क्ये गर देहोली, कहा होली, शुटी का दि इर्दोस बच्चा जासते लाग थी, किये बोलना उन्च, किये उन्च, केई बनी था पाउंदी लाथी, स्कूल मा काम करेको बर्षा दिन पुगी सके को थियो, अरूंडर इंदीरा का कप्चा को ठारू प्राय छेव छो में पर थे, उँ भंदाली का ते बड़ी उमेर खा उसका बाहा मारू, अचेल को घरजें चीतो अनरे, बच्चा अरला अरूंडले मायागरे को देखता, आफ पनी बच्चा प हुना पाया उन्थियो, जस्तो लाग थियो, उभित्र को कुमारी, मात्री बात सल्ले पनी हलक का बड़े राउं थियो, अरूंड को फरैक थ्वर् रम्रारी गुर्माईला हुने ही पाया का थिया न, बिस्तारी तेस अल्बम को चौत पानामा अरूंड को अनुवार करी-गरी टासी न खोजी रहको थियो, वो आखा चिमलेर टाव को अल्लाउं थि, अनि बिस्तारी उसको परिला मुनी अरूंड का निर्दोस आखारू चल जसको ओरी परी कीरा कुम चन रा भुईमा राक्षेको बट्टुका को पानी मा खसी रांचन, कि मा आफे बत्ती बनेर कीरा को ताती गुमाई रायकेचु, कि मा मौसुली हुन, जत्ती पनी कीराला लाम जिब्र फैलार आर आक्रमण गरी आलने, उफ, किन तिन अरू मेरे उ किन खुमचें चन मेरा पत्र दालारू, क्रक्चा कोठामा बच्चार को ज्याओ ज्याओ को आवाज रा उसको मनो भावना, कावरो को फूल जाई, सिलोटों मा एके ठाउपी सी राये, सोची राये, और उनले सिलाम को छोपाली रायो, वेरो प्रेमपनी कापरो जाई, कोप कोठातीर लागे, और उनले गोजी बाटा रुमाल जेके रा, पानी मा भीजाई इंधिराको निधार मा पट्टी राकी विस्तारे थी चीरायो, सिटामल पनी आफने हातले मुख माहली दियो, रा पानी को गोड को पियाई दियो, आखा खोलना नसक्ने गरी, टाउको करचू, एरो शरीर कामी रायको छा, तप में कक्षामा बच्चा आरको ख्याल गर्दे करनो वाला, यो रुमाल पनी लियरे जानो वाला, मला पट्टी जरूरी छाईना, निका उदै गरेको अभिनाय करना खोजी, बीधा पची प्रिंचिपल ले बाने, गार वायवने बोल मेरो पनी उतेती राओ, मा ड्रप गर दी आलचो नी, अरुले बिस्तारे बाने, बाय की स्टार्ट गरेरा बने, बसनो सही सजीलो गरी, उचको सुमधूर आवाज पहलो दिन बेड़दा को जसते थियो, आज पनी, पहलो दिन कुर्शी बाटा उठेरा स्वागत करेको मेरो को, केटे को छेवो ना पाय पची, उसलिए पहलो पल्ट निसान को मोटर साइकल पचाडी बसे को रतेस पची को अबस्ताले समझी, मनमा अरके खाले ड़र जाट्टा पलायर आयरो तुरूंते आर आयो, और उनले त्यान भी थोलते बोलायो, मैले क्या भाने सुननू तरसे जहीं बायर बोली, वो नी, मता बेवो से उन्चों जहीं बाय की थे, टाव को दुखाई को इस तो पिडाता सौत्रूलाय पने नावस अत्रिप्ती मैले बाचन करदा गरदै दोसों श्रिंखला मां 124 प्रिष्ट मां रोकिको थे, इसको अगाडिको श्रिंखला सुनाऊ छू, यो पुस्तक पैरवी बोक आउसले बजार मले आयको छ, दुई थोपा आशू र खीर दुएठा पुस्तक लेखी सकनू बाय की, मन पैलो पल्ट निसान को मोटर साइकल पचाडी बसे को रते स्पच्छी का अवस्ताला समझी, मनमा अरके खाले डर जट्टा पलायरा आयो तुरूनते हरायो, और उनले त्यान भी थोलते बोलायो, मैले क्ये बाने सुन्द भाय न, तरस्चे जे बार बोली, ओनी मत ब्योसे उन्चुजे बाय की थे, टाव को दुखाई को इस्तो पिड़ाता सुत्रूला परे न अस, येके गार वायो है, फेरी कुरा को ट्टी आयो, स्ट्रेस लियो उने टाव को दुख स, जो तावन भाको चाही न, विस्तारी पची फर्केर बार्यो, कले कहीं सिटा मोले बेटी कले काई थाई न पाई, अस, ये दुखी सकेको उन्छा, बेरताई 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 न, गर्मी ले अल्ला ले दुख सकेले काई, विस्तारी बोली मन मने दोहराय जस्तो गरेर, सामान्ने कुरा गर्दा करते उन्हेरू अंतिम गंतावे मा पुगी सकेका थे, अलिक तॉल पाई रोकी, दिना अन्रोद करी, बाईक बाटा ओर निदाई, गर्दा जे नहोस बन्ले सोची राइकी थी, तेई बाईको थियो, करुणा आले जयल बाटे देखी सकेकी थी, कोठामा छिर्दा छिर्दे बने पने आली, आजकल तो गर्मे पूच छोड़े दिन थाले शन टाउको दुखाई को पिड़ा संगाई, कामले थाकेर लखतरान बार आयकी उक्या न बने खाट मा पल्टी, करुणा सोद्दे थी, क्वथा क्वथा गुमाउनों पने लाग्यों की, ये भगबान तेरो मन पनी दिक कमान्दे बने इंदिराले, मेरो टाउको दुखे को स, एक सिन्चान्ताई, करुणा तेर सां आखा पारदे अजे थाप्ते थी, बाइक माउनों की दै क्वथा क्वथा पुगेर क्ये के खाको, और टाउको न दुखे क्ये दुख्या तानी, कस्चारी सम्झाउत न लाएम, अजजई सक्ये को साहिनास को संका गरने बानी, मलीन सो पचारी हातलागार उब्बी रहकी करूनाले, आफना हातलागाडी तेरस्याउंदे बोली, यह, यहां युटाले चिठीले आर छोड़े को समास्टर न लाए, आखा न खोली बिस्तारी समातीर नेक के बेरतेत्ते के डलकी रही, मनमने सोची रहकी पनी थी, कसले की लेक वल आयो, जुरुको उठेरा बसीरा फेरे अरको पटी फरकेरा डलकी, चिठीमा आखा दवडाउनु पंदा पईले एक पल्टा दीदी ती रहेरी, दीदी आफने शुर मा थी, बलेक येको थियो, इंदी राजी नमस्कार, मता जाज सकेरा गाउमें फरकें, याता बुबा पन येकले उनुगो, दीदीको पनी अरको गाउमा स्वरु आवायो, मा पनी बुबाले पडाउनु इस्कूल में पडाउनु थालेको छु, चाहर पनी कारफणा आउनु शकेको छाईन, मा आमरो सल्ला आनुशार ने बसी राएको छु, सबे तयारी गर देपनी छु, तपा आ पराई सेक्षियाले उजालेको उधारनी ये कारवने छो, आमरो प्रयास जारी रहने छो, अनि पीपल को पात्मा, I am missing you badly, love you, hope to see you soon लेखर दोईटा मूटको चित्र को अरियेगो थियो, इंदी राको लागियो चिट्टी अकल पनी या थियो, उसले येती हत्समक समंध पर्द होता, चिट्टी पड़ी सगधा उसको मुख में न अटावने ठूलो सासको मुश्लो बाई रियो, अलि अरी ठीक होदे गरेको टावको फेरी उसते बारे रनकियो, समझी समझी आचरी लागी राएको थियो, कती डूक का उसले, आफने खाता को पोईसाज हैं समझी परित शानी, यहुको पानीमा पोडिये जें बायो, रिस, प्लाज, डर, सब येक केठ होमा गाटो परेरा आयो, दिदिले एक पटक बोलाउंदा पनी उभाद खाना उठी न, टावको उठे न, बोकोर अनिदो में रात बीतियो, बली पल्टा काम जोलके उन जल्चम मामा पनी खोट्टा तंग्रिये न, चलनी बीच मा दुखी रहेको थियो, आखा अज्जाई खली न मालेका थिये न, लू आई जाही बात खाना, इजो देखी बोकाई छ, आज जानो पर्देन मास्ट नेले, करुणा आको रवा फिलो बेंगे सेल आयेको थिये न, शन्चो बाय जानन, इंदिराले बिस्तारे बनी, करुणा कड की, इजो देखी बड़ी कडा हो देए थि, मैले बनी रहेको चुछ, अन्ने एक जारपातर को संगर छोड़ बनेर, तो मन्दा मली ने देरे जानने की चुजाई कर्चेशनी, टाव को तो दुखना ने बनी, आफे डोरी ल आमपठी डाड़ फरकारा बसे के इंदिराले अरुनले आफनो डेरातिर आई रहेको देखी, उब्यर हे पोल्यो, तपे आज जान सखना उनना अला, ताई पनी स्वधना आयको, प्रिंचेपले बिदा दिये के चन, राम रदी आराम गरना वला, तेरे गारो भायको थियो नेके वामीटिंग बनी भायको थियो, अस्पताल जाओं बन्दा पनी माननु भायको थियो, मा प्रिंचिपले ख़बर दिन छो, करुना ले संका का आखाले इंदिराले हेरी, वामीटिंग भायको सुन्दा, कत यसले काम ही ते बिगारी ना, तपाई कोनी वायको, करुना जबाफ दियो, मा दिदी, करुना ले जवाफ दी, मा ले जो निके सिरियस होनो भायको श्कुल मा, करुना चुप लागी राई, अरुन बोलदाय भोलदाय हेरे, करुना सोची राई की थी, खुब जानने डाक्टर बाईटो पल चा कांसेट, मा बोज दिन और अरको नाटक बली पलटे स्कुल मा, अरुन ले बने हो, मता तपैना पीक अप करना आई रहे को थी हैं, तपैना हिंडी सकन बाईचा, किना दुखा पाई राखनो परे रहा, मलाई बोस में बानी परिशा के कुछा, एक दिन बाईक को आभा खार के करनो, अस्तिका दिन को पीड़ा सब बिर्शेरा मंदमुस्कार का साथ उसलिवानी, साथी चाहिनी मने के दुखा का बेलाता हो, तपैना बोस में जानुस ना संचो हो दा, बीरामी उदा मात्रा पीर लागया हो, मला क्या दुख हरता पैना लिन जाना जाना, मले बोक नो पर ने वही ना क्यारे, वो अईले पन गंभीर ने थियो, मिरो लागी चिंताली दीनो बैकमा दन्यबाद, आफना काम मा लागे सबै, उद्दीन रूबीती राय थे, और उन्न मुखले क्या ना बने पनी ब्या भाहर मा अत्तें जिम्यदार साथी जस्तो बार प्रस्तोत उन थियो, उसको यो प्रस्तोती इंदी अरको अत्ते रिक्त भाहरी जस्तो लागी राय को थियो, वो आफने वित्र अंडियोल मा थियो, उसलाए किन कुने पनी पूरुष देखना साथे कुने न कुने रूपमा मन परी रांच, वो किन कसे प्रती निष्चित धारना बनावन सकती न, यो पूरुष जाती साब जस्तो बर सुलुनु पसी राय चा, वो बाटो बनाए दिय देचे, आफैं संगा का इप्रस्ण अवरले गेरिये की उ, आफैं वित्र हराओंदी गई रहे की थी, और द बासिक परिक्ष्याओन लागे को थियो, सबैलाई आफनो काम को बाड़ फाडवायो, सदे प्रिंची कल्फा आमा आयका थिया वलान, देखे जए आफनो बाड़ लागी रही, ताइपनी मन मने सोची रही कि थी, उसले च्यो मेले आरे बाइक रोक नेछ, चाड़न उस पछाड़ी बनने चा, तर उचाड़न भानने चाइन, उसले धेरे अन्रोद गरने चार, मन न बाइपनी उसको मन राकी दिन न मने, उसको कूम मा दोर हाथ ले समातेर एक पाखे बाइबसने चा, अरुना ले जयालबाटा देखना सक्षे तार उच वास्ता गरने चाई न, तर निके बेर इरदा पनी उसको अन्हमान मिले न, नजानी तो पाराले पछाड़ी फरके रह अरुन ले चर्चे गरे न, तीन-चार दिन समा लगातार उसलाई अरुन को ब्रह्म परी रायो, स्कुल मा सोधन पनी मुख लागे न, पांचो दिन उसले सोधी, आज पिन देख्यो बाटो शेक्षू, के उन चार उसके पछाड़ी बसेर जावलाने स्कुल को गेट समा, ठ अरुन ले मुख का पारे रायो, स्कुल मा उसले सोधी, के इदिन देखी तपायलाई आई, आमरो टोल माट निचके को देखी राये चो, के अचल तपाय पनी तेते बसन लागनो बायको होरा, अरुनले मुख कांस्ते बान्यो, ओ, मरी बर्खारे तेते तेते तेरे कोठा ल अरुन ले पतायो, तर इंदीरा बनी अनोटो प्रस्णाले गेरी न थाली, के पर्खी रायको एचली, आमरो छिमेके उना किन मन लागेको, फ्रोदेको प्रस्णाको सिधे जबाव किन न दियेको, एक दिन प्रिंचिप अले बनी, और उन जीपनी, आमरे गर माढ़ माढ़ मानची असाद्धे बलादमी लागशन, बल्लप बुजी उ कहां बसतो रायचा बनने, मनमा एक किसिम को खुशी जसतो पनी जोलुक का बायर हराया आले, मानची राम राशन पनी कीन बाने राननो परेको अला, मले थाचाने उनी कोसतो सांगाले र, मनमाने सोची, जवस अलता बड़ी रायको थियो, बोली पल्ट देखे उसलाई, अरुन अलिक बेगले जस्तो लागन थाले, उमा थी बायको अन्योल को अन्ते बायको थियो, तर चाड़े बिहे गर्दे चा बनने को राले, मन धमिले को अन बावन थाले, अरुन रको बिहे भारे प्रिंचीपल बायको अरु कोशे संग शोधने कुरा थियो, तर प्रिंचीपल आपनी किना पो शोधने राफेरी, खोक्षया मा पश्ता निस्केंदा बाटों में जब अरुन बेटें थियो, आखा जुद्धा फिस्स आांस थियो, तसलि मनमा बिरक्ती आय जस्तो लागन थाले को थियो, बेकार को तनाव मा दिन पितन थाले उसका, बेला बेला आफें संग नराम्र गरी रिसूठे राऊं थियो, किना उसको मन सीमल को बुआ जाई बिना धार जथा वाले ते ते उडी रांच, जो आखा आगी आऊंच, तेहीं गर टांसींच, मन बाट आजे पनी राम्रेरी हरा बाई सके का चाहिनान किरंडर निशान अरू, जो दिप्रेत बिहें के प्रस्ताप राखेर गई सके कुछ, उसले चानेको बने पनी के चानेको, आफें अंडियोल मा थी, फेरी, और कोकुने एक दिन प्रेंचिपल ले तेस्ते एकांत पारे रवाने, तपैसंग एवटा खेरनुपनी के ने थीर, तेसेली हुँचा निता बने रचुटी, अंतीम कोक्षिया, अरूनलाई अनलागार प्रिंचिपली इंदीरा लाई, आफना मोटर साइकल को पचाली राखेर हिंडे करतीर, बाटो भरी इंदीरा वित्रानेक प्रस्नार जग्या सारू, पानी का फ आजा को सत्कार असजीलो लागे को थी उसलाई, बसे के ठावबाटा सररर आखा गुमार एहससा ही सोची, अरून पन यहीं बस्चन मन थे, उसको कोठा को था, कोस्तो अलाई, फ्रिंचिपल उसला मेडम को जिम्मा लागार आफना कोठा मा पचे, एक्चे निता उत्ता का क को रागारेर मेडम उठते बोलीन, चिया खावाई, उत्तर न परके उनी हिली साकेगी थे, उसलाई आजा यहा किन बोलाईएको वा निकुराले नाई, खाई राएको थियो, कैई बेर मैं ट्रे मा तिनकप चिया बोकेर बैठक मा पसिन, ल्वांग सुक मेल को मीठो बासना बाएरेको थियो, चिया को बाफ मान, सोफा अगारीको गोलो टेबल मा लगर बिशायन उनली, चिया को ट्रीर, छोगो और को सोफामा बसी नाफो बनी, निक के आकर सक्तियो बोहिमा उच्छाय को गलाईचा, डोका खुले राएको बाएरे बाठ देखिने और को कोठामा फ कि चेको गाउन रा फूर्केटो पिलाको ठूलो तस्पीर थियो, कसको हो टारा बाट प्रस्ट सेनी ना, साइत्यकार अरुका के तस्पीर अरुपनी थिये, एकायक मेडम लेशो दिन, कोठा यरने, उओ अलमाल न परी, उसला किने यरनु थियो रो कोठा, उस किने यरनु कोठा, आउनो न यरनू, पहले पल्ट पाउन या रे आउनो प्राखेश, आमी कम्ति मा, कस्तोमा बस्ट अगार आया सों त्योपनी ता यरनू, मौँ पहला पनी आया के उनी, कहले पनी अस्ता आग रागड येको थिया नू, हाज ये को लागी ओला यो प्रस्णा, आही र यो चाहिए अरुण सर्कोर। आमीलाई भाड़ा लगाउनों तो मन थिया ना तर चाड़े बिये गर्णुपनी भायकाले जस्चरीपनी दिनों मने रहत्ते ने गरिपची वाला दिया कुछ। पहला तो मानेस कुछत वलान मने लागे कुछ। तर बस्ते जान्दा सर्ल लागे। नजानी तो पाराली उनी और उनको तारिफ परी रहके थिन। कुछत लागे कोठा। दोर आउंदे शोफामाल यार बसाउंदे लोगने लाग कराएं। आउनुनी अजूर चिया सेलाई सग्य। प्रिंचिपल हात्मोक्तो यार फ्रेस बार निसके। शोफामाल बसते बने। लुख हाऊं। पहला आफ हैंले शुरुप पारे। किना किना इंदे राले सबी कुरा रहसे जस्तो लागी राएको थियो। क्या कुरा बोता पत्नी तिरे रेरा उनले सोदे। चाहिना वन्दे टाव का अल्लाइन। एक्षिन चुपचा आप सबीरे चिया शुरुप शुरुप पारी राये। विस्तारे कुरु निकालते बोले प्रिंचिपल। क्य कुरा बने नि इंदी राजी। तपाइं हुर्की के आमरे चेरियो नुँँछ। प्रमेस मेरे साथियो नुँँछ। तपाइं का हमी बनी मायती नहीं। यसे पनी प्वर्देश मा सबई सबे का आफंत नभई बास न सकी देन। उनको भूमीका जती लंबीदे जादे थियो उती उसला अफ्ठेरो लागी राएको थियो। मेडम उठेर बार्दाली समप पुगेर फर्कांदे बोलीन। खई आज अरुण सरले कीन डिलो गरनुवाय। ज़ास्च इंधिरा को मनमा कैई संका पलार आयो। तेस्च पित्रकते लुग लुग पायो। आया आलनोंच, हमी कुरा गर्दे गराऊ। प्रिंचिपल ले सामान्नी तरिकाली इंधिरा तीर सीधे एरेर बने। खासमा आजा आमीले तपाइल आउटा सल्ला गरना या बोल समय देखिए अध्यान गरेरा मन पुराऊनु भाय कुराया। तर वहा आफेले कैई बन्या आट करना न सकेरा आमीले यो जिम्बा लागाऊनु भाय कुछा। वहा तपाइल संग बीहे करना चाहनु छा। यसमा तपाइले को के बिचारूना सक्षा। अईरी निर्डए द यसता कुराक निर्डए त अभी भावाल करने गरने हो तर तपाइको बिचार न अबोजी सिधे कुराल एर जानु पनी तर आम्रा हो दे ना निया नता। याई त बोलू नही थियो तर क्ये बनने उसको दिमाग मा आउने सके ना। मन मने मन पर आयके मांचे का तरफ बाट आयको यती रामरा प्रस्ताव ला उन्ना बनि उकसरी सक थिर्थ आण। तर यो यती शाजिलोकुड़ा पनी थिया ना। विस्तारे बनी खौ camping मा कसरी बननू यस्तो कराम अले आजसमा सोच चेके थिया न। apprise का अए इकी छोटी आयको क यतृत प्रस्ताव काला हो तर यहा पुरुसले चायमा तुरंते बिये गारन सक्षन, छोडना पनी सक्षन, तर आमी मैलाला तेस्तो सुभेदा पनी छएन, सजीलु पनी छएन. बेडम को कुराले उसलाई निके सजीलु बनायो, पिस्तारे बनी, मत क्ये बनूर, कर्मा क्ये बन्चान, प्रिंचिपले बनी, तपे माट यत्तिन आयो आमीले चायको, अब बांकी कुरे आमी गर समायता, उसले मुंचा मा टाव को अल्लाई, टाव को संगे उसको मूटु पन अब जानु परसे बने उठना खोजदी करता जट्र अरुण देखियो डोकामा, उसला देखी सकता जिव जुरूंग बारा आयो, बसे को ठाव बाट उठनाई पो नसके ने पो ओकी जस्तो बायो, अरुण ले पनी जस्के जस्तो करियो, नाटक गर्शा बने लागे र मन मन आसी, जाना बने र उठी, लो मा उनी वित्तिक जाना लागनो भाय को, एक चिंत बसलो ना, मेडम लेने बानिन, अब जानु, अध्यार उना लागे कुछ, अब माला नरोको, प्रिंचिपल ले थापे, अरुन क्यी बोले ना, उने ले ने थापे, बरु अरुन सरले अडिक पर चोक सम्मा पुरियार आउन वला, यो अध्यार सांज मा एकले न बठाउं, अरुन न बोली जाना तयार बायो, उस सबेले नमस्कार गरे र लजाय कोर, असजीलो अनुबबब गर्दे इन तयार बाय, अरुन पची-पची लागयो, नेकि पर सम्मान का लागे माले आफ पर कियो, स्कुल जाना पनी लाज लागयो इन दिरालाय, नसा लागये जें खोटा लर बरिये, कि रंडर निसान का अनुहारे स्म्रतिमा उदाउं दे बिलाउं दे जाना थाले, शुले कुछी टी पनी कर्रामे कच्या कुछक बरत हनके को थियो, मन मा हर सर अर डर संग संग कई हुर कीदे गाये, किने एत्ति हतार पाको अलाई मलाई, यो काम अरुको आत्मा छाड़ने पाउडर कुडा पनी तो है न, मेरु जिबन को निड़े गाने छोतनता मला भाय कोस लाईचा, दोदार होंचा मन, मेरु परिपको निड़ेले साई छनोड भाय रहे कोता छा, उसले उंचा बंदे में त्यो काम सजीलो पनी थिया न, कर्मा उ तिस तो कुरला न आफे कहा सकती रहा, समय को अंतराल संगई किरणर निशान सदे का लागी टाड़िये पनी, उसको मन बाट सुधी बाटी सके को थिया न, बीहेने गरने गरी माया लागे को न भाय पनी, उ उबीत्र तेसले गहीरो आसन जमाई रहे को थियो, एक तरफी रूप मा उसले अफना निल्ड़ाई सुनाय पनी, तेसले उसले उती मौतो दिया आले कि थिया न, इसे पनी मन ले वन थियो, गाउं को दुखा बाट वाक का बार सहर पसे कि, कि अभा फेरी तेसकी स्वासनी बार गाउं में जानु, और उबीत्र परपर्द बार उधाउना लागे को थियो, अरूंड, उते बाट प्रस्ताव आई सके पाची, अना कानी गरना मन न भाय पनी, परिबार समत्यों कुरा पुर्याउना सोजिलो थिया न, पहले ता करून आले न एक कूरो बोहिमा खसन दिनना, दोई बसंत, यह उटे इस्कूल में संगय बिताई सके काले, उसका निके बानी पेन थावाई सके को थियो, सोच थी, बिये गरने ब्याला पनी तो भाय के ओ, पड़ाई पनी एक प्रकार ले एक छेव लागी सके कैई सा, मेनत गरेर आयोक पास करना सके, सरकारी नो पड़ने मन बाय, बिये पसी पनी तो पड़ना सकीन छा, प्रिंचेपल ले में बहने का थिये, कराईसी बातावन पनी ठीकाई छा, परिबार रामरे इचा, बिये गरेर पनी गाउमा बसनु पर दैल, तपै अरु दुबै जना नो करी में उनुन छ, आफुले ने न नसोड काम गर्दा केई सोबाबता था भाय के पनी वाला, बाकी कुराता संगे बसते जान्दा बिस्तारी मिल्दी जाने कुराउन, मनलाई आफी फाकाउंदे थी, काटफाणोगो को बसाईर महंगाई, के था, बोली फेरी गाउने पुगनु पर ने ओकी, सो अर्मी बसन पायता म कारू कत्ती आवलान कती, कंप्यूटर सीक ना सकीन च, बिये को सर्टिफिकेट हाथ मा च, सिलाई बुनाई को तालिम पनी लिये के श, कैई नभाय तेही काम गर्देर पनी खाना सकीन च, स्रम लाई सम्मान गर्नु पर च, टेशिंको पनी अनुबाब भाईगो, मनमा कुरा खेल्दा खेल्दा ही स्कूल आई पुगियो, स्कूल को गेट देखी नहीं, आँखाले अरून लाई खोजी रहे का थी, जोला बिशान ना पाउंदाई प्रार्थ ना स्चुरूबायो, सदेही जशो सबे जाना ग्राउंड को च, सदेही आपना नजेके उभीने अरून प सदेही नजीक नजीक आउना कोर्णी मान्ची आज पर पर बाई रहे को थी, बेकार को तना अप थपे न पुगिल को थी, बेला बेला मनले वान थी, मला केर, यो कुरा मरी शुरू गरी की पनी ताई ना, कि इदिन उसले अजे प्रतेक्षा गरी, आफुले कुरा गर्णू वित्र विस्तारी अहम्र गुर कें बढ़ दे कायो, सोची, अब तेसले सोधे पनी हुँदे ने बननी छू, कालो गाय गुर आउँछा, तर दुसरो अप्ताको पईलो दिनने अरुनले एकांत पारे रवानियो, कर्मा कुरा गरी शकी, मेरो रोजाईलाई उनिरको बननू क पर सिदाजु काटफणा आउदे नूँछ, सरसला आगर नूँछ, टीप चीना पनी एरावन जाने बन्दे नूँछ, तपा एको न्वारन को नाम सोद्दे नूँछ, टीप चाकी चाहिने याँँछ, आपना कुरा गरी रयो अरूडले, उसको कुरा सुन्दा सुन्दा बित्र बित्र रिशूट दे आयो, आफ्फुर आफन परिभारसंग, एक पल्ट पनी सामाने सलाहन नगरी एक चोठी कीने चाहियो कोनी चीना, के बिये गरी निर्ड़े जारे पनी केटा पक्षले मात्र गर्दा बई आलच, केटी पक्षले चे उनरको लागी सुविधा ज केटा यारू बाट बाटे बेटियालान की वनेर, मैली टीप चीना, गोजी में बोकरे इननु पर ने, मैली अस्तिने कुरा रोके की वोई, कुरा सकी की वोई ने, मेर अभी भाबाक संग पहला कुडा गर्नू वनेर, वो अरुन को जबाफन पर्खी फटा-फट नड़ी कक कक्षे कोठा दीर, अरुन अलमलला परे रा, एक छिन्ते ही उभी रायो, आनी फिरी पची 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 गायो, इन दीरा कक्षे कोठामा पस्णु अगी ने बेटे रा भने, सवार ले समय जानकारी गराउनु ने वायको वला बने थियो मलाईत, मत कुरा सक्येको समझे उठ मा, सजायर चुटिये, हिजो सम्मा, अरुनले वास्ता नगरेको मा, भायको पीर रा छट पटिये, अब अरकोती रा मोडियेको थियो, खुची वकी ड़ारो चुट्याउने नसकताई, उप कोठामा पुगी, बोग तिर्खा निद्रा चबाई, हरन बैसके कि इन दीरा आफने मन को आगमा हुरुरु बलन थाले कि थी, योकुरा हुए आफने मुखलेता कसी गर्दपनी बाइरे लेवना समर्था थी, मन मने कामा ना गर्थी, आफो सरीक उनुन परी, आफोला पटक्के थायना बाय जस्तो गरी, अरुनले नहीं सब्बे योकुरा सटक्के मिला अर्थी आफने मुखलेता कि प्रिंचिपले सब्बे कुरा बिस्तार पुर्वक अर्थी आइछन रमेसलाई, उन्हेली करती रकुरा आइपनी लेपची एक दिन कोठा मा कुरा छोड़े, क्ये कुराओ, बियेगर नी बिचार आयके हुता, मान्ची राम्रेगरी बिचार य नी बियेको निड़े बनेको, तेरो आतारले मा बुझदाईचु, दाजुको युँ प्रस्णको जवाफती न उसला सारे सकस परेको थियो, तर अब उसले नै निड़े सुनावन न थियो, बनी मला यते ठीके लागे कुछ, अब तपह रुजिय बन्नुछ, तोला ठीक ला अब अरको पल्टा देखीको दस्वाइती गर बने रहुँ थियो, अमाले धेरे माया गरी नेस्पाली, दीदी बन्दा पहले बिये हुनों लागे कोमा मन पनी दुखाईन, ताइपनी बनिन, जसको पहले लगनाउसा उसे को बिये हुन्छ, इस तो कुरा आमेरे बने रहु अरे अरु धेरे पड़े रहा ग्यानी भारा उनला बेटना पहले का थिये, उनी बन्दिन, गाउमे बायका भाय, उइलेने बिये गर रहा तिन चारु रहा नानी बोकर माय ता आओ थिये वला, दस्वाइन शक्कियों लगत्ते उन्दे उन्देरु काटफण फर्किये, तर विए अस्पाली को यो फिरती सधा़को जस्तो थिये न, करूणा पनी पवनिपनी पहली की जस्ती जरकालोर कच-कची थिये न, इस धेरे बाहवक भायकती थिये शदनी कर्बाटा ने लिर्माउंदे इन्दे, उन्देरे रूदे निया का थिये, देरे आशुता इंदी र सिस आखेस तुली कि यस टक्त जानु कि जानु थकि थामी घर? वल्ट अरुन संग बेटनमान लागे को थियो, तर अनौट शंकोष ले उसका पाईलार खुमची राय का थियो, ब्येको कुरा छिनिये पची उसलाई अरुन को माया बेगले प्रिकारली लागना थाले को थियो, अब अरुन आफने संपती हो जस्तो लागी राय थियो, हने आ अरुन को मन्र गंभीर अन्भार बोकेर करुना पनी पची पची लागी अरुन को आग्रह मा, इंधिराली रोजी साधारान आफन आफन आइस्चित का कपडार गर गहना, अरुन दंग पर्यो इंधिराको छनोट मा, आफने सोचे को बंदा पहिं, कम मुल्ले मा सबे थोक ज जत्ती रिशाय पनी, जत्ती अकारी पनी केई न बनी खपी रहने र पठक न चुटी न ये उबास्तब मा, करुना की बहिनी बंदापनी साथी ने बढ़ी थी, उसको मन मा बीते का दिनारू एक एक गर्दी आई रहे का थी, आजा हेर्दा हेर्दे न पत्याउनी गरी, उत टारी ने लागे कि थी, फिलिम कई कथा को पात्र जस्तो बायरा, विभाको अगिले दिन बिहाने इंदीरा को डोका टक्टा का उना आई पोगियो सुधीप, बीए मा सहभागी उना आई का मान्ची कर भारी थी, अचाना को डोका मा सुधीपला देखता उसला क्या गर्नू इंदीराले सहजरुप में उसला बस आयरे चिया खायरा, अर्तिरा काकुरा सोधी, उन्हेर काकुरामा कसे लिए वास्ताबनी गरी रायका थी ना, करुणाले छोमा आयरा इंदीरा को कान मा कैई बानी, बाइर जाने सजीलो बाहना बेटे कमा वली कथी खुशी बानी बाई कल्ली मा फूगने बित्ते के सोधी, कीको तयारी होयो, सजीलो थे ना, इसको उत्तर दिना उसलाई, तर टार ने उपाया पने ता थे ना, नेके बेरसमा कैई न बली परा समा फूगे दुबई, लामो महुंता साइद सोधी बला सजीलो बाया वला, उसले फेरी सोधी, कोठ त्याउने कुरे थियाना, इंदीराले दोरार बने, साचे बनेको, मेरे बियेको तयारी हो सब बई, उफेरी बने आशी रायको थियो, उसको आहाशोले इंदीराले जनजन गारो पर्म धाले, तेसले कोसरी विश्वास दिलाउने बन्याप्ठार में पर्दे थे इन्दे थ साचे ने अनोठोर दुखी थियो इंदीराक अन्वार, जोलामा कैई खोजे जने गरेर बेटाई एवटा काडर देखाई, ठूलारा काला आखा बनार हेरी राव सुधिपले, एर्दा हेर देई, तिस अन्वार एकदमने अनोठोर माया लाग दोंदे गयो, पहीं तीर जोक अब फेरी उसंगे इस प्रकार बेटार कुडा गरना सके देना बनने मनमा आउना चाथ नमीटो बियोग ले हावाले हाने रागायो, सुधिप का अन्वार एके चोटी हर्यो, कालो, नीलो जस्तो बायो, इसले पत्यायको जस्तो थेना तर आत्याको देखियो, लेके बेर सम दुबेजाना बोलना सके नन, यो बिये को अन्ते निर्डाय उसेले करेके थी, और फेरी आफने निर्डाय आफेला भारी बायर आयो, सुधिपले थर-थर ओट कमा हो दे सोधियो, एती चाड़ो कसरी असुत बायो, मेरो पत्र कर जबाफ कीने न दियेको, बहीं तीर एरे परिस्तिती अस्ते भायो, आमी चोरी मांचे ले आफने निर्डाय आफे काहा गरना सक्साँ उरा, कि साच्चे बिये उनने बोता, उसले पत्त्यावना गाहर भाई लाइको थियो, थपयो, मेरे तो घर मा सबबेला बनी सक्को थियो, सबबे कूसी थियो, मेरो स्वेक्रिती उसले मन परे जासे तो वायो, उसले अब इस बारे में देरे कुरा गरनों को अर्थापनी थिया ना, कुरा चोट्यावन दे बनी, अब हामी चोट्यावन परचा, सुधिपला पच्छी पार्दे अगी बड़ी, उएक के ठाउँ बिये रा टुलाई राएको थियो, के अग पच्छी फर्केर बानी, माया लागे के छाँ बानी, बिये मा आउन वाई, उँ के इन बोलीकन फटा फटा अरको तीरा लागियो अत्रिप्ती, मायले 138 प्रिस्टमा 11 स्रिंखला बाचन गर्दा गर्दै रोके को थियें मन्जुबी मलीको अत्रिप्तीको अरको श्रिंखला 12 स्रिंखला ली राई पुगे को छुँ, अब सुनाऊचु 149 प्रिस्टमाट शुदीप्ला पच्छी पार्दी उँँ अगी बड़ियो, उँ एकके ठाउँ, उँ बेरे टोलाई रहको थियो क्याई अगी पुगेर पच्छी फर्केर वानी, मायलागे के छवनी बिये माउनवाई उँ क्याई नबोलीकन फटा फटा फट अरको तीरा लागियो शाजती रहोटा ठूलो प्लास्टिक को जोला, हातमा जुन्याउधी टुपलुक का आई पुगे सुधिप इन दीरा बांचा मा थी, उँ बांचा में पुगयो शराशर बांचा में आयको देखर उत तर्शी पनी आतमा जुन्डी रहेको प्लास्टिक को जोला दिन्दे भार्यों, हार दीक बदाई, जिवन सुखी बनुस बोली वियाने गाउंजान उपर ने बायकाले अरी ने आये मा बियेमा उपस्तित उनन नसकने भाये, माफ दिनो अला थरर कामे काहतले जोला समाती, बित्र कता कता बकानीर आयो, उसले एक्के चोटी उसंग बिते का खुरारला चिटु चिटु समझी आखार सायर आये तर आशु बग न दीना, तन्यबाद बनना पनी मुखपड़ा सब्दनिस्के न अनुठ बाभुकताले फेरी थी चेरले आयो, उसलाई यो पईलो उपभार थियो, बियेको लागी कस्चे ले दियेको, यो पनी तेस्तो मान चेले, जो सुहेम उसंगे बिये गरन चान थियो कोट हामा लगेर बस आउन खोजे तर उ बसनी मनस्थी दीमा थियाना करुणाले खाना खायर जाने आग्रह गरी, तर उ बसते नवसी केई बेर में निश्केर गया, इन्धी रालाई बित्र मन को सपना को कुनाई कुरुमाईलो जून स्वाट्टे अस्ताहे जस्तो, लट्टाई बाट चंगा चुड़ियेर बादलमा बिलाहे जस्तो, इन्धी रंग हेर्दा हेर्दे राय जस्तो, क्य जस्तो लागी रायो, आखालाई रूटा हत्कला वित्र निक्के बेर थोनी राखी, सुदीब संगय उसको मन को पाक्षणी डाले जस्तों अखा का डिलडील मा उबव्ये को आशु डिक्का भाएर जार्यो, छो माउब्ये की करुण नजी के गर विस्तारे चोदी, तो अस्ती को चेठी इसे को थियो, एस बल्टा कि न हो ढाटना मन लागे न, वहनी हो एसे ले ले लेखे को, अनी तेसको उत्तर किने न दिये कि ता, को सेरी दिनों तर्न्यवार हो, अनी की बहुत न्यवार भायर, बागे को भाय उने थिया न उसले ट्वालला परे रहा एक ओर हेरी रहे दिदी को अनुवार मा, केत्यो कुरा उसके दिदी ले भने की थी, केत्यो बोलने उसके दिदी करूना हो, करूना ले भाबुक हो दे भने, तो तो मला सदें चत्रू देख सेस, आपने साथी समझे की बाय, के मतला सगाहूने थे न इन्दिराले जिवनमा पहलो पट्ट दिदिला ज्यापप अंगालो आली। पांचामा दुबे अंगाला हमा बाद देरा रुई रहे निके बेर। सदैं जरको फर्कमात्र गरीराने दिदी वित्र तेस्तो मन पनी रहे छवाने थापायरा इन्दिरा जन्देरे भाभुक पई। तेस्पसित उसलाई सुधिपको जन्देरे माया लागेरा आयो। आमाले पशाली बाट बोले को सुने। आमा बंदे थिये न। अईना इन्ने थापाय देखिए उग आमा संगाय न। दिदी संगे सुते की थिये। आजाई त्यो अंतीम राद थियो करूना संगा सुतने। बोरी देखिए त्यो ठाउं अरुणती रा सर दे थियो। मन उकस मुकस रा छटपटी ले भरिये को थियो। बिये गर्ने निर्डे गर्नूर बिये घर्नू कत्ती फरक राये छा। उस्ची राय की थिय। अपना कत्ती साथ येरू ब्योली बर रूंदे बाट लागे को देखता कता कता मन मा रमाहिलू काउकोती लाग थियो। बित्थामा रोय काती निरू जस्तो सोच थिय। तर आज आज आपने जिव आपने वेन जस्तो बर धर्थराई रएको। ढराई रएको थिय। दुबहे दीदीवई रात भरी निदायान, कैई बात पनी मारे दन। एकर का कात मसक को कौसे का थिये। छटपटाई रएको। जखाए जस्तो बर भाईपनी सपना मा फुगे न। बिला बिला शेक्षेक आबाज मात प्रेम का रुमानी छेड़ अरू अब समाप्त भायका थिये। प्रेम का रुमानी छेड़ अरू अब समाप्त भायका थिये। अब करोना को भायका भायका थिये। उत्यों बिये मा तेरी खुशी थी। बिये उन्यों अगी नहीं लोगने को तारीफ वरी रहन थी। उसलाई तेती साने मा लोगने को रहरकीन लागे शावला। इंदी राज पनी बनन सकती नौव बर्स पची। उपने आज ललीता जसते ब्योली हो देती। जग्य बाटे बगाउंचु बनेर तरसावने किरण पनी मन को नजिके बाटची आउंदे थियो। जहीं जहीं नौ मती बाजा बजायर। राट भरी बाउन पड़ायर। आग आको औरी परी साथ फेर गुमायर। सिंदुर आल्चु वने निसान पनी दिमाग मा गुम्दे आयो। शुदीप काता जन हिजी बेरुका मात्र बागे का आशु आले थियो उसको समझनान। खुम्टो रशारी सपक का पारेर मिलाई दिलाई दिन। यानी नी चानी बनाई बनाय दियाको जूर मा थी, चिम्टेले गुम्टो अडाय दिल। यति खेर उसले शसीला कुब समझी। सानी वैपनी चिचिक का पारेर सारी लाउंथी रा उसलापनी केके बंदई देरे दिन समल लगाऊना सिकाई रही। स्वेंबर को ब्यलावाय। पानी राक्षे को कलस बोकेर और उनको औरी परी गेरो लगाई। निकाई मेनत करेर बनायको बत्तु जडान गरेको दूबर को माला पाई रही दी। यस पहला उसका हाथ नरामर गरी कामे का थिये। साथ चैने आजा उसलिए आपने जिन्दगी को सोतंत्रता और काको गलामा सियुरी रही के थी। बिभा को बिदी सक्षे को पत्ताई वाये ना। इन्दीरा को थार, गोत्र, किरिया, हाक, अधिकार, स्री संपती सबई औरुणती रसारे को थियो। उट जुन घर मा जन्मी की थी, जो तिया पनी, उसको आफना बन्नों केई थीया ना। आज पनी उसको आफनाई फरक पईचान बन्ने केई रहाये न। जहां उसको जिबन को एती लाम समय बीताई तयो अब उसको मायती वायको थियो। पर जुन घर उसले आजा समा देखे के चैना, तो उसको आफ न बायोरे। मायती पक्षेले टिका लगाई दक्षल्या दिदाई बिदागरी रायक छेंड असाध्दै असाहिया बायो उसले। आफ लाय समसान मा एकले छोड़ी राखेर रित्ता मलामी गरती रा फर्किया को जहीं देखी उसले। मायती हरुलाय। वो आफ जन्वे को घर को आगन बाट उईली उच्चा सेच्ची अध्यन गरन निश्कादाने बिदावाई सके की थी। तो बिदाई फिरी फर्किया जाना पाउने हक सुरक्षित रहने गरी को थी। तर अईले को बिदाई सदा सदा का लागी। सबय अधिकार रा सम्मंद रुबाट समेत को बिदाई थी। नारीली निर्भाक सुईकारनों परने यो बिदी उसकी आमाली सिर्जना गरी की थी। उनी पनी कुने बिला तेसरीने जो गहरको आगन मा आय की थी। जहां पालाई पालाउने रुदनीय अनुआरे रह सोची रही। आफलाई संचार देखाऊने आमाको काकरेत्यायर और काकी आमाको सेवागरना खुसी मन पारेर रह जानू परने। बिचरी इ आमा जसले जन्माईन, हुरकाईन, ठोली पारेन। आज पराईका हात्म स्वुम्पेर सनातन करता वे पूरागरेको गर्व संचाई हाफनो काकरेत्यार रोई रायके छिन। बाईर बजी रयो, बिएको बाजा, मन बेत्र बजी रयो आमाको पिड़ा। उसका आशुर संचाई बगी रयो आमाको अमुक बेदाना। चोरीको बिये नाउदा पनी कुरा काडशन। आमाके मन दुख्षा। चोरीको घर्वार सप्रेना आमालेने दोस लाउशन। चोरीले कर्मा कुने सीप पूर्याईना आमालेने तालेम न दियेको गाली खान्चिन। जुन दिन आमाले गर्व बोकिन, तेही दिन देखी अपजा सरुक अपनी मन पनी बोकिन। आमा बाट सीखेको सहन चिलता को पाटियाई सब्तक सहन सकने धर्ती उनलायो। सबयलाय चाडेर तेहस्तो बाट तेहर लागी के थियू। जुन बाटो जिन्दगी को कुने अध्यारो शुरूम तेहर जादे थियू। बस सहड़ियो चितोहन को लागी। इंदीरालाय हिजुराती देखी को अनिदोले टाव को बेस्चरी दुखायको थियू। आपना च्याव को सिटमा अरुन च्यालाकी जहें गरेर बस्चे को थियू। चार बर्से देखी संगय टीचिंग गरेको स्टाफ। आज पत्यक उरुप मा अपना च्याव मा बस्चे को पाउंदा अगी को बिदाईको पीर बिस्तारे लाज का अरुप मा रुप मा रुप बांत्रा नुदाय थियू। सांच परदाई जान थाले पची इंदीरा निदाउन अगी सोची यू मेरो लोग ने। इंदीरा निद्रा रा तंद्रा का बीच बाट अरुप ला नियाली रायके थी। ब्यवला घर को आँगन मा मानी सरको कूडुलो थिय। सबैका आखा आपने अन्वहर मा केन्रित बाय जस्तो लागे उसलाई। राम्री रहे चानी पहला की बन्दाता। कुईबाट अबाहच आर कान में ठकीयो। कसले क्ये बन्ने को खासे द्यान दीये नपनी। अरुणाले कईरीपने आपने परिवार को बारेमा तेरे कैई बन्ने को थिये नाुरुणले। बीड मा काने को खची बई रायको थियो। साहिद बीएमा इसते हुँदो, सोची रही, ब्यावली बित्राउने कामने प्रमुख थियो आगनको माझे देखी दानका थुप्रा माथी माटा का पालामा बाग्ती राखी बाले का थिये तेस माथे टेक्ताई बित्र पसन थियो कुन पाईलो अगी सार्चे बनेर घरकाले नजानी कना अबलोकन गरी रहेका उन्छन पाईलो चाल्दा द्यान दिनो परने रहे छा, लली ताले बनेको उसमजी रहेकी थी दायने खुट्ट्र अगी बढाई, आफिले गरेको गलत छैने बने लाग दे थियो सामानले बिदी गरेर ब्यवली बित्रे आये मानाम पाथी बरने काम गरी रहेका बेला, अरुन की आमाले दुले कानवारेरे रहेरा आखा बारीन रात परदे थियो, मनमा अनुठो डर पलाउंदे हराउंदे गरी रहेको थियो पलंग मा ब्यवली के पोशाक मने के बेर देके एकले कसे लाई, परखी रहेके इंदिरा लाई, हतार अतार बित्र पशे को अरुन ले बानियो ब्याना ब्यवली ले बाव वत्तेर पकान परचा, चाणे उटन परचा, धाके की छाओ, अबस चूताओ ब्याने देखी, दिन बरी अनेकों बीदी संगे गएको, अरुन को बोली पहलो पट फूटेको थियो तेसमा पनी उसले थाके की छाओ बंदे तीमी ले सम्भोधन करियो उसका मुख बाटा सदी तपाई सुन्दे आयका इंदिरा कान जासके जस्ता बाए कस्तो कस्तो अपठेरो लागेते सुन्दा, कता कता अपमानने बाएको जस्तो अरुनले आफलाई लोगने को इस्तान में राखे सके को थियो तर इंदिरालाई उवाईले पनी लोगने जस्तो लागे ना अचम्मा को छाया ले छोप दे थियो इंदिरालाई अरोन किने इस्तो गंबीर, की मिरु मन मात्र तेस्तो बायको, की लोगने उन्हां साथ सबै पूरुष अरु गंबीर ने पर उन्चन की? एक केसिम उसको गंबीर सोभाप पनी मन पर देगायो उनाता बिएको कुरा चलाऊनो पनी अरुको मदत लिनी मान छे उब इस्तारे पलंग बाटा उठेर आफना चूरा गर गहना र ब्यान देखी सरीर लाइने थीची रहका लुगा आरूप फुकाल न थाली लुगा जाते फुकाल दाई गई खुतीने शरीर भरी लाजबोती दे आउना थाली आफना चाला सक्षकाय जस्तों उदे गयो जिबनमा पहिलो पल्टाव कुने पूरुस संग को एकांत कोठामा आफला नंग्याओ दे थी उसलाई लागी रायको थीओ यो सबै द्रिस्टे पसाडी बाटा अरूणले हरी रायको शला गारो मान्दाई अरूणतीर टावको कुमाई तर उसले सोचे जस्तों अरूणती पहिलो पल्टा आफनो कोठामा कुने यूबतीलाई लूगा खोली रायको एर न गारो लागे को वला उयोटा सिक्षक पनी ताव नारी को मरेदाको उसलाई ख्यालवाय को वला बेतातीर फर्के के अबस्थामा बोल्यो ठाउँ अलिक सागूर चा यते मिलार राखाई पहिलो पल्टा यो शरीले कुने रुमांचक चंड संग बेटिननु थियो इत्र वित्रै ये किसिम को कम पचुटी रायको थियो सास पनी चुड़ी दे जुड़ी दे गरे जस्तों दे थियो अपठेरो मांदे कायर पलंको छेवमा बस्षी बेतातीर अनुहार पारेर सूतेक अरून बिस्तारे उत्तीर फर्के यो पहिला ता लाजले उसले हेर न पनी सकी ना आखा पलंग में गाडी ने गरी कोप्ट पा सकता लाजले आखा चंता लली ताले बह ने को पनी समझी राय की थी एक प्रकार मार्त आपना प्रतिक चारत खसी जैन शमय परकी राय की थी हुँ रत्युच्छन को लागी लाला इतर अधीर बनी विस्तारे टाव को उठारे हेरी और उन शांता बार उसले ला टुलू जमीन तेर जोती, जागे मात्र जिवमा राखेर, इंदिराको छेव को खाली मा आयर परलक पल्टियो, विस्तारी उसको दायने हाथ आफोतीर तानेर मिलाउं दे बोल्यो, तो मिलाई, बेर मन को गाउं मले आउने दोको थियो, आज पूरा बायो, बाबोकों दे थपयो, महले आमाला खुशी पारूँ थियो, गंबीर बायो तेसको अनवार, अगी ब्यावली बित्राउं दे गर्दा, अरुण की आमा का आँखामा आशु देखे की थी उसले, बुआरी बित्राउं ने सासु का आँखामा कीन आशु ओला, अनौटो लागे को थियो उसले तेसे बला थापयो, अब सुता है, बोली आमाले केई कुरा समझाओन होंचा, त्यान देर सुनी दिनो, आमाको खुशी ने आमरा खुशी ओ, दे दिर आमाको चित्त, तिम्रा कारणले पटक के नदुखो साई, उसको मातरी बक्री प्रती स्रद्धा लागदा लागदे पनी, आप मात को दिन पनी कोल्टी फर्कर निदाऊन सकने, नेके बेर्शमा तेत्त के बसी राई, उता घूर नप थाले, शोची बिचर बिचर बिएको चटार लेशारी ठाके छवारा, अनि बत्ती निभायर उसको सरीला नजानी तो पारारी बिस्तारे छुदाई रालकी, एक छिन तना तीको सर्मा बोल देगाईन, इन्दी राका आखा खोलिया के थिया नन, तावको उस्ते गरे दुखी रायको थियो, ना या ठाउको सुताई, निद्रापनी गईरो परेन, विस्तारे हातलमका आरा चामी एरी, अरुन तो अगी ने उठेर गई सके छ, अमाई राती नहीं प अस्तो आधर गरता थियो, आज बियगारी को बोली पल्टे उसको पूरु सत्तो को लोगनेत्तो को परिचेती रायको थियो, उसले बहनुनाई पनी के थियो रा, रात बर येवटे वो च्छानमा सुतेर पनी चिशिक का नोचोई उठेर गईको उगू, और ये लोगने उन समझेनों परने वला, और उनको त्यो बनाई उसले कठोर लागयो, उसले आदेश को बहसामा बनी रायको थियो, वो बेत्रे विस्तारे अहम जस्तो के उर्के नखोज दे थियो, मपनी उजस्ते उर्के की परिपक को मैला होनी, बवारी होनी बित्ते के मेरा सभी सोतनत तार सक्यालानता, सोची के उसको लबज मा ठट्टा पन थियो, तेस्तो ता लागये न, उसमा परि, इजो को ब्याहुली पईरन बायक, कोस्तो पईरन मा बायर निस्कने बनी पनी था न पायकी उसलाई, आफनो कपड़ा बायको ब्याक काहा थियो, था थिया न, नोया ठाउमा अफला केई सहग न गरी, करभाईर सिका लागेर, अरके कामा बेस्तर रायको देखायर रायको अरुनलाई देखी, उचक का परी, दुले अलमलेको देखर जेठानी ले बने, उतिया धारां गर, खलेंग मलेंग नुयार, न या दोती लार, आचलको गुम्टो हाले अनि चोख पानी ले आरा दोयलो, अगेनु पिली सबेतेर पोत्पात गर्नु परचा आचता, उतिया देवित हांचा, पुजा गर्नु परचा चोख नित्तो बार, ते या आतले गरको मंदिर मा पनी बत्ती बालनी, मंग सिरको अंतिम पूसको ठांडी, पानी सम्झेते जि खायको पिली टेक्सु बंदेवनांचा, तर अबती मिला समय लागला, आज मई गर दिन्छु, बोली देखिछें आफें गर्न, अलि नु आयरा पुजा आजा चाहें गर्नु परचा, माननी सबेला डोगनु परचा, जठा जुला अपनो सिर देखाऊनु उदेल, डोगेर उलाननी माईता, उनका इक कुरा सुनी रहंदा अरकाई संचार मा आई पोगे चो कि कियो जस्तो लागयो, सानी छादा गाउमा खुल्ला दारा में नु आहूने गरे की वायपनी, सोहर पसे देखिए उसले आजा समा बाई रते सरी लुगा कोले रनु आहा की थी नौ, बात बत्ती कातने, सेल रूटी पकाउनी काम मनी सामानी चलाउना सकती, दि दिलाई चिठिक का पारे र चोशा चोशी निकाले र पोत्य को चाहिनी, इन दिरला त्यस्तो नाहूने, प्राय करूना ने पोत्ती कर, हाच याद आई रहयो, उसले जे ठानीले बनिया नु चार गरन बोज सक्की पसी हाथ भरी चुरा, गलामा पोत्य का जुत्ता, रंगिय को स्यूदो, रात पारिवाय को दोती मा सज्जे की उस्कुले, च्यांगरा को ल्यास ल्यास से बोसो युक्त दावरे आगोमा बसाय का भाडा मसकाउनो पर्यो, दोस्रो रात पनी अरो निके डिलो क कोठ हमा आरा चाल्चुल नगरी लुशुक इंदिरा को च्यो मा सुतियो, उसले जती सतरकता आपना आय पनी इंदिरा नी दाय की थी न, चिमलेका आखा खोले रहे हरनी, कोशिस न गरी पनी कानले सब भे थापाय रहे का थिये, वो बिचार गड़ी रहे की थी, पहला तेस चाल्या थालैको थियो, उसले लामे बिदा पाय की भाय पनी अरुन को बिदा पौंदर दिन मा, पांस दिन मातर भाकी थियो, अब कती दिन बशने यहां बनेर, शोद्द गार् бол लागे पनी, अरुन को काठवानों फारकने कूरी थियाना, बरू उसको बय भाहरली निरास पनाए रायको थियो, अतारमा बियेको निर्डएगरे रा गल्ती भायको जस्तो पनी चोर्षन थाले की थी, चोईले त्यो घरबाटे हिन्नो जस्तो भाय रायका बेला, एक भिहान साचुर जेठानी ले बाने, अब दूरनी फरकायर आय पची तिमी अते बसनु पर च, बाब आयो, नेशनल पार्क पुरे आयो, हात्ती मा चड़ावनों खोजे तर उडरायर चड़ी न, आते ले खराबर असल मांचे एससे था पाउँछ, खराब बानी वायका मांचे लाई, सुनले चया पेर फ्याकी दिन च बनने, सुने की उसले, आफनो अतित का का चा प्रेम का थ खराबी को प्रतिका रूपन सोचन धाले की थी, मन को एक कुना मा अरुन को उधाचिनताला आपनो विभाहपुर बख्कुरा कते बाटा सुने का का कारण लेता हुई न, त्यसको परिक्षन का लागी हात्ती मा चड़ावनों खोजे को पन्तो न, सक्सल, आफने बित्र संक को खाडल मा पसी रायकी थी, कताई अरुनले अगनी परिक्षा का लागी हात्ती मा चड़ावन लागी को पोगी, संका मा थी संका थपीते जान धाले, और आफ़ेला दोरो बनावन मन मने बंदे थी, यदि त्यस्तो बने सासुबवारीले मानुपाथी बर्दै गरता बीड को खाड़ा पाएको थी, उसको मन को दोंदले कुने किनारा पाएको थी, यदि अधा महीना बिती सकता पने उसले अरुनले पत्रिक रूप मा बोगना पायकी थी, अरुनको उधासी नताले इंदी रामा निरास परे दे जाना थाले, श्कोल लागना दोई दिन बाकी हुद चियार लड्डू अगाडी ले आख राकताई बाने, आज अको चियार खाना आयता, अब बोली देखिता आमी उते आउंछा होनी, आश्व का फोरा छाडीन, उनले जुन अर्थक मा आश्व अनुहर में ले आयकी थीन, तो संगता इंदी राको परिचे समेट पायको थीया ताई पनी उसले लजालू अनुहर ले टाव को नियुराई, छुटी पनी सकी न लागे वलाता, ब्यावली पाय पचे ता फोन पनी गरना बुल्णू भाय की कसो, आसते थापे प्रिंची पल्ले, गाउमा फोन छाई न, टाड़े आउन परच, अब गई आलने ता होगने बस्ता बस्ते निके दिन बिते, अरुन ले श्बस्टी करन दियो, इन दिराला बाने उसको उत्तर मने परे न, आफनो नुया कोठा मिलाउनू परने, के वास्ता नागरी बईठाक में बसेर समभाई भीता आयो उसले, इन दिराला पनी एकले कोठा आम पसनमान लागे न, तो कोठा आफनो जस्त पनी लागे ना, मानचे ने आफनो जस्त न वह पची उसको सामान को किय महत्तो, उसलाई तो कोठा में बसन मन्दा कती बेला आमाला बेटना जाऊं जस्तो लागे रायो, तर अरुनले वास्ते गरे ना, जानमान हुदा ते दिन ने जानी प्रसस्त समय इजो समय को आफने कोठा भाय पनी आज एकले जाना मिले ना, उस तो बंधन रहे छोई बिभाह बन्दे कुरो, इन दिराको मनमा अनवटो खटपटी बाई रायो, शान चको खाना मेडम ने बनाय की थे, रमाईला गफ करदे नेके बेर लगार खाई शकने बित्ते के मेड यह पची पईलुपल्टा आमाला समयत बेटना काई की छे ना, उबने अजे डूलन जाने कुरा गर दे थियो, और उनको बाने उसलाई जन जन अनवटो लागी राय को थियो, इन दिरालाई मनमा ने जोग चले, अस ते समय उनजेल चाहिए गाउँ डूलेरा अनेक का बार पची जाऊला, नो यहां ग्रेस्ती थालियेको छा, उता आमा अरले पनी बेटना जानना बाकी ने शा, जी उपनी थाके को मसोस भाय राय को छा बीचरा देरे काम गणनो पर ठाके वला नी, बेंगे आत्मा का असे हो, मनमने बनी, तिमी दिन भरी तास बारी मानन जाने अरला क्ये था नी बुहारी मान चे को काम बीए गरेर अनिमोन पनी लगे ना मनर चित्त अनुदुखावन परशानी फेरी, मनमा चनक करे चुठेर आयो, बीए भयको एतिका दिन बैसे को एक पल्ट पनी छुना खजा चैना व केको लागी जाने अर अनिमोन चै, क्यो उत्तियो बने, उसलाई बोलनू मन्दा न बोल अनिमोने ठीक जस्तो लागे, पूर्वा प्रेमियर का अनुवार एक गर्दे आखामा नास न लागे, जिसके ने मूड मा देख्ये को अरून कस्तो कस्तो अनुवार लगायर पितातीर फर्केर डालियो, बात्रूम पगेर आउंदाता गोर्ण धाली चाके को थियो, यती च अनुवार जिव में के कूदे जस्तो लागे, बिस्तारे जिव चलाई, ठापाई बने बुजे जहें गरी, फेरी कोल्टी फेरे, चल्दे गरी को गडी को काटा टक कर रोके जस्ते लागे, पटक के निद्रा लागे, पहली उज्यालो अलार माईता जाउनला बनने चट बिए बने को दोई जाना को नाम जोड़नो मात्रे होता, गाउंको गर माता बिविन्या कारण परेको उना सकते हो, तर डियरामा आई सकता पने उस मक्कोनी परिबर्तन न देखता इंदी रालाई, और उनमाती अनौट उस्तो शंका लागे रायो, उसको मन जसंगा भायो, क मिठाई किनना आगन रस्तुरामे पुगे, तेहां पुगने बित्ते के शुदीप को छाया, खागाडी फन फने गोम्यो, टेबुल कुर्शी उई अवस्तामा थिये, नोन खुर्सानी, केचप मरिच को दोलो सबै उचरीने सजाये का थे टेबुल मा, एक आयक बाबक ताले छबयो, सायद उएक कोरिये छेवला, केबो इन्दी राती मिलाई, यांको मिठाई तेती गुणस्तरियां उदेने मने लागे राकी किना, अरुन ले सोदियो, ऐना, रामरे छनी आको पनी मले की वाने कि सुरा, अतित बाट निसका दे उबोली, मिठाई को बाकास जुन्या जोड़ी निठाम मातर लेऊंच, को ते उसलाई मेरा हिजोका गुरा अरु थाब आया काता हुएन, जोर को खुटा काट बने न पाउंदे उचालिये जहें लागतियो, कि तेही कारण लिए मेरो नजीग ना आयको होकी, तर ममा तेस्तो के नहीं खराबी चारा, वाली कशे देखी बाट एरेर बसी रायका थिये, यो जुआएको तर्फ बाटा बन्ता है करुणा लाई प्याकेट खोलेर दी, उसले केई पनी बनिन, आमाली बनिन कीने लिए राखनो पर दे तिर, कती शन कती लुगा, बरु मांचेने न लिए आर पो चिन्ता परेको थियो त, रमे थपीन, घर खाना तो अजे कती शनी, बर करता शुरू बाएको च, चोरी को जिन्दगी ते अरका को घर खाना के निमेते मातर ता शनी, आमाको बनाईली एककासी उसका आखार रसायर आये, तर उसले आशू बलेली रोखी, काखा की चोरी जन मायरे पठाको इतिकार दीन ब इसको लागी कुने उत्तर थिया न, खाली सोची मातर रही, बिचरी मेरी आमाला के था, मायो कोस्तो समय गुजारी राए, दे दिला लागी राय को अला, माली अरुन सहां गयरा के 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 हो के के अनुबब गरी सके वाने रा, खाना खानी बित्तिकाई हिन्ना अतार गरे इन दिरा एक बनुन न, दुई बनु भाई, और उनलाई सजीलो पारी दिना थपी, जान उन्च बने जान दिनो आमा, वाँको देरे काम बेती सके कुछ, उसलाई लागी राय को थिवो यहां बसे पनी के, न बसे पनी के, बल्दा बल्दा इंडी पनी आले, उने सललहा भी कईली आउनी बनने बारे स्वधने ब्याई न, जुए तो जिद्धी चन की क्या हो, आमाले संखा गरिन, वहीना कोठामा काम चाम आमा, बरी दिन आउन उन छला न, अलिक लजालू सबाब रहे चा कि आमा वाँको, टाक्सब गर्ना खजदे इन दिराले बनी, दिन बरी आम संखे बिताई इन दिराले, करका बारे मा सबाई सो दिन आमाले, करूना का छो मा खुले रवन अकमा काई, सब ठीक है रहे चा, ब्यावली बित्रियाउन चीतवन लगे, आमरे गाउं जस्तो रमायले तो लागे न, मुख में आयका कईयों कुरे आरुपने उसले ते तेके पचार राखी, पांचा मा पसी, करूना बाद पकाऊं दे थी, बैनिला पाउना जस्तो मानी उसले, इन दिरालाई समझना आई गया उई दिनको, यो ठाउं ते थियो, जहां उब्यर सुदीप ले उसकले सलक्क परे का हात ले उसका हात मा उपहार थमायको थियो, तो दिनक सुदीप को आखामा चलचलायका आशु अईले उसका आखामा बरियर आये, अजी पनी हुप्रती को अनवठो प्रेम स्मृति मा ताजी राये छा, सुदीप को लगपकायको बगबकायको स्वर्रा नाक को स्याक स्याक ते गुंजी राये को थियो, उसले पाखुराले गालो पुछी राये को द्रिश्चिये, अफिले मात्रा नवे अरुले पनी देखे जई, लागेर खुब डराये की थी तेस पेला, त्यो दिन वीजे का आखाली एर बाइरे को सुदीप लाये पर बाटो समा पुर्याउने जाने आट करी ना, उसको गाटी मा अरुनको गंटी अल आउने थिया ना कि, उपर अपर उनुको कारण चें किया वला, मेली स्वास्नी को भुमिकर न जाने को हो कि, एदी उसला मेरो बिगत्था भागे भाये इसतो कुराते बीए बंदा अगी सोद्नो पर थियो ने, काँचा प्रेमले बात्ना पानी पारे को थियो, बिबाले त जान करना घाट को बनाऊने वला, खाना खाने बेला मा निके बेर पर खिये सबाईली, उसको आउनी पत्तो थिये ना, एंदी राला फेरी रिचुटेर आयो, आफ है बांचे लाग दे बने, आउन्सो बने के से ना, क्या आधार मा पर खनेता, त्यासो बंदाई करदा एक कारले मन खुशी जस्तो भाया आयो, हाना खाई सके पची तंदा गर्न दीन या करूना ले, एस पेला फेर एक पल्ट उसलाई, आफ साचे ने यो घर की पाउना ने बई सके को जस्तो लागे रायो, पर मन पीरो भो, बिये हुनु अगी को योटा तना अप टुकरे रा दु जुआ एको निके याद आया की क्या हो, उसले क्या उत्तर दीना, हाफिला मायतमा छोडेर निडेको अरुनको अत्तो पतो नहुदा खुब चिन्तीत थिये इन दीरा, दोई दिन पची बिहाने टुपलोक के आय पुगियो, आज वो बिलकुल फरक देखिन थियो, अस्तिको जस्तो छटपटी रहतार थिया न उसमा, हन्मार पनी प्रसांत देखिन थियो, मायाली नजर ले एरेको थियो, आज अरुनको एरा एकदम फरक्र रहर लाग दो थियो, अस्तिको जादू मंत्र लेने काम गरे जस्तो, आमाले दोस्त्रो पल्टर रूँदे चोरीला बिदा अरुनमा अनौट परिबर्तना आयको थियो, बीए भायको एत्रो दिन चमा पनी पठके वास्ता न गरनी उओ, आज एक आएक ससक्त पुरुस बाने को थियो, आज अको अरुनला देखेर, अस्ति देखियो भीत्र उब्जेका अनेकों बिचार हरु सबई ब्रहम बाने का थ अफुलाई माईतीमा पुर्यायरा दोई दीन चमा हरायको उसले, कहां बाट पुरुस की निरले आये चा, जस्तोगरी नया कठामा पईलो पल्ट बल्ल प्रस्तोद भायको थियो, इंदीराले पनी अफनो सबई लाज का गाना आरु खोली र अनौट अनुभुद्धिकों स दुखी रायका थिया शरीर का अनेक ठाउ अरु तर यो दुखाई मा पिडा बन्दा आनंदर संतुस्टिली ने जिते को थियो, अचम्मर खोशी मा पिजे कि उसलाई अजे विश्वास बाई रायको थियो, क्ये छोमा आनंदली निदाई रायको मानिस उसके लोगने अरु पहिलो पल्ट उजालामा नांगवा आखाली देखी, एरीराना लाज लागे पनी एरी नाई रहाई, मुस्वक का अस्ते चेव में आरेक्चेन उब्योर अनवट पाराले एरीरा बन्यो, क्वधी सम्कीली देख्यो आज तिम्रो अन्वार, सायद उपनी सम्झी रहाएको थ जिबन मा पहिलो पल्ट उइन दिरालाई अफने लाज संग आफेला लाज लाज लागे रायों यो पन्यास बारों सिंखलासम बाचन सुल्यों एकसे बाउन न प्रिस्टसम पूरा गरेका सों मन्जुबी मलीको अत्रिप्ति उपन्यास को तेरों सिंखला अब बाचन गर्चु एकसे त्रिपन्न प्रिस्टबाट तेरों पोड़े रापनी बेपसी पती बाट छुट्यर व्यों गाउमा बुहर्तन गरी किमार्त बसना सकती न उसले अठोट गरी गाउम बाट फरके को दुए मेना पची देखी इंधिराला अनौट किस्म को टावको दुखन थाल्यों वाकवाकी लागने हाईरानी ले स्कूल बाट बिदाने लिनु पर्यों आफनो समस्याला रमाईलो को रुपमाली देई और उले जिस्क्याउंदा लास्त था दिक कदोभे लागतेओ बेला बेला मन बरंगाउने निरासा लागने रुना पनी मन हुने रा अज्यांत तोरले पनी गेरे जस्तो लागतेओ दिन दिन नहीं हिंदी राको पेटले गर्मा बसता कुरतार बाइर ने स्किदा लगाउने चाडी ला ठ्यालना थालेओ इस्तन पनी आफने लाफ्यार लागने गरी बड़ दे गयका अनुबामों दे थियो बित्रबाट सानो मास्यों को डल्ला पेटला उचालना थाले पसी उसको सोरूपने बदली ओ अईनामा उसलाई आफने अनुवार अनुठो लागतेओ अनुवार मा पोतो बारियेको थियो आखा पेत्र बासीयो जस्ता देखिन थियो टुक्रुक बसन नसकेर काम गर्न पनी गारो निर्दा पनी श्यांसे आउन अरुण डाड में ची दिने निवले एक गड़ेस ची न्वाई न्वाई बंदे जिस्क्याउं थियो गरी गरी इंदीरा को पेट मुसार न पुक्तियो उसलाई आफना पेट मा बच्चा खेली रहको थापाऊंदा अरुण नाई सिंगे पोसी को जस्तो लागते अनि अरु गुमैना पुर्याउन पनी नौ बर्च अस्तो लाम लागे को थियो खाना खांदे गर्दा थाई न पायकना एककाना एककासी इंदीरा को कपड़ा बीज़ओ राती हुदे गए पच्छी ब्यथा बढ़ न थालेओ प्राकृतिक प्रस्वपको प्रतिक चा गर्दा गर्द पचि अरुने आतिर अस्पतार लाई जया न हतार गर्न थाले पचिपो अफिल अपनी शिकिस्ते बढ़ एज छाकि कि वो जस्तो लागे को थियो अस्पताल मा पुगी शक्ता च्वाट्टे ओला बने लागे को थियो तर तिया पुगे पचिपनी पीड़ा राच पटिमा स इस्टकार रमाई रायका पनी थिये। देरेने गारू भई सके पसी रवचे पके बनी बांचे देना अला बनी लागी रायका बेला। डाक्टर लोई निड़े गरेशन नानी पेट बेतरे उल्टा बायकाली तुरूनत अपरेशन गरनो परने नत्र बच्चार माउके ज्यान खत्रामा होनी। अपरेशन को त्यारे गर्दा गरदी योटी नॉसले अन्ती म पलता जांष्णने क्रमा हाथले पेटमा कशो कशो गरे र थीचे कु र पेटमा जांतो जस्तो फना कै कि गुमे जस्तो लागे को थियो। ऐक पलता उरुक कै भाई साथ से अढ्के जस्तो बायो। पीडा को तियो असनी यो चेळ मा पनी नस ले खोशी होंदे बाचा गुमियो गुमियो अप्रिचन गरनो पर देन बनदे गरेकँ सुनी अफणो दुखाई को तियो पीडा निको हुने बाए जे गरेपनी गरून मने लागेको तियो अब अप्रेशन नगर ने सुने पची मन फेरी आतियो, पीडा खपना न सक्के के आबाज मा जोड ले करायार वनी, हैना गरी दिनों अप्रेशन सक्ति नम खपना, और यह रू ना आतिना डाड़ास निदै अब डरावनु पर देन, यह केचेन मात्र खपनो स, बचा को टाव अलेली दुख सखपनो अला, तेसो बंदा बंदाई, च्वार च्वार गरेको र पीरो हुने गरी दुखे को थापाई, और सहनिय दुखाई को बीच कुन को पीडा बढ़ियो, खुट्याओ न सक्की रह की थी न, आखे निश्केला जस्तों ने गरी कनी रह की थी, खुट् मन दुखे को बाईपो समझाऊनो, दुखे को सरीला क्ये मनेरा समझाऊनो, अनि तुरूनते फेरी लागतियो, सब बंदा कड़ा बिराम मलाने लागे को, किन ये नर्स्त डाक्टर अरुमला वास्ता गर देनान, मरना अर्दा पनी नभूजने कस्ता डाक्टर हुन, अस्तो अस्तालो, प्रसुर्तिक्रियाम पोगी पचे सजीले बच्चा जन्मीन्च बने को सुने की थी उसले, तर याँ पनी आमाली ने सरी बल गर्णो परिपची के को सजीलो नोनी, सब्बई ढाठर ठाग अरुको बिल्टर है अस्ताल पनी, सरीरुको दुखाईर, मन को दोन्द पनी, सब्सक्रियाम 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 पाउं थे, गास को भारी, पानी को गागरी संगे नानी पनी ले रहाऊं थे बन्ते, अस्पताल बिनाई दर्जनों जन्मयायों बन्ते, बल्ल पो आमा को पीडा थाऊं दे थियो, उन्योर ले बहने का सब्वे कुर्या आफाईले पनी बहनी रहे चें, लागी रहे ते उसला दास्तब में तेस वेला उसला पनी बही रहे कुथियो, प्रणाय सुखा को मिथ्या आबोद, एक छिन को सुखा का कारण बरन गरनु परनी यो गर्भा को पीडा रा जन्म को मर्म कती दुखदाई उन्दोर आईशा, सोची रहे की पनी थी ना, चारा संचार को खुषी, र डोप छाड़ियेको खाली जस्तो बायो, अस्पताल को बेड मां चारही पाव बादेर अपरादिला दंडज दिये जाई बना येके थी यू, पुछरती र जम्बावयका डाक्टर र नॉर्सर ले उसका सारा लज्जार ला उदांगा बनार हातायरे विस्तारे सुलुलुल टानी रायका थियेको ने चीज। एक के चिन मां बुणी खोक्र बाय जस्तो लागे को थियो, तांग मुनी धाप्य को बाल्टी मां चतलैंक चतलैंक कैई खसी रायको जस्तो शुनिन थियो, के चिन मां रगत सहिद को सानो बच्चा उसको चाती में राखि दिये, बंदे थ कैए खुराले सिलाय रहाय जहें लाग देथी यो पिडा अगी को बंदा कता हो कता अर काइ रा अस्ष हाय थीओ दुखाईपने कथी किसिम को होला तर जुन दुखाईपने उत्ते के दुखने ओस्तो होला दारा केटे रा खप्णा ख़जदा बनी सकी रहाय कि थिया न अगाय जस्तो पनी लागी रान थियो, अईले पेट सरलक्के गटे पचिपो बोकली आक्रमंट गरना लागी को थियो उसलाई उन्हेर ले सियुदे गर्दा दुखायला बिर्चिन बंदाई छव को टूल मा राखे को केरा तानेर मुख मा आली उसको त्यो काम देखे रहो की कि नव, एक पल्ट सबेजाना उसला अरगर मुश्कुर आए लगातार दुई को सके राखाय सकता पनी उन्हेली सीश सके का थिया नन, खपन न शके र उसले बनी उस त्यत्ते के छोड़ी दिन, येवटी नरसले जिसके दे बनी, ओ, एसे छोड़े रह पची तमया को लोगने गाउन डूलना थाले बनी उसले बनी बनी दी, दूले के ता, तिनले पीडा खपन परेको छार, त्यती बनी सकता, ता बटा लाज लागे रायो तिस तो पीडा को ब्यला पनी नहरावनी तो लाज भने चीज़त पनी कोस्तो हो भाए, आपने मन मने आसी शियो धागोरा छाला को लाम हो संगर्श पची, बल्ला बल्ला उसको चिच्याहट सक्ये को थियो तिस पची बिस्तारे उस्ता थाओ दे गयो, दारा केटे काले दान तरुपनी नराम्र गरी दुखे कराये चन चिच्याहकाले गाटी पनी चिर्यको राये चा, टावको उस्ताई नमीटो गरी रनकी रायको थियो निक्के बेर सिथिल वरते तिके लडी रायी, आखा लोलाउन लागे का थिये उरली रायको खारे खोलो संग लडाई लड़े जस्तो, दुई दिन देखी को युद्ध समाहपन वायको थियो जकाउन लागे का बेला कसेले उठायर विल्चेर में राखेर और को कोठाती रा ठेलनू आगी पाउडर दलेर चिटिक का पारी कपडामा बेर बार पारेर आका चिम्लेर निदाई रायको यो सानु मान्चे को बिरुआलाई उसका काख माली दिये खुशीर लाज दुबै मिच्चे को मन रा आखाले तेसलाई एक पल्ट हेरी रा ठूलो सास फेरी दुई दिन देखी नहीं लगातार बराबर लड़ाई लड़ी रायका उने रू अब एकर का बाट मुक तवायका थिये लामो संगर्श बाट ठाके रा लकतरान बारत्यो सानो मान्चे अले उसको काख मा समझोता गरना आई पुगे को थियो अब फेर इतेसलाई उसले नवनोग मैना समा पायका सारा कस्टर ला बोले रा उरकाउनु थियो काकमा सानो प्यूसो बोके रा बाहिर प्रतिक्ष्या रात आफंता रुका आगी फुगदा फेर एक बल्ट लाजडे हो रुक काई भाई तर उसलाई सकोशल फरकेकों मैं अरु सबे हर्चित थिये रसबय का आँखा नानिला हरना आतूर थिये उचाहिं होटा भयानाक मृत्यों को मुख बाटा फरकी आयकी थी एक जना काकी परनेले उसका टावकमा हाथ को माउँ दे बने ठोलो काल ला जीतर आयो बाबाई तर क्या गरनू हाई मैं को जुनिले असता काल रुकत्ति काटन जुताई दिये एक पल्ट नियाले रहेरी तेसले पिस्तारे आफना अनुहार खुमचा आयो तेसले मुख जन्माय के आयी बने समझाने बित्तिके अनौट खुशीर लाज मिश्चीरा आयो फेरी नानिलाई छोमा शुतार आफुपनी शुतना लागदे गर्दा कोसे ले ब पल्ट नियाले रहेरी निश्कानो नानिला दूद को आउनौ पर्छा अर उनिश्के पसी दयलोला डेपेर छेव मा आयर बोलीन एस ते अंजस्चुरुमा तर अब लजा आयर उंदैना नानिके आमा बैशके पसी लाज, गिन, रिस, निद्रा सब आय त्यागनो पर्छा न नानिला पाले संग तन तनी चुछाय को समझी, उनले तेसो गर्दा उतिवेला उनी बन्दा पने आफेल अजाय की थी उ, ती दिन अब आफेला आई सके का थिये, विस्तारे ब्लाउज को ट्राट फुका आयर तेसलाई मा ती सार्दे लगीर आखा चिमली, दुच्छुमा पनाउने काम को सहयातरी बिस्तारी ब्लका ठेले रे बित्र पस्यों, लोग जिम्मा लेव आफनो नासो, बंदै काकी बाहरे निस्किन, अरुन छोमा आर उब्योर मायालू पाराले हेरी रहयो चिन, इंदिरा ले बने आफनो आखा कोईली नानिको अनुहार मा, कोईली अस्पताल बाटा डिस्चाज भाये, इंदिरा का आमा छोरा, शासोले नाती बोकिन, और उनले एक तीर सहायता दियो, जिस्तारी बाइरी बाटाईमा सची ला देकी इंदिराले, दस्ता के तेस्ते थी इतियो, चिनी आली, आमा ही सची, ओई, बहे बरको बल निकाले रे कर इंदिराले, इंदिराले, शासी को जईले पने असादे चीटो बोलने बाने, हतारी देश्वादी, तिननों लोग ने खोईता, उसले हाथ समाती रे करूनला देखाई, लाजले लाम जिब्रो निकालते बोली, लो, मले ते एर दे ना एरे की, नमस्ते गरी, आनि उससे गर हतारी ने बाने देखाऊंदे बच्चा को मुखेर ना खोशते बोली, दोबाईलाई, मेनी मेनी कंग्रेचुलेशन, कोई एराउंते बेबी, छोरागी छोरी, तेरी, आफे शतर काऊंदे, उहो, बच्चाला ते एरना हुन्न, मामुले बहनिश्या बन्दे, पर्च बाट स पेगने इन छोनी, लजाऊंदे न लजाई उसले बाने, तिमरा इनी बधाई छोशुवाए, तर पेट देख्येको थियान, सानी मांचे जसते थियू, कोईले पाउने नी, फेरी स्वधी, स्वधेक उत्तर नदी बाने, ऐले तिमी जाऊ, यू मेरो बिजीजीं काडो, मेर नंबर मा कल गरन आई, आनि तिमरा पनी नंबर देऊ, इन दिराले एक छिन गोरियरे बानी, उन्च मा थी मिला फोन गर्चु, सासीले बानी, लम आयले गए, मेरो पनी लाइन मा बसन परच, जाऊ है, र बोली न सकता ही, इड़ी पनी आली, इन दिराले आखामा सब बय अत उसले कार्ड पल्टाउंदे एरी, ओहो, हाकिम्पो बाकीरे चेकेती दा, और उनलाई पर्च मा राखनू बन्दे दी, बाटा भरी अतित पिंग जाई मच्ची राय इन दी राको मन्मा, डेरा पुगनी बित्तिके कार्ड फेर्दा मा आगीर नंबर टीपी आली, इन दिरा अरुन ले एकोहरो बच्चाला हरी रहरो बनेओ, आमरो च्वरा कोत्ति रामरो शाई, इन दी राले मसक का मस्के देवानि, रामर ता शानि, मिस्टर अरुन को च्वरा पता, रामरो उन्नत, मकाउं नाउदे पनि वो बाभुक थियो, यो छिट्टु पाँच बर्च को बा वह इंदिरा मेली अतित कोट्याउं दीना वनेरा सोच जेको थी हैं तार आज ना बनीकन बस नहीं सकी दा। इंदिरा को दिमाग मा तारले गोचे आजस्तोगो तेस्तो मायगरनी मान्ची किना आज अनौट कुरा गर देशन। आकी वह खुमचाउं दे कान ठाड़ा पारी, वह बन्दा ही गयो तेमी मेरा कुरास मेरा दुखी नौवाई, मैं युटा कुरा बन्चु। यह कती कुरा गुमाई रहे, शुरू-शुरू बन्णो नी इंदिराले जहर के जस्तोगरी। आज बन्दा पांच बर्चा अगी, असते तीमिला जसते बवितालापनी सुतकेरी बेथाल आगे को थियो। सबी कंडिशन ठीक ही थियो, एककासी ब्लेडिंग वायो, थामी दे थामी याना, कुद आयरे टीचिंग अस्पताल लागे। बच्चाले मुटुमा दख्का दियो, तुरूनता अप्रेशन करनू परचावनी डाक्टर लियो। गंडों पची सुने को खवरली मा बहोस वाये चु। वोजाउंदा मा एकलो बई साकेको थियो। उनको डेड़ बड़ी रगत मा मुच्छेको थियो। वोजिनजिन की बनेर धेरे भेर बोलाएं। उनले सुनी नान। नो तो पेट विद्रको साथ मैने बच्चाले ने सुन्य। वेरा बामा बायरपनी मा कोई नवायको तूहर जस्तो भायको थिय। विभाका कपड़ाले बेरिये की बविताको मातमा पूरे एक बटा सिंदुर का प्लक्के कपड़ाई दिय। उनी चिता माती चीर निद्रामा निदाई रहेके थिय। आँखा खोले रहे मला हैरी नन। आपने हातमा बोकेको आगोको लपको मुख मा राखना अराई रहे। मैले तेही गरी रहें आखा के अगाड़ी चितामा बोलेको आगोको ज्वालामा जली रहे नूनी। इंदिराली राखेका हाथ जहांको तेही थिय। मुर्ति बत बार सुनी रहे उसले। दुलाई बित्राउनी बेलाको गाउलेका बाकेटावका ओरी परी जन्जनाये। पहलागी बंदात राम्री रहे छिन। संक्रा का त्यांद्रा दिमाग भरी जुन्डिका थे उई बेला। तरक्याई स्वर्नी आठ नगरी के इंदिरालाई बिए पसी लोगने नजीक नायको देखता बने अच्छमा लागेको थियो। और उन्ड बंदाई गयो। तेही बहर बित्यका तिन्हें समझना आरूले बिए का सुरुका दिन अरूमा मेले खुले रा तिमरा कथी इच्छारू पुडा गरना सकी न। सब्वे कुर्या बूले रा नया जिन्दगी सुरुका ने दरो अठोट का साथ बिए गरे पनी ति मिला ब्योली का रूप मा आपना छोमा देखना साथ मनमा डर जस्तो लागे राऊं थियो। मैले कथी रात तिमरा छटपटी अरू मौसुष करे की छु। गरी-गरी मेरो दिमाग मत ती नहीं आमा छो राका लास को द्रिस्ची आयर को मीरा अन्थियो। इंदी राको काक मा मुन्टु राखे रा उदेरे वेर भावब पयो। उसलाई एक कुरा कसे ले पनी सुनाय का थे न। उसला था बिये पचिव घरमा बसे के थी न। अलिक लामाय समय बसे की भाय कसे ले ता पक्के सुनाऊं थे न। आज सम्मा आफ़ले प्रथम पुरुष संग बिये गर्न पायको लाही रायको मा एकायक मनमा पर्दा खसे जस्तो भाय। पहले कसे को पती भैसे के को मानिस पो। उस संग शूती रायको रहाय सहरेग रात। कथा कथा। दिगमिग जस्तो लागे रायो। मन को परस्तर नथाम तमीलो कैई मोलियो। पहला कहले न देखे कि रा मरी चाखेके बयाए पनी उसके स्रमाती संग कथा कथा इरिषय लागे रायो जनक कर्यीस पनी उठियो यत्रोकुरा यति दीन समल लुकाया रा बसन सकने कथी कठोर मन ओला पहले बन्नो परनी आईने रेशतो कुरा, पहले चलफल बायको बायको बाय पनी तो यो बिहे होना सकतो, जन बड़ी माया लागतो, तर आज़ता डाटे जसतो बायनार, मन मने कूडी, उसमा देख्षेको यो भाभुक छण मा केई बन्न मन पनी लागे न, यसे पनी अब बने तर केने होनो थियोर, तर तेही कुरा विस्तारी मायती ले थाप आय बने, कती नमीठो मानलान, संचार मा कन्या केटे न बेटे जसतो, कांची छोरी नहीं, बिदुर को पोल्टामा परेखी शुन्दा, आमाला कस्तो लागतो, उ एक गोरो बोली रायको थियो, तो दिन मले तिमीला मायता मा छोड़े रत हीने, तर मलाई कोठामा जाना पटके मन लागे रा, मन एक दमाई बिरक्तिया को थियो, यो बिह गरे रा गलती गरे जसतो लागना थाले को थियो, बेरू मन का जुनकुरा मत तिमी शंग भन्ना सकी रायको थियो, औरू कसला भन्ना सकतो, बै आमीले बी ए पच्छी का रमहेला छणरू बितायका थियों। उनला खुबे मन पर ने पीजा की नेरा खायको ठाउं देखेरा मन बिरक्त बार आयो। क्योटा पीजा की नेरा सड़क बाला को हात मा आली दिये। दिन बहरी बतासियर साज तेर किर्ति पुरिजाने बहस चलने रति आको वोस्टेल मा बसी रायको मामा को छोरा को कोठा मा पुगे। उस्चेको पाउना बहर कैंटीन को खाना खाये। उस्चंग पनी केई बन शकीना। राद बहरी तेत्तिकै आखा मात्र चिमलेर बिहाने उठेरेंडे। दोस्रो दिन देन बहरी पस्पती छेत्रमा बिताये। देरे जशो आर्य घाटके ओरी परी गुमी राये। मानिस का लासरू लगातार लियाई रायका जलाय रायका थिये। बुडा बुडी युबा युबाती सबै उम्हेर पासरू जली रायका थिये। तो दिन मलाई सोक्र लज्जा दोबै कुराले छोपे को थियो उनको आत्मा कताई गुमी रायको वला रायरे मले तीमी संग बीहे गरेरा संगाई सुति रायको देखी रायको वला बंडे कुडा लगातार मन मा आई रायो अपराद बोदको अनौट बारीले थीचे को थिये साजा तिर विस्तारे मन चंगाउं दे आयो कसले मिरो कान मा विस्तारे अब तिमी खुशी भर जाओ खुब रोयो मन पखालेओ बने जस्तो लागे आफुले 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 समझाए जिवन तो बर्तमानो अनि मो कोठामा पुगे मन हलूंगो बायको थियो चाव चाव पकार खायर सुते गईरो सपनामा पुगे सपनामा उनी आइंडर बनें किना यसारी जीव छोडेगो इंदिरा बने कि मैता हुँ अनि बेले माती मिला लीनगा आएको थियो और तो दिन देखी मेरु मन को बोज सद्धाई को लागी भी साइएको थियो तर आज फेरी किना किना यो बाबुले पुरानो इस्मृतिमा पुराई दियो मला माफ करा इंदिरा मलिई आफुले नियंतरण गरना सकी न और उनका कोई नस्मा सोनी सकता फेरी उसको माया लागे रायो मानिस को मन पनी आफमे ले बुजन न सकी न किना भायको बला परखाए रिसुठे को मानिस को फेरी माया लागना थाले को थियो विस्तारी इन दिरला ते कुरा सहज लागन थाले उसले इस बिचमा आफ़ो संग गरे का रामरा कुरा समझा देगाई चदें दिमागला अतित को बर्या बना रे मात्र होंच था अतित नभा को मांचे को नहीं चारा कैई फरक मात्र नाओ तेसके प्रेरणाले बर्तमान बासनेयो ब्रत्यो को मुख बाट फरके को आफनो जीवन समझी बविताला समझी उँ मरे की भाय फेरी पन एकलो भाय को अरून ला देखी उसले खुशी पनी लागयो उसको अगी रोई रह को तो इस तो पूरुश थियो तो पत्नी ला असाध्य माया करते हो रोब उने तेसके पत्नी पनी भाय की थी उसले लागयो जीवन साइद तेती निरस नहो लागी उसले और उनको कुराला सामाने रूप माले दैर अरू कुरा आरूपणी पटक-पट स्वरी दिर सजीलोर हलुका बनना मदद करी दी ताई पनी पेत्र मन मा उसले एत्रो कुरे आफ़संगा लुकायको मा चित्ता चेह बूजे को थिया ना प्रसाइद यो कुराला उच जिबन बरिने बूलने चाय ना किनकी कुने न कुने दिन यो कुराया उसका माईती आवले पन थाप आउने छन रत्यों दिन उन्हेरक आगी आफ़संगा टाउको निवरावनु पर्मे छा ससीलाइ फोन गरने मन होदा आउन देपनी ब्यायकी थिला एक दिन आफ़ुली दियेको लोकेस्टन को आधार मा ससीटु प्लुक का गर मा आई पुगी उसको बड़ी पुटुक कर देख्येको थियो उसका आखा नाने में गये निदाई रायको कालोटीको निधारका कुणामल आखो राच अम्माईनी कती चाणो यत्रो भाको यहरा मैले कीली आई देको छुछु चेंग चेंग पार्दै आफ़ुली लियाको बाजा पजाई नानीले तरसेर पुलुक का एर्यो उहरत तीमी जस्तेई शा मला एर्यो बनेर मक्का परी प अफले मिल्हाूताताताता जेरीस्वायरीय खाल्तै फइले खाओदाये साल नाता थाल में उले बने से घुहattend फिर sm user. खतीक हांते हो है हमी बागभजार मा संगे तीमी आखो यहाएं संभाना छुफावाु गैवालिको लियान कालेयां पेस ती चंचल केटी पन एक्षिन भावुक वाई। तो बेला रुन उन्न मामुली बनीशिया। मले मात्र खा बने की लो तिमी पनी खाऊ। की नखाने नी। मैले ता मामुली नखानू बने शाचा बन्थेव। इंदी रहासी। सब्बई थाच है। मले केके थाचैना सोधना मात्रै कुरा कोट्याओना खजी इन दिलाले। ममी मले लाज लाज लाख्षा बिर्शी देव आबा। तिम्र उपद्रो एक आयक्यात्चा मलाई। तिम्र बुड़ लाज न बनाई। मले ता कस्तो लाज पोलाई। मता जान्चो तिम्र बुड़ नाउ दे। किन्हें बन्ते हैनी ठट्टा पता। साची तिम्र गर चाई कानी तेहीनी बागमती पूल पारी कुपन दोल। बिये कईले बता। अनि बुड़ नली आकी तिन बर्च जाती बो। मता आफने कार मा आको नि आफने आच्छू आफने कार भाय पची एकले इन्नके बर। बुड़ आफने काम मा बिजी वैशी इन्चा। मा आफने पनी प्राय इंडी रहनु परचा। कसको साथ खजी रहनु। अईले पनी ऑफिस पटे टाइम मिला राको। करगर अतार अतार बिर्यानी रा सुप बने आर तिमरो लॉंच टाइम फुत केला बने रा दौड़ाय कार। कस्तो ट्राफिक बाबा हा। यसले कथी चाणाई देरे पड़े राधिक्रित्पनी बाई शकी छे। अथी इतले गोची रहाय। अनि फेरी आफुरे आफुरे लोगने दुबाई टीजिंग गरी रायको समझी। इन दिराले कुड़ा कोट्टे हो दे शोदी। बियमा पनी नवबल आकी आई। कलेज चोड़ देकी का बेपता बाकी तानी। मेरु कलेज नसी दिन दाई ड्याडी को पोखरा शरू आवाय। सबय उठे काय। मा तिमेला बहन्ना आयकी थिया। तर तिमेरु डेरा सरी चाके का थिया। माली तिमेला कती देरी मिस करे की थिया। उठे बाटा मास्टर्स करे। देदी को बिये काठ बढ़ा मुदा पनी मले तिमेला इन्वाइट गरना पाय। मा मुले पनी तेरो साथी खईते सोधी रही शिन्थियो। अस्ति मले तिमेला बेटे को कुडा गरेको कत्ति कोशी भाईचिया थियो। यसले अज्जे शिवना छोड़े की रही नाची। मन मने आशुटी हिन्दी राले। तिमेला थाचानी मला केटा मांचे मन परदे ना बननी। तर मेरो ड्याडी ले उँआको साथी को च्वरा संगा जबर जस्ती मेरो ब्या गराए दीश्यो। रिचाय को पारी उट। कती दिन तो मा भागी भागी इनले। मेरो इच्छा बूजेर वाँले पेन जबर जस्ती गरनु बाया। मेरो मन केटा मांचे को बाया पनी शरीरत परिबरतन बाया को थिया। अनी मैले उनलाई पुण रूप मा केटी देखने प्रयातन गरन थाले। तर उनी प्रेग्नेंट बायान मपो बायचु। उँ बच्चा जस्तो आँसी। मा पुरुषको मन बोकेको मैला शरीरले बच्चा पैदागा नखोज देचु। आमी दोई केटामान चे येवटे बेड मा चाँस्तो लागी रांच। मेरो दिमाग केटा आके जालोमा कस शेकुछ। तर उनले कोईली पेन नरामरो दिश्टिले एरी सिन्न। तेने मला आनंद लाक्ष। आमी सुखी चाँ। अब आम्रो येवटा रामरो चोरी पाऊने मन्च। माकोचे चोरी आवस्पने रहर्च। कसको कुरा पूरा आउन्चे हेरों उगलल्ला आसी। इन्देर आयले पो चरलंगवाई, मरी छे। नत्र तिमीला आपनी क्या थारा। इन्दीरा छक्क परी। मले तियो दिन तिम्रो लोभ्याला कस्तो हैंसम बने को मात्र हो। मले रामरी सिर्माती वायको केटा माँची देख्यो कि कस्तो जिलस हुन्छ। च्वाट्ट अरुन बीत्र पशियो। उनिरको सम्भाद टूटियो। ओहो, हैंसम बेना आउनु बो दर्चन गरे। बाबु कती रामरो नी? अउपचारी को नखोजी। अरुनले बन्यो, रामरो छ तन्ने बाद। मेरी साथीनी रामरी छेन्नी फेरी उसले तारीफ करी। खाना को तयारीमा लागदे बोल्यो। बाबु अज़े निधायके छा, कती लामो शोती होता। बीजाई सक्यो अरुनले बीजे को थांगना निकालेर नया फेरी दियो। अमाला केई थाचेने अनुन, ससीला पोल लगायो। तही तही बर केटामान चेला पो थांगने राईचा। उँ हास्न धाली। साथिला चिया खाजा ख्वायाउता, अरुनले स्वोद्यो। उँ साथिलाना यनुस्ना केक्केल आईचे, खादाई बसते पो छाउता। इन्दी राले बानी। देक्षेन पसी जाना हतारी, मले तला बाटोमा कार बार करे की थियें। बाहा लोगी सके की ट्राफिकले। बेना तला गाडी थियो निलो रंको। मरी चा। इसको कार पनी निलाई पो राचात। यो निलो रंकीने यसरी मेरो दिमाग मने रंतर गुमी रंचा वला। इन्दी राको मनमा फेरी निलो रंग उदायर आयो। ला बेनामा गए आई, निसकना लागदाई बनी। बाहाडो बिर्शेलानी पची फेरी बिर्यानी लिराउन परछा। पनेर रमाईलो गरी इन्दी राले। गर्रोवती बाई पनी सारे फूर्तिलो संगाइड थी। दरो अंगालामा बादीर चुट्टिये दुबाई। पोची थाबो। सशिके जितवायच, छोरी पायच, इन्दीरा बेट न गाई। केटा मान्चिक कुने गंद समेथ्यान, उँ पक्का आमा बाई की थी। पुवा, खीर, जेरीश्वारी र लोकल भालेको मासु, कैई कपड़ा लगी इन्दीराले पनी। अहले उँ पूरे फेरिये की थी। सब्बै चाखी इन्दीरा सारे खुशी बाई। जण्डई बर्षिक उनलागया छोरो बोकेरे इन्दीरा माईते जाना लागी की थी। बाटामा हातमा हेलमेट बोकेको, नीलू जाकेटर कालो चस्म लगायको मान्चे। छाया जस्तो पची पची लाग दे थी। उसले खासे वास्ता गरी ना। बाटामे इन्दे कत्ती उन्चन कत्ती, तरत्यु मान्चे आफो नजीक नजीक बारे हिन्न धाले। आंका कोल्टे आउंदे एरी। चिन्नु बाय नवला। चस्मा खल दे बोले। इन्दे राका आखा विश्भारित पाये। उसको अगाडी सुधीप उबिये को थियो। अत्रप्तिको तेरस रिंखाला हामीली सुन्यों मैली एकसे चोंस्वाटी प्रिस्टसमा को बाचनु सुनाए। एकसे चोंस्वाटी प्रिस्टसमा पोगदा इन्दे राको पुरानो साथी ससी संगा बेट काड़ भयो। ससी ले पनी अब बच्चा पाई सकी कीछ। र इन्दे राको पनी बच्चा छ। उन्हेर ले आफनो किसो रवस्ता को ब्यलाका कुरार ले समझाना गरे। यो उपन्यास अंते तीर आइप्रोगे का छाओ बनेको थेमाईले आजैसको अंतेम स्रिंखाला लेरा आइप्रोगे को छू। अंतेम स्रिंखाला सुनाऊनू बंदा अगी अंतेम स्रिंखाला मसंगा बारा प्रिस्टा मतरे बागी छा। तियो बंदा आगी यो उपन्यास की लेखक, मन जुबी मली को लेखकिया कसरी लेखकना मन वयोज सिर्चक को लेखकिया चा एसला पहले शुनाऊचु तेस पची उपन्यास को बांके बांके बांचुनाऊचु लुँ साने देखी लामा छोटा कथा अरू पड़ थे अपनो कुर्स का पुस्तक बायक औरू पड़नी तेती अफसर पाई देना थियो पएले गाई दायोर लिल्यायका किताब खुशुक जिकेर पड़ थे पड़दा को मज्जा पनी कुर्स बायड़को केताब पड़ेको आरले थापाउनों लावनने डर को हावाले हिरकाउंदेई गुमीर अन्तियो एक दिन पड़दा पड़दे भुशुक का निदायचु शिरानीमा राखेको कूपी ढलकेचर तेल रसायर लुगा बलना थाले चा आगो हुरकना थाले पची संगही सुटेकी जीदी चीच्यार ब्योंजी चा और को च्छान मा सुटेकी आमाले समय थापाउनु बाय मा निद्रा हो कि तंद्रा बाट ब्योंजी सकेकाली किये गरनी बने रेसे ही पत्तो पाई ना नया पुस्तक देखनी बित्तेकेई पड़ने बानी बस्ते गयो तेती बेला पड़ेका केता बरु सबड़ेको नाम अईले समझाना मा शायरन। कुन बीधाका बनने पनी थाथिया ना तई पनी रूप मती नासो बसाई आधिले पारेको प्रभाप भने कोईले गयो ना चिताको ज्वालाको कथा बस्तोले अईले समपनी प्रेमीर मस्तिस कलाची मोटी रन्चा एती रामरा कृती पड़ी रन्दा इस तो लेकने लेका कोस्ता अउलान कोसरी लेके अउलान अनुतरित प्रस्ण गुमिरान त्यु दिमाग मा मजस्ताई पाठकले मेनातर अभ्यासानी प्रेयास करेर लेके को अलाब अन्ने पनी लाग दे ना थिव यो लेखने चाई लेखक ने भर जन्मिय का अवलान जस्तो लागने सुरुमा कविता का अरफ लेखन थाले लेखा कोने रहर पलाय कुराय चा जत्ती लेखे पनी आफेला चित्त बोजदे ना थियो अरुला देखाऊन पनी लाज लागतियो डराउंदे लजाउंदे कैई रचन आरु साहित्तिक समारो अरुमा बाचन पनी गरे बिदेश बस्ता देश आफंतर परिबार को यादमा बिरह का अक्षेर अरु कोर्दा कविता बनेशन अफना अस्तित्तो गुम्नाम पारेर परदेश मा पसीन संग पईशा शाड़दा का पाईला आरु पनी पीडा युकत कविता का हरफ चसते लागते शिर्जना जे जस्ता बैपनी सुरता आरुले प्रोद्चान का लागी प्रसमचा गरे दिन थे महोसी दे गये औनी डराओ दे पहले देखी लेकर थनकाय का कविता अरुको संगालो दोई थोपा आसु प्रकासन गरे बिदेश चादे इस बाट मला सोचे बन्दा ज्यादा हो सला मीरियो विस्ताराई संस्मन अरुलेक न थाले कविता बन्दापनी आफना कुरा ब्यक्त गर्न गद्यमा सजीलो जस्तो लागदाई जाना थाले बाल्लेकाल संग जोडियेर पली देखी लेकेकार थपपची थप्यका अनोबा वरको संगालो खीर नामक संसकरन कृती पनी प्रकासिद गरे कथा बन्दापनी लाम पाराले बर्न सके ने अरुका कृती अरुOSके अरुक बढ़ोयो लड़ बस्ते गओयो विदेश्मा रहधात यांको काम को वेस्ततार दुखा का बीच पनी मेपाल देखी पुस्तक अरु गेर पायार बढ़ना थाले कवितार संस्मलाण का कृतियरू प्रकासित भाय पनी आख्यान लेखने रहर बने जीवी ते थियो, केई कथा अरू लेखें चित्त भुजे न रहर सांत भाय न, देरी लाम समय लगारे विट थीम बनाय रह लेख न थाले, तर त्यो लेखाईली कुने बाटो समाते जस्तु लागे न, और लेखता-लेखता है का थी पाना त्य त्य ते क्वणा ती रह थुपार न थाले, कियी समय पसी थे निकाले रह पढ़ने रह केई बड़ाउंदे जादा चाइनी ना चाइनी कुरे आरको डंगूर लाग दे गयो एक चरण लेखी सके पची माती देखी मिलाउनी क्रमा जब अरन धाले बिच बिच मा थपने रहटाउने गर्दा गरते पहली लेखे को कथे अरके हो दे जाना धाले पाठाको चित्त बुझने न बुझने तो पची ओ तर अफने चित्त बुझावना गार वने रहे चानी देखी अरुका क्रिथी पड़ेको र तिने क्रिती का कारण ले ती लेखाक अमर रहेको बुझे पची मरेरा गय पनी आफला बचाय राखने चीज बनेको तो लेखन नह बिश्वास दर गरी मन मा गाड़ियो तेसलिपनी अफना अनुभवला शुरक्षित राखने यो पाय बने को लेखन ना यो बने कुरा मन मा द्रिल्ड उन प्रवियो हासकरी यो कृति लेखताई करदा इसको सुरूप कसतो अला इसले के संदेश बोकला वनेकुने नीदो थिया ना अले पनी मला थाचे ना इस कृति बाटा पाठकले के कुरा बोध करला मला एति मात्री थाच उपन्यास को कथा बस्तो आत्यनते सरल रह अथार्त चा पुरुस्र इस्त्री बीचोने आपसी समागम बाटाने मानप सब्यताली निरंताता पायको उन्छ तेसका लागी उन्योरू जस्ते कठोर अनुसा अस्चनला पनी तोडे रह करकामा आकर्सित बाईर एका उन्चन यो असाद्धे सरल अनी बेक्तिकत कुराओ यो अपन्यास किश्वर कालीन प्रेम भाब बाटा प्रारंब बायरा यूबा उम्यर्शम पुगदा भायराने फरक फरक आकर्सित का अनुगति अरुमा केंद्री चायकोर मनले मागे को मायान पाउँदा मानिच आफाई मित्र कसारी कुंठीत उन्चा बनने मनो दसाला समेट न खोजे कोछा शरीर को विकास होंदे ही जादा होनी बीपरित लिंगी आकरसंडर तेसला बेक्त गरन नसकता उत्पन होनी मनो दसाला समेट न खोजे कोछु बर्खर बर्खर 22 चरदे गयका केटा केटे उरमा केटाले जती सजीलोरा हलुका गरी प्रेम लाय अरेक होन्चा त्यो बंदा कईयों गुना गहीरो गरी केटीली सोची कियोंचा लोगनी मान चेका मन का कुणे इस्त्रिलाय देखता उत्पन होनी अनुभती जस्तो ओन्छा तेस्ते अनुबती कुने पूरुस ले देखता स्वासनी मानचे मापनी उन्छा लोगनी मानीश ले तेस्ता अनुबती जती सजीले ब्यक्त गर्चन मयला ले सकते न तर मन पर्न उसको कमजरी वाई न अत्रिप्ती उपन्यास की पात्रा इंदीरे आपनो पईलो प्रेमीला संपूर्णा जहांचे तर त्यो प्रेमीली वास्ता न गरे पचे उसके रंगरूप संग मिलने हरेक पूरुस उसको मन मा पटक-पटक प्रभिस्करी रांचन सामने ताया मैला मन ले बन्न न शके का कुरारू यस उपन्यास मा बन्न खोजी की छू के कस्तो उन शके अब पाठको जिम्मा मा छोड़ गाछू मन्जु बिमली को उपन्यास अत्रिप्ती मा थी वाने लेखनो भयको लेखा किया कसरी लेखन मन वयो शिर्षको लेखा कियालाई प्रस्तुत करें यह उपन्यास हामीले एकसे चोंशेटी प्रिष्ट समस्टो नी शके का छू अब यसको अंतिम श्रिंखला बाचन मा अगाडी बडाऊंचू आज़ प्रिष्ट एकसे पैंशेटी बाटा चंडई बर्षी को न लागया छोरो बोकेर इंदी रामाईत जान लागये कि थी बाटामा हाथ मा हेलमेट बोकेको नीलो जाकेट र कालो चस्म लगायको मानचे छाया जोस्त पची-पची लागते थियो उसले खासे वास्ता गरी न बाटो में ने कती उन्चन कती तरत्यमांचे आफो नजिक-णजिक पारे हिन्न थालियो आखा कोल्टाओ दे उसले हेरी चिन्नु बायन वला जस्म खल दे उँ बोलियो हिन्दी राका आखा विस्भारित पाये उसको अगाडी सुधी पूबियेको थियो कुने दिन परिक्षे अलबायरा पर्खी रादा खोई था बाइक वने रा सोधे कोई न आजा ता लियरा आको शुताई उ मुझसु का शियो बाइक मां हुई की आलो लगत ताई केई बोलने न पाये त्यो तेसरी अलपे को देखर उचक्का परे उसलाई सुधी ब्राम परेजने बायो बरखर एक तेसले बोले के थियो तर उसले कुने जवाब फरकाउन पाये की थियो कोने मांचे तेसरी दियुसे अच्चम मा तरिकाले देख्यार अपने हरावना सक्सर उसको अन्योल सक्ये के थिया वो अलमलला परे रते तेके उबीर आये की थी एक्के छिनमा फेरी टुपलो का आई पुग्यो अईलिया हात्मा यवटा निके ठुलो जोला जुन्दे आये को थियो जोलामा सानो सानो भालो जात्रो ज्यापले टमी गुडिया लेरा आये छा फेरी बियेको दिन को याद आयो त्यो दिन पनी इससे गरी अचानक निस्के को मांचे एक्के छिनमा जोला वरी उपाहार लेर उबीयेको थियो आगन रस्ट्रान नजिक थे उनेरू चिं में ऊठ्यो रल्यावर प्रस पांच सेको बच्शा को हाथ मा दियो और उसको काक बाट नानी लियेर मूस्के फिराई गरी मुञ्टो डलकाई नानी को अनुहार रेरायो जबर आपर जस्ति मूस्के आयो अनुहार कुने वेला भावम कुने पढ़ा कठोर पंदेक इन्दी राले हतार हतार नानी ले आफनो काक मली, सामान्ने होदे बोले, कस्तो छ जिन्दगी? अन्वार नानी को कपाल तेर गोप्णाओ दे बनी, ठीक है चा, जिबन ले एस ते उनुपर सवनेर खासी सोची को थे न, जस्तो छ यही वला जिन्दगी बनने लाख चा क्या इन्वा बोली, एकोर एरी रायो उसलाई, इन्दी राले टाव को न उठाई सोदी, तपैला कस्तो छ बिस्तारी, टेबल मा आउनलाले बजाओ दे जबाफ दियो, प्लास्टिको फूल जस्तो सदाव आर छ, न वयलाने न जारने बिये गरनुगो, आगन मा रोपेको प्रेम को पीपल गमला मा सारे कुछू, तेसलाई बुन साई बनार बिताउनी मन्च जिन्दगी, सबी जनाले बिये गरने पर्षा बन्डे साईड, मा एक जनाले बिये न गर्देमा साईदू स्रिस्टी नरोग केला पनी, बन्डे कुर अरुण चाला, डल्लो अन्वार, कालो चस्मा, उमेर बरकर सरीट संग रमाउन थालेको, अरुण संग तुलना भयाले, अरुण कहा को पाहा को देगाएको, ख्यावटे पूर्व अभिवाहित पूरुस, सुदीप कहा को बड़ा-बड़ा पाउजा भयाको, अभिवाहित लग्का जबान, तर यो तुलनाला उसले देरे बेर सम दिमाग मो उरकन दीन, बरुण चोरा को अन्वार मेरी, तेहां अरुण बिस्तारी फक्रे दे थियो, बेरा, आयरा चोमा उभियो, सुदीप बंदा पहली ना इंदीराले सुदीप पीजा चा, चा, तेसले बनियो, उ अखा पहला पगली सकते थियो, उसले तिहां बसीरान पनी घारो थियो, उठी आलन पनी मन थियो, देरे बेर सम देत्थिके बसीराये, इस बिस्मा देरे समय इंदीराले नानी को बड़ी ख्याल गरे जने करी रही, शुदीप पनी बिना संदर बह कोईले कर का, कोईले इंदीरा सरा सर अगी बड़ी, शुदीप बीपरी दीशा तिर्फ होई कियो, लोक सेबा आयोक पास करे रहा अरून सरकारी अधिक्रित को जागीर खान थाले को थियो, इंदीरा अजए इस्कूल में थी, एक दिन परेवा का जोडी जस्ता अरून रहा इंदीरा छोरोड र बदाई छाई दुबे जनाले, बच्चा नी बनाई सक्या कती छीटो, बाब की नानी, उस्तो क्योट रहे चा, तो राको गाला तीरा हाथ पुर आयो, इंदीरा ला उसका हाथ 20 सालू लागी राए, निसान को यो बदाई को लागी के उत्तर दी ना, इंदीरा ले, और उनल इंदीरा ले, निसान ले जन्री चुठाओ दे बने, कोसेरी चिन्नो तेत्र बर्ष पची, वो अज़े के बोलना खुच दे थियो, इंदीरा ले, लो आमी जान चमाई बन दाई, अरूर का आथ चमाती, दुबाई ते तिके सरा-सर गई रहे पची, ना फर्की, निसान ति धिकरिया हिन ब्यबहर इंदीराळा बेत्र बेत्र बेत्रे ब fasten बनी रएकोथे हो, निसान ले जति समझयो, को ती इंदीरागो मन मा रिषका आगो दणकि धयान थ्यो, व्यमोवसो मी प्रेम का चक्कर पर एर, आश्वासान को महलमा बसाई, उसको पभित्र सरीर को दोहन ग ती दिन सम्झान पनी मन लाग देने इंदिराल आजा, तर सास फेरे जास्ते शरीर भरी मडारी रांचन, और मनमा उठेको यो तातो बाफ अरुन ले चाल पाउंचा की बनने चिंता परी रांचा उसलाई, अब इंदिराले जे जासतो बैपनी अगिला अधूरा प्रेम को छत अधि इतला कईले कोट्याउन हो देना, बर्तमान मा जिवनु पर्छ बोली को भविस्यार दे, समय गुजरी रायको थियो, उन्यरको छोरोने पांच बर्चा को भई सके को थियो, एक दिन छोराला इस्कूल बाट ले राउंदे गर्दा, कहीं टाडा बाट इसा इसा बने क सुनी, देरे बर्च बाई सके को थियो नाम सुने को न सुने को, यो तो आफने नाम पो उता बानने समझेर जास्चंग बाई, कान ठाडा पारेरा पचाडी फर्गी, गोरो अन्वार मा कालो तिलकोठीले चपक्के छोपे की, आखा का च्यो चावरी परे की, बढ़ी प्या कि एत्ती होनी, च्वरा को मुखेर दी मनुकाली बानी, एत्ती हो, इसले रामर सुरक्ष दीन सक्यो शियो कामाना, इम रुक्य छानी, इंदी राले जानना चाई, मेरा ता बयनानी बुरा, उसले आफना कोक बाजिये को गुरा सुनाई, संतान बयनान मनर जयली पनी गणग अरको बियागर न पायता बाउ न पायन थेकी बनेर बनन थाले, सासु पनी कड़ा, अमिले दसोटा चरचरी खुतु खुतु पायां, इसले चे यह उड़ा पनी न पाउने वाई बनेर, रातो दिन धारे हातला आर बसना खाना दीन, लव नाप्योस, उन ता बाउ बनेर, म आकल गरते दामे जाकरीले फुके काखराने अचेता चुखाऊ देई चन, तेस तो खायरा बच्चा उने भाई सपपल तेसे गरते हैने, किने जाय यूर जोडी, राडी सिरक का बच्चा ना हो दारा अचन, बाजी बनेर, खाली मले मत्र आईमाई को नाम मा कलंक बनाए, ब मला पनी काँ जानू किया गरनू बन्दा, बियगर एको लोगनी हो खपेर बस्चु बने लागयो, तियो अरी मत्टे जुगे पनी काँ गयो, तेसले मेरो जिन्दगी मात्र बिटु लाई दियो, चन्तान को माया चिनी चके के इंदीरा, मोनिका को कुरा सुने रा छक्क पर आपनी लागयर आयो, तर फेरी सोची, गहर पास तल्ले बार क्या बो, कोक बाजो बने र, सबको आखा को तारो बाई चा, तरल्ला पीर चिन्ता बोखनू पले पछी, यता हैरी रुट्यो उता हैरी रुट्यो, तो गहर को आगर मा खेलने संतान ने नवए पछी, बिचरील आउला नी, देखिया आले, पंदै इंदिरा बाटो लागी, पछे कुनी दिन आउला बने कि इंदिरा फेरी कॉइले पनी मोनिकाकोमा पूग न भ्याइना, अफनो घर बने र द्यखाऊनों न पाउंदे इंदिरा की आमा बितेकामा बने, उसला सारे नमीटो लागे को छ, रम इस पार्टी को माथे लो तोहका नेतावाय का थी उनी पहले देखिने भूमीगत राजनीती मा रहेचन तर इंदीराला कोईले देशको चनक लागे और एक दिन कोठामा आही रहने माने सेरू पार्टी का कारे करते हां उदर आएचन तेसेली पनी उन्देरू कोठामा बहरे का बेला जयले पनी बेद्रबाट चुकुल लगार गुनगुन कुरागरी रहन थे दाजु खासे केई काम नगरे पनी सदें बेस्त देखिन थे कईली हप्ता दिन चमा पनी बीना खवर आराऊं थे कईली राती जोलावरी चामां लिया राऊं थे कईली कोठा बाट बरीलो जोलावर केर बाएर राती निसकन थे तर दाजु को बारे मा उसला कईले पनी चास हो बाये न जब जनयुद्ध समाप्ति को कोष्णा बायो अनि पो रमेश अभीरले पूरियर कोठा मा आई पुगे जोरुस मात उन्देरूपनी हिल्डे की थिये तर आम सभा मा रमेश अभीरले पनी बासन गरेको शुन्दा उचकित परेकी थी रेक बड़ फेरी उसले कीरण को कुरा समझे की थी जब करुणा पनी मैला संगठन मा रायर सक्रिय राजनिती मा लागी छे अब उसको ब्यस्त ताले इंदीरा संगपनी बेटने फुर्शातों देना पहला उसले दीदी को पीर लागी राण थियो उसको बंदा पहले आफिले बिये गरेर उसमा ती अन्याय गरेको मा पश्चाताप लागी राण थियो अब उसले डुक्का बायको छा उसले अफनो मन को गाट फोर्ण पायके छे राब उसले दीदी को पीर छे ना गर रुगेर बसी दिने, शासो बिरामी बाय बसी, इन्दी रालाई काम मा जाना गारो पर न धाले। स्कूल को जागिर आपना जिम्मा मा रहे को कोर्स आफेली पुरा गरने। गाउं को आबापाने ले ठीक पनी होना सक्षा, नबाई एक पल्टा उते द्याखाऊं, सामाने जांसले रोग पताना लागनु मनेको अलिक संकाच पत कुराओ। इन दिराले तो किये बाणनो थे और तेसको बोली पल्टे उनेर ले छोरालाई प्रिंचिपल को गहर मार आखे र आमालाची तोन लागे। गाउं मा पके पचीता संच बाई जसती बाईन। खाने कुरापनी अलिक खान थालेन। आसनार गाउं गोम न थालेन। आमाईलाए ता गाउं सिक्पो बाई चा बाई चा बनेर अरूनले जिसकायो कनी। दोई दिन चमा आमाईको स्वास्ते सामानने बाई पची अरूनल राजदानी फार्कियो। उसले बानेको थियो। के यह दिन आमाला अज्जे एरनु परछा। एत्ते के ठीक बाई बाई वने बाई गो। न बाई अस्पताल में एक पल्ट राम्रारी जचाहूनु परछा ये ठाको पीर नलीनु आमाको ध्यान गरनु। उसले पनी सोची इसते बेलामत वनी परिबार आफंत चाहिने वने। और उन काटमानों वेडेको बेलू की देखी नहीं सासु सारे बिरामी बाईन। उसले फोन गरी और उनलाई और उनले तुरूंत बरतपुर अस्पताल लानू बने। अस्पताल मा भरना गरियो। बीविन नकुरे आरको जाज पसी। अस्पताल ले क्यांसर अस्पताल तीर रेफर गरी दियो। अब बने उसको मन मा ढ्यांग रो बजन थाले। एदि क्यांसर ने भायका बये। जाती उनु पनी गारोच्छा और खर्चा पु आन्द्रामा दोस्रो चरोन को कैंसर देखियो। जेको डर ले उओ आत्तिय की थी। तेही बैपची उसका नौनारी गलेर आये। मर्न दिनु पनी बाये। दोस्रो चरोन को कैंसर निको उनसक्षा बंचन सुन्दे अरू। जागिर छोरोर खर्चा को ब्यवस्ता गरना ला इन्दी रा साशुला ले अस्पताल वसन थालिये। पहला अप्रेशन रा तेस पची केमो दिनु पर सावरे डाक्टर ले। अस्पताल कैंसर रोग येर को बजार चसतो थियो। शाना नानी अरू जेखि जवान युवा युवती रा बुडा बुडी अरू रोग संग शुमानी चरू। पालो पालो एकले अर्का को बीरामी रूग न लगायरा कैंटीन मा बगय चामा बाटा तीरा तेके रूमली राय काउन थे। उसला पनी अरुके जस्तो पीरले राके को थियो। माया रा संपती को लडाही शुरुवायो। दुख गरे र कर्बनावन जग राय को पैसा या कही शास मा पो सकीने हो कि जुवा खेले जस्तो पो होने हो कि बने लागना धाले। उसलिए आतना आमा बाबुला बने कही सेभा गरना पाई ना। मरने बलामा पनी आमाला अंतिम पल्टा बेटना सकी ना। काट मा डीलो पूगे की थी। बाबामा मरता च रूगालोला हेर्दय गर्णवाई बने की थी। अस्पताल बित्रको निशासी दो बाथा पन बाड़ा एक चिन बाइर निसकेन पाउंदा पने जो फूरती हिलो बायका अनुबभगरी। और मानी चरुपनी तेसे गरी बराली रायका थी। मैनों देखे अस्पताल कूरी अनि दोई बर्से देखे दाही रायको चुब अन्ले और पनी थी। कोई आमा लीरा आयका, कोई साना छोरा छोरी लीरा आयका, कोई लोगने रूगेर बसे का, कोई श्रमती स्यारी रायका थी। सबई जनाको योटे पिडा थियो, रोग बंदा पनी पैसा देरे खर्च बा तर बिरामी बासने आशाहराओं देगाएको, अचम्म अचम्म का कुरा पनी सुनी उसले, पर सिमेंटी को फलाइचामा बसेर कैई मैला आरू कुरा गर दे थिये, कस्ता नटा नटी रहेचन, पापिस्ट आरू, त्यस्ता बिरामीला अस्पताल मा बिजोग पाररे हिन्नु इसता बिरामीला जेखता थेकते पनी कसरी त्यसरी हिन्न मन लागेको तो, बेत्र बेत्रे खासकोस खासकोस त थियो, तर यसो गरलान मनने तो कसरी छोशनों नी, उसले कुरा बुजी, एक पूरुसर एक मैलाली आफना बिरामी ते तिके छाडी बिहेगरी भागेशन, अस् आफन तर गरतीर बाट पनी आउदोर आईचा, उसले सोची, आमा ता सबय की होननी, आमीले माचर खटनू परने ता अई ना नी, अस्पताल में लियारे बर्ना गरेर गए पसी, कोसे नी मुख देखाय का चाई न, पैसा खर्च गरनू परिचा बनर ता उला नी, स्वार थ आईचा, तर तेसको अनुखार चाई पोतो दल्या को जस्तो देखी, उसले की रण की आमा का बारे मा समझी, उबहनतियो, आमानी मेरी ब्यारे लिदेरे पड़ी रा नू परदय न बन्छिन, ना देखिए की बढ़ी को पनी माया लागर आईचा, उसले की रण संग बी या अरु काल पनी की रामरी राय को थियो, अगलो अगलो शिकोटी, खिना उटी आनुखार र काटी कालो डडे जस्तो, कमजोर जीवलाई बिस्तारा हिली राय को थियो उसको जिव मापटक के तागत चाहिना वनने प्रस्टे बोजीन थियो तेसरी एकले आफुती राही राहे कोलाई राम्रोरी नियाल दाई उपने अगी बढ़ी राही निक्के नजिक पोगी पच अगाडी ने उब्भी तेसले विस्तारी टाव को उठायरे हरे हरे एकके चोटी इंदिरा को मुट चीसो भायर आयो जीव पनी लग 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 पायो एक्षिन टुलो टुलो हरी राही अगाडी उब्यको मानिस ले पनी तेसे गरी राहे को थियो किरन तिमी इंदिरा को मुख वाट आभाज निसक्यो तेसले हरी राहे को थियो उसले तेसको कुम्मा समातर हल्लाओं दे फेरी बनी, तिमी कीरन आय नाव? उसले एक ओर रहरी रायो, मा इंदी राचिने नाव? उसले हतारी दे बनी, चीने तिमी याकी नाव? संचेत चाओ? उसले कीरन कुट्य अबस्ता खपी न सकन बायो, पाखुरामा समातर आली बहुर को बेंच मा लगर काखी, चाओ में बसी, एक ओरो निकाई बेरी रायी, उसले सोधी, क्या बती मिलाई? बिस्तारे बन्यो, मला गाटी मा कैंसर बाया चाओ, लामो समय पढ़ावने काम गरियो, ठूलो सोर ले देरे बोलने मानिसला इस्तोने संभावना उंचारे, उसको बास बनी पहला को जस्तो थे, उसले किरण को देती धेरे माया तो कईले लागे को थे न, अब यो बास देन मन्ने बायरा अपनी तेस तो लागे को न सक्सा, उसको हाथ समाती, दूबला और खिरी लावाय का अउला समाती, पसाडी पट्टी बाट कापाल मुशारी, एस्च रिजल्ट चुनाऊना आएको, माती पीपल को फेद मा दिन भारी बसेर, आफुले बारी मा काम गरेको हेरेको, चिठी पठाएको, पाती बराबाटा फरकी दा, बाटा मा माया ता मदेश चार्यो बनेको, सब बै फरार रवायर आएको, आजा समा न बेटियो को मान्चे, त आफने पीर बाराबने उसला शुनाई, सासुरा चुरा का बारी मा पानी सुनाई, त्र अर उनको खासी चर्चा गरी ना, उसलिए उती चास न पनी देखाये न, आफने पीर ठुलो थियो, यहता कथा अन डेको, कोठा मा बस्ता बस्ता दिख्य लागरे इस वपल बारी मा दूलना निसकेगो। तेस बया हिडा मती मिला दिमरो कोठाम अपड़ाई दिन्सू। वो के नवली फनक कफर्कियो। बीरामी रुगनुलाई निद्रात के पर्थेवर। तेसमा पनी उसको दिमाग मा कीरण आकास चत्रवार को अपड़े को थियो। उसला क्ये सोयोगर्न सक केलावनेर सोची रही। तर खासी सोचाय आये न। बेड मा पीडाले छटपटाय रही कि साशु को बंदा उसलाई कीरण के पीर बड़े को थियो। उसको जीबन को सब बंदा मुल्लेबान बसतु। गुमदाई गरे को देखी रही कि थी। जती बलापनी के विशेस चिती आये पर्दा सब बंदा पईली इस मृतिमा आयोनी मानचे नए। अली उसका अगाडी पृतिव संग लड़ी रही को थियो। रह अब उ रंग, रूप, बल, शरीर। केईमा पनी त्यो पईली को कीरण थियो। ब्याने उठेर साशुला दिशापी सापकराई। कालो चिती आली आरक हुआई। कोठा सफागर नेरो आये पची उब बाईर निस्की। सरासर कीरण को कोठाम पुगी। उबसे र बड़ो गारो संग दोद्र बिसकुट खादे थियो। आज उब इजो बंदा केई फ्रेश थियो। उब पुगी पची जन उज्यालू देखियो पुषेले बन्यो। अब बोली घर जाने र तीन अपता पची आउनी। उए एक चिनाई बने र बाईर निस्की। खाचा खाई सके र किरण पनी केई बेर टोहल न बने र बाईर निस्केंदे गर्दा। इंदीरा उसको अगारी पुगे र उबी। उसको हाथ मा सानु पो आथियो। उसले तेसलाई निके बेर हरी रायो। बिस्तारे उसका आखा बाट आशु बगन थाले र बगी राये। उबिस्तारे पॉलंग मा बसियो। रते काप्टारे मुख्चो पे र आवाज निकाल देन अरुन पनी आयको थियो। परिबार कारु दाजवायर को तेता बुजदेई गयो अला। बेलुका। खाना खाई सके र कोठामा पसे पसी। अरुन ले बर्खारे खोले र किलामा जुन्डायको शाट जेके र अरुन तीरे हर दे बानी। तपहे आवा देखिये अस्तो नीलो शाट न लगाउनुला। अनोटो मांदे अरुन ले इ आटो पार्दाई रिकटी कुमचायर अरुन अलमाला परे रहरी रायको थियो। मन्जु बिमली को उपन्यास अत्रिप्तिको अंतिम श्रिंखला। उनले नीलो शाट उधारे को प्रसंगा। इन दिराले उधारे को प्रसंगमा आयर अवा सक्के कोछा। आमीले 14 श्रिंख अत्रिप्तिको बाचन क्रिपया हमीले प्रतिक्रिया दिनोला।